हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पूरा करेंगे सीडी यानी compiler design, specially for your semester exam. मैंने इस वीडियो में बताया है कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, वहां से एग्जैक्टली क्या क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस वीडियो में मैंने पूरा Compiler स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पढ़ाया है, तो अगर इससे पहले आपने Compiler कभी नहीं पढ़ा या आप जल्दी से इसको रिवाइज करना चाहते हैं, दोनों ही केस में वीडियो आपके लिए एकदम परफेक्ट है। अगर आप ये पूरी वीडियो कंप्लीट करते हैं तो आपको Compiler सिखाने की जिम्मेदारी मेरी। यहां मैंने बहुत सारे कॉलेज और यूनिवर्सिटी का सिलेबस स्टडी करने के बाद कंटेंट फाइनल किया है, तो इस बात की गारंटी करता हूं कि 95% से ज्यादा सिलेबस तो आपके सेमेस्टर या यूनिवर्सिटी एग्जाम से मैच करेगा ही करेगा। इस वीडियो में जो भी कंटेंट हमने डिस्कस किया है उसके एकदम प्रो लेवल के नोट्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहाँ नीचे टाइमलाइन पे आप चैप्टर्स देख सकते हैं, जिस पे क्लिक करके आप किसी भी टॉपिक पे डायरेक्टली भी जा सकते हैं। आप दुनिया में जिस जगह से भी वीडियो देख रहे हैं, कमेंट करके एक बार जरूर बताइएगा, ताकि कमेंट सेक्शन में भारत का नक्शा बनता हुआ नजर आए। तो दोस्तों डायरेक्टली एक बार नजर डाल लीजिए वीडियो के चैप्टर्स पे, तो ओवरऑल 5 चैप्टर्स या यूनिट्स आपके सेमेस्टर की वो होने वाली हैं। You can take a screenshot, जैसे मैं आपसे प्रॉमिस किया है, लगभग लगभग 90 टू 95% से ज़्यादा सिलेबस मैच करेगा Compiler design, या कभी-कभी नाम थोड़ा चेंज कर लेते हैं यूनिवर्सिटी में, अलग-अलग यूनिवर्सिटी में, बट मैंने 10-15 यूनिवर्सिटीज़ का सिलेबस स्टडी करने के बाद ये बनाया है। तो इस थ्रू आउट द सब्जेक्ट क्या होने वाला है, अभी मैंने कंपाइल नहीं किया, 6-7 घंटे की कुछ वीडियो बन रही होगी। यहाँ पर आपको चैप्टर नेम लिखा मिलेगा, यहाँ पर आपको टॉपिक मिलेगा, और मोटा-मोटा जो हेडिंग्स यहाँ पर लिखी हुई हैं इसी सीक्वेंस में कहानी चलती जाएगी। नीचे आपको चैप्टर भी नजर आ रहे होंगे, आप चाहे तो सीधे चैप्टर पर क्लिक करके अगर किसी स्पेसिफिक यूनिट पे जाना चाहें तो जा सकते हैं। दोबारा याद दिला रहा हूँ, Semester Exam के लिए मोर देन सफिशिएंट है, कोई बुक, कोई you know कोई भी सेकंड रिसोर्स आपको रेफर करने की जरूरत नहीं है। एग्जाम से एक रात पहले भी देख रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं, अगर 2-4 दिन का समय तो, तो आप आग लगा देंगे, बिकॉज 1-2 बार 3 बार इसको देखो, थोड़ी प्रैक्टिस करो तो that will be more than sufficient. तो थैंक यू सो मच। चलिए सीधे चैप्टर नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों सीधे डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और बात करूंगा चैप्टर नंबर 1 की। तो जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे टॉप लेफ्ट में आप हमेशा देखेंगे कौन सा चैप्टर चल रहा है और टॉप राइट में कौन-कौन सा टॉपिक चल रहा है, एंड मोटा मोटा दीज आर द टॉपिक्स, और लगभग लगभग इसी सीक्वेंस में मैं इसको फॉलो कर रहा हूँ। सीक्वेंस कभी-कभी आगे पीछे हो सकती है, बट, uh, जैसे मैं बार-बार मेंशन कर रहा हूँ, आप कंपेयर कर लेना अपने कॉलेज से, यूनिवर्सिटी एग्जाम से, 90 टू 95% ज़्यादा सिलेबस मैच करेगा जो अभी आपके करिकुलम में चल रहा है। So directly jumping on to the idea, थोड़ा सा बजाय इसके कि मैं डायरेक्टली जंप कर जाऊं Compiler के अंदर, और कभी-कभी जैसे मैं बोलता हूँ ना, ओवरऑल पर्सपेक्टिव, ओवरऑल पिक्चर नहीं समझ आ रही होती कि यार ये हो क्या रहा है, तो थोड़ा सा बैकग्राउंड समझते हैं कि Compiler आखिर है क्या और इसका इकोसिस्टम, इसका एनवायरनमेंट क्या है, है ना, and then I will deep dive into the Compiler वाला आइडिया। सो We tends to write program in high level languages that is much less complicated for us to comprehend and maintain in thoughts. बोलना क्या चाह रहा है, अब देखो पॉइंट ये है, जो एग्जैक्टली आइडिया रन होता है ना मशीन पे, वो तो जीरो वन जीरो वन रन होता है, मशीन लेवल लैंग्वेज जिसे हम बोलते हैं। बट जीरो वन जीरो वन की टर्म्स में सोचना, आइडिया समझना और वो लंबे लंबे प्रोग्राम लिखना ऑब्वियसली हमारे लिए आसान है कि बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। तो लॉजिक समझ रहे हैं, मशीन पे तो सर जीरो वन जीरो वन ही एग्जीक्यूट होता है, बट वो हमारे लिए लिखना मुश्किल है। तो हम क्या करते हैं, हम हाई लेवल प्रोग्राम लिखते हैं, है ना, जैसे C plus C plus plus, Java, Python, Pascal, ये सब, these are the high level languages, हम वो लिखते हैं। And then there there are number of, I should say translation, बहुत सारे ट्रांसलेशन स्टेप्स हैं जो फॉलो करते करते बाद में वो मशीन लेवल कोड यानी कि जीरो वन जीरो वन में कन्वर्ट होता है। ये एक बेसिक आइडिया, तो वो यहाँ पर लिख रहे हैं, these programs goes through a series of transformation so that they can readily be executed और be used on the machines. कई बार हमें इन्हें ट्रांसलेट करना पड़ेगा ताकि ये उस काबिल बन जाए जो हम you know finally machine के ऊपर एग्जीक्यूट कर सके जीरो वन जीरो वन की फॉर्म में। And that is where language processing system comes into picture. तो जो पूरा आइडिया है इसका पहले मैं एक बार आपसे you know perspective discuss करना चाह रहा हूँ, ताकि अगेन इस ओवरऑल इकोसिस्टम में you get to understand कि यार Compiler कहाँ पे फिट हो रहा है, है ना। तो आप क्या लिखेंगे, देखिए एक बार स्टेप समझिए और फिर मैं एक एक करके बेसिक बेसिक आइडिया आपको समझाता हूँ। सो हम क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं हाई लेवल लैंग्वेज, है ना। हाई लेवल लैंग्वेज जब आप एग्जीक्यूशन शुरू करते हैं तो सबसे बोलता है प्री प्रोसेसर्स। प्री प्रोसेसर क्या करते हैं, प्री प्रोसेसिंग करते हैं, उसका मतलब समझेंगे। After pre-processing we get a pure high level language. So this is slight difference. आप बोलोगे सेम ही तो बात है, नहीं सेम बात नहीं, थोड़ा सा डिफरेंस है। तो हाई लेवल और प्योर हाई लेवल में क्या डिफरेंस है वो हम समझेंगे। Then after pure high level language we have compiler. Compiler क्या करेगा, compiler convert this pure high level language into assembly level language. Then आ जाता है assembler. Assembler converts this assembly level into machine level codes and then we have loaders and linkers जो इनको आपस में लिंक करेगा, लोड करेगा मेमोरी में, and then we get a executable file जो एग्जीक्यूट होता है। तो समय के साथ हुआ ये था, उल्टा सोचते हैं एक बार, सबसे पहले ह्यूमन ने डायरेक्ट एग्जीक्यूटेबल कोड लिखा, फिर उसने लोडर यूज करना स्टार्ट किया, लोडर लिंकर, फिर असेंबलर आए, फिर Compiler आए, एंड फाइनली प्री प्रोसेसिंग। अभी जो आजकल के ज़माने में हम कोड लिखते हैं वो ये सारे के सारे स्टेप्स से होते हुए जाता है, और हमारा जो सब्जेक्ट है Compiler वो जस्ट इसका एक इंटरमीडिएट स्टेप है, है ना। तो मैं चाहता हूँ कि ये एक आइडिया एक बार आपको समझ आ जाए। अब छोटा छोटा अंडरस्टैंडिंग जल्दी से देता हूँ। प्री प्रोसेसिंग का क्या मतलब है?
लुक एट दिस, अब ये प्रोग्राम आपने लिखा, एक जनरल सी प्रोग्राम यहाँ पर है, सी प्रोग्राम है ना, हाँ। तो there you see hash include studio dot H या यूनिस्टिड डॉट एच या कॉनियो डॉट एच या मैथ डॉट एच, जो बेसिक हेडर फाइल आप इंक्लूड करते हैं। तो ये जो हेडर फाइल्स इंक्लूड करने का आइडिया है, ये प्री प्रोसेसर्स इसको, इस पर काम करता है। तो बेसिकली आपने तो हेडर फाइल इंक्लूड कर दी, बट उस फाइल को ढूंढ के लाना और प्रोग्राम में लगाना, ये किसका काम है? प्री प्रोसेसर का। लुक एट दिस, डिफाइन हम कई बार यूज़ करते हैं, है ना, मैक्रो एक्सपेंशन जिसे बोल देते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमने डिफाइन कर दिया कि यार पाई है और पाई का वैल्यू जो है वो है three point one four one six something like this. Macro expansions भी किसका रिस्पॉन्सिबिलिटी है? प्री प्रोसेसर्स का है, ये समझ आता है। शॉर्ट हैंड ऑपरेटर आपने कई बार यूज़ किए होंगे, कई बार कोड में पढ़े होंगे। तो मान लीजिए लिखना है a is equals to a plus one, तो in general we write a plus is equals to one या a plus plus a minus minus, ये तो सब आपने किया ही होगा, है ना। तो ये सारे के सारे शॉर्ट हैंड ऑपरेटर हैं और Compiler ये नहीं समझता, हम इनको लिख रहे हैं क्योंकि हमारे लिए सहूलियत, हमें लिखना आसान है, बट बिफोर Compiler काम करे उससे पहले इनको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो ये जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं ये सारा काम कौन करता है? प्री प्रोसेसर। तो मोटा मोटा बताओ प्री प्रोसेसर कौन से तीन काम करेगा? अगर आपने कुछ हेडर फाइल्स मेंशन की हैं उनको प्रोग्राम में इंक्लूड करना, point number one. Point number two, अगर आपने कुछ डिफाइन किया है मैक्रो एक्सपेंशंस, उनको एक्सपैंड करना, और कोई भी शॉर्ट हैंड ऑपरेटर्स अगर मेंशन है उनको लेके आना। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी हो गई? प्री प्रोसेसर की। और प्री प्रोसेसर करने के बाद जो कोड बनेगा उसको हम बोलते हैं प्योर हाई लेवल लैंग्वेज। मैं बोलता हूँ जस्ट लाइक अ जोक, अब हाई लेवल और प्योर हाई लेवल में क्या डिफरेंस है? सर वही डिफरेंस है जो डालडा में और देसी घी में, तो डिफरेंस तो है, तो डिफरेंस यहाँ पर भी है। यस, नाउ अब आपके बाद आज के बाद कोई आपसे पूछे Compiler क्या होता है, तो हमारा जो हीरो है, हमारा जो सुपरमैन है, सुपर पावर है, वो Compiler है, है ना। तो कई बार क्या होता है कि हम बोल तो देते हैं जनरल डेफिनेशन, बच्चे एग्जाम में लिख के आते हैं, जैसे मैंने दो तीन लिख के रखी हैं। A compiler is a program that translate a computer code written in one programming language into another language या source language to target language. इसमें समझ में कुछ आया नहीं, लिख तो आपने दिया कि एक प्रोग्राम है जो सोर्स को टारगेट में या you know one language को अदर लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, बात सही है, बट कौन सी, तो आपको पता है किसको किस में करता है। Compiler प्योर हाई लेवल को असेंबली लेवल में कन्वर्ट करता है, भूलेंगे तो नहीं, प्योर हाई लेवल को असेंबली लेवल में कन्वर्ट करता है, very important thing. Yes, so primarily मैंने आपको बता दिया क्या इसका काम है। So there you can see कि लेफ्ट हैंड साइड पे आपको हाई लेवल कोड नजर आ रहा है एंड there ये कन्वर्ट करता है इसको असेंबली लेवल कोड में, जहाँ पे अगेन जिसको बोलते हैं निमोनिक्स आपको नजर आ रहे हैं और किधर से किधर जो भी ऑपरेशन करना है, जो भी रजिस्टर ट्रांसफर लैंग्वेज है, असेंबलर को जो इनपुट में जाएगी वो आपको नजर आ रहा है, है ना। If I deep dive into compiler थोड़ा सा, क्योंकि इस पर तो मैं डिटेल में काम करना ही है, देखिए Compiler के बहुत सारे फेजेस हैं। Compiler का बेसिकली काम क्या है ये तो हम समझ गए कि इनपुट होगा प्योर हाई लेवल लैंग्वेज और आउटपुट होगा assembly level language. But basically compiler दो काम करता है। In the first half section, जैसे आमतौर पे हम Compiler का फ्रंट एंड भी बोलते हैं, Compiler ये देखता है कि जिस कोड को मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ उसमें कोई एरर तो नहीं है। अब एरर कहाँ से आ गया? एरर बिल्कुल हो सकता है क्योंकि कोड लिख कौन रहा है, ह्यूमन लिख रहा है, और अगर ह्यूमन लिखेगा तो उसमें गलती होने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर जो पहले तीन स्टेप हैं, है ना, जैसे हम बोलते हैं लेक्सिकल एनालिसिस, अभी आगे डिटेल में समझेंगे, syntax analysis and semantic analysis. तो ड्यूरिंग फर्स्ट थ्री स्टेप्स हम देखते हैं कि वेदर कोई गड़बड़ तो नहीं है, कोई एरर तो नहीं है, और अगर कोई एरर नहीं है तो फिर सेकेंड हाफ जिसको हम बोलते हैं सिंथेसिस फेज, फिर हम उसको कन्वर्ट करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं। गड़बड़ फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए जैसे इंग्लिश का, हिंदी का कोई भी पीस ऑफ टेक्स्ट है और आपको कॉपी चेक करनी है, तो सबसे पहले बताओ क्या करोगे? तो कॉपी चेक करते हुए सबसे पहले बच्चे के लिए क्या कर सकते हैं, you can have a spelling check. तो आप स्पेलिंग चेक करेंगे, स्पेलिंग ठीक लिखी है कि नहीं लिखी है। बहुत सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ। मान लीजिए Compiler का जो फर्स्ट फेज है ना, लेक्सिकल एनालिसिस, सर वो स्पेलिंग टेस्ट ही करता है, वो देखता है स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है। Step number two is syntax analysis. यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम देखते हैं ग्रामेटिकल मिस्टेक। तो ग्रामर समझते हो ना, कहाँ हेल्पिंग वर्ब आएगा, कहाँ you know subject आएगा, कहाँ प्रिडिकेट आएगा, ये सब चीज़ चेक करना, इस कॉन्टेक्स्ट में आगे समझेंगे। ग्रामर चेक करना है, सिंटेक्स एनालिसिस। फॉर एग्जांपल जैसे कंप्यूटर की केस में बोल लेता हूँ, C is equals to A plus B, ये लिखना ग्रामेटिकली करेक्ट है क्योंकि इसका मतलब है असाइनमेंट हमेशा राइट टू लेफ्ट होता है। ए और बी दो वेरिएबल मेरे पास है, उनको सम करके सी में वैल्यू असाइन करूंगा। बट मान लीजिए अगर कोई होशियार आदमी ऐसे लिख दे तो A plus B equals to C, अब ये कैसे असाइन करोगे? तो ये है ग्रामेटिकल मिस्टेक, है ना, ये ग्रामर सही नहीं लिखा। या स्पेलिंग मिस्टेक की बात करूं, लिखना क्या था, लिखना था इंट ए, लिख दिया निट ए। अब ऑब्वियसली निट कोई कीवर्ड नहीं है, तो Compiler को दिखाना चाहिए कि यार there is a spelling mistake. Semantic error, जहां पर हम देखते हैं कभी कभी ऐसा हो सकता है ना, ना तो स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं ना ग्रामेटिकल मिस्टेक है, बट स्टिल जो स्टेटमेंट है वो मीनिंगफुल नहीं है। यहाँ पर हो सकता है, हो सकता है आप किसी कैरेक्टर के अंदर फ्लोट को ऐड कर दें, now that is not permissible. उस तरह की गड़बड़ियां कहाँ देखते हैं, सिमेंटिक एनालिसिस में देखते हैं। तो basically first half of the compiler जो है वो डेडिकेटेड है गलती आइडेंटिफाई करने में, और अगर हमें मिस्टेक्स मिली तो फिर हम सेकंड हाफ जो है ट्रांसलेशन वो करेंगे कि नहीं करेंगे, फिर हम सेकंड हाफ नहीं करेंगे, रुक जाएंगे, एरर और वार्निंग डिस्प्ले करेंगे। अगर कोई एरर नहीं मिलता then we are all good. उसके बाद सेकंड फेज में हम जाते हैं और ट्रांसलेशन करते हैं। अभी ये सारे स्टेप्स में दोबारा वापस आऊँगा, पहले एक बार जो पूरा लैंग्वेज प्रोसेसिंग सिस्टम है उसकी हम बात कर रहे हैं। तो Compiler के बेसिकली काम तो एक है ट्रांसलेशन करना from pure high level to assembly level, but actually यहाँ पे दो काम है। पहले एरर आइडेंटिफाई करना, अगर एरर मिलते हैं तो, और अगर एरर नहीं मिले तब वो ट्रांसलेट करता है। That is the second phase. Yes, ये बात समझ आ जाती है। Now the next step is assembler. अब देखिए असेंबलर क्या कर रहा है सीक्वेंस में देखिए, तो कुछ लोग सोचते हैं Compiler एग्जीक्यूट करता है। सर Compiler एग्जीक्यूट नहीं करता, Compiler सिर्फ असेंबली लेवल लैंग्वेज जनरेट कर रहा है, है ना। उसका अगला स्टेप आता है असेंबलर का, जो उस असेंबली लेवल लैंग्वेज को किसमें कन्वर्ट कर रहा है, मशीन कोड में कन्वर्ट कर रहा है। तो there you see, आ, ये अगेन जो निमोनिक्स वाली लैंग्वेज होती है ना तो ये हाई लेवल है और ना तो ये मशीन लेवल है। It is a intermediate state that is a combination of machine instruction and some other useful data needed for execution. तो if I quote an example, और असेंबलर में बेसिकली दोनों चीज़ों का मिक्सचर हमें चाहिए, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग हार्डवेयर का भी होना चाहिए, यानी कि Computer Architecture का भी थोड़ा इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर हो जाता है, मशीन किस तरीके जिसके लिए आप कन्वर्ट कर रहे हैं। And you need a basic understanding of operating system also कि वो क्या आपको एपीआई प्रोवाइड कर रहा है। तो कुछ इस तरह का अगर मैं आपको दिखाऊं तो इनपुट है असेंबली लेवल कोड और आउटपुट जो है वो इसको एक तरह से मशीन लेवल कोड में कन्वर्ट कर रहा है। बट स्टिल ये जो कोड है क्या ये एग्जीक्यूटेबल है? नहीं। Just to quote an example, simple, this is which one, 8085 microprocessor. तो आपको अगर याद हो या आपने अगर लैब में काम किया हो, इसी तरह के कोड आप लिखते हैं, निमोनिक्स लिखते हैं और वो रन कर रहा होता है आपके बिहाफ के ऊपर। Yes, this is one idea. Now यहाँ से जो कोड जनरेट होता है ना, that is called relocatable code. अभी रिलोकेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, आगे इसकी बात करेंगे। जैसे बहुत सारे तरह की ना एड्रेस बाइंडिंग होती है, compile time binding, run time binding, load time binding. तो हम जो कोड जनरेट करते हैं ना आजकल के एनवायरनमेंट में, क्या वो कोड अपने एग्जीक्यूशन के दौरान अपने पूरी लाइफ स्पैन में मेमोरी में अलग अलग जगह घूम सकता है? हाँ, क्योंकि you know multiple process execute हो रही हैं, कभी मेन मेमोरी में आएगा, कभी बाहर जाएगा, कभी किसी और लोकेशन पे जा सकता है, हो सकता है ना अलग अलग जगह स्पैन करें। तो हम जो यहाँ पर कोड लिखते हैं वो लिखते हैं relocatable code. Just to give an example, look at this, ये एक हाई लेवल कोड है। If A is less than B, अगर ए बी से कम है तो आपको लिखना है T is equals to one, otherwise आपको जस्ट सिंपल लिख देना T is equals to zero. This is a high level code. अब यहाँ पर आप देखो कैसे वो कन्वर्ट कर रहा है वो छोड़ दो, इस बात पे ध्यान देना, I, I plus one, I plus two, I plus three, और सब जगह मैं लोकेशन नंबर की बात ना करके आई से बात कर रहा हूँ। क्यों? कल को इस पूरे कोड को उठा के अगर मैं लोकेशन नंबर 1200 पर रख दूं तो ये ऑटोमेटिकली 1200 प्लस थ्री हो जाएगा, ये 1200 plus one, 1200 plus two, are you getting it? तो ये कोड रिलोकेटेबल कोड है क्योंकि ज़रूरत पड़ने पे इसको मेमोरी के अलग अलग लोकेशन पे हम रख सकते हैं, है ना। ये आइडिया, दो तीन एग्जाम्पल वही रिलोकेशन वाले हैं। एंड नाउ सबसे लास्ट में नंबर आता है लिंकर और लोडर का। तो बहुत सारी फाइल्स हमने बना ली, Which are kind of a machine code, but अभी वो एग्जीक्यूटेबल नहीं है। पहले हमें क्या करना पड़ेगा, उन सबको लिंक करना पड़ेगा। और यहाँ पे एक छोटा सा मॉड्यूल आता है जिसको बोलते हैं लिंकर। तो लिंकर क्या करता है, it converts relocatable code into absolute code and try to run the program, resulting into running program और एरर मैसेज। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो ऑब्वियसली एरर तो कहीं भी आ सकता है, है ना, अदरवाइज एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा। लोडर क्या है, अब ये Operating System से हम जानते हैं, अगर किसी भी चीज़ को एग्जीक्यूट होना है तो उसका मेन मेमोरी में होना ज़रूरी है, एज सिंपल एज that, है ना। तो क्योंकि उसका मेन मेमोरी में होना ज़रूरी है तो लोडर उसको लोड करेगा मेन मेमोरी में और एग्जीक्यूशन शुरू हो जाएगा। तो देखने में समझिए कि पूरी प्रोसेस इतनी आसान लग रही होती है ना कि बस क्या एग्जीक्यूशन के लिए कमांड दी और एग्जीक्यूट हो गया, ऐसा नहीं है सर। इतने सारे स्टेप्स यहाँ पर लुक एट दिस बैकग्राउंड में हो रहे होते हैं। तो मुझे लगा एक दस मिनट का डिस्कशन करना ज़रूरी है सो that एक ओवरऑल पर्सपेक्टिव आपको समझ आए। अब हमें ध्यान देना है कि now will deep dive into the idea of compiler और अब उसके बारे में डिस्कशन शुरू करते हैं। यस, तो थोड़ा सा आपको हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट समझाता हूँ Compiler के बारे में। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके साथ शेयर करता हूँ, देख सकते हैं। The first practical compiler was written by Corrado Bohm in 1951 for his PhD thesis. तो a program which look likes a compiler या which works like a compiler, वो लिखा गया था 1951 में। किन्होंने लिखा था? कोराडो बोहम। और ये बैरी बोहम के छोटे भाई थे, मजाक कर रहा हूँ, बैरी बोहम याद है Software Engineering वाले, ये कहानी। Then the first implemented compiler was written by Grace Hopper who also coined the term compiler. तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जो पहली बार शब्द आया ना Compiler, वो ग्रेस हॉपर ने दिया था। मजे की बात है, you can go out Wikipedia and check कि यार first of all she is a lady and secondly she was a very high ranked officer in American navy. तो उन्होंने साइंस में, कंप्यूटर साइंस में स्पेसिफिकली बड़ा लिमिटेड काम किया। इनका मेन जो करियर था वो अमेरिकन नेवी में था। सो, बड़े you know कमाल की बात है। Referring to her A zero systems which functioned as a loader और linker, not the modern notion of a compiler. तो आजकल हम जिसको Compiler कह के बुला रहे होते हैं ये वो नहीं था, ऐसा बोल सकते हैं कि एक तरह का लोडर या लिंकर था, लेकिन हाँ पहली बार Compiler शब्द का इस्तेमाल ग्रेस हॉपर ने किया था। आगे बढ़ता हूँ। Now in 1952 the first auto code and the compiler in the modern sense. तो आज हम जिसे Compiler कह के बोल रहे होते हैं, अगर उस तरह का Compiler की बात करें तो वो डेवलप किया था एलेग्लिनी ने in 1952 at University of Manchester for Mark one computer, Mark one computer के लिए। And the Fortran team lead by John W Backus At IBM introduce the first commercially available compiler. तो ये तो भी रिसर्च चल रही है, लोग अपने अपने हिसाब से काम कर रहे हैं। वो Compiler जो मार्केट में अवेलेबल था फॉर अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, वो फोर्ट्रान के लिए बनाया था जॉन डब्ल्यू बैकस ने in 1957, which took 18 person year to create. फिर Software Engineering वाली बात है कि ना, 18 पर्सन ईयर का मतलब समझ रहे हैं, दो आइडियाज है। या तो हम ये बोल दें कि 18 लोगों ने काम करेगा, काम करेंगे तो एक साल लगेगा, और अगर एक आदमी काम करेगा तो 18 साल लगेंगे। यस, 18 पर्सन ईयर हमारा एफर्ट हो गया। नाउ अब Compiler के जितने फेसेस हैं, एक बेसिक आइडिया तो हमने पहले इंट्रोडक्शन में पढ़ लिया जब हम बात कर रहे थे लैंग्वेज प्रोसेसिंग सिस्टम की। अब थोड़ा डिटेल में जाते हैं एक एक करके। तो स्टेप नंबर वन हमारा है lexical analysis. It reads the program and convert it into lexemes. Lexeme मान लीजिए छोटे छोटे टुकड़ों में, बोल रहा था ना ये स्पेलिंग मिस्टेक चेक करता है। तो अब अगर किसी पैराग्राफ में, किसी एसे में स्पेलिंग मिस्टेक चेक करनी होगी तो पहले उसको ब्रेक तो करना पड़ेगा ना। तो लेक्सीम्स में ब्रेक करता है, a stream of lexemes into a stream of tokens. अभी आपको समझाता हूँ लेक्सीम और टोकन में क्या डिफरेंस है। इफ ऐसा मान के चलो, if everything is fine then that lexeme becomes a token. The token are defined by regular expression which are understood by lexical analyzer and also uh, remove white spaces in comments. अभी समझाता हूँ एक एक बात का मतलब। देखिए जैसे यहाँ पर एक सोर्स कोड लिखा है किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, print four multiply by variable plus one. तो ये क्या करता है, ये इसको छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक कर देता है। तो प्रिंट, देन कॉलन आया, देन फोर आया, देन स्टार आया, देन वेयर आया, देन प्लस आया, देन वन आया, इस तरह से ब्रेक करेगा। ये सब कहलाएंगे लेक्सीम, जिस जिस टुकड़े में इसने इसको ब्रेक किया। देन उन सब का टाइप क्या है, जैसे मैं संचित एज अ लेक्सीम हूँ बट मैं एक ह्यूमन हूँ तो मेरा टोकन ह्यूमन है। सिमिलरली प्रिंट एक आईडी है, कॉलन एक ऑपरेटर है, फोर एक नंबर है, स्टार इज ऑपरेटर है, लाइक दिस. इस तरह से ये किस टाइप का, इसकी बिरादरी क्या है, है ना, इसका टाइप क्या है, वो है टोकन। तो that is token and that is known as lexeme. इस तरह से लेक्सिकल एनालाइजर ब्रेक करता है और यहाँ पे प्रिंट है इसलिए ये फाइनली आईडी नाम का ये टोकन बना दिया। अगर प्रिंट की जगह गलत स्पेलिंग होती तो यहीं पे एरर फ्लैश इसने कर दिया होता, है ना। That is step number one. एक और एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, क्या लाइन लिखी है, float x comma y comma z. तो डिक्लेयर कर रहा है तीन variable and then there is a expression you see x is equals to y plus z multiply by sixty. तो यहाँ देखिए हर एक के लिए इसने बता दिया किस किस के लिए टोकन क्या, कौन आइडेंटिफायर है, कौन ऑपरेटर है, कौन कांस्टेंट है, एंड लाइक दिस. उसको स्टैंडर्ड फॉर्म से एक जेनेरिक फॉर्म में इसने कन्वर्ट कर दिया, that is identifier one is equals to identifier two plus identifier three multiply by sixty, है ना। तो ये काम है हमारे लेक्सिकल एनालाइजर का, एक बेसिक आइडिया में समझ आता है। आगे बढ़ते हैं step number two, syntax analyzer.
अच्छा, अभी डिटेल में आगे जाके समझेंगे बाद में, है ना, पूरा सेपरेट चैप्टर है हमारा कि अब इस पे लेक्सिकल एनालाइजर करेंगे कैसे, काम कैसे करेगा, रेगुलर एक्सप्रेशंस कैसे यूज होंगे। So I go into that in depth, उसमें बात करेंगे। बात कर रहा हूँ सिंटेक्स एनालाइजर की। तो जैसे मैंने बोला सिंटेक्स एनालाइजर क्या करता है, सिंटेक्स एनालाइजर सिंटेक्स एनालिसिस करता है। सिंटेक्स एनालिसिस से हमारा क्या मतलब है, ग्रामेटिकल मिस्टेक चेक करना। अब ये काम होगा कैसे, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, बेसिकली हम यूज़ करते हैं कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर, और जो होमवर्क हमने किया है टीओसी के अंदर वो काम आएगा, क्योंकि वहाँ भी एक्सटेंसिवली काम करके आए हैं। तो अगर एक और बात, अगर आपने वो वाली वन शॉट वीडियो देखी है टीओसी की, दैट्स वेरी गुड, कुछ ना कुछ एडवांटेज मिलेगा। अगर नहीं भी देखी तो मैं नहीं कह रहा पूरा वो आठ घंटे का वीडियो देख के आओ, चलेगा, जहां जितनी जरूरत पड़ेगी मैं बता के चलूंगा, तो आप डायरेक्ट भी आगे बढ़ सकते हैं। सो सिंटेक्स एनालाइजर को कभी-कभी पार्सर भी बोलते हैं। अब कोई भी स्ट्रिंग हमारे पास है, वो ग्रामेटिकली सही है कि नहीं, इसका गेम क्या है, हम उस स्ट्रिंग को बनाने के लिए यूजिंग द ग्रामर हम एक ट्री जनरेट करेंगे। आपको पता है ग्रामर यूज करके कैसे स्ट्रिंग डिराइव होती है, पूरा ट्री बनता है। ये जो ट्री बनेगा इस ट्री को हम पार्स ट्री या सिंटेक्स ट्री बोलते हैं। अगर ग्रामर यूज करके starting from the start symbol हम ट्री बना पाए तो इसका मतलब उस स्ट्रिंग के अंदर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं है, उसने बिल्कुल परफेक्टली काम किया। और अगर हम वो स्ट्रिंग नहीं बना पाए देन दैट मीन्स उसके अंदर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक है। मोटा मोटा ये आइडिया है, जो ट्री बनेगा उसको हम पार्स या सिंटेक्स ट्री बोलते हैं। जैसे यहाँ देखिए एग्जाम्पल के साथ आगे बढ़ता हूँ। I D one is equals to I D two plus I D three multiply by sixty, यहाँ से शुरू करना है तो आई थिंक स्टार्ट तो आप जानते हैं, स्टार्ट सिंबल से करना पड़ता है, और छोटा केस है तो मैं डायरेक्टली भी अटेम्प्ट कर सकता हूँ। तो look at this, I D is equals to E, अब मेरे को क्योंकि प्लस चाहिए तो ये एक रिकर्सिव प्रोडक्शन में यूज़ कर लेता हूँ, तो E tends to E plus T, फिर मेरे को मल्टीप्लाई भी चाहिए तो again let me use this like T star F, ये यूज़ कर लेता हूँ। और देन लास्ट में आई थिंक जो यूज़ होना था बन गया, अब तो इसे टर्मिनेट करो फटाफट। तो क्या कर सकते हैं, ई से जा सकते हैं टी पे, टी से जा सकते हैं एफ पे, and then I can write I D और basically I D two, that is kind of I D one, और इस टी से क्या बनाऊंगा, आई डी थ्री बना सकता हूँ। सो टी से जाऊंगा एफ के पास and then I choose I D three, और ये एफ डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा नंबर में which is nothing but sixty. तो ये देखिए ये पूरा ट्री हमने बना लिया। इस ट्री को हम पार्स ट्री या सिंटेक्स ट्री कह के बुलाते हैं। और क्योंकि ट्री बन गया इस स्ट्रिंग को रिप्रेजेंट करते हुए, इसका मतलब ये स्ट्रिंग ग्रामेटिकली करेक्ट है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं है। ये तो छोटा केस था, ग्रामर के अंदर चार प्रोडक्शंस थे, हमने खुद से बना लिया जल्दी से। कॉम्प्लेक्स केस में सी में, जावा में, पाइथन में, उसमें क्या होता होगा, तो you need some automated algorithm जिन्हीं को हम बोलते हैं पार्सर्स। तो top down parsers, bottom up parsers होते हैं जो पूरा प्रोसेस करने में हमारी मदद करेंगे, है ना। That is called syntax analysis. Look at this, मैं स्क्रीनशॉट यूज कर रहा हूँ।
इतने सारे प्रोडक्शन होते हैं एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। लुक एट दिस, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको जानी पहचानी भी नजर आएंगी, तो ये सिर्फ हवा हवा में बात नहीं कर रहे हम, एग्जैक्टली ऐसे ही हो रहा होता है। तो लुक एट द ग्रामर, ये I think C programming language की ग्रामर है। आप देख सकते हैं कितने सारे प्रोडक्शंस हमें यूज़ करने पड़ते हैं और किस तरह से पूरी कहानी आगे बढ़। ऑब्वियसली याद नहीं करना है, बस आइडिया समझने के लिए। नाउ अगर ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं है तो ट्री बनेगा, अगर ग्रामेटिकल मिस्टेक है तो ट्री बनता ही ना। अब ट्री बन गया, हम आगे अगले स्टेप पे which is semantic analysis. Semantic analysis में हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि जो स्टेटमेंट्स जिन पे हम काम कर रहे हैं वो मीनिंगफुल भी हैं कि नहीं, वो काम कर सकते हैं कि नहीं। जैसे और जो ट्री बनेगा बेसिकली हम कोई डिफरेंट काम नहीं करते यहाँ पे, जो ट्री ऑलरेडी हमने बनाया ना उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करते हैं। तो जो ट्री बनेगा उसके बाद उसको हम बोलते हैं एनोटेटेड पार्स ट्री। क्या बोलते हैं? Annotated parse tree. मतलब क्या है, I will go back to the same tree. For example जैसे मान लीजिए यहाँ देख लेता हूँ, आपने एक ऑपरेशन किया टी मल्टीप्लाई एफ, इसको आप टी में असाइन कर रहे हैं। तो बिफोर यू डू दैट है ना, आप यहाँ पे क्रॉस चेक कर सकते हैं क्या, तो देयर कुड बी स्टेटमेंट क्या, टी का जो डेटा टाइप है, I can write a if statement, ये यहीं पे लिख देता हूँ, फॉर यहाँ लिखूँ फॉर एग्जांपल, इधर अलाइन करना है ना, तो ऐसे लिख सकता हूँ if T dot type, T का जो टाइप है is equals to is equals to, comparison कर रहा हूँ ये, if if let me call is T one, suppose that becomes T two, T one dot type is equals to T two dot type and ये आपस में भी सेम होने चाहिए। मान लेते हैं टी टू डॉट टाइप, ऐसा जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, is equals to is equals to F dot type. इस तरह के कुछ कंडीशंस हम लगाते हैं ये देखने के लिए कि इनका डेटा टाइप मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इनको बोलते हैं सिमेंटिक रूल्स। आगे जाके बाद में डिटेल में पढ़ेंगे, पूरा चैप्टर है हमारा चैप्टर थ्री इसी चीज़ पे। क्या बोलते हैं? सिमेंटिक रूल्स। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर चेक करते हैं और अगर everything if everything is fine तो जो ट्री होता है वो थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाता है, उसको हम बोलते थे एनोटेटेड पार्स ट्री, और हमारा वो ट्री बन जाता है। अगर कुछ गड़बड़ होगी किसी भी स्टेप में तो हम यहीं तक रुक जाएंगे। स्पेलिंग मिस्टेक चेक कर लिया, ग्रामेटिकल मिस्टेक चेक कर लिया और मीनिंगफुल अगर स्टेटमेंट है कि नहीं वो चेक कर लिया। अब जो आगे का स्टेप है बेसिकली वो एरर के लिए नहीं लिखा, वो किसके लिखा? ट्रांसलेशन के लिए फाइनली। तो there you see next step हमारा क्या है, इंटरमीडिएट कोड जनरेटर। तो यहाँ देखिए हम क्या करते हैं, it generates a intermediate code that is a form which can be readily understood by machine. तो ये दोनों के लिए आसान है। अब हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं, इसका मतलब हाई लेवल लैंग्वेज जो थी वो ह्यूमन के लिए आसान थी, मशीन या असेंबली लेवल लैंग्वेज जो है वो बेसिकली असेंबलर के लिए, मशीन के लिए आसान है। ये हम बीच वाली फॉर्म में पहुंच चुके हैं। We have many popular intermediate codes, जैसे थ्री एड्रेस कोड एक स्टैंडर्ड है, आगे जाके पढ़ेंगे। आर्किटेक्चर में भी हम देखते हैं कि किसी भी इंस्ट्रक्शन में मैक्सिमम तीन एड्रेस हम एक्सेस कर सकते हैं।
Intermediate code is converted to machine level code using the last two phases, that is okay. It seems very easy to carry out the compiler, compiler के थ्रू होके हम जा रहे हैं and uh, to build a new compiler we don't need to build from scratch. हाँ, यहाँ पे एक बात समझिए, आइडिया क्या है, फ्रंट एंड और लास्ट एंड को ना हम चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलना चाह रहा हूँ हाई लेवल लैंग्वेज सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, पाइथन है, कुछ भी है। इंटरमीडिएट कोड जो है वो दरअसल हम बोलते हैं कि जो सोर्स लैंग्वेज है ना उससे न्यूट्रल है। तो मान लेते हैं अगर हमने एक लूप लिखा, इन चारों पांचों लैंग्वेज का सिंटेक्स सिमेंटिक्स अलग अलग हो सकता है, बट कायदे से इंटरमीडिएट कोड के अंदर उस प्रोग्रामिंग का भी कोई क्वालिटी को एट्रीब्यूट नहीं बचा। तो लॉजिकली होना ही चाहिए कि इंटरमीडिएट कोड देख के आप ना बता पाए कि जो सोर्स प्रोग्राम है वो सी में है, जावा में, पाइथन में, किसमें। सिमिलरली इसके आगे का जो कंपोनेंट होगा वो असेंबलर पे, हार्डवेयर पे डिपेंडेंट होगा। तो यहाँ बोलना ही चाह रहे हैं, आप क्या कर सकते हो, आप बहुत सारे अलग अलग फ्रंट एंड बना के रख लो, सी का अलग, सी प्लस प्लस का अलग, जावा का अलग, और फिर जिस भी हार्डवेयर के लिए आप कन्वर्ट करना चाहते हो उसी का फ्रंट एंड उठा के आप अटैच करोगे तो you can have different different combinations, है ना। इट इज़ नॉट कि आपको एकदम सेपरेट सेपरेट सब बनाना पड़ेगा। तो इंटरमीडिएट कोड एक तरह का न्यूट्रल स्टेज है जो ना बहुत ज़्यादा डेस्टिनेशन पर डिपेंड कर रहा है, हार्डवेयर पर जिसके लिए हमें असेंबलर के लिए, जिसके लिए हमें असेंबली लेवल लैंग्वेज लिखना है, ना ही हाई लेवल लैंग्वेज के लिए जहां से हमने काम करना स्टार्ट किया। नाउ जैसे यहाँ देखिए अगेन सेम इंस्ट्रक्शन जो हमारी थी, step by step three address instruction, ये हमें करना था ना, एक बार में तो नहीं कर सकते। तो पहले क्या कह रहा है, कह रहा है पहले z को 60 से मल्टीप्लाई कर लो, जो रिजल्ट आएगा वो एक टेम्परेरी वेरिएबल t1 में स्टोर कर लेंगे। देन देखो स्टेप नंबर टू में क्या कह रहा है, अब t1 को ऐड कर लेते हैं y के साथ और फाइनली जो रिजल्ट है t2 का वो x में स्टोर करेंगे। तो बेसिकली ये सारा काम एक स्टेप में नहीं हो पाएगा, छोटे छोटे तीन स्टेप हमें लगेंगे इस काम को करने में। यस, देन ऑब्वियसली ऑप्टिमाइजेशन, हर सब्जेक्ट में, हर वन शॉट वीडियो में मैं बात समझा रहा हूँ। इंजीनियरिंग का काम ही क्या है, स्टेप नंबर वन क्या करना है, कंसिस्टेंसी uh, पे ध्यान देना है, करेक्टनेस पे ध्यान देना है। स्टेप नंबर टू ऑप्टिमाइजेशन पे ध्यान देना है। तो एक बार फाइनल कोड को ऑप्टिमाइज करने का एफर्ट हमें ज़रूर करना चाहिए। इसमें बाद में बहुत डिटेल में बात करेंगे, लेकिन पूरा सेपरेट चैप्टर है आपका। ऑप्टिमाइजेशन दो तरह का हो सकता है, मशीन डिपेंडेंट और मशीन इंडिपेंडेंट। कुछ जेनरिक ऑप्टिमाइजेशन हो सकते हैं, जैसे अगर अभी मैं एक सिंपल एग्जांपल लिखूं, मान लीजिए कोई इक्वेशन बना समथिंग लाइक दिस कि b is equals to a plus zero, हुई होगी कोई कैलकुलेशन। क्या Compiler इतना समझदार हो सकता है कि उसको समझ आए कि यार जीरो के साथ ऐड करना doesn't make any difference, zero is identity for addition, तो क्यों ना मैं इसको सिंप्लीफाई करके ऐसा लिख दूं। इस तरह के ऑप्टिमाइजेशन। कुछ ऑप्टिमाइजेशन हो सकते हैं मशीन डिपेंडेंट, जहां पे मेरे को पता होना चाहिए कि मेरे हार्डवेयर की क्या कैपेबिलिटी है, तो सारे के सारे ऑप्टिमाइजेशन जिससे मैं अपना टाइम और स्पेस सेव कर सकूं, वो अटेम्प्ट हम यहाँ करेंगे ऑप्टिमाइजेशन फेज में। एंड फाइनली In the last step we have target code generation, जहां पर जो फाइनल असेंबली लेवल कोड है, देखिए हमारी सिंपल इंस्ट्रक्शन चेंज होके कितनी आ गई। तब z की वैल्यू पहले r में मूव कर रहा है, फिर r1 का 60 के साथ मल्टीप्लाई करेगा, रिजल्ट r1 में ही जाएगा, फिर r1 के अंदर y की वैल्यू ऐड कर ली एंड now store करा रहा है तो r1 का वैल्यू x के अंदर चला जाएगा। वही सारे स्टेप्स है, लेकिन एक हाई लेवल लैंग्वेज अभी असेंबली लेवल कोड में कन्वर्ट हो गई। तो ये पूरा डिस्कशन का आइडिया क्या था कि बेसिक आइडिया थोड़ा सा और डिटेल में आपको समझ आ जाए, क्यों वीडियो लंबी चलेगी, हर एक फेज आपका मान के चलो सेपरेट चैप्टर है जिसमें हमें डिटेल में काम करना है। तो बिफोर हम लेक्सिकल एनालिसिस या स्पेशली पार्सिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है इन सब में काम करें तो आप ये ना भूल जाओ कि बेसिकली हम क्या करने निकले थे। तो एक मोटा आइडिया आपको समझ आ गया, एक इंस्ट्रक्शन सारे फेज से होके कैसे निकलती है उसका एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको क्लियर हो गया। अब हम उसमें जा सकते हैं। एक चीज़ आप नोटिस करें कि सिंबल टेबल एक सेपरेट यूनिट है आपकी। सिंबल टेबल और एरर हैंडलर ये दो मॉड्यूल सारे फेज में काइंड ऑफ यूज हुए हैं, यस और नो। तो इनके बारे में एक बार छोटा छोटा डिस्कशन करेंगे, बाद में डिटेल में दोबारा बात करेंगे। सिंबल टेबल क्या है? It is a data structure being used and maintained by compiler. Compiler इसको यूज भी करता है और मेंटेन भी करता है। Consist all the identifier name along with their type. तो एक तरह से ऐसा मान लो हमारा डेटाबेस है। स्टार्टिंग ऑफ द फेजेस में जैसे आपने डिक्लेरेशन किया, क्या वेरिएबल का नाम है, क्या उसका स्कोप है, क्या उसका लाइफ टाइम है, किस तरह का जितनी भी इंफॉर्मेशन है वेरिएबल के बारे में, फंक्शन के बारे में, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन कौन होल्ड करके रखता है? सिंबल टेबल होल्ड करता है। It help compiler to function smoothly by finding the identifiers quickly. तो नॉर्मली ऐसा बोलते हैं कि जो स्टार्टिंग के फेज होते हैं वो ज़्यादातर सिंबल टेबल में डेटा स्टोर करते हैं, हमारा स्टोरेज है जब हमने प्रोग्राम पढ़ना शुरू किया। और जो लेटर फेजेस है Compiler के, वो आमतौर पे अब इस इंफॉर्मेशन को यूज़ करते हैं अलग अलग स्टेप में। तो सिंबल टेबल बहुत हेल्पफुल है। आ, यही मैं बोल रहा हूँ, फ्रंट एंड और बैक एंड। फ्रंट एंड आमतौर पे डेटा स्टोर करता है, बैक एंड आमतौर पर उस डेटा को यूज़ कर रहा होता है। तो एग्जाम्पल के साथ देखो, जैसे यहाँ पर आपको नजर आ रहा है कि मान लीजिए एक लाइन है int x is equals to ten, तो लाइन नंबर वन कीवर्ड क्या है, आइडेंटिफायर क्या है, क्या कांस्टेंट है, क्या ऑपरेटर है, वो सारा का सारा डेटा हम यहाँ पर मेंटेन करके रखते हैं। और जो मैं भी आपसे कुछ जनरल पॉइंट मेंशन कर रहा हूँ वही सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिख के रखे हैं। अगर बात करें आइडेंटिफायर के बारे में, तो पहली बात तो system to system, compiler to compiler exact implementation symbol table का अलग अलग हो सकता है, बट फिर भी अगर कुछ जनरल बात करें तो यू कैन लुक नेम, उसका टाइप, उसका स्कोप, उसका साइज, उसका ऑफसेट, ये सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। अलग अलग एरेज हो सकते हैं, रिकॉर्ड्स हो सकते हैं, प्रोसीजर हो सकते हैं, उन सब की एरे है तो उसका साइज़ क्या है, कॉलम कितने हैं, कोई प्रोसीजर है तो इनपुट पैरामीटर क्या है, आउटपुट क्या है, फॉर्मल पैरामीटर, जितना भी मेटा डेटा इंफॉर्मेशन है वो सबका सब कहाँ पे सिंबल टेबल में होगा। अगर मैं कुछ जनरल ऑपरेशंस की बात करूं क्या क्या करने की ज़रूरत पड़ेगी भाई? सबसे इंपॉर्टेंट आपको पहले तो कुछ इंसर्ट करना आना चाहिए, इंसर्ट नहीं कर पाए तो फिर क्या ही मतलब बनता है। उसके बाद कुछ सर्च करना, लुकअप करना, अगर कुछ मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है मॉडिफाई करना एंड फाइनली डिलीट करना। तो चार फंडामेंटल ऑपरेशन है जो आपको सिंबल टेबल पे करना आना चाहिए। बाद में अगेन मैं बोल रहा हूँ सेपरेट चैप्टर, तो डिटेल में बात करेंगे इसके बारे में, बट how you implement it. तो इसके भी बहुत सारे अप्रोचेज हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन हमारी क्या रिक्वायरमेंट है। लीनियर टेबल है, बाइनरी सर्च ट्री है, इवन लिंक लिस्ट है एंड हैश टेबल है। हैशिंग, इसकी बात हमने I think data structure में की थी। तो हैशिंग यहाँ पे ज़्यादा पॉपुलर है, द रीज़न बीइंग कि वो बहुत फास्ट है। हैशिंग का पूरा गेम ही क्या है, ये ट्राई करता है कि आपको सर्च टाइम ऑर्डर ऑफ वन ला के दे। तो क्योंकि Compiler आमतौर पर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि बहुत फास्ट होना चाहिए, वरना कोई मतलब बनता नहीं है। So that is the reason popularly हम इस अप्रोच को यहाँ पर यूज़ कर रहे होते हैं। तो सिंबल टेबल की बात आपको समझ आई। नाउ एरर हैंडलर, अब इसकी क्या कहानी है देखो, इसको ऐसे समझो जैसे मैंने आपसे बोला कि फर्स्ट फेज फ्रंट एंड जो है Compiler का, उसका काम दरअसल ट्रांसलेशन नहीं है, है ना। मोर इंपॉर्टेंटली उसका काम है एरर चेक करना। अब आप नोटिस करो, आपने कई बार, अगर मैं सी की बात कर लूँ सिंपल, न जाने कितने सारे प्रोग्राम आपने लिखे और कंपाइल करे होंगे। जब आप कंपाइल करते हो और मान लीजिए उसके अंदर एरर है, रन नहीं हुआ, वो रिजल्ट आपको लाके देता है कि दीज आर द एरर्स. क्या वो पहले एरर पर रुक जाता है या पहला एरर पकड़ने के बाद भी कंपाइलेशन कंटिन्यू करता है और जितने भी एरर है सबको एक साथ लाके दिखाता है, इजंट it? तो एरर हैंडलर का क्या काम है? आपने काम करना स्टार्ट किया, अगर लेक्सिकल एनालिसिस फेज में कुछ एरर मिले तो इसका मतलब ये नहीं कि कंपाइलेशन आप यहीं रोक देंगे, आपको सिंटेक्स और सिमेंटिक्स एनालिसिस भी करनी है ताकि जितने पॉसिबल एरर हैं जो समझे जा सकते हैं वो एरर डिस्प्ले किए जा सके। तो एरर हैंडलर का काम क्या है? Even though you identify some of the error, उस चीज़ को मैनेज करना और you know compilation process को आगे लेके चलना। लुक एट दिस, क्या लिखता हूँ, it is a sub routine to take care of the continuation of compiler even any error at any phase. अगर कि, कोई एरर किसी किसी भी फेज के अंदर मिलता है उसके बाद भी कंपाइलेशन के प्रोसेस को कंटिन्यू करना ये काम है, वेदर वो फेज़ वन हो, फेज़ टू हो, फेज़ थ्री हो, है ना। तो this is a basic idea जो एरर हैंडलर का रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्यूटी यहाँ पर है। तीन तरह के एरर हैं, आई थिंक उसके बारे में तो मैं, मैं डिटेल में बात कर चुका हूँ, called lexical error, syntax error, semantic error, depending on the phase. एक और बात, क्या ज़रूरी है कि जितने एरर हैं वो सारे के सारे एरर Compiler आइडेंटिफाई कर ले? तो यहाँ पर फॉर सेक ऑफ क्लैरिटी ये बात बतानी ज़रूरी है कि एरर को भी हम दो टाइप में क्लासीफाई करते हैं। कौन कौन से? Known as compile time error और रन टाइम एरर। तो आफ्टर कंपाइलेशन सिर्फ कंपाइल टाइम एरर ही पता लगाए जा सकते हैं। जैसे divide by zero is a very simple example, is an example of a run time error. तो अगर रन टाइम एरर होगा तो वो in the process of compilation obviously हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। तो ये एक आइडिया में क्लियर होना चाहिए। ओके, नाउ नेक्स्ट एक छोटा सा टॉपिक यहाँ पर हमारे पास है which is like phases and pass. अब ये क्या कहानी है, देखिए जितने भी स्टेप्स आपको नजर आ रहे हैं ना, ये सब के सब क्या है, these are nothing but the phases of compiler, है ना। तो स्टेज बोल लें, फेजेस बोल लें, more or less we are the same idea. तो देखिए पहले फेज की बात कर लेता हूँ। Phase of a compiler is a distinguishable stage which take input from the previous stage, process and yields output that can be used as a input for the next stage. तो एक स्टेज से डेटा लेना, इनपुट आउटपुट सबका डिफाइंड है। मैं आपसे बोलता हूँ सिंटेक्स एनालिसिस का इनपुट क्या है, तो इसका इनपुट है टोकन लेना लेक्सिकल एनालाइजर से और पार्स ट्री देना सिमेंटिक एनालाइजर को। सिमेंटिक एनालाइजर कौन है, इसका इनपुट है पार्स ट्री लेना सिंटेक्स एनालिसिस से और अनोटेटेड पार्स ट्री देना इंटरमीडिएट कोड जनरेटर को। तो एवरीबॉडी हैव डिफाइंड इनपुट और आउटपुट। तो ये सबके सब हमारे फेजेस हैं। पास क्या है, ओवरऑल ये सारे स्टेप्स हमें कितनी बार करने हैं, जो हमारा प्रोग्राम है ना उस प्रोग्राम से कितने पास लेने हैं। मतलब तो देखिए डिफॉल्ट केस में हमें लगता है कि एक बार काम करना शुरू करेंगे और पूरा कंप्लीट करते करते सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। बट आजकल के जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है ना वो बड़े कॉम्प्लेक्स हैं, धीरे धीरे फंक्शनैलिटीज बहुत कॉम्प्लेक्स हो गई है। जैसे for example now day programming language allowed late declaration also, ये कोई दिक्कत नहीं है। सी में क्या है कि आप पहले डिक्लेयर करेंगे उसके बाद यूज़ करेंगे। आजकल क्या हो सकता है कि आप पहले यूज़ कर लें बाद में डिक्लेयर करेंगे। तो अब Compiler एक इटरेशन में ये सारी चीज़ समझ ले और उसको you know identify कर ले ज़रूरी नहीं है। तो वी हैव मल्टीपल अप्रोचेस। तो दो तरह के Compiler होते हैं, कौन कौन से? One is called single pass compiler and one is called multi pass compiler. तो सिंगल पास कौन होंगे, जो ये पूरा जितने भी स्टेप्स हैं एक बार पूरा फ्लो करेंगे और एक ही बार फ्लो करके जो भी उनकी प्रॉब्लम है उसको पूरी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लेंगे। मल्टी पास ऑन अ कॉन्ट्ररी क्या करेंगे, हो सकता है वो मल्टीपल टाइम्स में भी दो बार या शायद उससे भी ज़्यादा बार पूरे Compiler से गो थ्रू होके जाएं इन ऑर्डर अपना पूरा काम कंप्लीट करने के लिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने लिखे हैं बिकॉज कई बार मैंने देखा है कि आपके यूनिवर्सिटी में एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट सिंगल पास के, read and process the source code in a single pass translating directly into machine code. आप उसे असेंबली लेवल कोड मान के चले तो एक पास में काम करेगा, फास्टर होगा बिकॉज ऑब्वियसली उसको एक ही बार ट्रेवर्स करना है, मेमोरी एफिशिएंट भी होगा बिकॉज उसको कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ें यूज़ करनी नहीं है। ऑप्टिमाइजेशन के केस में अच्छा नहीं चलेगा, क्यों? देखो जिसके पास ऑप्शन है मल्टीपल पास लेने का, जाहिर सी बात है वो बेटर ऑप्टिमाइजेशन ऑफर कर सकता है, बट यहाँ पर Offers limited optimization capability due to less context understanding of the entire program. आसपास की बात तो समझ आएगी, लेकिन पूरे प्रोग्राम में क्या हो रहा है, क्योंकि मैं एक ही बार फ्लो कर रहा हूँ, वापस नहीं जा सकता, तो ऑप्टिमाइजेशन अच्छा नहीं होगा। अगर लैंग्वेज सिंपल है, कोई बहुत, वही मैं आपसे बोल रहा था कि सी जैसी सिंपल लैंग्वेज है, you can go for it. Complex language में मुश्किल हो जाता है, तो best for simple language. Idea of simpler languages, programming language where complex analysis and deep optimizations are not required, then it is better to go with single pass compilers. Example, Fortran, Pascal, even Tiny C compiler, ये सब के सब कौन है, सिंगल पास है। Let me go with multi-pass now. So, uh, I'll go one by one. A multi-pass compiler is a type of compiler that process the source code multiple time before producing the final output. तो ये एक बार में नहीं, मल्टीपल टाइम्स पूरे सोर्स कोड को स्कैन करेगा। कैसे करेगा? Look at this, multiple scans of the source code. ये बात हमने समझ ली। यहाँ पे ऑब्वियसली क्योंकि मैं मल्टीपल टाइम स्कैन कर रहा हूँ तो जो ऑप्टिमाइजेशन होगा वो नेक्स्ट लेवल है, क्योंकि पूरा कॉन्टेक्स्ट मैं समझ सकता हूँ मल्टीपल टाइम्स रीड करके। Context awareness, have a deeper understanding of the programming context which allow more sophisticated error checking and optimization. जैसे मैं एग्जांपल आपसे देता था, even late declaration is allowed, तो वो सारी चीज़ें हो सकती हैं। Memory usage, obviously single pass के कंपैरिजन में इसको ज़्यादा मेमोरी इस्तेमाल करना पड़ेगा क्योंकि मल्टीपल पासेस इसको लगाने हैं। एग्जाम्पल हम जीसीसी की बात करते हैं, L L V M multipass compilers हैं जो आजकल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में सपोर्ट जिनका हमें देखने को मिलता है। तो ये एक छोटा सा डिस्कशन था, फिर भी मेरा मन नहीं माना तो what I have done also, जो I think आप लोगों को ज़्यादातर केस में बहुत हेल्पफुल होता है, ये table by table difference, so that पाँच नंबर में कोई आपसे पूछ लेना कि सिंगल पास मल्टी पास क्या है या डिफरेंस क्या है, तो हेडिंग आपको याद रहे, दो दो चार चार पॉइंट्स लिखने हैं, will get full marks. Yes, ठीक है सर, ये बात क्लियर हो जाती है। अगला टॉपिक अब बात करते हैं बूटस्ट्रैपिंग की। अब बूटस्ट्रैपिंग और मैं बोलूँ तो क्रॉस Compiler, ये दोनों थोड़े रिलेटेड हैं, तो एकदम इंडिविजुअली दोनों को डिस्कस करना थोड़ा मुश्किल है, बट एक एक करके मैं पैटर्न बाय पैटर्न लेके चलता हूँ, तो I hope आप आइडिया समझोगे। मैं पहले बूटस्ट्रैपिंग डिस्कस करता हूँ, तो लॉजिक समझिए क्या है। I go one by one. Bootstrapping in compiler design is a fascinating and a critical concept. In early stages, initially compiler were written in assembly language or a low level specific language specific to the hardware. भाई जब हमने गेम खेलना स्टार्ट किया था, जो you know nineteen fifties और सिक्सटीज़ की बात कर रहे हैं, जब हमने Compiler बनाने स्टार्ट किए थे तो उस समय हमारे जो Compiler थे वो किस लैंग्वेज में लिखे थे? तो ऑब्वियसली या तो हम कोशिश करते थे सीधे मशीन लेवल पे लिखे या असेंबली लेवल पे लिखे। आइडिया समझो ना क्या है। मान लीजिए हमने पहली लैंग्वेज बनाई फोर्ट्रान, या मान लीजिए फर्स्ट लैंग्वेज इमेजिन करते हैं कि सी बनी।
अब जब सी पहली बार बन रही है तो उसका Compiler भी तो किसी लैंग्वेज में लिखा होगा, है ना। तो how do you compile the first compiler, problem ये है। तो क्या सबसे पहले जब बनाएंगे क्या सी का Compiler सी में लिखा हो सकता है? नहीं, वो तो फर्स्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना। सी का Compiler सी में लिखा होगा तो उस Compiler को कंपाइल कौन करेगा? तो लॉजिक ये है कि जो पहला Compiler था, स्टार्टिंग के जो Compiler थे, वो हम डायरेक्ट मशीन लेवल में, असेंबली लेवल में लिखते थे। ऑब्वियसली वो लिखना बहुत मुश्किल था, वो लिखना बहुत टफ था, लेकिन और ऑप्शन भी नहीं था, तो स्टार्टिंग में तो चला, बट धीरे धीरे क्या होने लगा, लैंग्वेज की कॉम्प्लेक्सिटीज़ बढ़ने लगी, फंक्शनैलिटीज़ बढ़ने लगी। अब अगर आज के टाइम पे हम बात करें C, C plus plus, Java, Python, ये जो एकदम advance high level programming languages हैं, क्या इनके जो Compiler हैं वो आप मशीन लेवल में डायरेक्ट लिखने की हिम्मत कर सकते हो जीरो वन जीरो वन में? That will be damn tough. तो हुआ क्या, the programming language evolved and needs for writing compiler in a high level language become evident. तो हुआ क्या समय के साथ, वही जो मैं आपसे बोल रहा हूँ, जैसे जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस टफ होते गए ना, इस बात की ज़रूरत समझ आने लगी कि यार Compiler जो है अब वो मशीन या असेंबली लेवल में नहीं लिख सकते, उसको एक हायर फॉर्म में हमें लिखना पड़ेगा। और यहाँ पर जो कंसेप्ट आया वो आया बूटस्ट्रैपिंग का। बूटस्ट्रैपिंग कैसे काम करता है? So bootstrapping was introduced a solution to this. It refers to writing the compiler in the same language intended to compile. अब ये होगा कैसे, तो I take you step by step. और यहाँ पर ये टी डायग्राम हम स्टडी करते हैं, बड़े कमाल की चीज़ है, पहली बार देखने में आपको थोड़ा अजीब लगेगा बट then you will understand. तो ऐसे समझो आप, इन द स्टार्टिंग मैं सी लैंग्वेज को एग्जांपल मानता हूँ, तो मान लेते हैं सी का हमने एक इनिशियल वर्जन बनाया जिसे हम बोल रहे हैं सी नॉट. इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो, this is not a full fledged C language. मान लेते हैं सी की कुछ बेसिक फंक्शनैलिटी, सी का एक सबसेट या एक इनिशियल वेरिएंट हमने लिया, so this is the input, और हमने Compiler बनाया जो इस सी के सबसेट को कन्वर्ट करता है असेंबली लेवल लैंग्वेज में। यस, और ये जो Compiler है ये खुद लिखा हुआ असेंबली लेवल में। अब क्योंकि खुद असेंबली लेवल में लिखा है तो उसको कंपाइल करने की जरूरत नहीं है। अब ये भी इमेजिन कर सकते हो कि मशीन लेवल में लिखा है। I will consider that it is written in assembly level. इसको बोलते हैं टी डायग्राम। तो this is input, this is output and this is the medium और the language of the compiler. Compiler किस में लिखा है? तो पहले हमने ये काम किया। ये काम करना फिर भी रिलेटिवली थोड़ा सिंपल है क्योंकि ये फुल फ्लेज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं, उसका एक छोटा सा सबसेट है, है ना। और Compiler असेंबली में लिख लिया तो मैनेज किया जा सकता है, देन कहानी आगे बढ़ी। एक बार जब ये कंपाइलेशन हमने कर लिया, अब हम स्टेप नंबर टू पे पहुंचे और देखिए हमने क्या किया। इस बार हमने सी के सबसेट पे नहीं, हमने proper full fledged C language उठाया, और उसको हमने कन्वर्ट किया असेंबली लेवल में, जो कि ऑब्वियसली Compiler की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसे करना भी था। बट मज़े की बात यह है कि चीज़ों को थोड़ा आसान करना है तो इस बार जो हमारा Compiler है वो हमने असेंबली लेवल में नहीं लिखा, वो हमने सी नॉट में लिख दिया, क्योंकि सी नॉट ऑलरेडी कंपाइल हो चुकी है। तो अगर सी नॉट कंपाइल हो चुकी है तो Compiler भी बेसिकली कंपाइल्ड है। अब ये काम करना रिलेटिवली थोड़ा सा आसान है। अब आप बोलेंगे ये एग्जीक्यूट कैसे होगा, तो देखिए ये फॉर्मेशन आपको समझाता हूँ, दो टी डायग्राम कैसे मर्ज होते हैं और कैसा थर्ड डायग्राम बनता है। हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि अब हमारे पास एक Compiler है जिसका इनपुट सी है और आउटपुट असेंबली लेवल है, जो लिखा हुआ है सी नॉट में। अब मशीन को सी नॉट कैसे समझ आएगी, तो है ना हमारे पास अर्लियर वर्जन है, हमारे पास अर्लियर, ये दोनों हमेशा सेम होंगे, नोटिस करिए। हमारे पास एक वर्जन है जो कि असेंबली में लिखा हुआ है, जो कि मशीन को समझ आता है, कंप्यूटर के हार्डवेयर को समझ आता है, जो सी को असेंबली में कन्वर्ट करता है। तो बेसिकली कितने स्टेप हुए, सी कन्वर्ट हुआ सी नॉट में और सी नॉट कन्वर्ट हुआ असेंबली में, और असेंबली में कन्वर्ट हुआ तो बात कंप्लीट हो गई। तो टेक्निकली इन दोनों का रिजल्ट हमें यहाँ नजर आया। तो बेसिकली अब दोनों मिलकर कैसे बिहेव कर रहे हैं, ये बिहेव कर रहे हैं जैसे कि एक Compiler हमने बना लिया हो जो सी को असेंबली में कन्वर्ट कर रहा है और Compiler लिखा हुआ है असेंबली में। हालांकि फैक्ट ये है हमने डायरेक्ट असेंबली में लिखा नहीं है, हमने दो अलग-अलग काम किए, हमने सी को सी नॉट में कन्वर्ट किया और सी या सी नॉट का Compiler, सी का Compiler सी नॉट में लिखा और सी नॉट का मशीन में लिखा। तो हमारे लिए दो काम स्टेप बाय स्टेप करने आसान हो गए, हमें डायरेक्ट सी नॉट का असेंबली में नहीं लिखना पड़ा। इमेजिन करो ये बूटस्ट्रैपिंग समय के साथ बढ़ती जा सकती है। कल को मान लो हमने सी का एक और एडवांस वर्जन बना लिया, तो अब लॉजिक क्या है, ध्यान से देखिए, वो एडवांस वर्जन कैसे चलेगा। लेट मी उसका नाम रख देता हूँ सी एडवांस, मे बी जावा पाइथन कुछ और मान लो। अब उसका Compiler मैं लिख सकता हूँ सी में, वो कन्वर्ट करेगा सीधे असेंबली लेवल में। अब कैसे चल रहा है, तो फिर वही कहानी, सर ये जो Compiler है वो सी में लिखा हुआ है, सी को सी नॉट पढ़ना जानता है, सी नॉट को असेंबली पढ़ना जानता है। तो this is a process of bootstrapping कि धीरे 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 हम कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म भी आंसर कर पाते हैं इस कंसेप्ट की मदद से, है ना। तो I hope bootstrapping का एक बेसिक आइडिया आपको समझ आएगा। और वही यहाँ पर लिखा है कि इनिशियल स्टेप में हम एक बूटस्ट्रैप, बूटस्ट्रैप, बूटस्ट्रैप क्यों बोल रहे हैं? पहला प्रोग्राम जो मेन मेमोरी में Operating System लोड करता है, या नॉट, नॉट Operating System, वो प्रोग्राम जो Operating System को लोड करता है उसे बोलता है बूटस्ट्रैप करना, गेम शुरू करना, कहता है ना सिस्टम बूट हो रहा है। यहाँ से गेम शुरू हुआ और आप जब तक चाहे इसको आगे लेके जा सकते हैं, है ना। तो अगर हम कोई पाइथन या कोई भी नई लैंग्वेज लेके आते हैं, हमें टेंशन नहीं लेनी कि इसका Compiler डायरेक्ट असेंबली में लिखेंगे, वो बहुत सारे काम हम पहले से कर चुके हैं, तो रीवर्क कम है, रीयूज ज़्यादा है, वो कहानी है, है ना। तो दैट इज द आइडिया. और newer version next to next हम क्रिएट करते जा सकते हैं। वो पूरी कहानी मैं दोबारा यहाँ पे लिख रहा हूँ सो दैट यूनिवर्सिटी में if it is five mark ten mark में पूछा जाए तो कोई कंफ्यूजन ना हो। So it's a process of writing a compiler for programming language using the language itself. In other word, it is a process of using compiler written in uh, particular programming language to compile a newer version of a compiler written in the same language. तो newer newer variants पे हम जाते जाते हैं, और ये जैसे सी का मैंने पूरा एग्जाम्पल दिखा, वही एग्जाम्पल यहाँ पे मैं कोट कर रहा हूँ। सेम लैंग्वेज में लिखने का एडवांटेज क्या है? अब जैसे सी का हमने सी नॉट में लिखा या सी एडवांस का सी में लिखा, क्योंकि लैंग्वेज का Compiler भी टेक्निकली उसी लैंग्वेज के प्रीवियस वर्जन में लिखा हुआ है ना, तो उसका सिंटेक्स सिमेंटिक समझना, ऑप्टिमाइजेशन कर पाना, रिलेटिवली बेटर कंट्रोल रखना, वो सब पॉसिबल होगा। वही सारे पॉइंट यहाँ पे मैं एग्जांपल में लिख रहा हूँ विद एडवांटेज। एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज बोल सकते हैं, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग तो होगा क्योंकि you are not writing it directly, you are doing it step by step, है ना, वो कहानी है। नाउ अगला एक आइडिया था क्रॉस Compiler. अब क्रॉस Compiler क्या है? देखिए बूटस्ट्रैपिंग तो ये आइडिया हुआ कि हम बात कर रहे हैं डे वन से, 1960 से आज तक कैसे हम धीरे धीरे you know languages की कॉम्प्लेक्सिटी को और इम्प्रूव करते आए हैं और कैसे हमने समय के साथ चीज़ों को सिंप्लीफाई किया है। क्रॉस Compiler आर्ट क्या है, इसको ऐसे समझो, I go step by step. अब तो आपको टी डायग्राम पढ़ना आ गया है। This is diagram number one. हमारे पास एक Compiler है, जैसा आपने समझा इनपुट आउटपुट एंड किस लैंग्वेज में लिखा है, जो वाई लैंग्वेज को किसी मशीन एम के लिए डायरेक्ट मशीन लेवल कोड में कन्वर्ट करता है, और मान लेता हूं कि वो Compiler लिखा भी machine level machine level language यानी कि एम में ही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। या इसको अगर ऐसे इमेजिन करें, इनपुट है वाई, Compiler भी लिखा हुआ है मशीन लेवल लैंग्वेज में ही, तो इसको फर्दर किसी का सपोर्ट नहीं चाहिए। और ये किसके लिए कन्वर्ट कर रहा है? ये डायरेक्ट मशीन लेवल में कन्वर्ट कर रहा है, बात खत्म हो गई। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं एक नया मशीन बनाना, एक नया Compiler बनाना चाहता हूँ जो कि इनपुट एक्स को किसी लैंग्वेज एक्स को किसी लैंग्वेज जेड में कन्वर्ट करे फॉर द सेम मशीन, इसी हार्डवेयर के लिए। कैसे बनाऊंगा? तो इसको बोलते हैं क्रॉस Compiler, एक नया मशीन बनाना, यानी ये बूटस्ट्रैपिंग की तरह नहीं। तो आइडिया देखिए क्या है, आइडिया ये है क्यों ना मैं काम करें, इसका Compiler वाई लैंग्वेज में लिखे। अब देखो फिर वही बात है, एक्स को जेड में कन्वर्ट करेंगे यूजिंग वाई लैंग्वेज। अब वाई लैंग्वेज क्या मशीन को समझ आती है? वो मशीन को पहले समझ आती है, तो मशीन के पास ऑलरेडी एक Compiler है जो वाई लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना जानता है, जो खुद मशीन लैंग्वेज में लिखा उसे किसी का सपोर्ट नहीं चाहिए। तो फिर वही बात, ये दोनों इक्वल, ये दोनों इक्वल, ये मिलके कैसे बिहेव करेगा? ये वाई को एक्स को ये ट्रांजिटिविटी होते हुए एम में कन्वर्ट करेगा, एम को यूज करते हुए जेड को, एक्स को जेड में कन्वर्ट करेगा। तो एक्स कन्वर्ट हो जाएगा जेड में and the machine is written in M। हालांकि डायरेक्ट लिखा हुआ नहीं है, ये बिहेव कर रहा है। लिखा हुआ कैसे है? एक्स वाई के थ्रू कन्वर्ट होता है और वाई एम पे डायरेक्ट लिखा हुआ जो मशीन पढ़ना जानता है। तो this is known as cross compilation, जहां पर कि हम दो वेरिएंट है इसके, दोनों समझाता हूँ। एक वेरिएंट तो ये है कि सेम कंप्यूटर है, कंप्यूटर का नाम है एम, उस पर प्रीवियस एक मशीन, एक Compiler पहले से बना हुआ था, एक नया Compiler हमने बना लिया पुराने Compiler का यूज़ करते हुए। एक और आइडिया है, ये आइडिया देखिए बहुत मज़ेदार है। यहाँ दो मशीन्स है और कैसे एक, जैसे बोलते हैं ना प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंस, एक मशीन पे रहते हुए क्या दूसरे मशीन के लिए कोड जनरेट किया जा सकता है? हाँ, कैसे नोटिस करिए। अब यहाँ देखिए हमारे पास, मैं इसको डायग्राम वाइज अलग से दिखाता हूँ। हमारे पास एक Compiler है जो कि इनपुट लेता है let me से सी लैंग्वेज, डायरेक्ट कन्वर्ट करता है मशीन लेवल लैंग्वेज में, और ये जो Compiler है सर ये एम में लिखा हुआ है, नोटिस करिए, है ना, बहुत बेसिक बात है, ऑर्डर में चल रहा हूँ। नाउ मुझे एक नया Compiler बनाना है जो कि सी को कन्वर्ट करे, let me से let me take a new language जो कि सी प्लस प्लस को कन्वर्ट करे किसी नए मशीन एन के लिए, बट ये काम होना चाहिए मशीन एम पे ही। तो बेसिकली क्या एक कंप्यूटर पे हम एक ऐसा कोड जनरेट कर सकते हैं क्या जो किसी दूसरी मशीन पर रन करे? ऐसा कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, नोटिस करिए। तो देखिए ये तो हमारे पास पहले से है कि हमको सी को कन्वर्ट करना मशीन, हमारे पास पहले से है जो सी को मशीन लेवल एम में कन्वर्ट कर रहा है, कैसे, यूजिंग एम। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक नया Compiler बनाता हूँ जो सी प्लस प्लस को मशीन एन के मशीन लेवल कोड में कन्वर्ट करेगा और वो मैं लिखूंगा सी में। अब ये गेम क्या है, फिर वही बात ट्रांजिटिविटी, क्योंकि सी को मुझे पहले से कन्वर्ट करना आता है in machine for machine M, अगर मेरे पास एम में कोड लिखा हुआ है तो फिर वही बात, ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, तो लॉजिकली ये कैसे बिहेव करेगा, हम सी को भी एन, सी प्लस प्लस को भी एन में कन्वर्ट करना सीख जाएंगे और टेक्निकली वो किस में लिखा हुआ है, एम में। हालांकि वो एम में नहीं लिखा, वो एक तरफ लिखा है सी में और सिर्फ फिर एम के थ्रू हो जाता है एम में convert. That is how it is working. तो क्रॉस कंपाइलेशन के दो वेरिएंट है। पहला, सेम मशीन के लिए अगर आप कोई नया Compiler बनाना चाह रहे हैं किसी नए लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए, वो हम कर सकते हैं। और दूसरा, सेम मशीन पे अगर किसी दूसरे मशीन के लिए आप कोड जनरेट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें मिलकर यहाँ पर एज अ क्रॉस Compiler काम करती है। यस, तो initially software was often developed and executed for the same type of machines. इसका इंसेप्शन क्या है, ज़रूरत क्या है भाई? स्टार्टिंग में कुछ ही लिमिटेड तरह के आर्किटेक्चर थे, मशीन थी, उसी के लिए सॉफ्टवेयर डेवलप होता था, काम हो जाता था। बट जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ, और हम जानते हैं हार्डवेयर में ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ रिलेटिव टू सॉफ्टवेयर, तो अब इतने सारे वेरिएंट हमारे पास है, इतने तरह के मशीन है, इतने सारे तरह के आर्किटेक्चर है, उसको कैसे मैनेज करें? तो ये टेक्निक्स हमें मदद करती हैं कि जो हमारी मशीन है उस पर बैठकर हम किसी तीसरे मशीन के लिए आइडिया जनरेट करें। अगर बहुत ज़्यादा दिमाग में नहीं बैठ रहा है एडवाइस कि कम से कम एक या दो बार तो आप दोबारा से देखें।
अदरवाइज ये दो तीन डायग्राम याद करके एक एग्जाम्पल बना के आएंगे तो going to get full marks. Yes, ठीक है सर। अब थोड़ी सी बात करते हैं डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा के बारे में। थोड़ा सा मैं कॉन्टेक्स्ट क्लियर कर दूँ कि अब ये अचानक से डीएफए मशीन मॉडल ये क्या है। अ, अगर आप पहले से टीओसी वाली सिंगल शॉट देख चुके हैं, वन शॉट देख चुके हैं, देन ऑब्वियसली आपको पूरा आइडिया कि ये क्या है। तो ऑटोमेटा या Theory of Computation जो हमारा मेन सब्जेक्ट है, मान सकते हैं Compiler का थ्योरेटिकल बैकग्राउंड हमें जहाँ से मिलता है, तो वहाँ पर हम you know D F A, P D As and Turing machine, वो सारी चीज़ें बहुत डिटेल में और बहुत अच्छे से हम डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर इसको पढ़ने का कारण ये है कि जो Compiler का टेक्निकली हमारा पहला फेज है which is like lexical analysis, वहाँ पर जो टूल यूज़ होता है that tool is actually DFA. तो that is the reason DFA या रेगुलर एक्सप्रेशन या एनएफए का बहुत छोटा सा स्लाइट अंडरस्टैंडिंग Compiler के सिलेबस में आमतौर पर रखा जाता है, सो that आपको उसको थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ आए। Because जो स्टेप नंबर टू है Compiler का, विच इज सिंटैक्स एनालिसिस, जो हम कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर का यूज़ करके करेंगे, वो तो डिटेल में पढ़ ही लेंगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये क्योंकि इतनी डिटेल में नहीं पढ़ रहे, इस वजह से यहाँ पर लिखा हुआ है। तो मैं थोड़ा समय लूँगा, एक एक दो दो बेसिक बेसिक टॉपिक आपको याद दिलाऊंगा। बट अगेन अगर आप इसमें बहुत डिटेल में अंडरस्टैंडिंग लेना चाहते हैं तो जो टीओसी का वन शॉट है उसके स्टार्टिंग की आप कुछ कंटेंट देख लेंगे एक डेढ़ घंटे का, तो आपको सारी की सारी बैकग्राउंड एकदम शानदार तरीके से समझ आ जाएगी। तो फिर मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। So DFA, a deterministic finite automata is defined by how many tuples? Five tuples हम इसे डिफाइन करते हैं। एक तरह का मशीन मॉडल है जिसमें कौन कौन से टपल्स है, कैपिटल क्यू जो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स हमारे होते हैं उसको रिप्रेजेंट करता है, सिग्मा इनपुट अल्फाबेट, एक हमारे पास एग्जैक्टली वन इनिशियल स्टेट होती है, we have number of final state जो कि जीरो भी हो सकती है, तो from zero to any number final states is there, and then we have a transition function. तो ट्रांजिशन फंक्शन हमें कैसे क्या बताता है कि कैसे एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे हमें ट्रांजिशन करना है, हमें स्विच करना है। टू गिव एन एग्जाम्पल, एक एक्सप्रेशन की मदद लेके एक एक्सप्रेशन बना भी लेते हैं, एक मशीन बना लेते हैं, जो कि अगेन एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, और अप्रोच क्या है वो भी आपको समझा देता हूँ। तो लुक एट दिस। और मजे की बात है कि यहाँ पे ऐसा नहीं बोला गया कि डीएफए बना, बोला गया एनएफए। नॉन डिटर्मिनिस्टिक वर्जन में क्या होता है, हम एक से ज़्यादा मूव्स भी ले सकते हैं। तो ऑब्लिक का मतलब है चॉइस। तो basically what does it mean, इसका मतलब है आइदर ए या फिर ए बी बी या फिर क्या लिखा है नोटिस करिए, that is A star and B plus, है ना, Keene closure, positive closure by using Thompson construction methodology. तो थॉम्सन कंस्ट्रक्शन मेथोडोलॉजी क्या होता है, जहां पर आप सारी चीज़ की एक साथ टेंशन, मतलब वैसे भी रेगुलर एक्सप्रेशन पे काम करना आसान है जो अब समय के साथ हमने सीखा है। आइडिया क्या है कि इसको स्टेप बाय स्टेप हम डिकम्पोज कर सकते हैं। कैसे करेंगे नोटिस करिए। तो मैं एक काम करता हूँ, पहले सिंगल इनिशियल स्टेट मानता हूँ और तीन रास्ते हमारे पास हैं इनिशियल से फाइनल पे जाने के। या तो सिंगल ए आपके पास हो, या तो जैसे ट्रांजिशन ग्राफ में हमने पढ़ा था टीओसी में ए बी बी, या फिर A star and B plus. अब ऑब्वियसली ये कोई परफेक्ट एनएफए नहीं है, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं। यही है थॉमसन कंस्ट्रक्शन। तो एक लॉजिक क्या हो सकता है नोटिस करिए, लुक एट दिस। एक तो ये अंग्रेज छोटे छोटे काम भी करते हैं, उसमें भी नाम लगा देते हैं, कितनी महान बात हो गई। तो <laughs> सिंगल ए, इसको तो फर्दर सिंप्लीफाई कर नहीं सकते। अब यहाँ पर ए बी बी है ना, तो we can have a single A and then we can have single B and then we can have B. तो ऐसे हम आगे जा सकते हैं। ए स्टार है तो यहाँ पे आप बिल्कुल एप्सिलॉन का इस्तेमाल करिए, सो दैट नल ट्रांजिशन लिया, आगे बढ़े। ए स्टार मतलब any number of A's you can have. अभी बी प्लस है तो इसका मतलब क्या बताओ, कम से कम एक बी तो लेना ही पड़ेगा आपको, बिकॉज पॉजिटिव क्लोजर है। अगेन ये सारी बैकग्राउंड हम टीओसी में पढ़ चुके हैं, what is Keane closure and positive closure. Then we have B plus, तो सिंगल बी के बाद कितने भी नंबर ऑफ बी हो सकते हैं। And again using epsilon I want to go to the final state. तो there you see same expression का हमने यहाँ पे मशीन वर्जन बना लिया, और यही दरअसल वर्जन्स या वेरिएंट्स जो है ना वो बाद में हमें हेल्प करते हैं लेक्सिकल एनालिसिस में, टोकन आइडेंटिफिकेशन में। इस वजह से इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड, इसका थोड़ा सा आइडिया यहाँ पर डिस्कस करके चल रहे हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्या पूछा, A B star oblique A B, है ना। ये भी आमतौर पे कॉलेज यूनिवर्सिटी में इस तरह के क्वेश्चन पूछे तो मुझे लगा कि सैंपल से लेके बात करूंगा एग्जाम्पल के साथ, तो आप जल्दी रिलेट करेंगे। लगाइए एक मिनट दिमाग लगाइए, इसमें बताओ कैसे करेंगे। वीडियो पॉज भी कर सकते हो, है ना, ट्राई करते हैं। तो अगेन स्टेप नंबर वन, आप चाहो तो यहाँ एक और छोटा स्टेप लिख देता हूँ। स्टेप नंबर वन, जो भी एक्सप्रेशन लिखा है ना, इनिशियल से फाइनल का रास्ता बनाइए और ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन बस यहाँ पे ऑब्लिक है तो मैं चॉइस के साथ लिख देता हूँ, एक साथ भी लिख सकते हैं। Now that is step number one. Step number two में अब देखो आप क्या कर सकते हो। In step number two you can have two different paths. इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। So A B star and that is A B. अब ये दोनों ही फर्दर सिंप्लीफाई हो सकते हैं, तो फर्दर सिंप्लीफाई कर लेते हैं सर। सो यहाँ पर I can have a A, then हमारे पास हो सकता है epsilon, then we can have a B star, so B का loop, and then using epsilon we go to final state, है ना। और यहाँ पर तो ए बी है, तो बस एक सिंगल स्टेट में बीच में लगा लेता हूँ सर।
उसके अलावा मुझे नहीं लग रहा इसमें और कुछ प्रॉब्लम होगी। So again you see step by step Thompson construction, ताकि एग्जाम में जब आप करके आए तो एग्जामिनर को समझ भी आए कि इसने एकदम से आंसर उठा के कहीं से चीटिंग करके नहीं लिख दिया, स्टेप बाय स्टेप पूरा आंसर कन्वर्ट किया है। तो ये कहानी हो जाती है। देन आगे बढ़िए, एक और आखिरी केस देख लेते हैं। ये क्या है, ज़ीरो, ये ज़ीरो वन पे ले लेते हैं। तो ज़ीरो प्लस वन का whole star and then we have single zero single one and one zero. तो जैसा हमने सीखा है स्टेप नंबर वन, पूरी की पूरी कहानी में ऐसे लिख देता हूँ। So this is like zero plus one whole star and then we have zero one and then we have one zero. Yes, now after this अब इसको डिकम्पोज करना स्टार्ट करो। तो एप्सिलॉन से इस ऑर्डर को रेस्पेक्ट करते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो there you have you have a cycle of zero one zero one, जब तक चाहो जितनी बार चाहो। एक और एप्सिलॉन लगा लेता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो ऑर्डर में। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं चॉइस है, इस चॉइस का क्या मतलब होगा अगर एक ही स्टेप में कर दूँ तो, या तो ज़ीरो, दो अलग अलग रास्ते बना देता हूँ, या तो वन, दोनों में से कोई एक लेके आप आगे जा सकते हो। और आगे आप देखोगे तो कॉन्कैटिनेशन है, तो या तो ज़ीरो या तो वन नहीं, वन भी चाहिए और ज़ीरो भी चाहिए और सेम ऑर्डर में चाहिए। So first you must have a one and then you must have a zero and then you go to final state. Look at this, पूरी कहानी एकदम वैल्यू बाय वैल्यू ऑर्डर में हम कन्वर्ट कर रहे हैं और देख रहे हैं, है ना। सो, मैं दोबारा से याद दिला रहा हूँ, whether it is regular expressions और एन एफ एज और डी एफ एज, है ना, बहुत डिटेल में टी ओ सी में बात की है, तो आप स्टार्टिंग का थोड़ा वीडियो देख सकते हो one shot. Otherwise basic basic understanding मैं यहाँ डिस्कस करके चलूँगा। एंड अगर अभी सेमेस्टर में सिर्फ compiler design है तो उसके कॉन्टेक्स्ट में कोई बहुत इंपॉर्टेंट बात नहीं जिसमें इतने डिटेल में यहाँ बात की जाए। और नॉर्मली तो ये होता ही है कि Compiler जब पढ़ाया जाता है तो यूजुअली उससे पहले सेमेस्टर में आपको टीओसी ऑलरेडी पढ़ा चुके होते हैं, नॉर्मली ऐसा ही है। अगला यहाँ पर भी जो मेंशन किया गया है, मुझे पता नहीं क्यों कि you know they want you to convert N F A into D F A, तो I think again already we have done this बहुत डिटेल में, और कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप कन्वर्ट करते हैं, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तो सारी चीज़ मैं मेंशन कर रहा हूँ। एक एग्जाम्पल करके दिखा देता हूँ। This is a procedure, तो आप चाहो तो वीडियो पॉज करके अगर आप नोट्स लिखना चाहो या दो तीन पॉइंट पे ध्यान देना चाहो सो that exam में लिख के आने के लिए, तो आप कर सकते हो। मैं करके दिखाता हूँ। सो लुक एट दिस, ये हमारे पास एक एन एफ ए है, इसको कन्वर्ट करना डी एफ ए में। तो क्या चीज़ यूजुअली एडवाइस की जाती है, स्टेप नंबर वन में आप क्या करें, आप पहले इसको टेबल में कन्वर्ट कर लें, क्योंकि टेबल से टेबल में कन्वर्ट करना आसान है। तो कितने इनपुट अल्फ़ाबेट है सर, दो अल्फ़ाबेट है, तो let me say A and B, and how many states we have, so here we have three states. आप देखो कौन कौन सा है, Q naught and Q one and Q two.
और Q1 हमारा फाइनल है। देखिए दोबारा एक बात जो नोटिस करनी है, अभी जो पहले हम ये टेबल बना रहे हैं ना, ये टेबल हम किसके लिए बना रहे हैं, ये टेबल बना रहे हैं एनएफए के लिए। तो यहाँ पर बेसिकली हम कोई कन्वर्जन नहीं कर रहे है ना, let that be very clear. ये सिर्फ एनएफए का एनएफए वाला ही रिप्रेजेंटेशन है, जो ट्रांजिशन है मेंशन करते चलते हैं। तो बताओ क्यू नॉट ए पे क्या कर रहा है सर? क्यू नॉट ए पे दो काम कर रहा है, there you see, Q one पे भी जा रहा है और क्यू टू पे भी जा रहा है। ध्यान से देखो, क्यू नॉट बी पे क्या कर रहा है, क्यू नॉट बी पे कुछ नहीं कर रहा। और एनएफए में आपके पास लिबर्टी होती है इस तरह के काम करने की, बेसिकली इस तरह का काम मतलब काम ना करने की भी लिबर्टी होती है। फिर आगे बढ़िए, Q1 क्या कर रहा है, Q1 A और B दोनों में से किसी पे कुछ नहीं कर रहा। Q2 क्या कर रहा है नोटिस करें, सो Q2 जैसा मैं देख पा रहा हूँ A पर Q1 और Q2 दोनों पे जा रहा है, बट B पे वो सिर्फ Q2 पे है, नोटिस करिए। यस, now doing this, अब हम जल्दी से स्टेप बाय स्टेप इसको कन्वर्ट करते हैं। कैसे करेंगे, तो अब एक्चुअली कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो रहा है डीएफए का। डीएफए में क्या कहानी है, एक स्टेट पर आप एग्जैक्टली एक ही मूव लेंगे, ना एक से कम लेंगे ना एक से ज़्यादा लेंगे। तो रूल क्या है, दोनों कॉलम सेम भरो और जो पहला रो है वो एग्जैक्टली कॉपी कर दो, एकदम कॉपी कर दो, कोई दिक्कत नहीं, इनिशियल स्टेट सेम रहेगा। तो कॉपी करो सर, क्या होगा बताओ, Q1 Q2 and phi. अब ये दोनों ही चीज़ें डीएफए में अलाउड नहीं है, ना तो you know दो स्टेट पे जाना अलाउड है और ना ही मूव ना लेना अलाउड है। बट दोनों का सॉल्यूशन क्या है, you treat them as a state. आप इसे एज अ स्टेट ट्रीट कर लो। तो इसको ऐसे मानो एक नया स्टेट है सर जिसका नाम है Q1 Q2, एक नया स्टेट है जिसका नाम है फाई। अगर ऐसा मान ले तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब डीएफए क्योंकि कंप्लीट सिस्टम भी है तो अगर कोई स्टेट आया तो उस पर भी मूव होंगे। तो अब अगली स्टेट फिर वहां से कॉपी नहीं करनी, जो नया स्टेट बने लिखते जाओ। तो एक नया स्टेट बना which is Q1 and Q2। अब Q1 और Q2 पे क्या मूव होगा वो टेबल से पूछो। Q1 and Q2 on A, तो Q1 तो A पे 5 कोई मूव नहीं ले रहा, Q2 A पे ज़रूर दो मूव ले रहा है Q1 Q2। तो 5 का और Q1 Q2 का यूनियन भी करूंगा तो भी मेरे को दोबारा Q1 Q2 ही मिलने वाला है। तो basically it is kind of a self loop sir, no change, self loop. Now Q1 Q2 on B, Q1 Q2 जब B पर देखेंगे इधर 5 मिलेगा इधर Q2 मिलेगा, फिर वही बात दोनों का यूनियन करेंगे तो क्या मिलने वाला है Q2। Yes, एक नया स्टेट और मिल गया। यहाँ पर 5 था, 5 बेसिकली डीएफए में रिप्रेजेंट करता है किसको, डेड स्टेट्स को। तो 5 के ट्रांजिशन देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि डेड स्टेट हमेशा क्या करता है, सेल्फ लूप लेता है। So there you see either on A और बी ये दोनों केस में सेल्फ लूप करेगा। और अब ले लेते हैं आखिरी शायद ये 2, Q2 के मूव देखिए sir, Q2 on A is Q1 Q2, जो कि पहले से हमारे पास एक नया स्टेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। And Q2 on B is again Q2, जो कि अगेन हमारे पास स्टेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Now final thing, final state कौन कौन बनेगा, तो हम देखते हैं ओरिजिनल मशीन में कौन फाइनल था, Q1 final था। यहाँ पे वो सब फाइनल बनेंगे जहां पर Q2 आया है। बट आप देखिए Q2 सिर्फ Q1, माफ माफ कीजिएगा, वहाँ Q1 final था, तो वो सब फाइनल बनेंगे जहां पर Q1 आया। बट आप नोटिस करें Q1 एक ही बार आया है, इसका मतलब फाइनल स्टेट भी एक ही बनेगा। और ये देखिए, जैसे आप बोल सकते हैं सबसेट कंस्ट्रक्शन या कन्वर्जन, बहुत आराम से और बहुत शानदार तरीके से हमने अपना NFA DFA में कन्वर्ट कर लिया। स्टिल एक काम इस पे किया जा सकता है, क्या आप मशीन मॉडल में कन्वर्ट कर लो टू हैव बेटर अंडरस्टैंडिंग कि हाँ यार सब काम ठीक से हुआ भी है कि नहीं है। तो देखो जरा क्या कर रहा है, क्यू नॉट ऑन ए, अगर ए आया तो आगे बढ़ा और क्या कह रहा है ए पे कि सर Q1 Q2 पे चले जाओ, जो कि टेक्निकली इसका फाइनल स्टेट भी है। अगर बी आया तो सीधे भाई भेज रहा है डेड स्टेट पे, बी आते ही डेड पे भेज दिया, दे यूज, ओ सॉरी फाई है ना, and this is like this is not final, loop करेगा। ओके, Q1 Q2 A पे लूप कर रहा है, बी आया तो शायद आपको आगे भेज रहा है ऑन ए स्टेट Q2, और Q2 पे अगर B है तो यही लूप आपसे करा रहे हैं, बट अगर A आया, देखिए नोटिस करिए वापस आ रहे हैं। क्या है ये, आप ध्यान से देखेंगे ओरिजिनल NFA क्या था, अगर लैंग्वेज पे आप ध्यान दें सर, ये वो मशीन था you know where every string accepted starts and ends with same symbol. Notice करो, every string accepted starts and ends with same symbol A, not not same symbol A, A से स्टार्ट होगा ऐसे ही खत्म होगा। तो अगर सिंगल ए है तो बोल सकते हैं सर वही स्टार्टिंग और वही एंडिंग स्टेट भी है तो एक्सेप्ट कर रहा है, वरना यहाँ पे यहाँ देखो सेम हो रहा है क्या, स्टार्टिंग में अगर बी आया सीधे डेड पे लेके जा रहा हूँ, अब कोई पॉसिबिलिटी है नहीं, अब क्या बात करूँ आपसे, बात खत्म हो गई। लेकिन अगर स्टार्टिंग में ए आया, नोटिस करो, तो फिर मैं एक्सेप्ट करूंगा जब तक जब तक ए आता रहेगा, बी आएगा नॉन फाइनल पे लेके जाऊंगा, वहीं बैठा के रखूंगा, बट जैसे ही ए आएगा वापस आ जाऊंगा। तो ये बिल्कुल परफेक्ट तरह से काम कर रहा है, and that is how you can convert N F A into D F A. Yes, मैं दोबारा आपको दिखा रहा हूँ, दिस इज द आइडिया कि हाँ हर एन एफ ए को डी एफ ए में कन्वर्ट किया जा सकता है, हर D F A N F A भी होता है, हर N F A D F A हो ज़रूरी नहीं है। जो सबसेट कंस्ट्रक्शन टोटल स्टेट कितने बढ़ सकते हैं और एग्जैक्ट प्रोसीजर क्या है।
ये तो भी आपने देख भी लिया, इनिशियल स्टेट चेंज नहीं हो रहा, इनपुट अल्फ़ाबेट चेंज नहीं हो रहा, ट्रांजिशन फंक्शन चेंज हो रहा है, कैसे चेंज हुआ आपने एग्जांपल से देख लिया। फाइनल स्टेट कौन बनेगी, वो सारे स्टेट फाइनल बन रहे हैं जहाँ पे फाइनल स्टेट आ रहा है। तो that is the idea, yes. और फिर भी आपका मन ना भरे तो मैंने क्या किया है, मैंने एक बार जैसे मैं हर केस में नॉन यूजुअली कर रहा हूँ, जहाँ भी मुझे लगता है कि एग्जामिनर की पॉसिबिलिटी की वो आपसे पूछ ले डिफरेंस, तो एन एफ ए और डी एफ ए का डिफरेंस टेबल फॉर्म में भी आपको लिख के दे रहा हूँ। ओके, अब फाइनली मान सकते हैं कि यहाँ से अभी भी खैर बहुत डिटेल में नहीं, लेकिन Compiler का जो पहला फेज था वो क्या है, वो है लेक्सिकल एनालाइजर, है ना। तीन स्टेप है, lexical analyser, syntax analyser, semantic analyser. तो अब फाइनली इतना बेसिक्स पढ़ने के बाद हम स्टार्ट करेंगे लेक्सिकल एनालिसिस या लेक्सिकल एनालाइजर। तो जैसा ऑलरेडी हमने बेसिक आइडिया ले लिया था, इट इज़ अ फेज जो Compiler design का फर्स्ट स्टेप है। इनपुट क्या है, इनपुट होगा आपको मिलेगा सोर्स प्रोग्राम। आउटपुट क्या होगा, आउटपुट होगा स्ट्रीम ऑफ टोकन्स। तो सोर्स प्रोग्राम को छोटे-छोटे टोकन्स में कन्वर्ट करता है। और बेसिकली ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है, स्पेलिंग मिस्टेक चेक करना है ना, ये चेक करना कि जो इंडिविजुअल टोकन्स हैं या लेक्सिम्स हैं या स्पेलिंग्स हैं या वर्ड्स हैं वो सही है कि नहीं है। तो I go one by one. Lexical analysis और लेक्सिंग और tokenization is a process of converting a sequence of characters such as a computer program or a web page, whatever it is, into a sequence of tokens. तो कंटिन्यूस स्ट्रीम को टोकन्स में ब्रेक करना, ये काम है लेक्सिकल एनालिसिस का। तो जैसे आप देख सकते हैं, अगेन ये मतलब समझो डिफरेंस क्या, पहले मैंने इस पर बात की है, लेक्सिम और टोकन बच्चे बड़े कंफ्यूज रहते हैं। जो एग्जैक्ट चीज़ आप स्कैन कर रहे हैं वो लेक्सिम है और उसका जो मीनिंग है, उसका जो क्लास है, है ना, वो टोकन है। तो for example less than equal to ये लेक्सिम है, कंपैरिजन ये टोकन है, वाई एक, वाई इज वाई ये लेक्सिम है और वो क्या है, वो आइडेंटिफायर है, तो ये उसका टोकन है। तो यहाँ पर देखिए वही दो तीन चीज़ मैं लिख के मेंशन कर रहा हूँ। A lexeme is a sequence of character in the source program that matches the pattern of a token and is identified by the lexical analyzer as an instance of that token, where a token is a string with an assigned and thus identified meaning. तो उसका जो मीनिंग है वो टोकन है। तो आई थिंक ये बेसिक बात है। कैसे आप करते हैं, तो पहले स्कैन करते हैं, लेक्सिम बनाते हैं, फिर उसका लॉजिकल वैल्यू आइडेंटिफाई करते हैं, then it becomes a token. For example यहाँ देखिए एक लाइन में लिख रहा हूँ दोबारा, x is equals to a plus b multiplied by two. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं x is a lexeme which is identifier, equal to is a lexeme जो एक ऑपरेटर है, a is a lexeme which is identifier. तो bracket by bracket you can see separated by commas, जितने भी lexeme along with their token वो सब चीज़ें यहाँ पर हमने टैबलेट करके लिखी हुई हैं, एज सिंपल एज दैट। अब लेक्सिकल एनालाइजर काम कैसे करेगा ये तो हमें समझ आ गया, ये बेसिकली क्या है वो हमें समझ आ गया, ये डिज़ाइन कैसे होगा वो समझना मुश्किल है। तो मान लीजिए सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही ले लेते हैं, है ना। तो सी लैंग्वेज हमारे पास है, वो उसे टोकन्स में ब्रेक करते हैं। कैसे ब्रेक होता है टोकन्स में, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि इंट सही है कि गलत है। तो इसकी जो पूरी कहानी शुरू होती है ना, वो शुरू होती है रेगुलर एक्सप्रेशन से। हाँ, रेगुलर एक्सप्रेशंस का इस्तेमाल करके हम रूल्स बता सकते हैं, हम सिंटेक्स बता सकते हैं, एंड then उस रूल को इस्तेमाल करके हम उसे डीएफए में लेके जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल समझाता हूँ। हाथ से जैसे बोलते हैं हैंड कोडिंग करना, ये काम कैसे किया जा सकता है। यहाँ देखिए मैं एक एक्सप्रेशन लिख रहा हूँ, क्या एक्सप्रेशन है नोटिस करिए। अगेन टीओसी का थोड़ा सा बैकग्राउंड यहाँ काम आएगा, लेकिन आइडिया बड़ा इंटरेस्टिंग है। लुक एट दिस, मैं लिख रहा हूँ A which stands for alphabet. तो अलग से आपको बता देता हूँ सर, ए का मतलब है कि small a small b up till up till up till up till small z, या capital A capital B up till up till up till capital Z. तो स्मॉल केस कैपिटल केस आप कुछ भी लिख सकते हो, that is A. S is a let me say special symbol. तो जो जो भी स्पेशल सिंबल चलता है, एट द रेट हो सकता है या हाइफन हो सकता है या हैश हो सकता है, जितने भी स्पेशल सिंबल है वो सारी पॉसिबिलिटी। और डी का मतलब है मान लीजिए डिजिट, यानी कि जीरो या वन या two up till up till up till you can go till nine. ये कहानी है। अब देखिए मैंने एक्सप्रेशन क्या लिखा, मैंने बोला ए, उसके बाद चॉइस दिया है, ए में एस में या डी में चॉइस है, और कितनी बार रिपीट करना है, तीन टाइम। उसके बाद ए में या एस में या डी में चॉइस दिया अलॉन्ग विद एप्सिलॉन, जिसको रिपीट आप कर सकते हैं चार टाइम। तो होगा क्या, यहाँ से कोई भी एक ए तो आपको मिलेगा ही। तो बेसिकली आप स्मॉल ए से लेके कैपिटल जेड तक कुछ भी पिक कर लो, पहला पहला जो आपका कैरेक्टर होगा। तो मान लीजिए मैं पिक कर लेता हूँ बी, है ना। उसके बाद तीन कैरेक्टर आपको चाहिए। Now that can be a digit, that can be a special symbol और that can be a alphabet. तो फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेरा मन है चूज करने का, I will go for B B, और मैं वैसे तो चाहूँ तो कुछ भी रिपीट कर सकता हूँ, बट चलो मैं हर एक नंबर ले लेता हूँ। तो एट द रेट ले लेता हूँ एंड डी के लिए मैं सेवन ले लेता हूँ। अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं एप्सिलॉन भी कर सकता हूँ, बात खत्म हो गई, क्योंकि मैं चारों बार एप्सिलॉन ले सकता हूँ। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से मैं अगेन कुछ नंबर ले सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मेरा मान लीजिए मन है ज़ीरो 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 सेवन लेने का। अब ये मान लीजिए मेरा यूज़र नेम या पासवर्ड बनाने का रूल हो गया। आप जाते किसी वेबसाइट पे, वहाँ पे मेंशन होता है अपना ईमेल आईडी भरे या अपना यूज़र नेम अपना पासवर्ड बताएं, है ना। और कभी-कभी आपने देखा होगा वो मेंशन करता है बहुत स्ट्रांग है या बहुत वीक है, या you must have a special symbol, या मस्ट स्टार्ट विद नंबर और must start with a character, इस तरह के रूल्स होते हैं। देखो ऐसे वो रूल डिफाइन किया जाता है। तो अब ये रूल क्या है, कम से कम चार लेंथ तो करनी करनी है, उसमें मैंने आपको कोई ऑप्शन नहीं दिया। पहला symbol must be an alphabet, बाकी के तीन सिंबल कुछ भी हो सकते हैं। It can be a special symbol, और मैं मैंडेट भी नहीं कर रहा कि स्पेशल सिंबल होना ही चाहिए, but alphabet special symbol digit कुछ भी हो सकता है। अगर आप चार का भी रखोगे तो ओके है, अगर आप चाहो तो पाँच छः सात आठ तक आप जा सकते हो, क्योंकि ये पूरा ब्रैकेट में चार बार रिपीट कर रहा हूँ, दिस इज अ चॉइस, है ना। एक बार ये एक्सप्रेशन आपने बना लिया तब आप क्या कर सकते हैं, you can have a finite automata. तो फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए लॉजिक क्या है, पहली बार ए का कोई भी पॉसिबिलिटी आए स्टेट चेंज करो, उसके बाद तीन बार चेंज करना है ना, तो again what you can have, एक बार अगेन आप तीनों पे लिख लो, आइदर ए आए, एस आए या डी आए, फिर से ए आए, एस आए या डी आए, फिर से ए आए, एस आए या D I, and then you go to final state. और मान लीजिए इस फाइनल स्टेट का मतलब है द टोकन इज जनरेटेड. इस तरह से स्कैन किया जाता है। तो अगर मान लीजिए हमें आइडेंटिफाई करना है इंटीजर, तो आई आएगा मैं स्टेट चेंज करूंगा, एन आएगा मैं स्टेट चेंज करूंगा, टी आएगा मैं स्टेट चेंज करूंगा, और यहाँ मैं एक टोकन जनरेट कर दूंगा। इंटीजर माने एक वैलिड कीवर्ड हमारा जनरेट हो गया। तो ये एग्जाम्पल सिर्फ एक थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड समझाने के लिए था कि जो regular expression actually token identify करते हैं वो कैसे करते हैं। तो भाई स्टेट चेंज करते हैं, गेम शुरू होता है रेगुलर एक्सप्रेशन से, इसीलिए वो बैकग्राउंड अभी आपको समझा रहे थे रेगुलर एक्सप्रेशन को मशीन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, वो क्यों, क्योंकि इधर काम आता है। आप पूरी चीज़ नहीं करना चाहते, वो करना मुश्किल होता है, तो आप पहले रेगुलर एक्सप्रेशन डिज़ाइन करते हैं, देन हम उसे मशीन में कन्वर्ट करते हैं, एंड देन इसी finite automata, minimal deterministic finite automata का इस्तेमाल होता है लेक्सिकल एनालाइजर के अंदर सोर्स प्रोग्राम को स्ट्रिंग ऑफ टोकन्स में, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स में ब्रेक करने के लिए। यस, तो अगेन अब अगर मैं इसके इंप्लीमेंटेशन में थोड़ा स्टेप बाय स्टेप जाऊं, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मान लीजिए क्वेश्चन पूछा how can we implement a lexical analyser, I will go step by step. Input of lexical analyzer the source program हम जानते हैं। Using a buffering scheme we scan the source program, तो बेसिकली आप पूरा स्कैन करेंगे। Regular expressions are used to represent the input pattern, अभी आपने देखा एग्जांपल, तो रेगुलर एक्सप्रेशंस हम लिखते हैं। Now these input pattern are converted into NFAs using finite automata, then these FAs are, NFAs are converted into DFAs, these DFAs are minimized. और ये सारी की सारी प्रोसेस यहाँ तो हमने थोड़ा सा देख लिया, टीओसी में तो यार बहुत डिटेल में ऑब्जर्व की है सारी प्रोसेस, तो वो बात ठीक है। अब जब मिनिमाइज डीएफए आपको मिल गया, each minimized DFA is associated with a phase in the programming language which will evaluate the lexeme, और अगर मैच करेगा फाइनल स्टेट तक पहुंचेगा तो हम एक टोकन जनरेट कर देंगे। To give an example look at this diagram. तो ऐसे ऐसे बहुत सारे फाइनाइट ऑटोमेटा होते हैं। मैं जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल कोट कर रहा हूँ, ज़रा इसको एनालाइज तो करो और देखो और मुझे बताओ देख के कुछ बात समझ आ रही है क्या यहाँ पे। लुक एट दिस, क्या हुआ, अब देखो अगर लेस देन इक्वल टू आया, इसका मतलब एक टोकन जनरेट होगा because less than equal to is a valid operator. Then अगर लेस देन ग्रेटर देन आया नॉट इक्वल टू, तो ये एक वैलिड ऑपरेटर है। उसी तरह आप देख सकते हैं अगर सिर्फ डिवीजन आया तो this is a division operator. इस तरह से अब ये तो जो ऑटोमेटा हो गया सिर्फ किसके लिए हो गया, ये हो गया सिर्फ ऑपरेशंस के लिए। उस तरह कीवर्ड्स के लिए, आइडेंटिफायर्स के लिए आप अलग अलग मशीन्स बनाते हो, स्कैन करते जाते हैं, that is how token is generated. Yes, तो how you can implement it, start होगा रेगुलर एक्सप्रेशन से, कन्वर्ट होते होते आता है। आप याद करो पुरानी बात में फिर से लिखो पूरी बात, टीओसी में हमने समझा है। रेगुलर एक्सप्रेशन बनाना सबसे आसान है, रूल रेगुलेशन जब भी बनाना हो। इफ आई गो सिस्टमेटिकली, यहाँ से आप जाओ एप्सिलॉन एन एफ ए के पास, then you go to N F A, then you go to D F A and then you go to minimal D F A. ये सारे के सारे स्टेप्स स्टेप बाय स्टेप हमने कन्वर्ट किए। एक्सप्रेशन को एन एफ ए में, एप्सिलॉन एन एफ ए को एन एफ ए, एन एफ ए को डी एफ ए, डी एफ ए को मिनिमल डी एफ ए, ये सारा कन्वर्जन हमने सीखा है स्टेप बाय स्टेप, है ना। तो पूरी कहानी हमें पता है। अब लेक्सिकल एनालाइजर जनरेटर, ये क्या कहानी है? बड़े बड़े सिस्टम्स में, बड़ी बड़ी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में ये सारा काम अगर हम खुद से करेंगे बहुत समय नहीं लग जाएगा। आप पहले एक्सप्रेशन लिख रहे हैं, जिस जो भी हमने करके देखा तो बोलते हैं हैंड कोडिंग करना, खुद से कर रहे हैं, फिर एक्सप्रेशन को मशीन में कन्वर्ट करना, फिर उसको you know multiple stages में कन्वर्ट करना, तब मिनिमल डीएफए तक पहुंचना मुश्किल है। क्या इसके लिए सॉफ्टवेयर एक प्रोग्राम लिखा जा सकता है? क्यों नहीं, आइए जानते हैं उसके बारे में। सो, वही बोल रहा है, for efficient design of compiler various tools are used to automate the phase of compiler. बहुत सारे टूल्स यूज किए जा सकते हैं। Lexical analysis phase can be automated using a tool called Lex. तो प्यार से शॉर्ट में क्या बोला, लेक्स बोल रहे हैं। Lex is a Unix utility which generates a lexical analyzer. तो ये वो सॉफ्टवेयर है या ये वो प्रोग्राम है जो आपके लिए लेक्सिकल एनालाइजर बना देगा। कैसे, कुछ तो बताना पड़ेगा, बस एक्सप्रेशन बता दो, शॉर्ट में बोलो तो आप उस एक्सप्रेशन बनाओ, बाकी पूरे कन्वर्जन, सी प्रोग्रामिंग सब कुछ वो खुद कर लेगा। तो आगे देखिए आ, क्या बोल रहा है, the lex analyzer is generated with the help of a regular expression. There you see, तो you give regular expression. A Lex lexer is very fast in finding tokens as compared to the handwritten Lex C programming, uh, program in C. आप खुद से लिखेंगे तो मुश्किल होगा, आप इसको बना के दो, लोगों ने इसको ऑप्टिमाइज करके रखा है, तो आप इसको इनपुट दो रेगुलर एक्सप्रेशन, ये आपके बिहाफ पे पूरा डीएफए कन्वर्जन खुद कर लेगा। Lex scan the source program in order to get a stream of tokens. उसका पूरा प्रोग्राम लेगा, उसको जैसे जैसे ब्रेक करना है, कहाँ पे कंट्रोल स्टेटमेंट है, कहाँ पे जंप है, हर चीज़ वो खुद से रिकॉग्नाइज करके ब्रेक करता है। अगर मैं इसका स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस समझाऊं तो पढ़ते चलूंगा ताकि आप रिलेट करते चले। होगा क्या, automatic generation of lexical analyzer is done using lexical programming, जिसकी हमने बात की। A lex specification file step number one में denoted by extension dot L, तो डॉट एल से ये इस फाइल का एक्सटेंशन होगा। मान लीजिए यहाँ पर इस फाइल का हम नाम रख रहे हैं एक्स, है ना।
प्रोड्यूस बाय डॉट, और ये हम इनपुट देंगे इस लेक्स Compiler में। Now the lex file is given to the lex compiler, ये प्रोड्यूस करेगा lex.yy.c नाम की एक file which is a C program which is actually a lexical analyzer program. तो मान लो ये करने के बाद ही आपका जो लेक्सिकल एनालाइजर है वो बन गया। तो सादी भाषा में बोलूँ तो आपने इनपुट दिया रेगुलर एक्सप्रेशन, ये एक पहले से लेक्स Compiler है जिसने ये मान लीजिए हमारे बिहाफ पे हमारे लिए लेक्सिकल एनालाइजर बना दिया। Now the lexical specification file फिर से बता रहा है स्टोर्स रेगुलर एक्सप्रेशंस, तो ये वो रेगुलर एक्सप्रेशन स्टोर करता है जिससे हम टोकन बनाते हैं और वो कैसे डायग्राम बने होंगे अंदर सब कुछ उसने हैंडल कर लिया। यस, तो वो फाइनल कन्वर्ट करके दे दिया। अब आगे आप देंगे तो अब आपको कर, क्या करना है देखिए, finally a C compiler compile this file and produces an object file a dot out. अब ये जो फाइनल फाइल हमारी बनी थी ये एक सी Compiler को हम इनपुट कराते हैं और ये एक executable program a dot out के एक्सटेंशन से बनता है और ये है फाइनली आपका लेक्सिकल एनालाइजर। अब जो भी सोर्स प्रोग्राम आपको चाहिए आप इसको इनपुट दो और ये जल्दी से एक स्ट्रीम ऑफ टोकन्स बना के दे देगा। तो इसका मतलब आपकी जो एक्सपर्टीज़ है अब वो इंडिविजुअली, इसीलिए Compiler में उस पूरी प्रोसेस को इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते कि कैसे D F A, N F A से D F A, D F A से मिनिमल डी एफ ए कन्वर्ट करना है। ऑलरेडी सॉफ्टवेयर है उसके लिए। आप तो हमें बस वो रूल्स लिखना सिखा दो। एक्सप्रेशन इसलिए बहुत ज़रूरी है टीओसी में भी और Compiler में भी। एक बार एक्सप्रेशन आपने लिखना सीख लिया तो बाकी का काम खुद ब खुद आसानी से हो जाता है। तो ये पूरी कहानी है। इसको फिर भी अगर डिटेल में बात करें, मैंने देखा है किसी किसी कॉलेज में क्वेश्चन पूछे हैं तो मैं बस मेंशन कर रहा हूँ, वैसे these are not important. आमतौर पे जो लेक्स प्रोग्राम है उसके अंदर तीन कंपोनेंट होते हैं। एक होता है डिक्लेरेशन सेक्शन, जहाँ पे वेरिएबल्स, कांस्टेंट, रेगुलर एक्सप्रेशंस की डेफिनेशन, कंपोनेंट्स के रेगुलर एक्सप्रेशन जो होते हैं वो सब हम मेंशन करते हैं। Second is the rule section, जहाँ पे जितने भी अलग अलग वेरियस रूल्स रेगुलेशंस हैं वो हर एक्सप्रेशन के लिए वो आप मेंशन करते हैं। And third is the auxiliary section which produce uh, where all the procedure are defined which are required by the action in the rule section. तो वो सारे प्रोसीजर्स और <coughs> अब देखिए दो फंक्शंस यहाँ पे है, मेन फंक्शन या Y Y W R A P function, ये दो लिखे जाते हैं। याद करने वाली बात है, if you want you can remember them अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो। Yes, so that is the main idea of lexical analyzer. क्या काम कर रहा है? इनपुट प्रोग्राम ले रहा है, सीक्वेंस ऑफ टोकन्स में कन्वर्ट कर रहा है। डन। नाउ अगली बात देखो जो यहाँ पे समझनी है वो क्या, There are some secondary functions also of lexical analyser. Normally लोग बात नहीं करते, बट मुझे लगा डिस्कस करके चलता हूँ। तो तीन बात है। पहला, रिमूवल ऑफ कमेंट लाइन। जब हम प्रोग्रामिंग लिखते हैं, और even it is also advisable, समझाया भी जाता है कि कमेंट लिखो, कमेंट लिखो, you know प्रोग्राम रीडेबल बनता है, बाद में कोई और आपका कोड पढ़ेगा तो उसको बहुत आसानी होगी। बट कंपाइलेशन में कमेंट्स की कोई ज़रूरत है नहीं। तो स्टेज वन जो लेक्सिकल एनालिसिस है वो क्या करता है, वो जितने भी कमेंट्स हैं वो सबके सब हटा देता है, इससे पहले कि हम सिंटेक्स और सिमेंटिक एनालिसिस स्टार्ट करें। तो that is a very basic idea. Point number two, removal of white या ब्लैंक स्पेसेस। तो कभी कभी हम you know next line करते हैं, स्लैश एन आप लोगों ने कई बार किया होगा, वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल टैब यूज़ करते हैं, वो सारे के सारे स्पेस आपने यूज़ किया, जो भी आपने you know कॉलन लगा के अगली लाइन पे जाते हैं, सेमी कॉलन से एंड करते हैं ना, वो सारे के सारे टैब्स फॉर्मेटिंग जो है वो पूरी रिमूव करना काम है लेक्सिकल एनालाइजर का, क्योंकि ये हमने अपनी सहूलियत के लिए लिखा था प्रोग्रामिंग में, Compiler को इन सबसे फर्क नहीं पड़ता, तो उसको भी हटा देते हैं। एक और बात, लाइन नंबरिंग करना। जब आप कंपाइल करते हैं और एरर आते होंगे भरपूर, अगर कंपाइलेशन आपने किया है तो। अब होता ही है बड़े प्रोग्राम के अंदर you may have multiple errors. हमने एरर हैंडलर में समझा, ऐसा तो है नहीं कि जहां पहला एरर आ गया वहीं रुक जाते हैं, बहुत सारे एरर हो सकते हैं, बाद में ढूंढने मुश्किल हो सकता है कौन सा एरर कहाँ पे हो। तो, तो हर कम, हर लाइन के साथ एक नंबर एसोसिएट करना, और सिर्फ ये नहीं बताना कि एरर है, ये बताना कि एरर कौन सी लाइन में है, ये काम भी लेक्सिकल एनालाइजर का है। तो ये एडिशनल काम क्या करता है, ये हर लाइन के साथ एक नंबर एसोसिएट करता है और उसके बाद जब आपको एरर बताएगा तो लाइन नंबर के साथ बताता है। यस, तो this is also very important thing. Now अब आपका सिलेबस देखिए किस तरह से डिजाइन किया गया है। थोड़ा सा जनरल डिस्कशन किया गया ग्रामर के लिए, क्योंकि ग्रामर बाद में काम आएगी। अ, अगला पूरा यूनिट हमारा ग्रामर ही है, और मैं फिर याद दिला रहा हूँ ग्रामर पे डिटेल डिस्कशन हम ऑलरेडी टीओसी में कर चुके हैं, बट स्टिल कैसे आप ग्रामर को फॉर्मली स्टडी कर सकते हैं। तो grammar is defined by four tuples, V N sigma P N S. V N जो हमारे सेट ऑफ नॉन टर्मिनल से वेरिएबल्स हैं, या आमतौर पे जो कैपिटल लेटर्स से हम लिखते हैं। सिग्मा जो हमारे टर्मिनल्स हैं जिनके थ्रू बाद में you know चीज़ें स्टॉप होती हैं, स्मॉल ए स्मॉल बी आमतौर पे स्मॉल केस लेटर से लिखते हैं। Then we have capital S which is like a start symbol of the grammar, जहां से पूरा गेम स्टार्ट होता है। And then we have capital P which is like set of production rules, जो आपको बताते हैं कि कब आप लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से रिप्लेस कर सकते हैं। आइडिया सेम है, मैकेनिज्म सेम है, आप मान के चलिए फाइनाइट ऑटोमेटा में जो चीज़ हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में एक जगह से दूसरी जगह जाके करते हैं, यहाँ उसको ग्रामर फॉर्मेट में हम कर रहे होते हैं। तो कोट एन एग्जाम्पल, लुक एट दिस, जैसे मान लीजिए एक बहुत सिंपल सा ग्रामर है जहाँ पे we have two terminals zero and one, बहुत ही सिंपल ग्रामर है, एक ही नॉन टर्मिनल है एस, ऑब्वियसली वही स्टार्ट सिंबल भी है, और दो हमारे पास प्रोडक्शन रूल्स है। तो अगर हम बना के देखें where this upper edge is nothing but epsilon है ना, नल स्ट्रिंग। तो आप चाहो, जैसे मैं बोलता हूँ हमेशा ग्रामर पे काम करना है सर, तो ग्रामर पे काम कैसे होता है, प्रोडक्शन बना के, वरना समझ नहीं आएगा आपको। तो प्रोडक्शन बना के देख लेते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप डायरेक्ट एप्सिलॉन बना सकते हो, और क्या कर सकते हो, you can go to zero and S and then one, then you can have epsilon. और क्या कर सकते हो, again you can have zero and S and one, एक बार रिकर्शन यूज कर लो like this and then you can have epsilon. तो ऐसा करोगे तो आपको पैटर्न समझ आ जाएगा। मेरे को तो आ रहा है बेसिकली हो क्या रहा है, any number of zeros but will always be followed by same number of ones. तो कैन आई से जीरो का पावर एन, वन का power is also n and n can be anything greater than equal to zero, क्योंकि एप्सिलॉन भी है ना, ये एक लैंग्वेज जनरेट हुआ है ना। तो इस तरह से ग्रामर का इस्तेमाल करके आप किसी लैंग्वेज को स्पेसिफाई कर सकते हैं। बाकी अभी डिटेल में आगे काम करेंगे। और ये आखिरी चीज़ यहाँ बता रहे थे कि किसी भी ग्रामर का जो प्रोडक्शन है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। And when can we say if there is a production, you see alpha to beta, वो वैलिड कब है? राइट हैंड साइड पे आप कुछ भी रखो, V N sigma, V V N union sigma का whole star, it can be anything, but on the left hand side there you see V N sigma whole star, V N union sigma whole star, but कम से कम एक सिंगल नॉन टर्मिनल होना चाहिए। ये सारी चीज़ मैं जैसे बोल रहा हूँ टीओसी में हमने पढ़ा है, तो on the left hand side of the production कम से कम एक नॉन टर्मिनल चाहिए ही चाहिए, देन ओनली हम उस ग्रामर को वैलिड ग्रामर मानते हैं, है ना। That is a basic idea. Now TOC के अंदर एक ये पूरी हायरार्की हमारे पास है। सबसे पहले you know regular है, देन टाइप, अगर उल्टा चलूँ तो टाइप ज़ीरो है, देन टाइप वन है, टाइप टू है, टाइप थ्री है। Compiler के कॉन्टेक्स्ट में हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है टाइप टू ग्रामर या कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर, जो जनरेट करता है context free language which is accepted by push down automata, है ना। ये उसकी पूरी मैथमेटिक्स है। यहाँ पर बस अलग से एक चीज़ क्या समझनी है, प्रोडक्शंस पे कुछ एडिशनल रिस्ट्रिक्शंस हमने लगा दिए। क्या रिस्ट्रिक्शन है? So if there is a production from alpha to beta, then you see beta पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है sir. So beta can be sigma union V N का whole star, it can be anything, but as far as alpha is concerned it is of length one and it is a single non terminal. तो अल्फा क्या है? अल्फा सिंगल नॉन टर्मिनल होगा ऑफ लेंथ वन। तो फॉर एग्जाम्पल ऐसा करके मैं कोई प्रोडक्शन लिखूं, वैलिड है क्या? नहीं सर, इनवैलिड है, this is not a valid production. Yes, लेकिन अगर मैं लिखता हूं something like this, A tends to A B B something like this, is it a valid production? ये प्रोडक्शन वैलिड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो प्लीज अंडरस्टैंड दिस कि टाइप टू ग्रामर किस तरह से बिहेव कर रहा है और क्या उसका पूरी कहानी है।
अगेन एक और हेडिंग में देखा सिलेबस के अंदर कभी कभी पाँच पाँच नंबर में थ्योरेटिकल टॉपिक पेल के पूछे, और जितना पेल के पूछा आप उतना ही अच्छे से आंसर करके आइएगा। पूरी तैयारी के साथ कंटेंट बना के लाया हूँ। So a formal grammar and its application to syntax analysis, दो चार पॉइंट पढ़िए मेरे साथ, मजा आएगा। तो formal grammar represent the specification of a programming language with the use of production rules. तो जो मैं आपसे बोल रहा हूँ प्रोडक्शन रूल का, जो मैंने पहले भी एक सैंपल दिखाया आपको, है ना, यूनिट वन में दिखाया था, इधर रखा है क्या आगे, ये ये लुक एट दिस। तो ग्रामर क्या करता है, ग्रामर की मदद से लैंग्वेज के जो भी सिंटेक्स सिमेंटिक्स हैं वो प्रोडक्शन रूल की मदद से ऐसा ऐसा करके हम दिखाते हैं। जैसे ये मैं शायद सी लैंग्वेज के प्रोडक्शंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यस, लेट्स गो बैक। अगला क्या है, the syntax analyser basically check the syntax of the language, जो अब हमारा चैप्टर नंबर टू आने वाला है, जहां पर हम ग्रामेटिकल मिस्टेक देखेंगे, स्ट्रिंग सही से बना के नहीं बना, ग्रामर चेक करेंगे, सिंटेक्स चेक करेंगे। Syntax analyzer takes token uh, from the lexical analyzer, group them in such a way that some programming structure can be recognized. अभी अगले स्टेप की बात है, सिंटेक्स एनालाइजर का इनपुट क्या होगा, जो लेक्सिकल एनालाइजर का आउटपुट है। तो सिंटेक्स एनालाइजर को मिलेंगे string of tokens, stream of tokens, और वो उसको कन्वर्ट करेगा सिंटेक्स ट्री या पार्स ट्री में, वो हम जानते हैं, तो आगे कर लेंगे। लेकिन ये सारा काम करने में हमारी मदद कौन करेगा, कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर सीएफजी, वो पूरा गेम सेट करेगा। After grouping the tokens, if all and at all any syntax cannot be recognized, अगर वो सिंटेक्स हम नहीं पकड़ पाए, अगर ट्री नहीं बना पाए, then that means that there is some syntactic mistake, कोई प्रॉब्लम है उसके अंदर। Overall process is syntax checking, ये सब बेसिक बेसिक बात लिखी है, और यही सारा काम हम यहाँ पे फॉर्मल ग्रामर के अंदर कर रहे होते हैं। यस, आगे बढ़ता हूँ। अच्छा, ये एक इंपॉर्टेंट बात है, बी एन एफ नोटेशन। तो हालांकि सेम ही बात है जो ग्रामर हमने लिखना सीखा है, ऐसा मान लो ग्रामर को लिखने का, पैटर्न को स्पेसिफाई करने का कुछ एडिशनल रूल है। जैसे टीओसी में अगर आपको याद हो, हम नॉर्मल फॉर्म पढ़ते हैं ग्रामर की, जहाँ पे Chomsky normal form and Greibach normal form हमने पढ़ा था, उसी तरह का आइडिया है। तो बैकस नॉर्मल फॉर्म क्या है, is a notation technique use to express grammar of a computer language. किस तरह से आप उसे रिप्रेजेंट करेंगे। It is a formal mathematical way to describe a language which is particularly useful in context of programming language. अब क्या क्या चीज़ें हैं, अगेन सिंबल्स जैसा हम पहले करते हैं, टर्मिनल्स, नॉन टर्मिनल्स। टर्मिनल्स वो जो बाद में जिनसे गेम रुकेगा, जो फाइनल लैंग्वेज में आपको नजर आएगा। नॉन टर्मिनल्स जो कि ऑब्वियसली वेरिएबल्स हैं जिनसे हम कोई प्रोडक्शन लिखते हैं, जो आपको प्रोडक्शन के लेफ्ट हैंड साइड पे दिखेंगे। तो वही सारी बातें। These are the basic structure of the string of the language like numbers, letters, specific word. They represent Excuse me, they represents a set of string and they are defined by writing BNF rules. Production rules already आपको पता है, there is nothing new, alpha to beta वाला प्रोडक्शन। एक एग्जांपल कोट कर रहा हूँ, तो देखो जैसे एक्सप्रेशन है तो बता रहा है एक्सप्रेशन को जब चाहे एक्सप्रेशन प्लस किसी टर्म से रिप्लेस कर सकते हैं, टर्मिनेट भी कर सकते हैं टर्म से। तो ये क्या करेगा, कितने भी प्लस प्लस वाले बनाने देगा। फिर टर्म से अगर मल्टीप्लाई करना है फैक्टर में जा सकते हैं, फैक्टर से दोबारा एक्सप्रेशन में, नंबर को डिजिट या नंबर डिजिट में कन्वर्ट कर सकते हैं, अगेन डिजिट को किसी से भी कन्वर्ट करेंगे तो होगा क्या, इस तरह की ग्रामर का इस्तेमाल करके आप कोई भी अरिथमेटिक एक्सप्रेशन बना सकते हो जिसमें I hope addition and multiplication दो चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। इस तरह की चीज़ें आगे बहुत एग्जाम्पल हम देखेंगे। बाकी ये मैं एग्जाम्पल कोट कर रहा हूँ, ये सब भी बीएनएफ में लिखा हुआ बैकस नॉर फॉर्म में, तो इसमें कभी कोई बात करे तो यू कैन राइट इट। बाकी फिर से पार्सिंग में इसका एक्सटेंसिवली यूज होता है, रीडेबिलिटी बहुत शानदार है, क्योंकि देखो क्या है ना, अगर 10 लोग अलग अलग तरह से रूल्स रेगुलेशंस लिखेंगे तो प्रॉब्लम होगी। अब इंडिया को चलाने के लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ना हमारे पास, संविधान है ना। एडवांटेज क्या है, सिंटेक्स सिमेंटिक्स सेम है, कहाँ इज लिखा है कहाँ एट लिखा है, सब कुछ तय है, सबके पास सेम रूल बुक है, तो कंफ्यूजन नहीं हो सकता। वरना कोई बोले नहीं नहीं ऐसा नहीं ऐसा बोला होगा, so you must have a written copy. तो ये उसका एडवांटेज का सिंटेक्स सिमेंटिक्स एकदम फिक्स्ड है। एक्सटेंशंस भी है बीएनएफ को फर्दर आजकल अलग अलग चीज़ें आती है समय के साथ उसको एक्सटेंड किया जा सकता है, बट आपके लिए नहीं है। आपको फिर वही बात 5 नंबर में लिखना है, एक एग्जाम्पल याद करिए, 2-3 केस बना के आना, आपका काम हो गया। बेसिक थीम समझ आनी चाहिए बीएनएफ है क्या, ग्रामर को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है, स्टैंडर्डाइज मेथड है। यस ओके, आगे बढ़ते हैं। एम्बिग्यूटी, तो अगेन वैसे ये सारी property I have discuss in depth. Ambiguity को जल्दी से बता देता हूँ। व्हाट इज एम्बिग्यूटी? कभी कभी क्या होगा, आगे और डिटेल में भी इस पर बात करेंगे जब हम सीएफजी पे बात करेंगे। ग्रामर जो है, जैसे ये एक वैलिड कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर है, लेफ्ट हैंड साइड पे single non terminal, right hand side पे कुछ भी हो सकता है। एम्बिगस ग्रामर क्या होता है कि कम से कम एक स्ट्रिंग ऐसा हो उस लैंग्वेज के अंदर जो ये ग्रामर बनाएगा, जिसमें उस ग्रामर को बनाने को, उस स्ट्रिंग को बनाने के एक से ज़्यादा तरीके हों। एक भी स्ट्रिंग अगर ऐसा है तो ग्रामर एम्बिगस है। उदाहरण के लिए यहाँ देखिए, तो मैंने लेफ्ट और राइट दोनों रिकर्शन रखे हैं ताकि बिना कॉम्प्लेक्सिटी में जाए एक साधारण से एग्जाम्पल बनाया जा सके। Look at this now, look at this. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं डबल ए, यहाँ पर भी क्या स्ट्रिंग बना डबल ए। क्या एक ही स्ट्रिंग को बनाने के लिए दो डिफरेंट ट्री हमारे पास है? हाँ है। इसको बोलते हैं एम्बिग्यूटी। ये एडवाइजेबल है क्या? ये एडवाइजेबल नहीं है सर। हम ये चाहते हैं कि एक स्ट्रिंग को बनाने का एक ही तरीका हो ताकि बाद में पार्सर को, Compiler को कोई कंफ्यूजन हो, क्या कंफ्यूजन ना हो। कंप्यूटर के अंदर जब भी एक काम को करने के एक से ज़्यादा तरीके, कंप्यूटर होल्ड कर जाता है कि भाई साहब मेरे को समझ नहीं आ रहा क्या गेम है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, है ना। दिस इज द आइडिया. ये चीज़ किसको, ये आइडिया क्या है एम्बिगस ग्रामर को, that is how we represent.
आगे बढ़ता हूँ और इस पर दोबारा बाद में डिटेल में बात करेंगे। येट अनदर Compiler Compiler, अब ये क्या कहानी है? अगेन टर्म सुनने में ऐसा लगता है कि भाई साहब ये क्या कहानी है, but very simple idea, easy to understand. I will go word by word. YACC, yet another compiler compiler is a tool used in the compiler construction to generate a parser for a specified grammar. तो ये वही बात है जैसे लेक्स जनरेटर था ना, ऐसे ही YACC है, ये आपके लिए पार्सर जनरेट करता है। पार्सर माने सिंटेक्स एनालाइजर। क्या सिंट, अभी तो हमने खैर गेम खेलना शुरू भी नहीं किया, अगले चैप्टर में सीखेंगे, बट क्या सिंटेक्स एनालाइजर का एक एक Algorithm, एक एक स्टेप आप हाथ से लिखना चाहते हैं, that will be damn tough, पूरा मैथमेटिकल है। तो कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है जो बना बना हमारे बिहाफ पे काम कर दे, हो सकता है। तो यही वो कहानी है। लॉजिक क्या है? YACC utilize for creating compilers and interpreter, it take the language grammar, फिर आगे ना Backus Naur form, in Backus Naur form and produce C code for a parser. तो भाई आपको कुछ करना ही नहीं है, फिर पढ़ा क्यों रहे? अरे आप तो इंजीनियर हो, आपको पढ़ाएंगे क्योंकि आप कल को ऐसा सॉफ्टवेयर बनाओगे तो उन्हें इंप्रूव करोगे, लेकिन आम आदमी को कुछ करने की जरूरत नहीं। आप क्या है, आप इसमें इनपुट दो आपकी लैंग्वेज का क्या ग्रामर है बस, और ये आपके बिहाफ पे प्रॉपर पार्सर जनरेट करके दे देगा, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसमें आज के बाद आप सिर्फ स्ट्रिंग डालना और वो उसके लिए पार्सर बना देगा खुद में खुद। तो ये एक you know ये तीन स्टेप याद रखना। इनपुट फाइल दोगे तो आपको डॉट सी फाइल मिलेगी, डॉट सी फाइल से वही पुरानी कहानी है, ए डॉट आउल एग्जीक्यूटेबल फाइल मिलेगी, और अब इस ए डॉट फाइल का आप इस्तेमाल करो, जो भी इनपुट देना है दो, and you get a stream of tokens as output, है ना। तो उसी का ऑटोमेटेड वर्जन है, वो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताया है। इसके अंदर वाई से रूल डिक्लेरेशन, सब रूटीन, और इसका इंटीग्रेशन है लेक्स के साथ। ये लो और मज़े की बात, तो अब लेक्स ने क्या किया था याद है, हमारे लिए ऑटोमेटेड लेक्सिकल एनालाइजर बनाया था, YACC हमारे लिए ऑटोमेटिक पार्सर बना रहा है। तो ये कहानी है, आगे इसको मैं डिटेल में समझाऊंगा। ये एक्चुअली कौन सा पार्सर जनरेट करता है, L A L R one parser, हमें भी यही जनरेट करना है, ये सबसे ऑप्टिमाइज पार्सर और सबसे पावरफुल भी है। तो आगे से डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। यस, अगेन अगर इसके एडवांटेजेस और इसके एप्लीकेशन अल्टरनेटिव लिखा है तो ऑटोमेशन कर देगा, सिंप्लीफाई कर देगा, चीज़ें आसान हो जाएंगी। वाइडली यूज होता है इंडस्ट्री के अंदर, और बायसन और अलग अलग टूल्स भी हैं, but YACC is the important concept. एक मोटा मोटा अंडरस्टैंडिंग आप समझ गए। आगे बढ़ता हूँ, definition of a grammar, that is okay. अब फिर वही और दो तीन बेसिक बेसिक टर्मिनोलॉजी, क्योंकि ग्रामर पे एक्सटेंसिव काम करना तो एक बार डिस्कस कर लेना चाहिए। टीओसी में मैं कर चुका हूँ, दोबारा बोल रहा हूँ, जो लोग देख के आ रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा रिपीटिशन हो सकता है, बट एक सेमेस्टर में तो क्यों देखोगे आप। तो अगर आपने टीओसी लास्ट सेमेस्टर में लिखा भी है तो भी छः महीने हो गए होंगे कम से कम, तो देख लेते हैं एक बार। डेरिवेशन क्या है।
ग्रामर का स्टार्ट सिंबल यूज करके ये जो ट्री बनाते हुए पूरी स्ट्रिंग डिराइव करने की प्रोसेस है, इसको बोलते हैं डेरिवेशन करना। अब वेरी सिंपल बात, डेरिवेशन का ये जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बनता है कि अच्छा ई आया तो मैं उसे ई मल्टीप्लाई बाय ई से लिखूंगा, फिर ई को ई प्लस ई लिखूंगा, इस ये जो ट्री बनता है इसको मैं parse tree, syntax tree, derivation tree कुछ भी बोल दूं, एक ही बात है, इसका भी ध्यान रख लेना, बेसिक अंडरस्टैंडिंग। यहाँ पर मैं आपको इसको ग्राफिकल फॉर्म में दिखा रहा हूँ, ट्री बना के दिखा रहा हूँ। अगर मैं इस तरह देखो रिटर्न फॉर्म में एक के बाद एक के बाद एक ऐसा प्रोडक्शन रूल लिखने लगे, इसको बोलते हैं सेंटेंशियल फॉर्म। तो स्टार्ट सिंबल से लेके स्ट्रिंग तक पहुंचने के जितने भी इंटरमीडिएट स्टेप्स हैं, these are known as sentential forms. क्या बोलते हैं? Sentential form. तो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, ये आपको पता होना चाहिए कि सेंटेंशियल फॉर्म्स क्या होते हैं, ये समझ गए। इंटरमीडिएट स्टेप्स। डेरिवेशन दो तरह के होते हैं, left most derivation, right most derivation. अगर किसी भी स्टेप पे किसी भी सेंटेंशियल फॉर्म में मैं हमेशा जो एक्सट्रीम लेफ्ट नॉन टर्मिनल, अब ध्यान से देखना, जो एक्सट्रीम लेफ्ट नॉन टर्मिनल है हमेशा उसी के प्रोडक्शन पे काम करूं, हमेशा उसके प्रोडक्शन पे काम करूं, तो इसको हम क्या बोलते हैं? लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन करना। फिर वही बात, अगर मैं कुछ और करूंगा आप कुछ और करोगे तो फिर कंफ्यूजन होगा। तो एक नियम बना लिया यार, हर स्टेप में जो एक्सट्रीम लेफ्ट नॉन टर्मिनल है पहले उस पर काम करेंगे, तो इसको लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन बोलेंगे। इसको उल्टी खोपड़ी होगी, कुछ लोग कहेंगे अच्छा तुम लेफ्ट में करो तो हम राइट में करेंगे, भाई राइट में कर लो, उसको बोलेंगे राइट मोस्ट डेरिवेशन। तो again at every sentential form अगर हम हमेशा एक्सट्रीम राइट नॉन टर्मिनल को एक्सपेंड करते हैं then that is known as right most derivation. Very basics, yes. आगे बढ़ता हूँ। Then capability of CFG, तो मैं तो तारीफ कर रहा हूँ, मन नहीं भर रहा। फिर से क्वेश्चन क्यों पूछा होगा सेमेस्टर में, इसलिए मैंने स्लाइड में ऐड कर लिया कि समबडी अगेन आस्क कि सब कुछ पढ़ने के बाद ये कैपेबिलिटी क्या है सीएफजी का, आप बोल रहे हैं सर ने एग्जैक्टली ये तो नहीं बताया, मैं सब कुछ यही तो है, फिर भी कंपाइल करके बोल रहा हूँ। भाई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को जो सिंटेक्स एनालिसिस उसमें ज़बरदस्त तरह से काम कर रहा है, पार्सर कंस्ट्रक्शन बढ़िया करता है, एसोसिएटिविटी एंड प्रेसिडेंस आगे बात करेंगे, ऑपरेटर्स होते हैं बहुत सारे, तो सीएफजी के अंदर एक्सप्रेशंस को, ऑपरेटर्स को, प्रेसिडेंस को, एक्सप्रेशंस को हैंडल करना बहुत आसान और बढ़िया होता है। नेस्टेड स्ट्रक्चर्स, इफ एल्स होगा, कंडीशन के अंदर कंडीशन, लूप के अंदर लूप, वो सारी चीज़ें सीएफजी में बहुत अच्छे से मैनेज हो जाती हैं। तो ये सब एडवांटेज है जिस वजह से सीएफजी हमारा हीरो है, and that will be all. अब ये जो चैप्टर नंबर टू है भाई, ये असली चैप्टर, मैं तो मानता हूँ सिलेबस तो पूरा पूरा करेंगे पांच यूनिट का, बट Compiler की जो सॉलिड अंडरस्टैंडिंग है ना वो एक्चुअली पार्सिंग ही है, है ना। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में मान लीजिए अगर 100 नंबर के बजाय 70 नंबर का सिर्फ पार्सिंग है, बाकी से तो कुछ पूछे ना पूछे, यहाँ पे आपकी एक यूनिट है। तो these are the topics, you can check them out. और फोड़ दूंगा इसके अंदर बिल्कुल डिटेल में, step by step, step by step एक एक टॉपिक पे काम करेंगे। यहाँ चैप्टर चलता रहेगा, इधर ऊपर आपको नजर आता रहेगा कौन सा टॉपिक चल रहा है। यस, चलिए अभी बात करते हैं चैप्टर 2 की। डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सिंटेक्स एनालिसिस क्या है, पता नहीं कितनी बार ये बात हम कर चुके हैं, बट स्टिल मैं ये दोबारा याद दिला रहा हूँ। इनपुट क्या है, it's a phase of a compiler. Input इधर से क्या मिलेगा आपको, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स जो लेक्सिकल एनालिसिस देगा, और हम उसको कन्वर्ट करेंगे सिंटेक्स ट्री या parse. So in syntax analysis, input is a stream of tokens and output is a syntax tree. A process of construction of parse tree or syntax tree derivation tree is known as parsing. तो उसको और थोड़ा सा डिफाइन कर रहे हैं कि ये जो प्रोसेस है जिसमें हम एक्चुअली बना रहे हैं, इस प्रोसेस को हम पार्सिंग बोलते हैं। ये पूरा अंडरस्टैंडिंग ऑलरेडी आप देख चुके हो। इनपुट आउटपुट आई थिंक ये बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। अब लॉजिक समझो क्या है। सर, पार्सर्स या पार्सिंग दो तरह की होती है। एक या जो पार्सिंग करता है उसे पार्सर कहते हैं, इसमें कंफ्यूज तो नहीं हो जाओगे। तो सॉफ्टवेयर है, जो प्रोग्राम है, जो मॉड्यूल है, जो पार्सिंग करता है उसको पार्सर कहते हैं। Similarly syntax analyser syntax analysis करता है। ये सब एक ही बात है। सिंटेक्स एनालाइजर या पार्सर एक ही बात, सिंटेक्स एनालिसिस या पार्सिंग एक ही बात। अब दो तरह के होते हैं, एक बोलते हैं टॉप डाउन, एक बोलते हैं बॉटम अप। कंप्यूटर साइंस में आमतौर पे कई जगह इस तरह का हम गेम देखते हैं, top down bottom up, top down bottom up. यहाँ भी ऐसा है, एक अप्रोच है टॉप डाउन, एक अप्रोच है बॉटम अप, और ये उसका पूरा डिटेल्ड एनालिसिस है, है ना। तो अभी देख के आपको भूत की तरह लगेगा, लेकिन if you want you can have a screenshot. अगर आप कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग पहले से रखते हैं तो भी आप चेक कर सकते हैं। मैं बिल्कुल अभी अंदर इसको डिटेल में एक्सप्लेन करने के मूड में नहीं हूँ, पहले बेसिक से स्टार्ट करूंगा फिर आगे जाऊंगा। यस, तो पहले समझिए टॉप डाउन पार्सिंग क्या है। देखो पैटर्न समझना क्या है। ग्रामर का एक स्टार्ट सिंबल है, इस पे आपकी मेरी हम सबकी अंडरस्टैंडिंग है, और जैसा हमने अभी तक करते देखा है, स्टार्ट सिंबल से ही स्टार्ट करते हैं, कुछ प्रोडक्शंस बनाते हैं जो ग्रामर हमें देता है, और बाद में हमें एक स्ट्रिंग मिल जाती है डब्ल्यू, है ना। अगर स्ट्रिंग डब्ल्यू मिली तो इसका मतलब ग्रामर के अंदर कोई सिंटेक्स मिस्टेक नहीं है, और अगर डब्ल्यू नहीं मिली इसका मतलब ग्रामर के अंदर कोई ना कोई सिंटेक्स मिस्टेक है। यहाँ भी अलाइनमेंट है। अब टॉप डाउन बॉटम अप का मतलब क्या है? टॉप डाउन में हम क्या कहते हैं, we start with the start symbol and using the productions of the grammar हम ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं, जो कि आज तक हमने हमेशा किया भी है, बट इस अप्रोच को टॉप डाउन कहते हैं। तो ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे और पूरी स्ट्रिंग अपनी डिराइव कर लेंगे, कहानी खत्म, पैसा हजम। लेकिन बॉटम अप क्या कहता है कि हम ना स्ट्रिंग से ही स्टार्ट करेंगे और उल्टा चलेंगे। अभी कैसे चलेंगे वो आगे देखेंगे। तो फॉर एग्जांपल अगर कहीं स्मॉल ए कैपिटल ए है तो हम उसको ए में कन्वर्ट करेंगे लाइक दिस, और उल्टा कन्वर्ट करते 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 हम बाद में पहुंचेंगे स्टार्ट सिंबल पे। और अगर हम स्टार्ट सिंबल पे पहुंच गए इसका मतलब सब कुछ परफेक्ट है, ग्रामर में कोई गलती नहीं है, otherwise this is syntactic mistake. तो लॉजिक सेम है, बाद में ट्री भी सेम ही बनेगा, बस गेम ये है आप स्टार्ट सिंबल से स्टार्ट करके ऊपर से नीचे की तरफ आके स्ट्रिंग बनाते हो, या इस स्ट्रिंग को कम you know compress करते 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 दोबारा स्टार्ट सिंबल पे पहुंच जाते हो। प्रूफ तो यही करना है कि स्टार्ट सिंबल से स्ट्रिंग तक पहुंचा जा सकता है कि नहीं। जो स्टार्ट सिंबल से स्ट्रिंग तक पहुंचते हैं वो कहलाता है टॉप डाउन पार्सर, जो स्ट्रिंग से स्टार्ट सिंबल तक पहुंचते हैं वो कहलाता है बॉटम अप पार्सर। हाँ, एक डिस्क्लेमर यही दे देता हूं कि एक्चुअली जो इंडस्ट्री में यूज होता है वो बॉटम अप पार्सर है। देखने में आपको लगेगा सर उल्टा काम मुश्किल नहीं होगा, नहीं, कॉम्प्लेक्स लैंग्वेजेस पे, हाई लेवल लैंग्वेजेस पे, पाइथन पे, सी पे, सी प्लस प्लस पे, जावा पे, सब पे बॉटम अप पार्सर यूज होता है। क्यों, अभी आगे डराइव करेंगे तो समझेंगे, काम करेंगे। पढ़ूं एक बार। The process of construction of parse string starting from the root and process to the child is known as top down parsing. तो वही रूट से स्टार्ट करके, स्टार्ट सिंबल से स्टार्ट करके नीचे आना टॉप डाउन पार्सिंग कहलाता है। यही बात है, है ना। टॉप डाउन पार्सिंग की फर्दर एनालिसिस मेरे ख्याल से बॉटम अप भी मैंने एक्सप्लेन भी नहीं की, बट मैंने अभी आपको बता दिया बॉटम अप की क्या कहानी है। अब अब आगे समझिए, टॉप डाउन पार्सिंग दो तरह की है। एक है with back tracking brute force, मानो तुक्केबाजी, कोई अप्रोच ना होना भी तो एक अप्रोच है कि मैं क्या करूंगा सर, मेरे पास प्रोडक्शन है, मैं हिट एंड ट्राई करूंगा, अलग अलग प्रोडक्शन बना के देखूंगा और चेक करूंगा कि मेरी स्ट्रिंग बन पा रही है कि नहीं। स्ट्रिंग बनी तो ऑल गुड, स्ट्रिंग नहीं बनी तो कोई बात नहीं, नहीं बनी नहीं बनी, इसका मतलब उसमें कोई प्रॉब्लम है। लेकिन कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस में, बड़ी ग्रामर पे, बड़ी स्ट्रिंग में अगर ऐसा करोगे तो तो इनफाइनाइट लूप में चले जाओगे, यही काम करते रहोगे। तो यहाँ पर क्या करने की जरूरत है, यहाँ पर हमें एक ऐसा मैकेनिज्म चाहिए जहाँ पे बैक ट्रैकिंग ना हो। मतलब मैं एक स्टेप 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 फॉलो करते हुए नीचे आऊं और बाद में अगर मैं स्ट्रिंग नहीं बना पाऊं तो इसका मतलब ये नहीं मेरा अजम्पशन गलत था, मैंने शायद गलत प्रोडक्शन ले लिया, मैं वापस जाके किसी और प्रोडक्शन से ट्राई करूंगा। नहीं, एक बार कमिटमेंट कर दी तो फिर अपने आप की भी नहीं सुनता। तो अगर यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ बैक ट्रैकिंग का कोई सपोर्ट नहीं, इसको बोलते हैं प्रिडिक्टिव पार्सिंग करना। मुझसे बोले क्या बोलते हैं, प्रिडिक्टिव पार्सिंग करना। तो तुक्का नहीं मारेंगे, एक पूरा टेबल बनेगा जो बताएगा किस समय कौन सा प्रोडक्शन चूज करना है। उसका जो सबसे पॉपुलर वेरिएंट है that is L L one, exam में पूछता है। मान लो तय क्वेश्चन है क्योंकि टॉप डाउन में तो एक ही है, बॉटम अप में चार है, टॉप डाउन में अकेला है। तो it is the most important thing.
ये दोनों अप्रोच हमें पढ़ने हैं। But before we enter into this और बिफोर हम ये सब पढ़ें, there are certain red flags. Grammar के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स हैं ऐसी, जैसे मैं अगर बताऊं तो लेफ्ट रिकर्शन एक प्रॉब्लम है, एम्बिग्यूटी एक प्रॉब्लम है, नॉन डिटर्मिनिज्म एक प्रॉब्लम है। अगर वो प्रॉब्लम्स हैं सीएफजी के अंदर तो हम पार्सर बनाने का अटेम्प्ट ही नहीं करते, हम कहते हैं नहीं बन सकता। तो हम उन्हीं ग्रामर के लिए, इसका मतलब क्या हुआ, क्या हर कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर के लिए पार्सर बनाया जा सकता है? जी नहीं। तो कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर एक खास तरह की होनी चाहिए, तब मैं उसके लिए पार्सर बना सकता हूँ। तो वो प्रॉब्लम्स क्या है, पहले वो प्रॉब्लम समझनी पड़ेगी, उन प्रॉब्लम्स को कैसे हटाते हैं ये समझना पड़ेगा, तब आप पार्सर डिजाइनिंग पे जा सकते हैं, है ना। अब प्रॉब्लम क्या है, अभी क्योंकि हमने पार्सर बनाना सीखा नहीं तो ये बताना भी अपने आप में मुश्किल है कि इस ग्रामर से बाद में क्या दिक्कत आएगी, लेकिन मैं थोड़ा आइडिया आपको देके चलूंगा और कोई रास्ता है नहीं। तो पहली एक आइडिया समझिए, अभी तक हमने मशीन में ही समझा है, ऑटोमेटा में, पीडीए में, ट्यूरिंग मशीन में, डिटर्मिनिस्टिक, नॉन डिटर्मिनिस्टिक। क्या ग्रामर भी डिटर्मिनिस्टिक और नॉन डिटर्मिनिस्टिक हो सकती है? जी हाँ। तो यह एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। लुक एट दिस। अब एक मान लीजिए ग्रामर है हमारे पास, ए से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, दो प्रोडक्शन है। ए से या तो अल्फा बीटा वन बन रहा है या तो अल्फा बीटा टू बन रहा है। अब इसकी प्रॉब्लम समझो क्या है। प्रॉब्लम ये है, ये मेरे पास एक टेप है, है ना, जो मान लीजिए एक स्ट्रिंग है जिसको मैं डिराइव करना चाह रहा हूँ, जिसको मैं चेक कर रहा हूँ कि मैं बना सकता हूँ कि नहीं, और यहाँ पर लिखा हुआ अल्फा, आगे लिखा होगा और कुछ अभी मेरे को नहीं पता। ये भी आपको समझा देता हूँ। ये जो टेप है, क्या आप एक बार में पूरा टेप स्कैन कर सकते हैं? नहीं, आप एक बार में सिर्फ एक ही सिंबल देख सकते हैं। और फिलहाल क्या नजर आ रहा है? अल्फा। तो हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमें अल्फा बनाना है। मजे की बात है, अल्फा बनाने के तो दो ऑप्शन है, बट प्रॉब्लम क्या है, मान लो कि अभी मैं पहला प्रोडक्शन चूज कर लूं तो मैं चूज करूं A tends to alpha beta one, और बाद में अल्फा से अल्फा मैंने मैच कर लिया, आगे जाके देखूं तो यहां लिखा हो बीटा टू। प्रॉब्लम है, आप बोलोगे सर प्रोडक्शन गलत चूज कर लिया, वापस जाओ और एक्चुअली अल्फा से ए से अल्फा बीटा टू चूज करो, इजंट इट। लेकिन जैसा मैं आपसे बोल रहा हूं, एक बार मैं कमिटमेंट कर दूं तो फिर अपने आप की भी नहीं सुनूंगा, मैं बैक ट्रैकिंग नहीं करता। अब तो प्रॉब्लम है भाई, अगर मेरे को अगला सिंबल आप दिखा नहीं रहे और बोल रहे हो चूज करो, मैं कैसे चूज करूं? हो सकता है मैं बीटा टू वाला चूज कर लूं, वहां भी बाद में बीटा वन मिले, हो सकता है मैं बीटा वन वाला चूज करूं, वहां बाद में बीटा टू मिले। तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि मैं डिसाइसिवली प्रोडक्शन चूज नहीं कर पा रहा, और इस तरह की ग्रामर को बोलते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर। ये बात समझ आ गई। अब पहचान क्या है, यहां देखो मल्टीपल प्रोडक्शन में एक कॉमन प्रीफिक्स नजर आ रहा है, जिस वजह से हम डिसाइसिव डिसीजन नहीं ले पा रहे। So a grammar with a common prefix, यहां पर वो अल्फा है, Common prefix is known as non deterministic grammar. जहाँ कॉमन प्रीफिक्स मिले इसको क्या बोलते हैं? Non deterministic grammar. As simple as that. So a grammar with common prefix requires a lot of backtracking and backtracking is time consuming. और LL1 जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो बनाना है वो तो बैकट्रैकिंग करता भी नहीं है, तो इस तरह की ग्रामर पे बोलो काम कर पाएंगे क्या? नहीं कर पाएंगे, है ना। तो दो ऑप्शन है, ग्रामर या तो ऐसी बनाओ पहले से जिसमें इस तरह की प्रॉब्लम ना हो कॉमन प्रीफिक्स वाली, क्योंकि आपको पता बाद में प्रॉब्लम आएगी, या फिर अगर नहीं ठान लिया कि करना ही है तो ये भी कर सकते हैं कि ग्रामर को मॉडिफाई करें कि वो कॉमन प्रीफिक्स की प्रॉब्लम हट जाए। वो कैसे मॉडिफाई करते हैं वो भी समझाऊंगा। To avoid backtracking we need to remove the common prefix, वही बात कर रहा हूँ, and we need to convert a non deterministic grammar into deterministic one. Non deterministic को डिटर्मिनिस्टिक में कन्वर्ट करना, कैसे करना है यहाँ देखिए, या वहीं समझा देता हूँ, या यहीं देख लीजिए। लुक एट दिस, ये ओरिजिनल ग्रामर है ना, ए टेंड्स टू क्या है sir, alpha beta one and alpha beta two. अब प्रॉब्लम है कॉमन प्रीफिक्स, इसको अलग निकाल लो। जैसे मैथ में कॉमन लेते हैं, यहाँ भी कॉमन ले लो, तो मैं यहाँ पे ये अलग लिख लेता हूँ, let me choose some new non terminal beta. बस एक ही प्रोडक्शन है, अब तो कोई टेंशन नहीं, जिसको भी चूज करना है ये प्रोडक्शन चूज करना है, यहाँ लिखा हुआ है अल्फा। अब क्या करेंगे नोटिस करिए, in the very next step now, अब आप बीटा से बना लो अल्फा वन अल्फा टू। आप बोलोगे इसमें कोई खास चेंज तो हुआ, हुआ नहीं, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व हो गई आपकी। फिर दोबारा इमेजिन करो, अब टेप के ऊपर आपको क्या डिराइव करना है, अल्फा। बताओ कैसे करोगे, दैट इज अल्फा डिराइव कर लिया। अब जब तक आप अगले सिंगल you know symbol पर पहुंचोगे तो आपको क्लियर कट समझ आएगा कि अब आपको क्या चाहिए। अच्छा सॉरी बीटा था ये, अब आपको क्या चाहिए, बीटा वन या बीटा टू। बीटा वन चाहिए तो ये प्रोडक्शन चूज करो, बीटा टू चाहिए तो ये करो, बट मुझे बैक ट्रैक नहीं करना पड़ा। तो कॉमन प्रीफिक्स को अलग निकाल लो और इस तरह से इसको कर सकते हो। यस, अब फिर वही टर्मिनोलॉजी का गेम, ये भी समझ लो। नॉन डिटर्मिनिस्टिक डिटर्मिनिस्टिक तो समझ गए। अब डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर का एक और नाम भी है जिसे बोलते हैं left factored grammar. Left factored grammar क्या बोलते हैं, लेफ्ट फैक्टर्ड ग्रामर। और ये जो प्रोसेस है of converting a non deterministic grammar into deterministic one is known as left factoring. इसे क्या बोलते हैं, लेफ्ट फैक्टरिंग। कंफ्यूज मत होना। तो हमारे पास क्या है, नॉन डिटर्मिनिस्टिक को कन्वर्ट कर रहे हैं डिटर्मिनिस्टिक में। कुछ लोग डिटर्मिनिस्टिक को लेफ्ट फैक्टर्ड भी कहते हैं, है ना। और नॉन डिटर्मिनिस्टिक को डिटर्मिनिस्टिक में कन्वर्ट करने की जो प्रोसेस है वो लेफ्ट फैक्टरिंग कहलाती है। पढ़ूं एक बार, the process of conversion of a non deterministic grammar into deterministic is known as left factoring. So that is it. तो ये एक पूरा गेम आपको समझ आ गया। तो अभी हमने क्या किया, हमने एक प्रॉब्लम समझी सर कि क्या प्रॉब्लम है और कैसे उस प्रॉब्लम को मैनेज कर सकते हैं। एक और प्रॉब्लम है लेफ्ट रिकर्शन, अब उसकी कहानी समझो। रिकर्शन क्या है पहले ये समझा देता हूँ। सो अगेन, अगर कोई भी आपको इस तरह का प्रोडक्शन मिले जहां पे लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे सेम नॉन टर्मिनल है, इसको बोलते हैं रिकर्सिव प्रोडक्शन। बिकॉज इसका मतलब क्या है, ये ले लेता हूं जैसे, इसका मतलब क्या है, अब आप ये प्रोडक्शन कितनी भी बार यूज कर सकते हो लाइक दिस, है ना। ग्रामर पक्का लैंग्वेज जो बनेगी इनफाइनाइट वाली लैंग्वेज बनेगी, it can have any number, any possible number of string. तो रिकर्सिव प्रोडक्शन क्या, जब सेम नॉन टर्मिनल लेफ्ट और right hand side of the production मिले तो the production is recursive production. Point number one. Point number two, वो ग्रामर जिसमें कम से कम एक रिकर्सिव प्रोडक्शन हो, then the grammar is said to be recursive grammar. So the production in which the same variable और नॉन टर्मिनल, एक ही बात है, both at left and right hand side of the production is known as recursive production. आगे बढ़ो, a grammar which contain at least one recursive production, at least one recursive production is known as recursive grammar. तो वो ग्रामर जिसमें कम से कम एक रिकर्सिव प्रोडक्शन है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं रिकर्सिव ग्रामर। तो दोनों बातें आई होप हमें समझ आ रही हैं। अब इसमें category sir, left recursion and right recursion. Look at this, जैसे मान लीजिए कोई कैटेगरी लिखी मैंने, चलो यही समझा देता हूँ, ऐसे समझो, एक ये आइडिया हो सकता है, एक ये आइडिया हो सकता है, एक ये आइडिया हो सकता है, एक ये आइडिया भी हो सकता है। ये चारों ही रिकर्सिव प्रोडक्शन है, क्योंकि यहाँ पर ग्रामर में राइट हैंड साइड पे ऐसा आपको नजर आ रहा है। इसको बोलते हैं राइट रिकर्शन। क्या बोलते हैं? राइट रिकर्शन, क्योंकि वो जो नॉन टर्मिनल है वो एक्सट्रीम राइट में है। इवन ये भी राइट रिकर्शन का केस है, ध्यान से देखो, right recursion. The grammar G is said to be right recursive if the rightmost variable on the right hand side is same as the variable on the left hand side. Right hand side का जो extreme right है। Similarly left recursion, जब राइट हैंड साइड में जो नॉन टर्मिनल है वो एक्सट्रीम लेफ्ट में हो, तो ये दोनों लेफ्ट रिकर्शन है, ध्यान से देखो, है ना। और ये क्या है, ये जनरल रिकर्शन है, नाइदर इट इज लेफ्ट और नॉट राइट, एक्सट्रीम पोजीशन होना चाहिए। तो अगर एक्सट्रीम लेफ्ट में है तो लेफ्ट रिकर्शन, एक्सट्रीम राइट में है तो राइट रिकर्शन। अब हमारी प्रॉब्लम क्या है, हम क्यों क्या बात कर रहे हैं रिकर्शन की? क्या हमें रिकर्शन से प्रॉब्लम है? नहीं, हमें रिकर्शन से प्रॉब्लम नहीं है, हमें लेफ्ट रिकर्शन से प्रॉब्लम है, चिढ़ है हमारी। क्या प्रॉब्लम है ये समझो। लेफ्ट रिकर्शन और खासकर टॉप डाउन पार्सर्स को आगे बात करूंगा, बॉटम अप को प्रॉब्लम नहीं है। टॉप डाउन पार्सर्स ना स्ट्रिंग जो है वो लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन करते हैं। मान लीजिए मेरे को तीन बार ए बनाना है और ये ग्रामर है, ग्रामर वैलिड है, है ना, बट प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं आपको अलग से बताऊं कॉमन सेंस है कि भाई दो बार रिकर्सिव प्रोडक्शन यूज करो और टर्मिनेट कर दो, ये बन गया ट्रिपल ए, बन जाएगा। लेकिन इमेजिन करो आप, मैं यूज करूंगा लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन। अब मैं एस और ए बनाया, क्या एस का ए से मैच हो पा रहा है? नहीं। क्या मैं आगे के ए देख सकता हूं? नहीं। मैंने आपको बताया एक बार में एक ही सिंबल स्कैन करने की परमिशन है, एक बार में एक सिंबल देखेंगे तो एस से तो मैच होगा नहीं। मैं क्या करूंगा, मैं फिर से ये करने की कोशिश करूं, फिर एस मिले। मैं कितनी भी बार रिकर्शन यूज कर लूं, मैं कभी मैच कर ही नहीं पाऊंगा सर। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर ये ग्रामर ऐसे लिखी हो, राइट रिकर्शन हो, फिर देखो कितना आसान है।
अब मैं ए को ए से मैच करूंगा, फिर दोबारा मेरे को ए मिला, मैं ए को ए से मैच करूंगा, अभी सिंगल ए बचा है तो मैं टर्मिनेट कर दूंगा। तो प्रॉब्लम रिकर्शन से नहीं है दोस्त, प्रॉब्लम लेफ्ट रिकर्शन से है, because there is a possibility of going into infinite loop, क्योंकि मैं लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन करता हूं टॉप डाउन पार्सिंग में, और लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन में एक्सट्रीम लेफ्ट में कभी मुझे नॉन टर्मिनल मिलता नहीं, टर, ये टर्मिनल नहीं मिल रहा, नॉन टर्मिनल मिलने जा रहा, मैं मैच कर नहीं पा रहा। अभी इतना समझ लो, ब्रीफ में समझा रहा हूँ, आगे तो डिटेल में पढ़ेंगे, एल एल वन बनाएंगे हम। So in top down parsing recursion से इशू है सर, इस पे काम नहीं करना। यस, और ये क्या दिखाया है, that is how we can convert grammar with a left recursion. अच्छा, एक, एक, एक केस समझा देता हूँ आपको, प्रॉब्लम क्या है ये तो समझ आ गया। कुछ ब्लूप्रिंट आपके लिए लेकर आया हूँ कि अगर वहां पे है रिकर्शन तो क्या करेंगे। अब यहाँ देखिए, ध्यान से देखिए, ये एग्जाम्पल है लेफ्ट रिकर्शन का, और बाद में there is a possibility आप किसी से भी टर्मिनेट कर सकते हो। तो how can you remove that? कुछ ऐसा करो, देखो मैं पहले आपको थोड़ा फील दिलाऊं है क्या, small A capital A small A capital A small A, यही ड्रामा चलता रहेगा। बाद में इसको या तो बीटा वन या तो बीटा टू ऐसा आप किसी से टर्मिनेट करोगे। तो मैं काम करूँ ना, वो पहले ले लूँ, तो I do you I give you choice, A tends to either beta one A dash, जो चूज करना पहले कर लो, either beta two A dash up till up till up till either beta N A dash. और अब इस ए डैश से आपके इस ए की प्रॉब्लम सॉल्व कर देता हूं। I'll give you a recursion, but this time I'll give you a right recursion. तो देखो इस ग्रामर से क्या बनेगा सर, यही बनेगा। स्टेप नंबर वन पे मान लो मैं बीटा चूज कर लूं, बीटा टू ए डैश और ए डैश से फिर वही A A dash A A dash, तो स्ट्रिंग तो सेम ही बनी। नोटिस करो स्ट्रिंग सेम बनी, बस बनाने का तरीका अलग है। तो लेफ्ट रिकर्शन से काम नहीं करेंगे, फिर भी अगर करना ही है तो क्यों ना लेफ्ट को राइट में कन्वर्ट कर लिया जाए। तो यहाँ पर मैंने क्या केस बनाया, टर्मिनेशन की चॉइस थी। कभी कभी केस क्या हो सकता है, यहाँ देखो, यहाँ पर रिकर्शन पे चॉइस है, टर्मिनेशन टर्मिनेट जो करना है वो बीटा से करना है। इसको कैसे आप चेंज कर सकते हैं, अगेन आप टर्मिनेशन पहले करा दीजिए, you take a new non terminal, और अब आप चॉइस दीजिए अल्फा वन ए डैश की, लेकिन with a right recursion, alpha two A dash की, अल्फा थ्री ए डैश की, और चलते जाइए लास्ट में कर दीजिए epsilon. So these two grammar are technically the same grammar because they generate the same language, but दोनों का जो लैंग्वेज जनरेटिंग कैपेबिलिटी है वो एकदम सेम है, बट वो लेफ्ट रिकर्शन पे राइट रिकर्शन में मुझे राइट रिकर्शन से प्रॉब्लम नहीं। तो एग्जाम में इस तरह के केसेस भी आ सकते हैं। और ये आप देखेंगे तो इसमें दोनों चीज़ है, इसमें टर्मिनेशन का भी चॉइस है, रिकर्शन का भी। इसको कैसे कन्वर्ट करूं, तो ए से शुरू करो, पहले टर्मिनेशन की जितनी चॉइस है सारी चॉइस को रेस्पेक्ट कर लो, लाइक this.
Like this beta n to A dash. और अभी रिकर्शन जितना उसको रेस्पेक्ट कर लो। So alpha one A dash, alpha two A dash, up till up till up till alpha n A dash followed by epsilon. So that is how left recursion मेरे लिए प्रॉब्लम है, and that is how if required I can convert these left recursion into right recursions. Yes, ये समझ आ गया। एम्बिग्यूटी, एम्बिग्यूटी ऑलरेडी बड़ी प्रॉब्लम है जिस पर भी हम बात कर चुके हैं चैप्टर वन में। फिर से याद दिलाओ तो डेफिनेशन तो आपको पता है, अगर एक स्ट्रिंग को बनाने के एक से ज़्यादा तरीका है, the grammar is ambiguous grammar. और एम्बिग्यूटी तो ऐसी बड़ी प्रॉब्लम है, to be very honest, neither top down nor bottom up, दोनों में से कोई काम नहीं कर सकता। एम्बिगुअस पे तो सबका रेड फ्लैग है, कोई काम नहीं करता एम्बिगुअस पे। एक है छोटा सा टाइप ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सर, वो काम करता है, but that is not a full fledged grammar. वो तो एक्सप्रेशन को हैंडल करने के काम आती है, बाद में उस पर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। So it's a big no. Ambiguous अगर कोई ग्रामर है तो कोशिश कर सकते हो उससे एम्बिग्यूटी हटाने की, लेकिन एक टॉपिक हम टीओसी में ऑलरेडी पढ़ते हैं, यहाँ हम उस पर डिटेल में बात नहीं करते। इनहेरेंटली एम्बिगुअस कुछ लैंग्वेजेस ऐसी हो सकती हैं कि आप उसके लिए जो ग्रामर चाहे लिखो, जो भी सीएफजी लिखो, that has to be ambiguous only. आप लिख ही नहीं पाएंगे अनएम्बिगुअस ग्रामर। तो उन ग्रामर के लिए, उन लैंग्वेजेस के लिए हम नहीं बना सकते parser. Ambiguity is a big no, है ना। एक दो पहचान है, एम्बिग्यूटी सीएफजी है कि नहीं, ये अनडिसाइडेबल प्रॉब्लम है, तो पता लगाने के लिए कोई Algorithm नहीं है, वैसे भी मुश्किल काम है। टीओसी में डिटेल में हमने डिस्कशन किया था इस पर। आ, इतना ज़रूर किया जा सकता है, कुछ पहचान है आसान, जैसे अगर किसी ग्रामर में लेफ्ट और राइट रिकर्शन दोनों हो, अब तो ये जान चुके हो आप, this is right recursion, this is left recursion, वो एम्बिगुअस होगा ही होगा, चेक करने की जरूरत नहीं। तो कभी कोई आपसे पूछ ले तो, है ना। मैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि अगर लेफ्ट और राइट रिकर्शन नहीं है तो एम्बिगुअस नहीं है, हो सकता है उसके बाद भी हो, बट अगर लेफ्ट और राइट रिकर्शन दोनों है तो, तो पक्का एम्बिगुअस होगा, ये हम जानते हैं। तो इस तरह के कोई शॉर्टकट ट्रिक लगा सकते हैं, लेकिन जितना मैंने देखा है इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे गए कि ये ग्रामर एम्बिगुअस है इसको अनएम्बिगुअस बनाओ। इतना पता होना कि एम्बिग्यूटी क्या है इतना काफ़ी है, क्योंकि वो हमारे लिए बिग नो है, उस पर हम काम नहीं करेंगे। यस, तो ये दो तीन आइडियाज हमने पढ़ लिए। और लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन क्या है आ, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, एम्बिग्यूटी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो अब हम बेसिकली इसके अंदर जाते हैं, दो तीन बातें पहले से क्लियर कर देता हूँ बिफोर हम ब्रूट फोर्स या एल एल वन पे काम करना शुरू करें। पहली बात, क्या हम इवन टॉप डाउन पार्सर में लेफ्ट रिकर्शन के साथ काम करते हैं? नहीं करते, दैट इज बिग नो। तो चाहे वो ब्रूट फोर्स, क्योंकि लूप में तो आप ब्रूट फोर्स में भी चले जाओगे, कैसे रुकोगे, और एल एल वन में भी रुक जाओगे। तो अगर ग्रामर लेफ्ट रिकर्शन रखती है तो टॉप डाउन पार्सर नहीं बना सकते, याद रखिएगा, पॉइंट नंबर वन। या तो फिर आप उसका वही जो हमने करके देखा, लेफ्ट रिकर्शन को राइट रिकर्शन में कन्वर्ट करेंगे तो चलेगा, याद रखनी है। पॉइंट नंबर टू, एम्बिग्यूटी की बात बता चुका हूं। अगर ग्रामर एम्बिगुअस है तो भी काम नहीं कर सकते, फिर वही बात, चाहे ब्रूट फोर्स हो या एल एल वन हो, again it is a big no, दोनों के लिए बिग नो है।
तीसरी है डिटर्मिनिस्टिक वाली बात, लेफ्ट फैक्टरिंग वाली बात। तो जो ब्रूट फोर्स मेथड है वो तो कह रहा मैं बैक ट्रैक कर लूंगा, उसको फर्क नहीं पड़ता। तो अगर ग्रामर नॉन डिटर्मिनिस्टिक है तो इस अप्रोच के लिए, इस ब्रांच के लिए non deterministic grammar is a big no. But ये जो ब्रांच है ये नॉन डिटर्मिनिस्टिक के साथ काम करने के लिए ओके है कि कोई बात नहीं भाई साहब बैक ट्रैक कर लेंगे, वैसे भी हमारे पास कोई एल्गो तो वैसे भी नहीं है, है ना। तो अब इस ब्रांच का भी हम दोनों डिटेल में समझेंगे, बट यहाँ का टॉप डाउन का जो हीरो है एल एल वन, उसके लिए तीनों बिग नो है। ना वो लेफ्ट रिकर्शन के साथ काम करता, ना वो एम्बिग्यूटी के साथ काम करता, ना वो नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर के साथ काम करता। एक एक के बारे में आगे अब डिटेल में पढ़ेंगे। अगला टॉपिक है ब्रूट फोर्स। ठीक है सर, अभी बात करते हैं ब्रूट फोर्स मेथड की। तो जैसे मैंने बोला कि कोई टेक्निक ना होना भी एक तरह की टेक्निक है, है ना। पढ़िए क्या लिखा है, whenever a non terminal is expanding for the first time, बल्कि पढ़ने के बजाय बेटर है कि I go with the production, आपको प्रोसेस यूज़ करके दिखाता हूँ, आधी बात खुद ही समझ आती है। तो there you see एक ग्रामर हमारे पास है, है ना, and that is a desired string W one, जैसे मैंने रैंडमली लिखी है, ये बनाने की कोशिश करनी है। तो क्या अप्रोच है, एक एक प्रोडक्शन लेंगे, ट्राई करेंगे, अगर बनता है तो बढ़िया, नहीं बनता है तो बैक ट्रैक करेंगे, दोबारा ट्राई करेंगे। So I go with the first production, there you see, start symbol से क्या बनाता हूँ, small C capital A N D, और कैपिटल ए से जो पहला ऑप्शन मेरे पास है that is small N small B. तो फाइनल स्ट्रिंग क्या बनी, सी ए बी और डी, जबकि बनाना क्या था सी ए डी, काम नहीं करा। कोई और ऑप्शन है क्या? हाँ, एक ऑप्शन हो सकता है क्या, आप वापस जाओ ए के पास और एक और प्रोडक्शन है वो ट्राई करो। तो आई डू दैट. तो एस से सी कैपिटल ए और डी मैं ऐसे ही रखे रहने देता हूँ, और ए से मैं क्या बना सकता हूँ, there you see, ए से बना सकता हूँ small A, and now it become C A D, and now you can see C A D. क्या ये स्ट्रिंग हमें मिल गई? हाँ मिल गई। This is the tree called the parse tree और द सिंटेक्स ट्री। तो ट्री बढ़िया से हमारे पास और स्ट्रिंग हमारी वैलिड है, या there is no grammatical mistake. ये अप्रोच है ट्राई करने की। एक और ट्राई कर लो। ये क्या कह रहा है, सी, ये तो मेरे ख्याल से बन ही नहीं सकती बिकॉज दोनों प्रोडक्शन ऑलरेडी हम ट्राई कर चुके हैं। और कोई ऑप्शन है क्या? देखो स्टार्ट सिंबल से तो एक ही प्रोडक्शन है, दोनों हम ट्राई कर चुके हैं, तो दो ही स्ट्रिंग पॉसिबल है सर, सी ए बी डी और C A D, this is not possible. तो क्योंकि यहाँ पे कोई रिकर्सिव प्रोडक्शन नहीं है, जितने पॉसिबल केसेस हो सकते थे काइंड ऑफ ऑलरेडी हम ट्राई कर चुके हैं, तो वी आर हंड्रेड परसेंट श्योर कि डब्ल्यू वन जो है स्ट्रिंग हमारा वो ग्रामेटिकली करेक्ट है, and that is the syntax tree और पार्स ट्री टू सपोर्ट दैट, और डब्ल्यू टू जो है वो ग्रामेटिकली करेक्ट नहीं है, है ना। तो that is how we can investigate. एक दो केस और ट्राई कर लेते हैं। ये देखो यहाँ पे थोड़े प्रोडक्शन ज़्यादा अलग अलग केस है। जो टारगेट स्ट्रिंग बनाना है वो क्या है, वो है ए डी डी सी। तो I go one by one. S से शुरू करता हूँ सर, तो एस से I can have small A capital A and small C.
अब ए के पास बताओ क्या ऑप्शन है। तो अगेन जैसे मैं बोलता हूँ ना, फाइनाइट ऑटोमेटा के केस में सबसे कॉम्प्लेक्स बनाने की कोशिश पहली बार में नहीं करनी है, start with the simplest string possible. तो यहाँ भी सिंपलेस्ट से स्टार्ट करता हूँ। तो सिंपलेस्ट क्या मिलेगा, बी, तो स्ट्रिंग क्या बनेगा, ए बी सी। वैलिड है क्या, वैलिड है कि नहीं है, हमें नहीं चाहिए, बात खत्म हो गई। तो आई बैक ट्रैक और फिर ए के पास कोई और ऑप्शन, एक और ऑप्शन है सर सी का, तो there you see small A capital A and C, और ए के पास और ऑप्शन है तो वापस जाता हूँ और वहाँ से बनाता हूँ सी। तो नोटिस करिए क्या मिला, हमें मिला ए सी सी। अब बताओ ए सी सी वैलिड है क्या, ये भी वैलिड नहीं, ये भी नहीं चाहिए। ए के ऑप्शन एग्जॉस्ट कर चुके हैं, तो इसका मतलब ए तक जाने से काम नहीं चलेगा और पीछे जाना पड़ेगा एस के पास। एस के पास कोई और ऑप्शन है, हाँ इस बार एक ऑप्शन और है, तो वो ऑप्शन चूज करते हैं। तो एस से small A and capital B, look at this, और कैपिटल बी से बताओ क्या बता सकते हैं, C C D. So let me have C and C and D. Final string क्या बना, ए सी सी डी। शायद ओ नो, हमें चाहिए ए डी डी सी, बना क्या ए सी सी डी, तो ये भी काम नहीं करेगा, दिस इज ऑल्सो इनवैलिड फिलहाल, बट अभी शायद एक और ऑप्शन है बी के पास ना, तो फर्दर बैक ट्रैक करते हैं। और ये बैक ट्रैक करते करते आपको अप्रोच भी समझ आएगी और इस अप्रोच की प्रॉब्लम भी। क्या ऑप्शन है बी के पास, तो इस बार एक ऑप्शन है, there you see like this, and A D D C, now this string is valid. So ये है सर ब्रूट फोर्स अप्रोच। और ये तो जाहिर सी बात है मैंने बहुत सिंपल सा ग्रामर लिए हैं, सिंपल से प्रोडक्शन लिए ताकि आपको अप्रोच समझा सकूं। बट अगेन याद है जो 50-60 प्रोडक्शन ऑफिशियल सी लैंग्वेज के हैं, अगर उसके साथ अब ये सारा खेल करना शुरू करेंगे तो that is this entire process going to be very tough, बहुत मुश्किल होगा इसे मैनेज करना। यस, एक बार जरा पढ़िए क्या लिखा हुआ है, वही वाला idea. So it says that whenever a non terminal is expanding for the first time, पहली बार जब हम उसे एक्सपेंड करते हैं तो क्या होता है, go to the first alternative and compare the input string. If it does not match go for second alternative, compare the input string. बस यही करते रहो, ट्राई करते रहो, है ना। If it does not match then go for the third alternative and continue with each and every alternative possible. हर अल्टरनेटिव पे आपको ट्राई करना है। If the matching occurs in at least one alternative, अगर एक बार भी मैच हुआ है तो आपका स्ट्रिंग वैलिड है, otherwise parsing fail and will declare that there is some kind of a syntactic mistake, ये काम नहीं कर रहा। That is the idea. Yes, again कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, टॉप मैंने एक बार याद करके आपको बताया, देखिए पहले क्लियर किया है, टॉप डाउन पार्सिंग के लिए लेफ्ट फैक्टरिंग और uh, मतलब बेसिकली ये पॉइंट मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, है ना। तो अगर हम जाते हैं ब्रूट फोर्स के अंदर तो नॉन डिटर्मिनिस्टिक भी हो तो चलता है, लेकिन हाँ लेफ्ट रिकर्शन या एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए, that I have already mention. If a grammar is non deterministic, already मैं बता चुका हूँ।
लॉन्ग रन में क्योंकि हैवी बैक ट्रैक करना पड़ता है, अप्रॉक्सीमेटली जो टाइम है वो order of two raise to power n square चला जाता है, which is like exponential growth. तो साधारण भाषा में बोलने का मतलब ये, भाई ये कोई लॉजिक नहीं है। आप ये मत मानना कि ब्रूट फोर्स मेथड यूज करके कोई प्रॉपर हाई लेवल लैंग्वेज को पास कर लोगे, आप नहीं कर पाओगे। Yes, it is very costly, performance खराब हो जाती है, डीबगिंग बहुत डिफिकल्ट है। इसका चैप्टर खत्म, खत्म हो गई बात। अब हमें क्या करना है, हमें टॉप डाउन पार्सिंग की तरफ आगे बढ़ना है। और टॉप डाउन पार्सिंग की तरफ आगे बढ़ने से पहले बेसिकली हमें एल एल वन करना है, बेसिकली हमें प्रिडिक्टिव पार्सिंग करनी है, बेसिकली हमें बैक ट्रैक सपोर्ट नहीं करना है, और एक बार कमिटमेंट कर देंगे तो उसके बाद अपने आप की भी नहीं सुनेंगे, वो वाली पार्सिंग करनी है। बट अब ये क्या आ गया बीच में सर, ये आ गया फर्स्ट एंड फॉलो। दो फंक्शन है, एक फंक्शन है फर्स्ट, एक फंक्शन है फॉलो। जब तक फर्स्ट और फॉलो निकालना नहीं सीखती है, सीखते हम, तब तक ना तो हम टॉप डाउन पार्सिंग कर सकते, कोई भी टेबल ड्रिवन पार्सर पे आप काम नहीं कर पाओगे, वेदर इट्स टॉप डाउन और बॉटम अप, है ना। तो जिस तरह मैं ऐसा बोलूँ, जिस तरह नॉर्मलाइजेशन करने के लिए DBMS में फंक्शनल डिपेंडेंसीज का की का नॉलेज ज़रूरी है, उसी तरह यहाँ पर वेदर टॉप डाउन या बॉटम अप पार्सर बनाने के लिए हमें ये फर्स्ट एंड फॉलो पे काम करना ज़रूरी है। अगेन थ्योरी, थ्योरी जो है यहाँ पे वो बड़ी अजीब है, और मैं एक बार मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा पगला जाएंगे ये क्या लिखा है भाई, इसका क्या मतलब है। तो बेटर अप्रोच यही रहेगा कि पहले मैं आपको एग्जाम्पल से सिखाना शुरू करूँ क्या करना चाहता हूँ, then I come back to the theory part, then आप इसको मैच कर लेंगे। सो फर्स्ट फंक्शन, अब ये फॉर्मूला है, ये कैसे समझोगे अभी आप नहीं समझ सकते, तो पहले I come to the point, first and follow दोनों निकालना सिखाता हूँ। पहले प्रॉब्लम समझो क्या है। प्रॉब्लम ये है, अगेन टेप के ऊपर स्ट्रिंग लिखा हुआ है सर, जो स्ट्रिंग हमें जनरेट करने की कोशिश करनी है, और स्ट्रिंग कुछ भी हो सकता है, आगे के सिंबल्स तो आपको नजर आते नहीं है, डॉलर जहाँ पे एंड होगा एक बार में हमें एक ही सिंबल नजर आता है। तो मान लीजिए फिलहाल हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है ए बनाने का, ठीक बात है ना। अब हम यहाँ पे एल एल वन के अंदर left to left most derivation use करते हैं। लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन क्या ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि किसी भी इंस्टेंस पे जो भी हमारी सेंटेंशियल फॉर्म है उसमें जो एक्सट्रीम लेफ्ट नॉन टर्मिनल है उसे मैं एक्सपेंड करने की कोशिश करूंगा। तो मान लीजिए ये एग्जांपल देखिए, मान लो मेरे पास स्टार्ट सिंबल एस लिखा हुआ है, तो मेरे को क्या सोचना है, मेरे को मेरी पहली प्रॉब्लम ये है इसके आगे क्या स्ट्रिंग है वो छोड़ दो फिलहाल, एस से स्मॉल ए तक कैसे पहुंचूं, बोलो हाँ या ना। अब एक पॉसिबिलिटी तो हो सकती है कि मान लो आपके पास कोई प्रोडक्शन है, वहां पे स्मॉल ए लिखा हुआ है, बात खत्म हो गई। एक हो सकता है कि ये नहीं लिखा बट मान लो कैपिटल ए कैपिटल भी लिखा है। अब आपकी प्रॉब्लम क्या होगी, एस से आप पहुंचे ए के पास, अब आप सोचेंगे क्या कैपिटल ए से स्मॉल ए आ सकता है क्या, लाइक दिस विल थिंग, है ना। तो फर्स्ट फंक्शन का क्या मतलब है, अगर मैं कोई भी नॉन टर्मिनल लेता हूं Let me take any non terminal, उसको एनटी के नाम से लिख देता हूँ। फ्यूचर में इससे जो जो बनेगा, फ्यूचर में जो भी बनेगा इससे, उसमें सबसे पहला जो टर्मिनल होगा वो क्या होगा, उसे बोलते हैं फर्स्ट। और क्यों हम ये फंक्शन कैलकुलेट कर रहे हैं? बिकॉज एक बार हमें फर्स्ट अगर समझ आ गया तो हम बाद में डिसीजन ले सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्शन चूज करें। अभी दो चार एग्जाम्पल ट्राई करेंगे तो आपको बात समझ आएगी। जैसे देखिए, मैं इसलिए बहुत सिंपल ग्रामर से यहाँ पे स्टार्ट करूंगा ताकि चीज़ों को बहुत कॉम्प्लेक्स ना कर दूँ। यहाँ देखो, एक ग्रामर हमारे पास है और मैं फर्स्ट कैलकुलेट कर रहा हूँ कैपिटल एस का। अभी फॉलो की बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखना, फर्स्ट तो सिखा ही दूंगा पक्का आपको, और ऐसा सिखा दूंगा कि भूलोगे नहीं, बस थोड़ा सा ध्यान देना। तो आप मुझे बताओ, प्रोडक्शन इतना सिंपल है, कोई और नॉन टर्मिनल है नहीं, बताओ सर कैपिटल एस से क्या क्या बन सकता है? सर कैपिटल एस से तीन प्रोडक्शन है, या तो स्मॉल ए, या तो स्मॉल बी, या तो एप्सिलॉन। तो फिर आपके सामने लिखा हुआ है, तो यही हो गया आपका फर्स्ट फंक्शन, यही आपका फर्स्ट फंक्शन हो गया। तो लिख दूं मैं अभी, तो जी हाँ, तीन पॉसिबिलिटी है, या तो स्मॉल ए, या तो स्मॉल बी, या तो एप्सिलॉन। ये हो गया फर्स्ट। आगे बढ़ो, यहाँ देखो, अब यहाँ मल्टीपल प्रोडक्शन है, तीन नॉन टर्मिनल है, तो एस से देखो क्या क्या बन सकता है। अब एस से दो ऑप्शन है, बल्कि अगर मैं बोलूँ ए और बी का तो फर्स्ट बहुत आसान है, आगे कुछ दिख नहीं रहा, तो ए का फर्स्ट भी है एप्सिलॉन, बी का फर्स्ट भी है एप्सिलॉन, उसमें कुछ रिसर्च करने की जरूरत है नहीं। रही बात एस के फर्स्ट की, तो देखो दो प्रोडक्शन है। अगर मैं इधर गया तो बोलो सबसे पहले क्या मिलेगा, स्मॉल ए मिलेगा सर। अगर इधर गया तो सबसे पहले स्मॉल बी मिलेगा। इसका मतलब एस से फ्यूचर में दोनों चीज़ें डिराइव की जा सकती हैं। बोलो हाँ या ना। तो एस के फर्स्ट में दोनों आएगा, स्मॉल ए भी आएगा, स्मॉल बी भी आएगा। देखो बात समझ आती है कि step by step, step by step आगे बढ़ रहा हूँ। नेक्स्ट देखो ये ग्रामर क्या कहता है, हाँ देखो इसमें और बहुत कुछ सीखोगे। फिर बताओ सर, और फर्स्ट अब धीरे धीरे आप अगेन वो बोल रहा था ना, फॉर्मूला से नहीं समझ आता, एक्सपीरियंस से समझ आता है, धीरे धीरे अंडरस्टैंड। फर्स्ट अगर कैलकुलेट करना है अच्छे से, हमेशा बॉटम अप फैशन में करो। आमतौर पे जो ऊपर लिखा रहता है वो फिर नीचे वालों पे डिपेंडेंट रहता है। तो मुझे बताओ बी का फर्स्ट क्या बोलोगे? सर बी का बहुत आसान है, सामने से नजर आ रहा है, तो first of B will be small d and small e, nothing else, बहुत सिंपल है। What is first of A? तो there you see first of A is small a and small b, again बहुत सिंपल है, डायरेक्टली नजर आ रहा है। Now what is first of S? अब देखिए फर्स्ट ऑफ एस में दो ऑप्शन है, या तो अगर इस प्रोडक्शन पे आप गए तो आपको मिलेगा capital A, but capital A से क्या क्या बन सकता है वो पहले निकाल चुके हम। तो कैपिटल ए से दो पॉसिबिलिटी है, या तो स्मॉल ए या तो स्मॉल बी। अगर इधर गए तो क्या मिलेगा, कैपिटल बी, कैपिटल बी भी पहले सॉल्व कर चुका हूं, तो यहां से क्या मिलेगा, स्मॉल डी और स्मॉल ई। तो ओवरऑल फर्स्ट ऑफ एस के अंदर क्या क्या ऑप्शंस हैं, B A B D E, और यहाँ पे ए बी और यहाँ पे ए डी, सारी पॉसिबिलिटी हमें एकदम क्लियर कट नजर आ रही है। यस, फिर आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिस है इसमें बस और कुछ नहीं है, जितने ज़्यादा केस बनाओगे उतनी ज़्यादा क्लैरिटी आपको आ जाएगी। सर ये देखो अभी एप्सिलॉन वाले केस होंगे और मजा आएगा। फर्स्ट ऑफ बी, ये तो बहुत आसान है, फर्स्ट ऑफ बी तो पक्का फिल कर दोगे सी। फर्स्ट ऑफ ए भी आसान है, तो फर्स्ट ऑफ ए में या तो बी मिलेगा तो एप्सिलॉन। अब यहाँ मजा आएगा, नोटिस करना, ध्यान से देखना। फर्स्ट ऑफ एस एक ही प्रोडक्शन है। अब फर्स्ट ऑफ एस है, first of S is first of A. First of A से या तो आपको बी मिल जाएगा सर, कहानी खत्म, पैसा हजम। लेकिन नोटिस करें ए एप्सिलॉन भी हो सकता है। अगर ये ए एप्सिलॉन हो गया तो आपको क्या मिलेगा, ए मिलेगा। इसका मतलब आपको स्मॉल ए भी कंसीडर करना पड़ेगा। ध्यान से देखो, एक और बात नोटिस करना, क्या मेरे को कैपिटल बी के लिए सी भी कंसीडर करना चाहिए? नहीं। क्यों? क्योंकि ए है, स्मॉल ए है टर्मिनल, ये कभी यहाँ से नहीं भागेगा, तो ये आपको बी तक कभी नहीं पहुँचने देगा। हम ये नहीं देख रहे सब कुछ क्या डिराइव कर सकता है, हम देख रहे हैं आगे क्या होगा। तो आगे या तो बी मिलेगा, अगर ए नल हो भी गया तो ए मिलेगा सर, कैपिटल बी तक नहीं पहुँच पाएँगे आप। तो फर्स्ट ऑफ ए में दो ही चीज आएँगी, या तो बी आएगा या तो ए आएगा, एज सिंपल एज दैट। तो धीरे धीरे मेरे ख्याल से इंजन घूमने लगा होगा आपका। और अब तो गेम अच्छा अगर खेल रहे हैं तो करिए क्या, पॉज करिए, हर क्वेश्चन पे पॉज करिए, पहले खुद से अटेम्प्ट करिए, तब रियलिटी में समझेंगे कितना समझ आया। ये क्वेश्चन पूछेगा सर एग्जाम में, और कोई भी क्वेश्चन पूछे मैं बोल रहा हूँ बिना फर्स्ट और फॉलो के तो सॉल्व होना ही नहीं है। Let that be very clear. यहाँ से आ जाओ, what is first of B? तो सिंपल है बट ट्रिकी केस है। So first of B is small b and epsilon. What is first of A? Now first of A is also small a and epsilon. And now you see what is first of S. अब यहाँ देखो फिर वही बात, first of S is capital A capital B. अब कैपिटल ए से क्या मिलेगा सर? कैपिटल ए से मिलेगा small a, but capital A epsilon हो सकता है, तो मैं बी के पास पहुंच जाऊंगा और वहां से मेरे को क्या भी मिलेगा, बी भी मिलेगा। जब एप्सिलॉन होगा तो आगे जाना, वरना नहीं जाना, है ना। अब बी मिल गया, बट मजे की बात क्या है, बी भी एप्सिलॉन हो सकता है। अगर ए और बी दोनों एप्सिलॉन हो गए तो इसका मतलब फर्स्ट ऑफ एस में मुझे एप्सिलॉन भी कंसीडर करना पड़ेगा। तो I hope value by value, idea by idea, first function कैसे कैलकुलेट करते हैं आपको समझ आ रहा होगा। देखिए मैंने इतने सारे केस बना के रखे हैं कि बाद में कोई you know conflict ना रहेगी, नहीं सर कम प्रैक्टिस किया। सुपर, आगे देखो बॉटम अप फैशन में सिखाया आपको, नीचे से चालू हो जा। फर्स्ट ऑफ ई, मुझे नहीं लगता कोई डाउट होना चाहिए, स्मॉल ई एप्सिलॉन, और ऊपर चलो first of D it's a small d, फिर ऊपर चलो first of C, first of C is small c and epsilon, फिर ऊपर चलो first of B, first of B is small b and epsilon, फिर ऊपर चलो first of A, first of A is small and epsilon, फिर ऊपर चलो। अब इसको देखो जरा ध्यान से देखना, अब यहाँ मजा आ जाएगा। First of S is first of A, जिससे स्मॉल ए मिलेगा बट वो एप्सिलॉन भी हो सकता है, तो आपको बी तक जाना पड़ेगा।
बी भी एप्सिलॉन हो सकता है, आपको सी तक जाना पड़ेगा। सी भी एप्सिलॉन हो सकता है, आपको डी तक जाना पड़ेगा, बट मेरे दोस्त डी एप्सिलॉन नहीं हो सकता, उससे आगे जाने की जरूरत नहीं है। दैट विल बी ऑल। बताओ बात समझ आ रही है क्या? ये गेम है सर, क्योंकि डी एप्सिलॉन नहीं हो सकता तो यहीं रुक जाएंगे। तो ये पूरी कहानी हमारी कंप्लीट हो गई फर्स्ट की। आई होप अभी आपको क्लियर है। एक दो केस और बना के रखे हैं, जल्दी से कंप्लीट कर दूं, अब आगे आप दिमाग लगाना। तो first of S is open bracket and ID, ये बड़ी पॉपुलर ग्रामर है, बाद में भी काम आएगी। First of T dash is star and epsilon, आप भी सॉल्व करते रहो ना। फर्स्ट ऑफ टी, ध्यान से देखना, first of T is first of F, first of F already मैं निकाल चुका हूँ, विच इज ओपन ब्रैकेट तो एंड आईडी, तो बार बार कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। First of E dash is either plus and plus is a terminal C, तो कैपिटल टी तक जाने की जरूरत नहीं है, and epsilon. And first of E is first of T, first of T already मैं सॉल्व कर चुका हूँ, so again it is open bracket and ID. So I think using this approach किसी के लिए भी आप फर्स्ट एंड फॉलो निकाल सकते हैं। एक आखिरी केस और देख लेते हैं। So it is F and epsilon, first of E is G and epsilon, first of D is first of E and first of F, दोनों आ जाएंगे, तो मेरे ख्याल से तीनों आ जाएगा सर, जी भी आएगा, एफ भी आएगा और दोनों भी नल हो सकते हैं, तो मेरे को एप्सिलॉन भी लेना पड़ेगा। आगे देखिए, what is first of C? First of C is small b and epsilon. What is first of B? First of B is small c. And what is first of S? ये आसान है उल्टा, बल्कि नीचे वालों पे डिपेंडेंट नहीं है, is just first of F, क्योंकि टर्मिनल है तो मुझे आगे कहीं नहीं जाना है ना। अब मैं आपको लेके चलूं दोबारा फर्स्ट की डेफिनेशन पे, यहाँ से देखो, first of alpha is a set of all terminals that may be in the beginning in any sentential form derived from alpha. कितना बढ़िया लिखा है। अब आपको समझ आएगा कि फ्यूचर में अल्फा से जो भी बनेगा है ना, उसमें स्टार्टिंग में कौन कौन से टर्मिनल हो सकते हैं, उन सबकी पॉसिबिलिटी का जो सेट है that is called first of alpha. First of alpha is calculated for both terminals and non terminals. अभी टर्मिनल पे मैंने क्यों नहीं आपसे पूछा, मुझे बताओ what is first of small a? Sir that is small a only, इससे कोई प्रोडक्शन थोड़ी है। अगर मैं आपसे पूछ लूँ first of A B C, first of A B C is again A only, क्योंकि जो सबसे पहले लिखा वही आएगा। तो टर्मिनल के लिए दोनों केस मैंने वही लिखे थे, तो टर्मिनल के लिए फर्स्ट निकालना कोई महान बात नहीं, और डायरेक्ट निकाल सकते हो। गेम बनेगा नॉन टर्मिनल पे, वो क्या बनेगा वो नोटिस करिए। तो देखिए अलग अलग केसेस, अगर प्रोडक्शन है नल तो फर्स्ट ऑफ अल्फा एप्सिलॉन हो जाएगा, नल हो जाएगा। अगर नॉन टर्मिनल है, है ना, मान लीजिए अल्फा से आप बीटा तक पहुंचे, बीटा टर्मिनल है, मैं सिर्फ बीटा लिख दूंगा। मल्टीपल पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती है यहाँ देखिए, अभी आपको समझ आ जाएगा बहुत आसानी से। एक प्रोडक्शन है, नोटिस करिए, alpha tends to x one, x two and x three. क्या क्या है, तीन चीजें sir, x one, x two and x three. अब ध्यान से देखिएगा, अगर मैं कह रहा हूं कि x1 एप्सिलॉन नहीं है, नोटिस करिए नहीं है, तो x2 x3 तक जाने की जरूरत है क्या? नहीं सर। तो first of alpha is first of x1 हो जाएगा। बोलो बात नहीं समझ आ रही क्या? आ रही है। अगर x1 नल हो सकता है बट x2 नल ना हो रहा हो तो क्या करोगे बताओ? तो फिर x3 तक जाने की जरूरत नहीं है, first of x1 union x2 कर लो, एप्सिलॉन हटा दो क्योंकि एप्सिलॉन एलिमिनेट हो जाएगा। अगर ये भी हो सकता है कि x2 भी एप्सिलॉन हो तो x3 तक जाना पड़ेगा, तब तो तीनों का फर्स्ट देख रहे हैं जो हमने हर पॉसिबल केस में किया है, लेकिन ओवरऑल एप्सिलॉन नहीं आएगा क्योंकि x3 नल नहीं हो रहा। और अगर तीनों ही नल हो रहे हैं तब तो तीनों के फर्स्ट का यूनियन कर लो और एप्सिलॉन भी वहां बना रहेगा। तो ये वही ऑब्जर्वेशन है जो पहले हमने कर लिए। So there is nothing new in this, है ना। तो फर्स्ट आई होप समझ आ रहा है आपको कैसे निकालना है और क्या कहानी है, कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं। अब फॉलो की बात करता हूँ, बिना फॉलो करे खाना, बिना फॉलो पढ़े खाना हजम नहीं होगा। और क्योंकि इनके लिए फर्स्ट निकाल लिया तो इन पे फर्स्ट की प्रैक्टिस कर लेंगे, फॉलो की भी कर लेंगे। फॉलो समझो क्या है, पहले उसकी रिक्वायरमेंट समझाता हूँ। अब ये मैंने आपको समझाया कि मान लीजिए कहीं भी ये ए बी सी डी कुछ भी लिखा हुआ है और मेरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है ए करने का, है ना, और सेंटेंशियल फॉर्म लिखी हुई थी A small A B something like this, और हम कोशिश कर रहे थे ए से ये स्मॉल ए कैसे बनाए, और वो करने में फर्स्ट हमारी मदद कर रहा था। बट जैसा आपने देखा ग्रामर के अंदर नल प्रोडक्शंस है और कोई भी नॉन टर्मिनल कभी भी नल हो सकता है। अगर ऐसा होगा तो क्या होगा? तो इमेजिन करो इस ए ने तो सरेंडर कर दिया, कह रहे भाई साहब हम तो नल हो गए, अब आप जानो आपका काम जाने। अब जैसे ही ए नल हुआ बताओ क्या होगा? सर ए के बाद जो लिखा हुआ है ना, एग्जैक्ट बाद में जो लिखा हुआ है उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी अगले टर्मिनल को डिराइव करने की। बोलो मानते हो कि नहीं? हाँ। तो उस केस में हमें ए का फर्स्ट देखना पड़ेगा या देखना पड़ेगा कि सेंटेंशियल फॉर्म में ए को कौन फॉलो कर रहा है। That is the math behind it. हमें देखना पड़ेगा ए को कौन फॉलो कर रहा है। एक और बात, प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली अगर ग्रामर में नल प्रोडक्शंस ना हो तो क्या कभी हमें फॉलो फंक्शन की जरूरत पड़ेगी? सर पड़ेगी नहीं, क्योंकि अगर नल नहीं है, एप्सिलॉन नहीं है, तो कोई नॉन टर्मिनल भागेगा नहीं, और नॉन टर्मिनल भागेगा नहीं तो उसका आगे क्या है, क्या टेंशन है, उसी से कुछ ना कुछ बना लेंगे हम, ये बात है। इसीलिए क्या टर्मिनल का कभी फॉलो देखा जाता है? सर टर्मिनल कभी भगोड़े नहीं होते, टर्मिनल वहां बना रहता है, वो नहीं जाता, तो टर्मिनल के लिए हम फॉलो नहीं देखते, लेकिन नॉन टर्मिनल के लिए हमें फॉलो देखना होता है। बताइए बात समझ आती है क्या? Very important point, very important है ना। तो नॉन टर्मिनल के लिए हमें फॉलो देखना है। क्यों देखना है? क्योंकि नॉन टर्मिनल नल हो जाते हैं। अब एक तरीका तो ये है सर, फिर ठीक है हम ग्रामर स्टडी करेंगे और अगर कोई नॉन टर्मिनल ऐसा है जिसके पास नल प्रोडक्शन है तो हम उसका फॉलो देख लेंगे, वरना नहीं देखेंगे। ऐसा हो सकता है, बट एग्जाम में आपसे बोल सकता है कि नहीं पूरी ग्रामर के लिए फॉलो निकालो, है ना। और फॉलो के कुछ और यूज केस भी हैं जो बाद में आपको समझाऊंगा। तो हर नॉन टर्मिनल के लिए फॉलो हम निकालते हैं। यस, फॉलो निकालने में कभी-कभी फर्स्ट फंक्शन भी काम आ जाता है, वो कैसे काम आएगा वो भी देख लेंगे। बहुत सारे केसेस हमने ऑलरेडी सैंपल में बना लिए। अगेन इसकी डेफिनेशन पे बाद में लेके जाऊंगा, पहले काम करना सीखेंगे। एक और बात, आ, मान लीजिए जब गेम स्टार्ट होगा तो सबसे पहले तो स्टार्ट सिंबल लिखा होगा। सेंटेंशियल फॉर्म में या ग्रामर में क्या स्टार्ट सिंबल के राइट में कुछ होगा? नहीं। तो हम हमेशा एक चीज़ मान के चलेंगे कि जो हमारी टेप है ना, वो टेप कब कैसे कंप्लीट होती है, सबसे लास्ट में आता है डॉलर। हमारा टर्मिनल है, हमारा एंड मार्कर है, टेप का एंड मार्कर, डॉलर आया, मान लो टेप खत्म हो गई। तो अगर इमेजिन करो आप, मेरे पास एक पूरी स्ट्रिंग है डब्ल्यू, है ना। अब हम पार्सिंग में यही तो समझ रहे हैं कि अगर टॉप डाउन पार्सिंग है तो स्टार्ट सिंबल से डब्ल्यू बनेगा, अगर बॉटम अप पार्सिंग है तो डब्ल्यू से स्टार्ट सिंबल बनेगा। बेसिकली डब्ल्यू और स्टार्ट सिंबल सेम है, एक दूसरे के रिप्रेजेंटेटिव है। अगर W के बाद में डॉलर आता है तो थियोरेटिकली स्पीकिंग स्टार्ट सिंबल के बाद भी डॉलर है। एक ही तो बात है ना, आइदर आई से W और स्टार्ट सिंबल। तो अब ये क्यों मैं बहस कर रहा हूँ, नहीं मैं इसलिए बोल रहा हूँ किसी भी चीज़ का फॉलो आप कैलकुलेट करोगे ग्रामर को देख के, रूल के हिसाब से, आपको आपको समझाऊंगा कैसे, बट स्टार्ट सिंबल जो होगा ग्रामर का उसके फॉलो में हमेशा डॉलर लिखोगे, याद रखना। स्टार्ट सिंबल के फॉलो में हमेशा डॉलर लिखोगे। और अभी आपको समझाऊंगा किसी का भी फॉलो कभी एप्सिलॉन नहीं हो सकता, बिकॉज एप्सिलॉन एक स्ट्रिंग है जिसका कोई लेंथ ही नहीं है, तो उसको कोई फॉलो कैसे करेगा। तो किसी का भी फॉलो अगर कोई नहीं है तो उसका फॉलो डॉलर है। जैसे वो बोलते हैं ना जिसका कोई, हे भगवान, <laughs> जैसे वो बोल, बोलते हैं ना जिसका कोई नहीं है उसका भगवान है, या ज़्यादा एक्साइटमेंट हो गया, बट यहाँ मैं बोल रहा हूँ जिसका कोई नहीं है उसका डॉलर है। फॉलो में याद रखोगे, जिसका कोई नहीं है उसका डॉलर है। तो कैसे है डॉलर और क्या है कहानी, चलिए शुरू करते हैं सर। वैसे मैंने फर्स्ट के लिए फॉलो के लिए ना अलग केस बनाया है, उसमें शायद मैंने फॉलो के हिसाब से ध्यान रखा होगा। मैं आपको यहाँ प्रैक्टिस कराता हूँ डायरेक्ट। ये देखो, तो लुक एट दिस, पहला प्रोडक्शन क्या लिखा है सर आपके सामने? पहला प्रोडक्शन लिखा है एस टेंड्स टू एप्सिलॉन, है ना। तो अब कोई प्रोडक्शन ही नहीं है, फॉलो क्या बताऊं, तो यहाँ पर फॉलो ऑफ एस में डायरेक्ट आप डॉलर लिख दो, बात खत्म। कुछ नहीं समझ आया, dollar, that will be all. अभी धीरे धीरे आप रिलेट करने लगोगे। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए कितने नॉन टर्मिनल है सर, दो नॉन टर्मिनल है। फॉलो निकालना पड़ेगा एस का और फॉलो निकालना पड़ेगा ए का, ठीक बात है। अब जरा मुझे बताइए एस का फॉलो कौन है? एस का फॉलो तो सर डॉलर होता ही है, कोई डाउट नहीं है। क्या ग्रामर के right hand side of the productions में कहीं पर ए आया, कहीं पर एस आया है क्या? जैसे राइट हैंड साइड पे तो कहीं पे एस नहीं आया, so that will be okay, खत्म हो गई बात। फॉलो हम राइट हैंड साइड से देखते हैं। अब जरा ध्यान से देखना, क्या right hand side of productions में कहीं पे ए आया है? हाँ ए आया है, ये आया ए, पर फिर वही प्रॉब्लम देखो, इसके बाद क्या लिखा हुआ है सर? इसके बाद तो कुछ भी नहीं लिखा, क्या करें, कैसे फॉलो निकालें? तो फिर वही आपसे बात बोलूं, क्या एस और स्मॉल ए कैपिटल ए दोनों एक ही बात है? हाँ, क्योंकि टॉप डाउन पार्सिंग में आप एस को रिप्लेस करोगे स्मॉल ए कैपिटल ए से, और बॉटम अप पार्सिंग में आप स्मॉल ए कैपिटल ए को रिप्लेस करोगे एस से। तो सर अगर एस का फॉलो डॉलर है तो फिर स्मॉल ए और कैपिटल ए का फॉलो भी डॉलर होगा। हाँ, तो लॉजिक क्या है? लॉजिक है आपके बाद कुछ नहीं है ना अगर, तो आप जाइए और पूछिए किस नॉन टर्मिनल ने आपको जन्म दिया है। एस ने जन्म दिया है, एस का फॉलो कौन है? डॉलर है, तो फिर आपका फॉलो भी कौन होगा? डॉलर होगा। धीरे धीरे, अभी एक एक बार सब कुछ मत रिलेट करिएगा, दो चार पांच सैंपल पढ़ेंगे, मामला सेट हो जाएगा। ठीक है, इस ए के बाद भी कुछ नहीं लिखा। मुझे किसने जन्म दिया? मुझे तो मैंने खुद ने ही जन्म दिया है, है ना। ए का फॉलो क्या? कोई नई लर्निंग नहीं लेंगे, दैट विल बी ऑल। यानी कि किसी भी सेंटेंशियल फॉर्म में चाहे एस मिले या ए मिले, उसके बाद डॉलर ही मिल सकता है सर, टर्मिनल नहीं मिलेगा कोई आपको। अभी धीरे धीरे समझेंगे। ये देखो यहाँ अच्छे से रिलेट कर पाओगे। कितने नॉन टर्मिनल है सर? तीन नॉन टर्मिनल है। कौन कौन सा? एस है, ए है और बी है। और जैसे मैंने समझाया था ना दो तीन केस सॉल्व करने के बाद कि आम तौर पे ये आसान होता है कि first function bottom up fashion में कैलकुलेट करें, उसी तरह फॉलो के केस में आसान होता है कि टॉप डाउन कैलकुलेट करें। कैसे कैलकुलेट करें? टॉप डाउन। चलो शुरू करो। What is follow of S? Sir follow of S is dollar. क्या कहीं right hand side of the production में अकरेंस है? नहीं है। Thank you so much, tata bye bye, खत्म हो गई बात। Now what is follow of A? Sir यहाँ पे ए आया है, इधर ए आया, नोटिस करिए दोनों जगह ए को कौन फॉलो कर रहा है? स्मॉल ए। फाइनली हमारी बोनी दुकान खुली, कुछ तो मिला, मिला। इस बार वो डॉलर वाली बात याद रखेंगे नहीं, क्योंकि एक्सट्रीम राइट में नहीं, एक्सट्रीम राइट में होता तो मैं घूम के जाता। So I think that will be all. और सिमिलर लॉजिक पे बी दो बार आया, बट दोनों बार इसको फॉलो कर रहा है स्मॉल बी, तो लीजिए dollar small A small B तीनों हमने निकाल लिए। यहाँ आओ, मजा आएगा। क्या क्या चीज़ है? फॉलो ऑफ ई, मैं फिर वो बोल रहा हूँ, पॉज करो, खुद से ट्राई करो, खुद से ट्राई करोगे तो सच में समझेगा कि कितना आया कितना नहीं आया। चलो शुरू करते हैं। What is follow of E? पहली बात, क्योंकि ई स्टार्ट सिंबल है तो डॉलर मिलेगा। अब देखो मजे की बात, फाइनली स्टार्ट सिंबल भी राइट हैंड साइड पे आया है। दो बार मेरे को अकरेंस दिख रही है ई की, देयर यू सी, तो एक बार आएगा प्लस और एक बार आएगा closing bracket, that will be all. देखिए सब लोग रिलेट कर पा रहे हैं क्या? हाँ, तो ये तो डायरेक्ट प्लस आया या क्लोजिंग ब्रैकेट, क्योंकि स्टार्ट सिंबल है तो डॉलर एज रेस्पेक्ट मैंने लिख दिया। अब ध्यान से देखना, what is follow of capital T?
इस टी के बाद कुछ नहीं है। मुझे किसने जन्म दिया? मुझे ई ने जन्म दिया। तो follow of E is same as follow T is same as E. E का फॉलो क्या है? ये लिखा है सर, पूरी संपत्ति कॉपी कर लो, जो पिताजी का है वो हमारा भी है। कॉपी कर लिया, फिर आगे बढ़े। इस टी से भी कुछ देखने को नहीं मिलेगा, इस टी से ज़रूर नया सीखने को मिलेगा। कुछ हमने खुद भी कमाया तो एक स्टार हमें मिल गया। और कुछ लर्निंग है क्या? नहीं। That will be all. Now what is follow of F? अब देखिए एफ के पिताजी कौन है? टी। ये भी संपत्ति कॉपी करेगा, ये ई का पोता है, है ना, टी का बच्चा है। तो जो टी का फॉलो है वो सब भी यहाँ पर आएगा, dollar plus closing bracket and star. और भी कुछ है क्या? Follow of L of F, follow of F, और कहीं अकरेंस है नहीं। That will be all. तो I hope ये अच्छा केस था, है ना, इसमें दो तीन चार अलग अलग तरह की वैरायटी मिल गई। तो ये फॉलो हम निकाल रहे हैं और करेंगे, क्या टेंशन है, ये ट्राई करो। Follow of S, follow of A, follow of B, follow follow follow, follow of S, start symbol right hand side पे कोई अकरेंस नहीं है, dollar. Follow of A, follow of A एक ही जगह अकरेंस है, स्मॉल बी आ गया। फॉलो ऑफ कैपिटल बी, ये तो आसान है, इसमें तो कुछ मज़ा नहीं आया। और कुछ पॉसिबिलिटी दिख रही है क्या? नहीं। यहाँ बता दो, ये आसान है। फॉलो ऑफ एस निकालोगे तो क्या होगा बोलो? Follow of S is dollar और ज़ीरो और वन, क्योंकि इसका फॉलो ज़ीरो है, इसका फॉलो वन है। Like this we can handle, है ना। यहाँ पे देखोगे तो follow of S and follow of A and follow of B. So what is follow of S? Follow of S is dollar and there is no occurrence on the right hand side of the production, कोई occurrence नहीं है, खत्म हो गई बात। What is follow of A? Follow of A is small a and small b and follow of B is again small a and small b. There you see, है ना। तो I think first and follow दोनों बातें आपको समझ आई है। अब आपको पढ़ा देता हूँ फॉलो की डेफिनेशन क्या है। देखिए, follow of A is a set of all terminals that may follow to the right of A in any form of the sentential grammar or in any sentential form. बात समझ आई? राइट हैंड साइड पे हो सकता है। If A is a start symbol then follow of A is dollar. Already बता चुका हूँ स्टार्ट सिंबल के फॉलो में कुछ आए ना ऐसा डॉलर तो पक्का आने वाला है, ठीक है। अब ये देखो, ये ना केस थोड़े थोड़े डिफर भी हो सकते हैं from book to book, writer to writer. लोग अपनी सहूलियत के हिसाब से लिख लेते हैं, कॉमन सेंस है, कोई रूल वूल नहीं है। देखो ध्यान से भी समझेगा आपको। अगर प्रोडक्शन है capital A alpha A beta, है ना, और आपका जो फॉलो है, ऐसा कोई केस मिला नहीं हमें, अभी समझ समझ जाओगे आप। अब मान लीजिए हमें निकालना है ए का फॉलो, लेकिन ए के बाद क्या है, ए के बाद खुद एक नॉन टर्मिनल, तो क्या करेंगे?
आपका जो फॉलो है वो बी का फर्स्ट है, क्योंकि बी तो एक नॉन टर्मिनल है। अगर मैं ऐसे लिखूं कोई production S tends to A B, A tends to small a and B tends to small b, as simple as that. अब बताओ ए का फॉलो क्या है, तो follow of A is actually first of B. तो यहाँ पर ए के फॉलो में क्या आएगा सर, ए के फॉलो में आएगा बी, और सॉरी बी, हाँ ठीक है ना, ए के फॉलो में उल्टा लिख दिया मैंने, ए के फॉलो में बी आएगा। क्यों? क्योंकि मेरे बाद जो है उससे क्या बन सकता है, बी बन सकता है। तो वही कह रहा है अगर बी से नल प्रोडक्शन नहीं है तो follow of A is first of B. अच्छा, अगर ये लास्ट में है इसके बाद कुछ नहीं, what is follow of A, follow of A is follow of S. ये ऊपर वाला प्रोडक्शन विद एप्सिलॉन, अगर बी नल हो सकता है तो follow of A is first of B, पहले तो ये आएगा, और क्योंकि एप्सिलॉन है तो ये घूम के अपने पिताजी के पास भी पहुंचेगा, तो follow of first of B आएगा and then follow of S भी आएगा, दोनों का यूनियन एप्सिलॉन माइनस कर देना। क्यों, क्या समझाया, किसी के फॉलो में कभी भी सर एप्सिलॉन नहीं आ सकता, एप्सिलॉन अपशगुनी है, जिसका कोई नहीं है उसका डॉलर है, याद रखना, फॉलो में जिसका कोई नहीं है उसका डॉलर है। So I think that is all with first and follow, and now I think we are ready for L L one parser. तो एल एल वन पार्सर कैसे काम करेगा, गेम स्टार्ट होगा टेबल से, पहले पूरी पार्सिंग करके आपको दिखाता हूँ, फिर टेबल के कंपोनेंट एक एक करके अपन स्टडी कर लेते हैं। तो देखिए पैटर्न समझिए, एक बार दोबारा से क्लियर कर रहा हूँ करने क्या जा रहा है। हम एल एल वन के लिए पार्सिंग टेबल बनाना सीख रहे हैं, एल एल वन पार्सर के लिए। हालांकि जैसा आप देख रहे हैं पूरे कंसेप्ट में जो मैं कर रहा हूँ यहाँ भी वही करूँगा। एल एल वन क्या है, कैसे काम कर रहा है, सर मैंने कुछ नहीं बताया, वो बताऊंगा, मगर फिर वही बात है फॉर्मूला बाजी में घुसूंगा तो पूरा कंफ्यूजन होगा। तो पहले टेबल बनाना सीख लेते हैं, इन जनरल भी और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देन मैं इसकी थ्योरी आपको समझाता हूँ। पैटर्न देखिए क्या है, ये एक स्ट्रिंग है ताकि आपको बाद में डिराइव भी करके दिखाऊं, फिलहाल इसे भी भूल जाओ, है ना। ये एक ग्रामर हमारे पास है जिसके लिए हमें एल एल वन पार्सर बनाना है। तीन खूबियां आपको पहले बताई थी, लेफ्ट रिकर्शन नहीं होना चाहिए, है ना, जो चिड़ है, है ना, टॉप डाउन पार्सर की एल एल वन की, लेफ्ट रिकर्शन नहीं होना चाहिए, एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए, लेफ्ट फैक्टर्ड होना चाहिए, माने डिटर्मिनिस्टिक होना चाहिए। ये तीनों खूबियां इसके अंदर आप चाहे तो चेक कर सकते हो। रही बात फर्स्ट एंड फॉलो की, वो मैंने आपको निकालना सिखा दिया, वो काम आएगा। अब एल एल वन के टेबल का स्ट्रक्चर देखिए, जितने भी नॉन टर्मिनल हैं उन सबको एक सेपरेट रो मिली हुई है, तो कोई किसी की रो में एंटर नहीं कर रहा। तो कितने non terminal sir, capital E है, ई डैश है, टी है, टी डैश है, एफ है, everybody has a independent row, कोई कंफ्यूजन नहीं। जितने भी टर्मिनल्स हैं जिनसे प्रोडक्शन नहीं है, जैसे प्लस है, स्टार है, open bracket, closing bracket, ID, उन सबको कॉलम मिला हुआ है along with a special symbol dollar. अब डॉलर क्योंकि हमारा एंड मार्कर है, क्योंकि हमको बताता है कि फाइनल स्ट्रिंग कहाँ कंप्लीट होगी, उसको एक स्पेशल कॉलम में एंट्री मिलती है, है ना। तो स्ट्रक्चर याद रखिएगा एल वन पार्सिंग टेबल का।
Every terminal will have a entry in the column and non terminal will have a entry in the row. Game start करता हूँ। अब भरना कैसे नोटिस करिए, तो दो तरह के प्रोडक्शन से, वैसे प्रोडक्शन तो एक ही तरह का है बट फिलहाल दो तरह से मान लेते हैं। फिलहाल टर्मिनल एप्सिलॉन वाले की बात नहीं करूंगा क्योंकि मैंने आपको याद दिलाया था वहाँ फॉलो चाहिए होता है, कैसे चाहिए होता है देखेंगे, उसको छोड़ दो अभी। फिलहाल ध्यान दो सिर्फ और सिर्फ किस पे, जो एप्सिलॉन वाले नहीं है। ठीक है, मैं शुरू करता हूँ। अब ध्यान से देखना ये कहाँ जाएगा। तो sir E tends to T E dash, ये तो पक्का पता है कि ई वाले रो में जाएगा, लेकिन बेसिकली कहाँ जाएगा, ये जाएगा इसके फर्स्ट में। और फिलहाल इस प्रोडक्शन का जो राइट हैंड साइड का जो फर्स्ट है वो टी का फर्स्ट है। अब मैं अलग अलग नहीं निकाल रहा, प्रैक्टिस है, हम यहीं पे कैलकुलेट कर लेंगे। बताओ टी का क्या फर्स्ट है, तो first of T is actually first of F, इधर आ जाओ, and first of F is open. वैसे मुझे लगता है कि अपने चक्कर में मैं आप लोगों को कंफ्यूज कर दूंगा, तो लिख लेते हैं भाई, है ना, क्योंकि बार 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 ज़रूरत पड़ेगी। तो first of E, first of T and बल्कि first of E, first of E dash and first of T and first of T dash, और भी कोई है क्या, एंड फर्स्ट ऑफ एफ। तो सबके लिख लो, सही बात है, ताकि बाद में पंगा ना हो। और सिमिलरली फॉलो भी बना लेता हूँ, फॉलो ऑफ अगेन सारे non terminal, follow of E and follow of E dash and follow of T and follow of T dash and follow of F. ठीक बात है, ये लीजिए सर, सबके फॉलो भी हमने बना लिए। ठीक, आगे बढ़ता हूँ, भर, भरवा तो दो पहले। तो फर्स्ट कैलकुलेट होता है बॉटम अप फैशन में, हालांकि इसके लिए भी शायद हमने कैलकुलेट किया था, यही दोबारा कर लेते हैं। ओपन ब्रैकेट एंड आईडी आ गया एफ में, फर्स्ट ऑफ टी डैश में आएगा, क्या आएगा बोलो, टी डैश में आएगा स्टार और एप्सिलॉन, किसी पे कोई डिपेंडेंसी नहीं। फर्स्ट ऑफ टी में आएगा first of F, first of F is again you see open bracket and ID, कोई कंफ्यूजन नहीं। फर्स्ट ऑफ एफ डैश, अब first of sorry E dash, first of E dash is again plus and epsilon, ये आ गया direct. And first of E is first of T, and ये first of T T T T T, first of T is open bracket and ID, तो आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। ये लीजिए सर, दोबारा से कैलकुलेट कर लिए। यस, लग गया तो फॉलो भी कराओ। फॉलो टॉप डाउन फैशन में, पहले ई, ई है तो डॉलर तो आएगा सर, स्टार्ट सिंबल है। और देखिए राइट हैंड साइड पे कहीं ई का अकरेंस है क्या, मेरे को कहीं नज़र नहीं आ रहा सिवाय यहाँ के, तो फॉलो में आ जाएगा closing bracket. First of E dash, मेरे बाद कोई नहीं है तो मेरे पिताजी कौन है, ई है, तो follow of E dash is follow of E, तो यहाँ पे डॉलर और क्लोजिंग ब्रैकेट कॉपी कर लेता हूँ। और कहीं ई डैश, ये तो दोबारा अपने को ही फॉलो कर रहा है, और कहीं E dash E dash E dash E dash, जी नहीं, और कहीं ई डैश नहीं, that will be all. First of T, follow of T, I am sorry, follow of T ना, फॉलो ऑफ टी। अब यहाँ देखिएगा मजा आएगा, फॉलो ऑफ टी इज Follow of T is first of E dash. ध्यान से देखना, follow of T is first of E dash. What is first of E dash? First of E dash is plus, ये लीजिए। लेकिन ये ई डैश क्या भी हो सकता है, एप्सिलॉन। अगर ये ई डैश एप्सिलॉन हुआ then follow of T is also follow of E, तो फॉलो ऑफ ई भी आ जाएगा। तो ये लीजिए डॉलर और क्लोजिंग ब्रैकेट भी साथ मिलेगा। क्या बात है, मजा आ गया। सिर्फ इस टी से इतना कमाल हुआ है, इससे और कुछ नहीं मिलने वाला, और कहीं पे टी नहीं है। दैट विल बी ऑल। आगे बढ़िए, टी डैश, फिर ये इसका पिताजी कौन है, टी है। Follow of T dash is follow of T, तो टी का जो फॉलो है सर कॉपी कर लीजिए, प्लस डॉलर और क्लोजिंग ब्रैकेट। और कोई नई एंट्री मिल सकती है क्या टी डैश से? T dash T dash T dash T dash, और कोई नई एंट्री नहीं मिल रही, कहानी खत्म। What is follow of F? F F F F F F F F F. Follow of F is again first of T dash. अब टी डैश के फर्स्ट में स्टार आ गया, ये लो एक नई एंट्री मिल गई, स्टार आ गया। और क्या हो सकता है सर? आ, ये टी डैश एप्सिलॉन भी हो सकता है। एप्सिलॉन हुआ तो follow of F is nothing but follow of T. T यानी कि पूरा कॉपी कर लो, तो ये स्टार प्लस क्लोजिंग ब्रैकेट। अच्छा ही गया, कैलकुलेट कर लिया, रन टाइम पे प्रॉब्लम नहीं होगी। अब भरना शुरू करता हूँ, है ना। और आपका एक और रिवीजन हुआ होगा आई होप, किस चीज़ का, फर्स्ट एंड फॉलो निकालने का। तो बोलो ये प्रोडक्शन कहाँ जाएगा? अब देखो बताओ, ई टी का फर्स्ट क्या है? टी का फर्स्ट है दो sir, open bracket and ID, तो ओपन ब्रैकेट और आईडी में प्रोडक्शन जाके लिख दो। तो E tends to T E dash और ID, E tends to T E dash. आमतौर पे टेबल भरना सीख लिया तो मानो आपका Semester Exam preparation हो गई, खत्म हो गई बात। इधर आओ, ये प्रोडक्शन का फर्स्ट, अभी तो सामने लिखा है फर्स्ट प्लस है तो इसको और कहीं देखने की जरूरत ही नहीं है। सो ई डैश किधर फिल होगा? E dash tends to plus T E dash first column में आ जाएगा। ये आ गया सर, और कहीं मत देखो, ये देखो अभी नल वाला कह रहा हूँ छोड़ दो, बाद में देखेंगे उसको। T two F T dash, अब ये what is first of F, F का फर्स्ट किया closing open bracket and ID again, तो ये ओपन ब्रैकेट और आईडी में ये भी जाएगा। तो T tends to F T dash and T tends to F T dash, ये आ गया। आगे बढ़ो, ये देखो इधर इसका फर्स्ट क्या स्टार है, आपके सामने लिखा हुआ है तो कोई टेंशन नहीं है। तो कैसे लिखो, T dash tends to star F T dash, T dash tends to star F T dash, सामने से भर दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब ये दो अलग अलग प्रोडक्शन है बट दोनों का फर्स्ट सामने लिखा हुआ है, कैलकुलेट करने की भी जरूरत नहीं। This is open bracket and this is ID, तो ये ओपन ब्रैकेट वाला इधर आ जाएगा F tends to open bracket open bracket E E dash इधर आ गया एंड I D है, so F tends to I D notice करिए इधर आ गया and that will be all. सिर्फ स्ट्रक्चर अपन ने समझ लिया, रो का क्या स्ट्रक्चर है, कॉलम का क्या स्ट्रक्चर है, और फर्स्ट के हिसाब से हमने एंट्री कर ली। अब बात आई फॉलो की, तो यहाँ देखो ये जो नल प्रोडक्शंस है ना, आपने सीखा था अगर कोई नॉन टर्मिनल नल हो जाए तो उसका फर्स्ट देखते हैं कि फॉलो देखते हैं, फॉलो देखते हैं सर, वो लोग तो जिम्मेदारी लेंगे, तो इनकी एंट्री फॉलो में होगी। तो बताओ ई डैश का फॉलो क्या है सर, ई डैश का फॉलो डॉलर और क्लोजिंग ब्रैकेट, तो ये एंट्री होगी फॉलो में ई डैश का। तो ई डैश में E dash tends to dollar and closing bracket, E dash tends to dollar and closing bracket, तो E dash tends to epsilon, E dash tends to epsilon, ये एंट्री हो गई क्लोजिंग ब्रैकेट और डॉलर में। और कहीं भी नल प्रोडक्शन था, हाँ जी एक और है, टी का फॉलो बताओ क्या टी डैश का, इस बार प्लस भी है, plus dollar and closing bracket, तो there you see T dash tends to epsilon plus dollar and closing bracket, T dash tends to epsilon and T dash tends to epsilon. ये देखिए सर, स्वस्थ सुंदर तरीके से ये पूरा हमने बना के कंप्लीट कर दिया और ये हमारी टेबल हो गई कंप्लीट। ये है एल एल वन की पार्सिंग टेबल। हाँ, क्या टेबल बनाते हुए किसी भी सेल में मल्टीपल एंट्री आई? नहीं आई। इसका मतलब ये ग्रामर एल एल वन ग्रामर है। रास्ते में भी गड़बड़ हो सकती थी, तीन कंडीशन जो हमने चेक करी उसके बाद भी गड़बड़ हो सकती थी, बट नहीं हुई, तो ये ग्रामर एल एल वन ग्रामर है। Point number one. Point number two जिस पर आपको नोटिस करना है, ये सारा बनाने के बाद भी आ, बहुत सारे सेल खाली हैं। इनका क्या मतलब है सर? इन सेल्स की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो जितने भी एम्प्टी सेल आप चाहो तो लिख लो, otherwise every empty cell represents error. अगर कभी भी इनको रेफर करने की ज़रूरत पड़ गई है ना, तो इसका मतलब there something wrong with the string. अब ये हमारा टेबल बन के तैयार हो गया, फर्स्ट एंड फॉलो लिखा हुआ है। अब आपकी परमिशन से मैं क्या करता हूँ सर, मैं ये फर्स्ट एंड फॉलो हटा देता हूँ। यस, टेबल काम आएगी, उसका भी इस्तेमाल करेंगे। और क्या इस्तेमाल करेंगे, अब टेबल तो हमने बना ली, जब तक मैं आपको पार्सिंग करके नहीं दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप तब तक मुझे मज़ा नहीं आएगा, है ना। अभी तक आज तक हमने जितनी भी बार पार्सिंग की है अपना दिमाग लगाना पड़ा ना, बार बार देखना पड़ा सर कौन सा प्रोडक्शन ले आगे चले किधर चले। अब इतना ज़्यादा समय हो गया काम करते करते, मज़ा क्या आया। अब आपको सिखाता हूँ पार्सिंग होती कैसे। जगह थोड़ी कम है, somehow I will try to manage. देखिए ये हमारी टेप है, है ना, ये स्ट्रिंग हमें बनानी है। दिखाता हूँ आपको एल एल वन के मज़े, टॉप डाउन के मज़े। बताओ स्टार्ट सिंबल क्या है सर? स्टार्ट सिंबल है ई। यहाँ से ट्री बनाना चालू करता हूँ, थोड़ा ओवरलैप होगा बट let it be, ठीक है। अब देखो हमारे पास है ई और हमें बनाना है आईडी। हमें सब कुछ नहीं नजर आ रहा, हमें लुक अहेड सिंबल एक बार में एक हमें आईडी नजर आ रहा है। बताओ ई से आईडी कैसे बनेगा? प्रोडक्शन मत देखो, टेबल देखो। अब ये टेबल बताएगा ई से आईडी कैसे बनेगा। सर ई से आईडी बनाना है तो E tends to T E dash बनाइए, ये लीजिए E tends to T E dash. अब क्योंकि लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन कर रहे हैं तो इस सेंटेंशियल फॉर्म में हमेशा पहले किसको एक्सपेंड करेंगे, टी को। प्रॉब्लम क्या, प्रॉब्लम तो अब भी सेम है, आईडी बना का। तो अब क्या करना है, टी से आईडी बनाना है। कैसे बनाना है, टेबल से पूछिए। टी से आईडी कैसे बनाना है, टी से कोई एंट्री पूरी नहीं करी क्या? हाँ पूरी नहीं करी। अरे एक रो साफ कैसे हो गई टी वाली एंट्री? ओ my God, मैं कुछ और डिलीट कर रहा था, लगता है ये डिलीट हो गया। कोई बात नहीं, अब तो फर्स्ट भी चला, फर्स्ट भी चला गया, दोबारा से भरता हूँ। हे भगवान ये क्या हुआ, कोई बात नहीं। क्या था ये, ये प्रोडक्शन था F. What is first of F, open bracket ID. तो टी से ओपन ब्रैकेट में ये प्रोडक्शन डिलीट हो गए हमारे, इधर भी और आईडी पे भी। T tends to F T dash ऐसा रहा होगा, ठीक बात है ना। चलो अब मिल गया। अब बताओ टी से आईडी, एकदम मैं मूड में हूँ, एंट्री गायब हो गई। टी से आईडी बनाना है, टी से आईडी ये बनता है सर, तो इसका मतलब एफ टी डैश बनाओ, तो टी से बनाओ एफ टी डैश। अभी भी नहीं बन रहा, कोई बात नहीं। लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन एफ से आईडी कैसे मिलता है, एफ से आईडी मिल जाता है डायरेक्ट। फाइनली हमें एफ से आईडी मिला, ID to ID there is a match. अब बताओ अगला टारगेट क्या है सर, अब हमें बनाना है प्लस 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 प्लस, और लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन के हिसाब से अब हमारे पास है टी डैश। टी डैश से प्लस कैसे बनता है पूछना, टी डैश से प्लस कैसे बनता है। टी डैश कह रहा है मैं तो एप्सिलॉन हो रहा हूँ, मेरी जिम्मेदारी नहीं है, हो गया फरार। अब देखो क्या करना पड़ेगा, इसके आगे देखना पड़ेगा। अब भी हमारे पास ई डैश बचा है, ई डैश कुछ कर सकता है। ई डैश से पूछो भैया प्लस कैसे बनाते हैं, ई डैश से प्लस बनाना है, कह रहा मैं बनवाता हूँ, क्या टेंशन ले रहे हो। तो there you see, E dash से कह रहा है प्लस मिलेगा, टी मिलेगा और फिर से ई डैश मिलेगा। तो ये लो दूसरा प्लस भी हमने बना दिया। देन अब क्या है हमारे पास, टी है और आईडी है। टी से आईडी कैसे बनता है, टी से आईडी बनाना हमें पता है, तो टी से हम बनाते हैं एफ टी डैश। एफ से आईडी कैसे बनता है, अगेन एफ से आईडी हमें पता है, एफ से आईडी डायरेक्ट प्रोडक्शन है, तो ये लीजिए आईडी से आईडी भी मैच हो गया। अब क्या चाहिए, स्टार। टी डैश से स्टार बन सकता है क्या, टी डैश से स्टार, हाँ सर बन सकता है। तो there you see star F T dash, star से स्टार मैच हुआ। अब हमारे पास क्या है, एफ। एफ से क्या बनाना है, एफ से बनाना है आईडी। एफ से आईडी तो डायरेक्ट बनता है सर, एफ से आईडी हमने डायरेक्ट बना दिया, आईडी से आईडी मैच हो गया। अभी खुश मत होना, कंप्लीट होने दो ट्री। तो अब ट्री तो वैसे हमने बना लिया, सारी स्ट्रिंग पार्स हो गई, बट अभी डॉलर है। टी डैश से डॉलर कैसे बनता है, टी डैश से डॉलर बनाना है तो उसे एप्सिलॉन करो, अब जरूरत नहीं है, टिंग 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 आगे बढ़ो। ई डैश से डॉलर कैसे बनता है, ई डैश से डॉलर बनाना उसे एप्सिलॉन करो, कहानी खत्म, पैसा आजम। पूरा ट्री बना के दिखाया इस टेबल के साथ। ये है टॉप डाउन पार्सिंग, और ऐसे पार्सर काम करता है, ऐसे Algorithm काम करता है। बात समझ आती है?
अब बची हुई प्रोसेस, ये जो भी मैंने आपको उधर डायरेक्ट करके दिखाई, इसको अगर स्टैक फॉर्म में स्टेप बाय स्टेप करें तो क्या करें। स्टेप नंबर वन में हमने क्या किया, हमने ई का प्रोडक्शन यूज़ किया, किया और उसे रिप्लेस किया टी ई डैश से, बस उसको यहाँ रिटर्न फॉर्म में दिखा रहा है। ई को रिप्लेस किया टी ई डैश से। अब यहाँ क्योंकि स्टैक है तो उल्टा लिखते हैं, है ना, प्रोडक्शन है T E dash, E dash अंदर लिखेंगे, reverse of right hand side of the production push करते हैं, टी ऊपर लिखेंगे। अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में सर टी को रिप्लेस किया होगा एफ टी डैश से, फिर वही बात, ये देखिए अगले स्टेप में टी को रिप्लेस किया एफ टी डैश से, फिर उल्टा करके लिखा। तो ऐसा उल्टा उल्टा करते जाएंगे और जब भी आईडी मिलेगा आईडी से आईडी मैच करेंगे। That is how you can write it. और मुझे लगता नहीं इसको पूरा प्रोसेस को ऐसे लिखने की ज़रूरत है, बट आप चाहो तो ऐसा लिख सकते हो। तो मैंने ये एग्जाम्पल भी यहाँ पे लिख लिया। अब थ्योरी वाले पॉइंट पर चलूँ, एल एल वन का क्या मतलब है? तो एल एल वन के, अच्छा ये शायद वाइट कलर है, एल एल वन के तीन आइडिया है। पहले एल का मतलब है लेफ्ट टू राइट स्कैन। तो नोटिस करो जो स्ट्रिंग हमने पढ़ा वो कैसे पढ़ा सर, वो हमने लेफ्ट टू राइट पढ़ा। क्यों पढ़ा? अब इंग्लिश, हिंदी, देवनागरी, रोमन ज़्यादातर स्क्रिप्ट लेफ्ट टू राइट चलती है। हालांकि जैसे अरेबिक स्क्रिप्ट है, उर्दू है, फारसी है, वो राइट टू लेफ्ट चलती है, या जापानीज़ है वो टॉप टू डाउन चलती है। बट क्योंकि डिफ़ॉल्ट रोमन और देवनागरी ऐसे चल रही है तो हम लेफ्ट टू राइट पार्सर्स बना रहे हैं। अगले एल का क्या मतलब है? लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन। ऑलरेडी हम समझ चुके हैं, एक बार में जो extreme left most non terminal होता है उसी को एक्सपेंड करते हैं सर, ये भी अंडरस्टैंडेबल है। नेक्स्ट क्या है? वन, वो हमें पता है लुक अहेड सिंबल वन। एक बार में कितने you know symbols हम देखते हैं टेप पे, एक बार में एक ही सिंबल देखते हैं, वो भी समझ आता है। To predict the required production to extend the partial and parser depends on the correct processing symbol. This is called look ahead symbol, वो हमें पता है। अब वैसे तो हमने बना लिया, बट ध्यान से देखिए पार्सर के तीन कंपोनेंट हैं। एक है टेबल जो मैंने आपको शानदार तरह से बनाना सिखा दिया, हर रो में नॉन टर्मिनल है, हर कॉलम में टर्मिनल डॉलर एडिशनल है। टेप आपके पास है और स्टैक जो मैंने आपको बताया, जो टेप वाली जो ट्री वाला प्रोडक्शन है उसको आप स्टैक में रख के उसको होल्ड कर सकते हो। और एल एल वन का पार्सिंग Algorithm, Algorithm हमने यूज कर लिया है, अभी आपको सिखा देता हूँ। यस, तो पहले ये इनपुट बफर की बात कर रहा है, टेप है, सिंबल्स में डिवाइडेड है, लास्ट में डॉलर आएगा, बेसिक बेसिक बात। पार्स स्टैक में जब भी अल्फा टू मान लीजिए ए बी सी को प्रोडक्शन हमें मिलता है, टेबल हमें बताता है, तो reverse of right hand side of the production C B A push करते हैं, मैच करते रहते हैं, आगे बढ़ते हैं। यस, यही बात है। पार्स टेबल, टेबल का स्ट्रक्चर तो पूरा आपको सिखा चुका हूँ। नाउ प्रोसीजर टू कंस्ट्रक्ट, कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया कि फॉर uh, एग्जांपल अगर प्रोडक्शन है ए टेंस टू अल्फा, तो टेबल में ए वाले कॉलम में जाते हैं, ए वाले रो में जाते हैं, अल्फा वाले कॉलम में जाते हैं और वहाँ पे वो प्रोडक्शन फर्स्ट के हिसाब से लिख देते हैं। एप्सिलॉन की एंट्री फॉलो में करते हैं, जो पहले कर चुके हैं वो लिखा हुआ है, तो कॉन्फिडेंस से मुझे कोई दिक्कत नहीं है। पार्सिंग प्रोसेस, अब ये देखिए आ, सबसे पहले आप स्टार्ट सिंबल को पुश करते हैं, यहाँ देखिए डिटेल में, अगर आ, ऐसे समझो top most symbol of the stack और टेप का सिंबल दोनों डॉलर है, इसका मतलब तो पार्सिंग सक्सेसफुल हो गई, बात खत्म हो गई। अगर ये दोनों सिंबल आपस में सेम है बट डॉलर नहीं है, जैसे मान लीजिए कभी कभी हुआ इधर आइडिया इधर आइडिया, इसका मतलब क्या है, मैच है। जब मैच होता है तो क्या करते हैं, इसको पॉप करते हैं स्टैक से और पॉइंटर को इंक्रीमेंट कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये भी हमने देख लिया। अगर ये आपस में सेम नहीं है, मान लीजिए यहाँ लिखा है आईडी और यहाँ पे लिखा है ई जो हुआ हमारे केस में, तो उस केस में क्या करते हैं, देखिए वही बोल रहा है, ये कह रहा है मान लो यहाँ पे लिखा है एक्स और इसको ये ए मान रहा है, यहाँ लिखा है, तो क्या करते हैं सर, हम टेबल के पास जाते हैं, हम ए वाले एक्स वाले रो में ए वाले कॉलम पे देखते हैं क्या प्रोडक्शन लिखा हुआ है, वही तो करते हैं। और वहां अगर प्रोडक्शन लिखा है एबीसी तो क्या पुश करते हैं, रिवर्स ऑर्डर में, यानी कि सीबीए पुश करते हैं और कहानी आगे बढ़ती है। बेसिकली ये जो Algorithm है ये वही पार्सिंग आइडिया है जो अभी मैं आपको करके दिखा चुका हूँ। This thing and this thing same idea. Yes, फिर आगे बढ़िए, एल एल वन ग्रामर की क्या परिभाषा है, आप उसके लिए एल, पहले बात तो तीन प्रॉब्लम तो हटाई दो स्टार्टिंग वाली, लेफ्ट रिकर्शन नहीं होना चाहिए, एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए और डिटर्मिनिस्टिक होना चाहिए, लेफ्ट फैक्टर्ड होना चाहिए। उसके बाद हम टेबल बनाएंगे, अगर टेबल के किसी भी सेल में मल्टीपल एंट्री नहीं आती है तो ग्रामर एल एल वन है, वरना नहीं है, बस इतनी सी बात है। और अगर कहीं भी मल्टीपल एंट्री, एंट्री आई, मल्टीपल एंट्री, तो ग्रामर एल एल वन नहीं है। यही बात हो गई। एंड ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। And that is all with a top down parsing. तो ये पार्सिंग का एक कंपोनेंट हमने कंप्लीट कर लिया जो कि आसान है। अब बचता है बॉटम अप, जिसके दो कंपोनेंट हैं। तो पहले एल आर पार्सर्स, चारों टाइप की बात करूंगा बहुत डिटेल में, पूरी बात समझा दूंगा आपको, सो that अगर कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हो तो this portion is very very important. And then last में ये बेबी पार्सर है, ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सर या ऑपरेटर प्रेसिडेंस ग्रामर, इसकी क्या कहानी है, फिर इस पे बात करेंगे। अभी बात करते हैं बॉटम अप पार्सर की, और जैसे मैंने बोला operator precedence is not that important relatively, तो सीधे हम बात चालू करेंगे जो हमारा एल आर या main stream bottom up parser है उनके बारे में। तो बॉटम अप पार्सर होता क्या है, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो हमने पहले से बात कर ली है कि भाई स्टार्ट सिंबल है और हमारे पास स्ट्रिंग है, स्टार्ट सिंबल से स्ट्रिंग की तरफ चलते हैं तो that is known as top down parser, और हम स्ट्रिंग से स्टार्ट सिंबल की तरफ जा रहे हैं तो that is known as bottom up parser. और वही यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखता हूँ, the process of constructing the parse tree in a bottom up manner that is starting from the children and proceeding towards the root. तो चिल्ड्रन से स्टार्ट करके रूट की तरफ जाना is known as bottom up parsing. For a simple example, यहाँ देखिए एक स्ट्रिंग मैं ले रहा हूँ एज अ सिंपल स्ट्रिंग, और क्या स्ट्रिंग है मेरे पास, I have A and then B C D C. अभी एग्जैक्ट पैटर्न यहाँ पर क्या फॉलो करेंगे that will understand with time, but अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ चलना शुरू करोगे तो मेरे ख्याल से पहली चीज़ जो यहाँ पर कन्वर्ट की जा सकती है, अब देखिए हमारे पास कैसे जनरेट करेंगे, तो एक बात तो तय है कि ए बी Small a capital A capital B capital C आपको चाहिए, है ना। और हमारे पास ये पैटर्न है, तो हमको एक तो बी बनाना है लास्ट में, तो बी जो है वो ऑब्वियसली हम किससे बनाएंगे, डी से। तो ये जो बी है, ये जो डी है, इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं बी में, और ये जो बी सी है, लुक एट दिस, ये कन्वर्ट हो सकता है ए में। और अब जैसे ही हमारे पास small a capital A capital B और स्मॉल सी आता है, now you can see we can have a start symbol using which using which हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉलो कर पा रहे हैं? तो बेसिकली अभी आपको एकदम नहीं समझेगा how did we choose these productions, ऐसे कैसे हम नीचे से ऊपर की तरफ चले गए, किस समय कौन सा प्रोडक्शन उल्टा चलेगा, मतलब कब मुझे पता लगा कि डी को कैपिटल बी में या कैपिटल बी सी को ए में कन्वर्ट करना, वो पूरी कहानी हम समझेंगे। But this is the idea of bottom up parsing. Yes, थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जानना ज़रूरी है जिन्होंने इतनी मेहनत की है। तो जो बॉटम अप पार्सर है या जिसको हम एल आर पार्सर बोलते हैं, they are invented by Donald Knuth in 1965, है ना। It is an efficient generalization of precedence parsers. Knuth proved that L R parser are more general purpose parser possible. तो दो तीन बातें हम बाद में करेंगे, बट इन जनरल क्या बॉटम अप पार्सर की जो पावर है क्या वो टॉप डाउन पार्सर से ज़्यादा होती है? जी हाँ, the power of bottom up parser is more. और हमारे जितने भी जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना, सी है, जावा है, पाइथन है, कोई भी है, everybody uses bottom up parser only, जो इन साहब ने इन्वेंट किया था। तो ये पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आप देख सकते हैं। कुछ लोग इनको father of analysis of algorithm और फादर ऑफ Algorithm भी बोलते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि इनका contribution in case of algorithm कितना इंपॉर्टेंट रहा होगा। अब करेंगे क्या, मैं आपसे कोई थ्योरेटिकल बात कर ही नहीं रहा, because in Compiler जैसा मैं आपसे बोलता हूँ ना, इट इज़ डैम टफ। तो अप्रोच क्या होने वाला है, एक पूरा हम पार्सर बना डालने वाले हैं सर, पूरी पार्सिंग प्रोसेस आपको करके दिखा दूंगा, and then I explain each and every point के क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। यस, तो अभी ये देखेंगे क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ये नहीं देखने वाले। मेरे साथ पेशेंस से चलिएगा, इसको बिल्कुल स्किप मत करिएगा, पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। Yes, so there you see I have a grammar which is capital A to small a capital A oblique B. तो गेम शुरू कहाँ से होता है? What you going to do is, आप एक स्पेशल प्रोडक्शन लेंगे नोन एज ए डैश। अभी क्यों लेंगे, again I discuss that in later. A dash और यहाँ से आप लिखेंगे डॉट कैपिटल ए। डॉट एक ऑपरेटर है जो अभी समय के साथ हमारे साथ चलेगा टॉप डाउन पार्सिंग में, और ये समय टू समय में बताता रहता है कि कहाँ तक हमने काम कर लिया और कहाँ तक नहीं किया। तो अभी क्योंकि काम स्टार्ट नहीं हुआ, जस्ट डॉट पे, डॉट हमने एक्सट्रीम लेफ्ट में रखा है on the right hand side of the production.
अब डॉट के बाद जब भी कैपिटल सिंबल होगा आप क्या करेंगे, उस कैपिटल सिंबल से स्टार्ट होने वाले सारे प्रोडक्शंस ऐड करेंगे। तो यहाँ पे डॉट के बाद कैपिटल ए, ऑब्वियसली एक ही नॉन टर्मिनल कैपिटल ए, तो उससे स्टार्ट होने वाले सारे production. So this is like capital A two dot small A capital A and capital A two dot small B, ये हमने ऐड कर लिया एंड इसको बोलते हैं क्लोजर। अभी हर चीज़ धीरे धीरे आपको बाद में समझाऊंगा। So let me say this is closure number I naught. अब करना क्या है, वन बाय वन सर इसको पार्स करना है। तो फिलहाल डॉट के बाद कैपिटल ए लिखा हुआ है, तो मैं क्या करूंगा, मैं एक ट्रांजिशन लिखता हूँ। It's like a finite automata, deterministic finite automata. तो डॉट के बाद कैपिटल सिंबल लिखा है ना, तो मैं क्या करूंगा, capital A tends to A dot. क्या कहीं और पे कैपिटल सिंबल लिखा है? जी नहीं। So that will be all and now that will become my closure I one. आगे देखिए, यहाँ पे डॉट के बाद क्या लिखा हुआ है, स्मॉल ए, तो मैं उसी पे ट्रांजिशन करूंगा। सर क्या होगा बताइए, capital A tends to small A dot capital A. अब मजे की बात क्या है, क्योंकि यहाँ पे डॉट के बाद कैपिटल ए लिखा हुआ है तो फिर से वही रूल लगेगा। वो रूल क्या है आगे समझेंगे, बट डॉट के बाद जब भी नॉन टर्मिनल होगा तो उससे स्टार्ट होने वाले सारे प्रोडक्शन मेरे को ऐड करने पड़ेंगे। So there you see again A tends to, यानी कि यही प्रोडक्शन दोबारा आ जाएगा, dot small A capital A and A tends to dot B, and now that will become हमारा new closure that is known as I two, है ना। क्या आई नॉट में कुछ बचा है? हाँ सर, एक प्रोडक्शन बचा हुआ हमारे पास which is like small B. So I do that, A tends to B dot, dot आ गया राइट में क्योंकि हमने इसे पार्स कर लिया, and now that will become I three. Notice करिए, बहुत छोटी छोटी बातें, जब भी हम पार्सिंग कर रहे हैं डॉट का जो पोजीशन है वो लेफ्ट से राइट में आ जा रहा है और कैसे one by one value by value में आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ तक बात समझ आती है। अब देखिए आई नॉट के जितने प्रोडक्शन है सबके लिए ट्रांजिशन लिख लिया गया है। I one में डॉट ऑलरेडी एक्सट्रीम राइट में पहुंच चुका है, चुका है तो उसमें और कुछ करने की जरूरत है नहीं। यहाँ नहीं पहुंचा सर, तो क्या करूं बताओ। अब धीरे धीरे आपको गेम समझ आने लगा होगा। सो कैपिटल ए के लिए ट्रांजिशन लिखूंगा and now it will become what, A tends to small A capital A dot, है ना। तो मैं I one I two I three तक पहुंच चुका हूँ। So obviously this is going to be I four. Notice करिए क्या बना, आई फोर बना। और यहाँ पर आप देखेंगे तो अब नोटिस करिए, मैं एक बार आपको शायद तो लिख के दिखा देता हूँ। अगर आप स्मॉल ए के लिए ट्रांजिशन करेंगे तो क्या होगा सर, फिर यही कहानी रिपीट होगी, A tends to A dot capital A आएगा। अभी कैपिटल से स्टार्ट होने वाले फिर से ये दोनों प्रोडक्शन आपको एज यूजुअल यहाँ पे दोबारा ऐड करने पड़ेंगे। तो that doesn't make any sense because ये स्टेट तो पहले से मेरे पास है। इसका मतलब ए पर मैं क्या लिख सकता हूँ, I can write a self loop. देखिए अगर बात समझ आ रही है क्या, तो स्मॉल ए अगर आता है तो सेम सिनेरियो रिपीट होगा, there is no need to take a new state, आप वहीं पे वापस चले जाओ। सिमिलरली आप नोटिस करो स्मॉल बी के लिए ट्रांजिशन लेंगे, सो आप इधर वापस आ सकते हैं। लुक एट दिस, है ना। That will be all. तो अभी आई टू भी पार्स हो चुका है, I three parse हो चुका है, आई फोर पार्स हो चुका है, ये कंप्लीट हो गया। इसको बोलते हैं canonical collection. Bottom up parser का कोई टाइप हो, ये स्टेप तो आपको करना ही करना है। यस, अब आपको सिखाता हूँ पार्सिंग टेबल कैसे भरते हैं। अगेन बाद में कुछ रूल डिफ्रेंसिएशन है, अभी जेनरिक अप्रोच मान के चलो। अब देखो पहला चेंज क्या आपको अगर याद हो, top down parser L L one में कॉलम जो था, कॉलम वहाँ पर हम भरते थे I think terminals और रोज में भरते थे नॉन टर्मिनल। यहाँ पर गेम क्या है सर, जितने भी क्लोजर्स हैं, ये आई नॉट आई वन या स्टेट्स बोल लीजिए, ये सब आएंगे रो में। तो मैं कैसे लिखूंगा, look at this, so I naught and then I one and then I two and then I three. अब चार ही पाँच ही आए ना, यस। सो आई नॉट से आई फाइव तक पांचों के पांचों आएंगे रो में। फिर कॉलम में क्या आएगा, हम बोलते हैं action and go to. What is action? Set of terminals. Terminals बताइए कौन कौन है। तो इस ग्रामर में सर दो टर्मिनल है, I think एक है ए एक है बी। फिर ये तो आपको पता ही है, डॉलर तो हमेशा टर्मिनल के साथ ही चला है, फिर चाहे वो टॉप डाउन पार्सर हो या up bottom up parser. Go to में कौन आएगा, obviously non terminal. Non terminal I think पूरी ग्रामर में सिर्फ एक है, वो है हमारा capital A. Look at this, है ना। तो बहुत सिंपल तरह से टेबल का स्ट्रक्चर हमने समझ लिया। अभी धीरे धीरे सब समझाता हूँ टेबल की एंट्री कैसे करते हैं। आई नॉट ए पे क्या करना है, सिंपली आपको देखना है ट्रांजिशंस कैसे हो रहे हैं। तो बताइए आई नॉट स्मॉल ए पे कहाँ गया, आई टू पे गया, बाद में समझाऊंगा। इसको बोलते हैं शिफ्ट करना, ट्रांजिशन को क्या बोलते हैं, शिफ्ट करना। तो आई नॉट पे जब ए आता है, शिफ्ट के लिए यूज करेंगे एस, है ना। तो हम शिफ्ट करते हैं, कहाँ पे करते हैं, क्लोजर नंबर आई टू पे, तो सबस्क्रिप्ट में लिख दो एस टू। फिर वही बात, अभी क्या कर रहे हैं वो देखना, क्यों कर रहे हैं वो बाद में समझाऊंगा, एक एक बात। सबस्क्रिप्ट में लिखते हैं एस टू। Then आगे बढ़ो, स्मॉल बी पे क्या करना है सर, स्मॉल बी पर भी शिफ्ट करना है क्लोजर नंबर थ्री पे, तो सबस्क्रिप्ट में लिखेंगे एस थ्री। ये हो गया कहानी। I one में कोई शिफ्टिंग नहीं है, आई टू में I think same है, आई टू में भी स्मॉल ए आ रहा है तो it's kind of a self loop, तो शिफ्ट करेंगे टू पे, और आई टू में स्मॉल बी आ रहा है तो शिफ्ट करेंगे थ्री पे, नोटिस करिए, यस। Then I three पे कोई टर्मिनल शिफ्टिंग नहीं है, नोटिस करो टर्मिनल पे कोई शिफ्टिंग नहीं है। आई फोर पर भी टर्मिनल पे कोई शिफ्टिंग नहीं है, so that will be all for small case. अभी कैपिटल पे इसको कैसे मूव कर रहे हैं देखिए, तो कैपिटल शिफ्ट देखिए, आई नॉट पे कैपिटल ए आए तो किधर जा रहा है, नोटिस करो I one पे। आई नॉट पे कैपिटल ए आता है तो I one पे जा रहा है, आ, क्या आई नॉट पे कैपिटल ए आया तो यहाँ पर हम सिर्फ नंबर लिखेंगे, तो एस सबस्क्रिप्ट वन लिखने की जरूरत नहीं है, क्यों आगे समझाऊंगा, you just write the number. So I naught पे कैपिटल ए आए वन पे चले गए, आई टू पे क्या कोई कैपिटल की, I one पे I am sorry capital की शिफ्टिंग हुई है? नहीं। आई टू पे कैपिटल की शिफ्टिंग हुई है? हाँ। आई टू पे अगर कैपिटल ए आया तो हम फोर पे जा रहे हैं ना, तो आई टू पे अगर कैपिटल ए आया जा रहा है तो we are going to four, great. और I three पर भी कोई शिफ्टिंग नहीं है, आई फोर पर भी कोई शिफ्टिंग नहीं है, सो दैट इज़ ऑल, है ना। तो ये हमारा अभी तक शिफ्ट एंट्रीज हुई है, अभी पूरा काम नहीं हुआ। अब बोलते हैं रिड्यूस एंट्री। रिड्यूस एंट्री क्या है? कोई भी प्रोडक्शन जो हमारा है वो फाइनली कहाँ पे कंप्लीट हुआ, कहाँ पे डॉट ऑपरेटर एक्सट्रीम राइट में पहुंचा, उसको बोलते हैं रिड्यूस होना। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, रूल की नंबरिंग कर लेते हैं, है ना। तो क्या क्या नंबरिंग कर सकते हैं, let me say this is rule number one, ताकि सारी एंट्री भरना आसान हो। Let me say this is rule number two. तो मुझे बताइए रूल नंबर वन कहाँ पे रिड्यूस हुआ है, कौन से क्लोजर में? Sir you see I four में हुआ है। आई फोर में रूल नंबर वन पूरा डॉट ऑपरेटर राइट में पहुंच गया। तो क्या करना है इस केस में, भी फिलहाल मैं बेसिक बता रहा हूँ, एक्शन पार्ट में जाना है और आई फोर के अंदर रूल नंबर टू है ना, रूल नंबर वन है, rule number one, rule number one, rule number one, ये पूरा हमें रिड्यूस कर देना है। That is the idea. Yes, फिर आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्या है, capital A tends to B. ये बताइए कहाँ रिड्यूस हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है। देखिए capital A tends to B इधर रिड्यूस हो रहा है। अब बताओ यहाँ पे क्या करना है, तो अगेन I three closure में हुआ, I three में जाइए, रूल नंबर टू है, so just write rule number two, rule number two, rule number two, reduce हो गया। That will be all. एक स्पेशल प्रोडक्शन था हमारा जिसे हम बोलते हैं ऑगमेंटेड प्रोडक्शन, ये वाला पहला प्रोडक्शन जो ओरिजिनल ग्रामर का पार्ट नहीं था, इसी हमने स्क्वायर्ड किया है। एक बार जरा नोटिस करेंगे ये कहाँ पे रिड्यूस हुआ, सर ये रिड्यूस हुआ है I one में। तो क्या करना है, जो स्पेशल प्रोडक्शन है वहाँ पूरी रो नहीं भरते, वहाँ पर जाना है और सिर्फ डॉलर के अंदर I one dollar के अंदर जाके लिख देना है एक्सेप्ट। अब एक्सेप्ट क्यों लिख रहे हैं वो भी आपको समय के साथ समझ आएगा। तो first of all you see, हमने ये पहले पूरा कैनोनिकल कलेक्शन बना लिया, क्लोजर बनाया, देन यू सी टेबल हमने फिल कर लिया, मोटा मोटा स्ट्रक्चर आपको समझ आ गया। अब इस तरह कम से कम पाँच छः क्वेश्चन और करेंगे तो don't worry, everything is gonna be clear. कैसे एंट्रीज फिल कर रहे हैं, शिफ्टिंग कैसे कर रहे हैं, गो टू कैसे कर रहे हैं, रिड्यूस एंट्री कैसे कर रहे हैं, हर चीज़ हमने ऑब्जर्व कर ली। अब ये जो हमने पूरा काम किया ना, इसी आइडिया को हम बोलते हैं बॉटम अप पार्सिंग, है ना। और ये पूरा बॉटम अप पार्सर हमने बनाया है। तो मैं एक एक स्टेप आगे, अभी पार्सिंग करके नहीं दिखा रहा आपको कैसे करेंगे, I will come to that, but step by step आगे चलता हूँ और ये क्या क्या हमने किया और इसका क्या क्या मतलब है, अब आपको वो पूरा आइडिया मैं समझाता हूँ, है ना। तो चलिए अब पहले पार्सर का अंडरस्टैंडिंग समझते हैं। तो अब एक एक करके आगे बात करते हैं। सबसे पहले समझते हैं हैंडल क्या होता है। Look at this handle, substring of the input string that matches with the right hand side of any production is known as handle. तो बेसिकली जैसे मान लीजिए ये ग्रामर हमने बनाई थी और या उससे पहले जिस केस पर हमने प्रैक्टिस किया, हमने गेम स्टार्ट किया, पहले बीसी को हमने समझा कि यार बीसी किसी प्रोडक्शन का ना राइट हैंड साइड है और इसको कन्वर्ट करना चाहिए बैक टू ए में, है ना। बॉटम अप पार्सिंग में ऐसा ही हुआ। उसके बाद हमने समझा डी किसी प्रोडक्शन का राइट हैंड साइड है, उसको कन्वर्ट किया जाना चाहिए बी में। फिर हमें मिला A capital A capital B and C, उसको हमने कन्वर्ट किया एस में। तो ये जो right hand side of some string है जिसको हम आइडेंटिफाई करते हैं और कन्वर्ट करते हैं, उसी सब स्ट्रिंग को हम बोलते हैं हैंडल। तो ध्यान रखिएगा बॉटम अप पार्सिंग में handle is a very important term. So substring of the input string that matches with the right hand side of any production is handle. The process of finding the handle and replacing that handle by its left hand side variable is called handle pruning. तो पूरा गेम ही है, एक बार हैंडल मिल जाए तो कहानी हो जाए। तो हैंडल को ढूंढना और उसके उसको उसके left hand side of the production से रिप्लेस करना, इस पूरी प्रोसेस को बोलते हैं हैंडल प्रूनिंग करना। Bottom up parser are also known as shift reduce parser. इसका एक छोटा सा आइडिया आपको समझ आएगा उसको क्यों बोलते हैं शिफ्ट रिड्यूस पार्सर। जैसे आपने प्रोडक्शन देखा ना, लाइक like ऐसे डॉट ऑपरेटर यहाँ से शुरू हुआ, उसके बाद ए डॉट कैपिटल ए हुआ, उसके बाद A dot capital A dot हुआ। तो ये जो डॉट मूव कर रहा है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, इसको बोलते हैं शिफ्ट करना। यही तो शिफ्टिंग है, इसको बोलते हैं शिफ्ट करना। और जैसे ही डॉट पहुंचता है एक्सट्रीम राइट में, ये हो गया रिड्यूस करना, यानी कि अब स्मॉल ए कैपिटल ए को रिप्लेस किया जा सकता है कैपिटल ए से। तो आगे इसको और एग्जाम्पल से समझेंगे, but why it is known as shift reduce parser. जब तक पूरा आपको राइट हैंड साइड नहीं मिल जाता प्रोडक्शन का, तब तक हम शिफ्ट करते रहते हैं, और जैसे मिलता है तब हम उसको लेफ्ट हैंड साइड से रिप्लेस कर लेते हैं। So known as shift reduce parser. Bottom up can be constructed for both ambiguous non ambiguous grammar. अच्छा, इसकी हमने डिटेल में बात नहीं की, आगे समझेंगे। देखो ये जो कैटेगराइजेशन है ना, this is a grammar which works with ambiguity, but again जैसा मैंने पहले भी बोला था, operator precedence grammar is not a full fledged grammar, तो उसको सीरियसली नहीं लेना चाहिए। रही बात जनरल पर्पस पार्सिंग की, हाँ, तो ये एम्बिगुअस ग्रामर के साथ काम नहीं करता। लेकिन पहली जो दो प्रॉब्लम थी, याद है कौन कौन सा, लेफ्ट रिकर्शन, और दूसरा जो हमारी प्रॉब्लम थी वो थी अगेन नॉन डिटर्मिनिज्म, वो वाले इश्यूज यहाँ पे नहीं है। तो क्या bottom up parser left recursive grammar के साथ काम कर सकता है? जी हाँ, कर सकता है। क्या bottom up parser non deterministic के साथ भी काम कर सकता है? हाँ, कर सकता है। क्या ये बैकट्रैक करता है? नहीं करता। फिर कैसे काम कर पा रहा है? देखो, इसको हम बोलते हैं in general L R K parsers, L R type है ये, है ना। L stands for left to right scan, तो स्ट्रिंग को तो हम लेफ्ट टू राइट स्कैन करेंगे, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। But this R stands for reverse of right most derivation. Look at this, reverse of right most derivation. तो ना ये लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन है, ना ये राइट मोस्ट डेरिवेशन है, this is reverse of right most derivation. तो लेफ्ट रिकर्शन या नॉन डिटर्मिनिज्म एल एल वन में हमें परेशान इसलिए कर रहा था क्योंकि हम लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन करते थे। क्योंकि ये लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन नहीं करता तो इसको उससे प्रॉब्लम नहीं है, है ना। So that is L and K is obviously the number of look ahead symbols, कितने सिंबल हम आगे स्टडी करते हैं। ठीक है, ये बात आपको समझ आ गई। नाउ Can be constructed, यही जो मैंने लिखा अभी जो मैंने आपको समझाया। तो एल आर के टाइप जो है उसमें एम्बिग्यूटी नहीं चलती, अनएम्बिगस ही चाहिए। Bottom up parser reverse of right most derivation follow करते हैं। Can be constructed for grammar which has more complexity compare to, again इस पर मैं पहले बात कर चुका हूँ। तो जितनी भी हाई पावरफुल लैंग्वेजेस हैं उन सब के लिए हम बॉटम अप पार्सर बनाते हैं। देखिए दो बातें, बॉटम अप पार्सर रिलेटिवली बनाना मुश्किल है, that I agree to it. तो सिंपल ग्रामर है तो आप बोल सकते हैं गो फॉर एल एल वन, लेकिन लॉन्ग टर्म में जब हम स्टडी करते हैं तब हम पाते हैं कि इसको बनाना थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, but for complex grammar and big string it is relatively less time consuming than that of top down parser, है ना। तो लॉन्ग रन में इसकी कॉम्प्लेक्सिटी कुछ चलती है मोटा मोटा ऑर्डर ऑफ एन क्यूब, जबकि टॉप डाउन में goes up to order of n raise to power four. तो in general bottom up is better power की टर्म्स में भी और एफिशिएंसी की टर्म्स में भी, ये बात समझ आ जाती है। अब आपको पार्सर का स्ट्रक्चर समझाता हूँ। देखिए इन जनरल अभी जो मैंने आपको पूरा स्ट्रक्चर टेबल बनाना सिखाया, वो कैनोनिकल कलेक्शन बनाना सिखाया, मैंने जेनरिक बात आपसे करी। इसके अंदर चार कैटेगरी है, L R zero, S L R one, C L R one, L L R one. मैं चारों की बात करूंगा, बट अभी जेनरिक स्ट्रक्चर हम डिस्कस कर रहे हैं जो चारों पार्सर में सेम है। तो हमारे पास हमेशा की तरह एक इनपुट टेप होगी, है ना, जहां से जो भी हमारी इनपुट स्ट्रिंग है हम उसको स्कैन करेंगे और लास्ट में आपको मिलेगा dollar. We have a stack जो पार्सिंग के काम आता है। अभी मैंने पार्सिंग करके नहीं दिखाई कैसे काम आएगा, आपको समझेगा। Then what do you already know is the table. Table पर हमने बहुत कॉन्सेंट्रेट किया है, जिसमें दो कंपोनेंट है हमारे, एक्शन और गो टू, और कैसे शिफ्ट रिड्यूस एंट्री फिल होती है आप जानते हो, और गो टू में अगेन हमने कैसे फिल किया वो भी आपने देखा। तो ये पूरा हमारा स्ट्रक्चर है, है ना। तो input buffer you know, stack कैसे यूज होता है अभी आपको दिखाऊंगा। जो भी हम ट्री बनाते हैं उसी का सिमुलेशन हमारा स्टैक में चलता है, उसमें कोई नई बात नहीं है। आ, टेबल के दो पार्ट है, action part and go to part. There you see, हर चीज़ पहले मैं बता चुका हूँ। Action part contain shift and reduce entries for the terminals. तो आप जानते हैं ना, टर्मिनल लेफ्ट में आए थे और गो टू में आए थे non terminal. So go to part contain shift entries for non terminal. अब आप समझो, जो रिड्यूस एंट्री है वो सिर्फ एक्शन में आती है, है ना। इस वजह से हमें एस लिखना पड़ा, एस मतलब शिफ्ट, एंड then मान लो हमने shift one, shift two, shift three ऐसा कुछ किया। नॉन टर्मिनल जो हमारा है, जो गो टू पार्ट है, वहां पर रिड्यूस एंट्री आती नहीं है। तो मैंने आपको याद है वहां बोला था वहां सिर्फ टू लिखो, एस टू लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वहां रिड्यूस एंट्री नहीं है, अभी टू लिखा है तो जाहिर सी बात है शिफ्ट ही किया गया होगा। That's a common sense idea. तो इस तरह के कुछ ऑब्जर्वेशंस क्लियर हो जाते हैं। ये आपने पूरा समझ लिया। शिफ्ट रिड्यूस एक्सेप्ट क्या है। शिफ्ट मतलब जब भी हमें पूरा प्रोडक्शन नहीं मिला और धीरे धीरे हम शिफ्ट करते हैं, जब पूरा प्रोडक्शन मिल जाए रिड्यूस करना, एक्सेप्ट जहाँ पे कहानी कंप्लीट होती है कि हाँ आपकी पार्सिंग जो है वो काइंड ऑफ सक्सेसफुल हो गई। एंड एरर अगेन, जो जितने भी सेल एम्प्टी हैं, कि अभी हमने पार्सिंग किया, क्या टेबल के सारे सेल फिल हो गए थे? नहीं। तो जितने भी सेल एम्प्टी हैं, each and every empty cell actually represents error entry, है ना। तो वो पॉइंट भी हमें यहाँ पे एकदम क्लियर होता है। अब मैं एक काम करता हूँ, बिफोर आई प्रोसीड फर्दर ना, एक बार आपको पार्सिंग करके दिखाता हूँ। लुक एट दिस, यहाँ पार्सिंग करते कैसे हैं।
तो स्टेप नंबर ज़ीरो में जैसे आमतौर में स्टैक में हम क्या भरते हैं, स्टार्ट सिंबल ना, यहाँ पे स्टार्ट सिंबल नहीं भरेंगे। ये देखो जैसे मैंने यहाँ पार्सिंग करके भी दिखाया, आप चाहो तो इसी को सिमुलेट करके दिखा देता हूँ। हाँ, सबसे पहले हम क्या भरेंगे, जो हमारा ये बिल्कुल सेम क्लोजर हमने बनाया, सबसे पहले हम भरेंगे क्लोजर नंबर ज़ीरो, है ना, क्योंकि वो हमारा इनिशियल स्टेट है, फेयर इनफ। उसके बाद हम स्टार्ट सिंबल से शुरू करेंगे। तो अब ध्यान से देखिएगा, क्लोजर नंबर ज़ीरो, और मैं एक काम करता हूँ, टेप आपको स्ट्रिंग अलग से लिख के दिखा देता हूँ। मान लीजिए स्ट्रिंग हम पार्स कर रहे हैं ए ए ए बी, सो मान लो टेप पे लिखा है A A A and B and then followed by dollar. इस पूरे चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें मैंने पहले से लिख के रखी हैं सो that आपका रन टाइम पे टाइम बचा सकूँ। तो अब ध्यान से देखिए, क्लोजर हमारा ज़ीरो है और सिंबल हमारा ए है। ज़ीरो ए पे क्या करना है पूछो इससे, अब टेबल बताएगा। टेबल कह रहा है ज़ीरो ए पे शिफ्ट करना है टू पे, तो किसको शिफ्ट करना है, इस सिंबल को उठा के स्टैक में शिफ्ट कर लो। तो ये सिंबल आ गया हमारा स्टैक में, और टू पे शिफ्ट करना तो अगला स्टेट हमारा आ गया टू। तो यहाँ पर स्टैक में आप देखोगे ना रन टाइम पे तो स्टेट्स भी लिखते हैं हम, कौन से स्टेट पे चल रहा है और कौन सा सिंबल है वो भी लिखते हैं। तो स्टेट आ गया टू और सिंबल को कर लिया शिफ्ट। अब देखो स्टेट है टू और सिंबल है ए। जब सेकंड स्टेट पे आप हैं, क्लोजर नंबर टू पे आप हैं और सिंबल है ए, तो क्या करना है, closure number two symbol A पे क्या करना है, शिफ्ट करना है दोबारा टू पे। तो यानी कि अभी भी हैंडल नहीं मिला, फिर से इस ए को देखिए यहाँ पर शिफ्ट किया और नया स्टेट अगेन हमारा टू आ गया। तो दो ए हमारे ऑलरेडी स्टैक में जा चुके हैं। नाउ यू सी अगला स्टेट हमारा टू आ गया। अब टू ए पर क्या करना है, फिलहाल मैं यहाँ पे हूँ, टू ए पे क्या करना है फिर पूछो इससे, ओ माई गॉड, टू ए पे दोबारा शिफ्ट करना, तो ए मानो शिफ्ट होते जा रहे हैं, तो यानी कि ये वाला जो ए है ये भी इधर आ गया और नया स्टेट फिर से हमारा टू आ गया। अब देखिए टू बी पर क्या करना है, टू बी पर सर टू बी पे भी शिफ्ट करना है, बट इस बार शिफ्ट थ्री करना है। तो ये बी शिफ्ट हो गया स्टैक के अंदर, बट इस बार आपका अगला स्टेट आया three. And now you can understand shift reduce parser, जब तक हैंडल नहीं मिलता तब तक टेप से लेते और सिंबल स्टैक में शिफ्ट करते जाते, शिफ्ट करते जाते, वही हम कर रहे हैं। इस बार वन टू वन मैच नहीं करते, शिफ्ट करते हैं। अब स्टेट थ्री पे डॉलर अगर मिले तो क्या करना है, पढ़ना जरा सर। स्टेट थ्री पे अगर डॉलर मिले, लुक एट दिस, रिड्यूस करना है, reduce rule two. Rule two हमारा क्या था, कैपिटल ए टू बी। अब क्योंकि यहाँ पर आपने सिर्फ सिंबल नहीं शिफ्ट किए थे, साथ में स्टेट भी शिफ्ट किए, तो रूल क्या है, लॉजिक क्या है, जो भी हैंडल का लेंथ है उससे डबल पॉप करिए। तो हमें A tends to capital B, A tends to small B, ये रूल रिड्यूस करना है। तो यहाँ पे लेंथ है वन, दो पॉप करिए। तो किस किस को पॉप करेंगे सर, थ्री को पॉप करेंगे और बी को पॉप करेंगे, और ये रूल रिड्यूस हो जाएगा कैपिटल ए में। सो ये दोनों बाहर गए and there you see capital A हमारा अंदर आ गया, दिस कैपिटल ए। अब जरा नया स्टेट देखिए, इससे पहले क्या लिखा हुआ है, टू, टू ए पर क्या लिखा है सर, टू ए पे लिखा है फोर, तो ये लीजिए हमारा नया एंट्री आ गया फोर। ऑब्जर्व कर पा रहे कैसे कर रहे हैं वन बाय वन। अब फिर से चेक करिए, ए फोर पे क्या लिखा हुआ है, A four A four A four, Four closure, I am sorry not A four, अभी हमने शिफ्ट कर लिया ना, अच्छा ए फोर नहीं, फोर यहाँ पे, यहाँ तो अभी भी हम डॉलर पे अटके हुए हैं। फोर डॉलर पे क्या लिखा है, तो फोर डॉलर पे जाएंगे तो लिखा है रूल नंबर वन रिड्यूस करना है। तो look at this, rule number one small A capital A. अब क्योंकि इसका लेंथ टू है, कितना पॉप होगा, चार पॉप होगा। ध्यान से देखिए चार पॉप होगा। तो कौन कौन बाहर जाएगा मुझे बताइए। यहाँ पे हम थे ना फोर पे, एक दो, ये थोड़ा पहले लिखा है तो हौच पौच हो गया, दो, ये तो पहले जा चुका है, तीन और चार। रिड्यूस किस में होना है, ए में। तो मैंने दोबारा से एंट्री करूंगा कैपिटल ए की, और उससे पहले अब कौन सा स्टेट लिखा है, टू। टू ए पर क्या लिखा है सर, टू ए पर लिखा है एस फोर। हम यहाँ सॉरी देखिए मुझे शिफ्ट नहीं लिखना चाहिए, सिर्फ वन और फोर लिखना चाहिए, लिखा है एस फोर, तो देयर you see four, फिर से फोर आ गया। अब फिर वही कहानी, फोर और डॉलर पे, फोर और डॉलर पे फिर से लिखा है रूल वन रिड्यूस, तो फिर से चार सिंबल जाएंगे। तो कौन कौन जाएगा बताइए अगेन, एक, ध्यान से देखिएगा, दो, फिर पीछे आते जाइए, तीन और चार, है ना। और एंट्री आप कराएंगे ए की। फिर से देखिए ए टू पर क्या लिखा है, सो टू ए पर लिखा है शिफ्ट टू फोर, तो एक अगला फोर आपके पास आ गया। अभी भी शायद, और ये आप देख रहे हैं धीरे धीरे ट्री भी बनता जा रहा होगा। हम बी को ए में, ए बी को ए में, फिर ए बी को इस स्मॉल ए कैपिटल ए को ए में रिड्यूस कर चुके हैं। अगेन आपके पास फोर है, यहाँ डॉलर है, तो फोर डॉलर पे आप चेक करेंगे, फिर से रूल वन लिखा हुआ है, फिर से रिड्यूस होगा, <laughs> तो फिर से कोशिश करिए, एक दो तीन चार, और रिड्यूस हुआ है ए में, तो यहाँ देखिए कैपिटल ए मैंने एंट्री करा दी, कैपिटल ए, और जीरो ए पर क्या लिखा हुआ है सर, जीरो ए पर लिखा है शिफ्ट टू वन, तो यहाँ देखिए इस बार एंट्री आई है वन की, yes. And finally one dollar, one dollar पे क्या लिखा है, एक्सेप्ट, तो ये होगी हमारी स्ट्रिंग एक्सेप्ट। ये एग्जैक्ट तरीका है, आप वीडियो पॉज कर करके दो तीन बार रिवाइंड करके देखना अगर कहीं भी कंफ्यूजन हो। ये तरीका है जैसे हम बॉटम अप पार्सिंग करते हैं। तो ये क्लोजर कैसे काम आता है, इस क्लोजर से टेबल कैसे बना, टेबल की एंट्रीज मैच करके स्टैक का एग्जैक्ट यूज़ यहाँ पर हमने कैसे किया, आई थिंक वो एक एक बात आपको समझ आई होगी। तो नाउ जो हम थ्योरी पार्ट कवर कर रहे थे, फिर आपको आगे लेके चलता हूँ। अब एल आर के पार्सर कैसे बनाते हैं स्टेप बाय स्टेप देखिए, हम बना चुके हैं तो आसान है। अब L stands for left to right scan हमें पता है, R stands for reverse of right most derivation वो भी हम जानते हैं, K is the number of look ahead symbol, वो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमको है। अब करना क्या है, स्टेप नंबर वन, सबसे पहले हम ऑग्यूमेंटेड ग्रामर बनाते हैं। ऑग्यूमेंटेड ग्रामर क्या है, जो मैंने आपको बताया था, सारे जो प्रोडक्शंस हैं ग्रामर के वो एज इट इज रहते हैं। हम क्या करते हैं, हम एक नया प्रोडक्शन ऐड करते हैं सर। उस प्रोडक्शन में क्या करना है, फॉर एग्जांपल अगर प्रीवियस स्टार्ट सिंबल है एस, तो हम एक नया प्रोडक्शन लेते हैं एस डैश से, और ग्रामर का जो ऑलरेडी स्टार्ट सिंबल है हम उसको जनरेट करते हैं। इसको बोलते हैं ऑग्यूमेंटेड ग्रामर। इसका एक बेसिक रीजन क्या आपको समझाता हूँ। जैसे देखो, हमने ग्रामर जो यूज़ की, शायद ये ग्रामर यूज़ की थी, है ना। अब हमारे पास एक स्ट्रिंग है, लॉजिक क्या है, जब हम इसको कन्वर्ट करते आएंगे आएंगे आएंगे, बाद में हमें स्टार्ट सिंबल मिलेगा और इस ग्रामर का स्टार्ट सिंबल है ए। जैसे ही टेक्निकली हमें कैपिटल ए मिले, मुझे बताओ हमें आगे बढ़ना चाहिए कि रुक रुक जाना चाहिए? हमें रुक जाना चाहिए ना, कैपिटल ए मिला। बट देखो इस ग्रामर में प्रॉब्लम क्या है कि जो ग्रामर का स्टार्ट सिंबल है उसका प्रोडक्शन के राइट हैंड साइड पे भी अकरेंस है। बोलो है कि नहीं? है सर। तो कंफ्यूजन क्या हो सकता है कि बॉटम अप पार्सिंग करते हुए आप आ रहे, कहीं पर भी आपको ए मिले, it can be misunderstood कि जैसे पार्सिंग कंप्लीट हो गई, लेकिन पार्सिंग तो भी बची हुई है। लेकिन अगर मैं एक नया स्टार्ट सिंबल लगा दूं ग्रामर में तो सर ए आ सकता है, ए डैश तो कहीं नहीं आएगा क्योंकि वो तो ग्रामर का पार्ट है ही नहीं। तो मेरे को बड़ी क्लैरिटी रहेगी कि मेरे को पार्सिंग जब तक कंटिन्यू करते रहना है जब तक बाद में मुझे वो स्मार्ट जो पहला सिंबल है वो मुझे ना मिल जाए। That is idea. But इसको हम जनरलाइज रखेंगे, ऐसा नहीं किसी ग्रामर में लगाएंगे किसी में नहीं लगाएंगे। तो ऑग्यूमेंटेड ग्रामर क्या है वो आप समझ गए। जब हम एक नया स्पेशल प्रोडक्शन ऐड करें ग्रामर में जिसमें ग्रामर का स्टार्ट सिंबल जनरेट करें, that is known as augmented grammar. Point number two, क्यों लगा रहे हैं ये भी आपको समझ आ गया। क्यों लगा रहे हैं सर? सो that कि हमें बॉटम अप पार्सिंग करते हुए कंफ्यूजन ना हो, है ना, एज सिंपल एज that. आगे बढ़िए। अभी क्योंकि ये तीन चार तरह के हमारे पास पार्सर है, जो भी हमने केस स्टडी किया वो एल आर जीरो था। कौन सा था? L R zero. अब ये जो डॉट की पोजीशन समय के साथ चेंज हुई, इनको बोलते हैं Compiler आइटम्स, या फिलहाल मैं एल आर जीरो के लिए बना रहा था एल आर जीरो आइटम, कल को एस एल आर के लिए बनाऊंगा तो S L R one item, L L R के लिए बनाऊंगा तो L L R one item, like this. और करना कुछ नहीं है, जैसे आपने देखा प्रोडक्शन में जब डॉट आता है और विद टाइम डॉट अपनी पोजीशन चेंज करता है तो इनको हम Compiler आइटम्स या एल आर आइटम्स बोलते हैं, है ना। और आप देख रहे हैं यहाँ से स्टार्ट हुआ, आगे बढ़ता जा रहा है। जब डॉट एकदम राइट में पहुंचता है तो हम बोलते हैं फाइनल आइटम मिल गया, रिड्यूस आइटम मिल गया या कंप्लीटेड आइटम मिल गया। ये कहानी है, तो उसमें भी कंफ्यूज मत होइएगा, गेम टर्मिनोलॉजी का है। बहुत सारे क्लोजर्स हमें मिले थे, है ना, क्लोजर वन, क्लोजर टू। जब सारे क्लोजर्स को एक साथ स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं कैनोनिकल कलेक्शन। टर्मिनोलॉजी पढ़ा रहा हूँ आपको, ऐसा कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है, पर कहीं एग्जाम में लिखा मिले, कोई बुक में लिखा मिले टर्म कैनोनिकल कलेक्शन, अब आप कंफ्यूज हो गए सर हम तो जानते नहीं है क्या है। भाई वही बात है, कोई नई बात नहीं है। तो जितने भी आइटम्स लिखे मिलते हैं एक सेट में उसको हम क्या बोलते हैं, कैनोनिकल कलेक्शन, है ना। तो ये मत भूलिएगा। Then ये दो फंक्शन आपको समझाता हूँ, गो टू और क्लोजर क्या है। कर हम सब चुके हैं, बस बैकग्राउंड में लेके चल रहा हूँ, देखने में आपको टफ लगेगा। तो आपने एक बात नोटिस की कि अगर कहीं पर भी हमने प्रोडक्शन में ऐसा किया था ना, कोई भी प्रोडक्शन में लिखता हूँ, अगर मान लीजिए डॉट के बाद कोई नॉन टर्मिनल है तो बताओ हमने क्या किया था किसी भी क्लोजर में, सर उस नॉन टर्मिनल से स्टार्ट होने वाले सारे प्रोडक्शन भी हमने ग्रामर में ऐड किए थे, किए थे ना।
इसी को बोलते हैं क्लोज करना, क्लोजर निकालना। तो यहाँ पे यही लिखा है, suppose there is a production capital A tends to alpha dot beta B, तो इस केस में जो बीटा टू गामा अगर कोई प्रोडक्शन हमारे पास है तो क्योंकि डॉट के बाद बीटा है तो बीटा टू गामा भी आपको ऐड करना पड़ेगा, और ये तब तक करते जाएंगे जब तक डॉट के बाद नॉन टर्मिनल मिल रहा है। सो you know closure कैसे बनाते हैं और वाई हम उसको क्लोजर बोलते हैं, because this is closure function. Go to, जब एक क्लोजर से दूसरे क्लोजर में हम चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, शिफ्टिंग करते हैं, either of terminal non terminal. तो यहाँ पे यही बता रहा है, अगर किसी क्लोजर आई से एक्स सिंबल के लिए हम शिफ्ट करते हैं तो लुक एट दिस प्रोडक्शन की position, capital A tends to alpha dot X beta. अगर एक्स पे शिफ्ट करेंगे तो क्या होगा सर, कुछ नहीं होगा, डॉट की पोजीशन एक्स के लेफ्ट से एक्स के राइट में आ जाएगी, और वही यहाँ पर हुआ है, एक्स के लेफ्ट से पोजीशन आ गई एक्स के राइट में, एज सिंपल एज that. तो ये बिल्कुल परफेक्ट अंडरस्टैंडिंग है, जिस तरह से हम काम करते हैं वही सारी बातें फ्रॉम your notes perspective एक एक बात मैंने अलग से लिखी है। तो एक्शन क्या है, गो टू क्या है, एक्शन के अंदर शिफ्ट रिड्यूस दोनों होंगे, गो टू के अंदर सिर्फ शिफ्ट होगा, है ना। टेबल कैसे फिल करना है दोबारा देख लो। अगर टर्मिनल है तो आप जानते हैं टर्मिनल के लिए हम शिफ्ट लिखते हैं, और जिस भी क्लोजर में गया हो तो अगर आई से जे में गया है तो there you see ये शिफ्ट जे में हमने कर लिया। अगर नॉन टर्मिनल तो आप जानते हैं उस बार शिफ्ट नहीं लिखते, सिर्फ जे लिख देते हैं नंबर। वैसे तो टेबल भरना सिखा दिया मैंने। रिड्यूस एंट्री कैसे करते हैं, पूरा का पूरा जो हमारा एक्शन पार्ट है उसमें सारे के सारे रो में जाके डॉलर तक रिड्यूस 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 वो एंट्री कर देते हैं। तो that you also know. Yes, तो I think एक केस स्टडी हमारा परफेक्ट क्लियर हो गया। अब आगे हम कुछ और केसेस प्रैक्टिस करेंगे, और एल आर ज़ीरो ये जो भी हमने टाइप पढ़ा सबसे सिंपलेस्ट पार्सर है, तो एस एल आर वन या एल एल आर वन या सी एल आर वन क्या है जो उसकी हाई ग्रेड पार्सर है, फिर उसके ऊपर एक डिस्कशन करते हैं। यस ओके, तो चलिए सर आई थिंक एक केस और बनाना पूरा ज़रूरी है, बिकॉज जब तक you know थोड़ा सा प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना पार्सिंग पे तब तक मज़ा आएगा नहीं। एंड uh, आपके यूनिवर्सिटी सिलेबस में भले ही एक यूनिट है you know syntax analysis या parsing, but actually competitive exam में ये sixty to seventy percent of the syllabus है, whether it is GATE, NET और any other competitive exam you see. तो एक बार पूरा जल्दी से कैनोनिकल कलेक्शन बनाता हूँ। अब पहली बार से बेटर अंडरस्टैंडिंग है, थ्योरेटिकल बैकग्राउंड भी हमारे साथ है, फिर से पूरा टेबल भरेंगे, पूरी पार्सिंग कंप्लीट करेंगे। Yes okay, I go one by one. तो बताइए स्टेप नंबर वन हम क्या करते हैं sir? Step number one we start with the canonical sorry augmented production add करेंगे, है ना। तो पहला प्रोडक्शन बताइए क्या होगा सर? पहला प्रोडक्शन होगा S dash tends to dot S. अब क्योंकि एस के बाद है नॉन टर्मिनल तो उससे स्टार्ट होने वाले सारे production. So from S the you see we have डॉट डबल ए, अब डॉट के बाद ए है तो ए से स्टार्ट होने वाले production small a capital A and A tends to small b. Yes, ये हमारा पूरा का पूरा क्लोजर बन गया फर्स्ट वाला, which is like I naught. अब धीरे धीरे काम करना आगे कंटिन्यू करेंगे। डॉट के बाद है एस, है ना, तो S dash tends to S dot. क्या डॉट के बाद नॉन टर्मिनल है? जी नहीं। क्या किसी और प्रोडक्शन में डॉट के बाद एस लिखा हुआ है? नहीं। आगे बढ़िए, अगला प्रोडक्शन में there you see you have a capital A, तो कैसे लिखूंगा? S tends to capital A dot capital A, एक पोजीशन राइट में आएगा। अभी क्योंकि डॉट के बाद नॉन टर्मिनल है तो फिर से उससे, उससे स्टार्ट होने वाला production, so A tends to small a capital A and A tends to dot B. Now this is one idea and now you see it becomes a closure I two. ठीक है, वन बाय वन कर रहे हैं सर। यहाँ बताइए, अब यहाँ पे किसके लिए लिखूंगा? स्मॉल ए के लिए, तो बताओ क्या बनेगा? So A tends to small a dot capital A. अब यहाँ देखिए फिर वही वाला केस है, क्या डॉट के बाद नॉन टर्मिनल है? हाँ है, तो फिर वही कहानी, उससे स्टार्ट होने वाले सारे production. So there you see A tends to dot small a capital A and A tends to dot B, और ये भाई साहब हमारे कौन बन गए? ये बन गए क्लोजर आई थ्री। आगे बढ़ूँ, last one is small b, so small b के लिए लिखूंगा, so S tends to B dot, that will be all, और ये बन गया क्लोजर आई फोर। अब देखिए क्या आई नोट के सारे प्रोडक्शन हमने पार्स कर लिए? Yes I hope so. I one is already done, तो अगला नंबर है इधर कैपिटल ए का, ठीक है ना। So I start with capital A, so there you see S tends to A A dot. अब डॉट आ गया हमारा एक्सट्रीम राइट में और कहीं पे कुछ है नहीं, so this is like A five, यहाँ पे आ गया A five, I, I five, I am sorry. यहाँ पर आई थिंक अब इतनी बात आपको समझ आ रही है, अगर मैं स्मॉल ए के लिए पार्स करूँगा तो this will go here, so this is like, I am sorry, small a लिख देता हूँ बस। स्मॉल ए के लिए आप किस पे आ जाएंगे सर? I थ्री पे आ जाएंगे। यहाँ पे I three लिखने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगर स्मॉल बी करूँगा तो, तो आई थिंक आप फॉलो कर पा रहे होंगे, पूरा नहीं लिखता यहीं लिख देता हूँ। अगर स्मॉल बी करेंगे then you will go to I four, तो इसकी कहानी कंप्लीट हो गई। सिमिलरली ये कैपिटल ए के लिए ज़रूर आप पार्स करिए, so for capital A you see A tends to A A dot, और ये प्रोडक्शन आई थिंक पहली बार पार्स हुआ है, तो A four A five and they you see now this will be I six, ये हो जाएगा आई सिक्स, ठीक है। और यहाँ पर आई थिंक फिर वही कहानी है, स्मॉल ए के लिए करेंगे that will be a self loop, और बी के लिए करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे आई फोर पे। I three is done and now I think even I four is done, I five is done, I six is also done. तो आई थिंक जितने पॉसिबल कॉम्बिनेशन है देखिए बहुत ध्यान से बहुत प्यार से एक एक करके कंप्लीट कर लिया। आई होप वो मैं बोल रहा हूँ ना, जितने केस प्रैक्टिस करेंगे उतना क्लैरिटी आपको मिलेगा। फिर से पूरा टेबल भरते हैं, तो बताइए क्या लर्निंग है हमारी। स्टेप नंबर वन, जितने भी क्लोजर्स मिले हैं हर एक के लिए will have a separate row. तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ आई नॉट से आई सिक्स तक, तो टोटल सेवन डिफरेंट क्लोजर्स हमारे पास है। So let me write it down, I naught and then I one and then I two, I three, I four, I five and then I six. Follow कर पा रहे हैं? फिर आगे देखिए, नेक्स्ट इज एक्शन। अभी एक्शन में कौन कौन आएगा? दो ही टर्मिनल हमारे पास आई थिंक है यहाँ पे, ए और बी, और आप जानते हैं आखिरी कॉलम तो डॉलर का रिजर्व्ड है। What are the non non terminals we have? तो यहाँ पर we have two non terminals है ना। So let me write capital S and capital A. Very good. अब प्रोडक्शन भरना चालू करिए सर। सो, पहले टर्मिनल्स की शिफ्टिंग देख लें। आई नॉट में स्मॉल ए के लिए शिफ्ट किया है आई थ्री पे, तो आप देखते हैं यहाँ पे शिफ्ट लिखते हैं, shift to three. Small B के लिए शिफ्ट किया है फोर पे, so let me write shift to four. Dollar के लिए कुछ नहीं। आई वन पे no terminal shifting, I two पे है बट आई थिंक सेम है। ए के लिए एस थ्री और बी के लिए फोर, तो आई टू की बात कर रहा हूँ ना, yes. So let me write same thing, S three and S four. I three पे है but again the you see same है, बिकॉज ए पे सेल्फ लूप और बी पे फिर इधर वापस जा रहे हैं, तो फिर से मुझे सेम लिखने दीजिए, like S three and S four. I four पे कोई टर्मिनल शिफ्टिंग नहीं है, आई फाइव पे नहीं है, आई सिक्स पे नहीं है। तो as far as terminals is concern हो गया हमारा काम। नाउ नॉन टर्मिनल शुरू करते हैं, और आप जानते हैं नॉन टर्मिनल्स किधर हम लिखते हैं, गो टू वाले सेक्शन में। Yes, so I naught on capital S, on capital S I go to one, on capital A I go to two. I naught is done. I one पे कोई शिफ्टिंग नहीं है नॉन टर्मिनल्स के लिए, आई टू पे है, आई टू पे कैपिटल ए पे, आई टू में कैपिटल ए पे आप जा रहे हैं फाइव पे, एस के लिए कोई शिफ्टिंग नहीं है। आई थ्री में कैपिटल ए पे आप जा रहे हैं सिक्स में, आई थ्री में कैपिटल ए पे you are going to six, great. I four में कोई नहीं है शिफ्टिंग, आई फाइव में नहीं है, आई सिक्स में नहीं है, है ना। That will be all. So non terminal shifting भी कर लिया। आखिरी काम हम क्या करते हैं आपको याद है ना, जितने भी प्रोडक्शंस हैं उन सबको नंबर अलोकेट करते हैं and then one by one उनको फिल करते हैं। तो करूँ number sir, let me say rule number one, rule number two and rule number three. बताइए रूल नंबर वन पहली बार, और टू बी प्रिसाइज यहाँ पे तो एक बार कहाँ रिड्यूस हुआ है? Rule number one there you see it is reduce in closure number I five, है ना। तो क्या करने का है, पूरे एक्शन पार्ट में जाना है, rule number one, rule number one, rule number one, ऐसा करके आप लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट देखिए, आ, अगला रूल हमारा कौन सा, रूल नंबर टू। बताओ रूल नंबर टू कौन से क्लोजर में आया है? So rule number two, there you see rule number two, closure number six, rule number two, rule number two, rule number two. And which rule number three, single B I four में हुआ है।
So rule number three, rule number three, rule number three. Augmented production का आप गेम जानते हो, अभी भी मैं एल आर ज़ीरो के हिसाब से ही बना रहा हूँ, है ना। तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, तो वहाँ पर गेम क्या है कि जहाँ भी स्पेशल प्रोडक्शन रिड्यूस हुआ है which is in I one, तो वहाँ पे जाएंगे, बट सब में नहीं, सिर्फ डॉलर में जाके हम लिखते हैं एक्सेप्ट। तो ये देखिए एक और ग्रामर के लिए हमने एल आर ज़ीरो टाइप का पूरा कैनोनिकल कलेक्शन टेबल बना के कंप्लीट कर दिया, विच इज़ लाइक जिसके सबसे ज़्यादा चांसेस है कि वो सेमेस्टर में आपसे पूछा जाए, और कहीं कोई क्लैश होता हुआ नज़र नहीं आया तो उसका मतलब ये ग्रामर एल आर ज़ीरो ग्रामर है, है ना, एज सिंपल एज दैट। अब रही बात एक स्ट्रिंग पार्स करके दिखाने की, ताकि आपको अप्रोच याद रहे, तो I think, A B A B valid string होगी क्या? A B A B, I think so. तो एक सैम्पल स्ट्रिंग ले लेता हूँ, बाद में आपको ट्री बना के भी दिखाऊंगा। A B A B dollar, और नहीं भी हुई तो चलो एटलीस्ट पता लगेगा कि इनवैलिड है। तो क्या किया था लास्ट टाइम भी, वो अप्रोच फॉलो करेंगे। So I have a stack, आमतौर पे वर्टिकल बनाया जाता है या हॉरिजॉन्टल ले लेता हूँ, जगह कम है, and I will start with zero. तो यहाँ पर डॉलर नहीं पुश करते सर, ज़ीरो पुश करते हैं। On a state zero, on input symbol A, क्या करने का सर, ज़ीरो पर ए आएगा तो शिफ्ट करना है और जाना है क्लोजर नंबर थ्री पे। शिफ्ट करना माने इस ए को उठाया, स्टैक के अंदर शिफ्ट कर लिया और हमारा स्टेट हो गया three. Now on a state three B पे क्या करना है, ऑन अ स्टेट थ्री बी पर भी शिफ्ट करना है, देयर यू सी. तो ये लीजिए सर, इस बी को भी पिक किया, ये आया हमारा स्टैक के अंदर और हम पहुंच गए स्टेट नंबर फोर पे। फोर पे ए आए तो क्या करना है, ओ माय गॉड, तो देयर यू सी पहली बार रिड्यूस आ गया। फोर पे अगर ए आए तो रूल नंबर थ्री रिड्यूस होगा। रूल नंबर थ्री क्या लिखा हुआ है, A tends to small B. Idea हमने समझा था, यहाँ पर जो हैंडल है right hand side of the production उसका लेंथ वन है, तो दो पॉप होने, डबल पॉप होता है, एक दो। और ये स्मॉल बी किस में रिड्यूस हुआ है, कैपिटल ए में। स्मॉल थ्री ए पे क्या लिखा हुआ है, थ्री ए पर लिखा हुआ है सिक्स, तो हमारी अगली स्टेट हो गई सिक्स। दोबारा से रिवाइंड करके देख लिया, कोई कंफ्यूजन है तो पूरी प्रोसेस कैसे चल रही है। और साथ साथ इधर जगह कम है, क्या करूँ, इधर आपको दिखा देता हूँ। ए बी ए बी ये स्ट्रिंग है ना, तो मेरे को जो समझ आया दूसरे नंबर का भी reverse of right most derivation का मतलब भी तो समझ आए, तो शायद इस बी को ए में कन्वर्ट कर लिया गया है। Yes, now you, you are on state six and there is a symbol A. Six पर अगर ए आए तो क्या करना है, रूल टू रिड्यूस करना है। What is rule two? You see capital A to small A capital A. इस बार इस रूल का लेंथ कितना है, दो, तो स्टैक से पॉप कितने होंगे, चार, है ना, गिन के करो। देयर यू सी एक दो तीन, चार, चार बार हमने पॉप किया, इसको रिप्लेस किया किससे, नोटिस करिए कैपिटल ए से। और जीरो कैपिटल ए पे कौन सा स्टेट लिखा है सर, जीरो कैपिटल ए पे लिखा है टू। अब ये हो गया हमारा नया स्टेट। और जो मैं ट्री आपको बना रहा हूँ, मेरे को जो समझा, स्मॉल ए कैपिटल ए को रिड्यूस कर दिया है नए कैपिटल ए में, तो ये first half of the tree kind of हमारा बन के तैयार हो गया। अब आगे बढ़िए, टू स्मॉल ए पे क्या लिखा है, टू स्मॉल ए पे दोबारा शिफ्टिंग चालू हो गई है, तो there you see ये ए गया अंदर and you are on state three. On state three B पर क्या लिखा है, ऑन स्टेट थ्री बी पर लिखा है शिफ्ट टू फोर, तो यानी कि अगेन ये बी हम लेंगे, इसको शिफ्ट करेंगे and we are on state four. Now four dollar पे क्या लिखा हुआ है सर, फोर डॉलर पे लिखा है reduce, rule number three. So again game चालू हो गया। इस बार इस रूल का लेंथ है one, right hand side of the production का हैंडल का, तो दो पॉप करूंगा, एक दो, बी रिड्यूस हुआ है कैपिटल ए में। थ्री ए पे क्या लिखा है, थ्री ए पे लिखा है, थ्री ए पे लिखा है सिक्स, तो this is my new state. Now six dollar पे क्या लिखा है, six dollar, look at this, six dollar पे लिखा है आर टू। तो रूल क्या है, स्मॉल ए कैपिटल ए, चार लेंथ, एक दो तीन चार, यस। और ये रिड्यूस हुआ I think दोबारा कैपिटल ए में, तो उसको अंदर रखिए। और आखिरी स्टेट था टू, टू ए पे क्या लिखा है sir, two A two A two A पे लिखा है फाइव, तो ये देखिए फाइव आ जाएगा अंदर। कोई प्रॉब्लम है नहीं। फिर आगे बढ़िए, और अगर आप फॉलो कर पा रहे हैं तो I think अभी तक क्या हो चुका है, आ, ये भी हमने रिड्यूस कर लिया ना, यस, तो ये बी ए बन चुका है एंड I think ये दोनों मिलकर फर्दर ए बन चुके हैं, yes. Now look at this, five dollar पे क्या लिखा है, फाइव डॉलर पे फाइनल लिखा है rule number one. Rule number one का ही सर लेना देना था, अभी तक रिड्यूस हुआ नहीं। लेंथ है दो, सो चार पॉप होगा, एक दो तीन चार, और चार पॉप होगा। रिड्यूस हुआ है किस में, कैपिटल एस में। एंड जीरो एस पे क्या लिखा है सर, जीरो एस पे लिखा है you go to state number one. और आप चाहो तो यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ये एस से काइंड ऑफ दोनों बन गया। और वन डॉलर पे क्या लिखा है, वन डॉलर पे लिखा है एक्सेप्ट, कहानी खत्म पैसा हजम। सो, अब कुछ भी हो या ना हो सर, इतने सारे केस कर लिए हैं ना कि I don't want कि मेरा कोई स्टूडेंट अभी एग्जाम में जाके कंफ्यूज हो या बोले कि मेरे को एग्जैक्ट पार्सिंग नहीं समझ आ रहा। Yes, so L R zero की पूरी कहानी, पूरा लॉजिक क्लियर है। एक सैंपल मैंने पहले से बना के भी रखा था सो that कोई कंफ्यूजन ना हो। अब देखो, पहली बार आपको बॉटम अप पार्सिंग की पूरी कहानी दिखाता हूँ। नोटिस करिए एल आर जीरो सर सबसे अंदर है, है ना, तो इसके बाहर जो पार्सर हैं वो इसके ज़्यादा पावरफुल हैं। इसका मतलब कि एल आर जीरो सारे काम कर सकता है? नहीं, उसके बाहर एस एल आर वन है, then L A L R one, then L R one, वो कहानी आगे बढ़ेगी। तो अब हम क्या कर सकते हैं, एक और ग्रामर ट्राई करेंगे। अब हर बार मैं टेबल नहीं फिल करके दिखा रहा, बस आपको एक शॉर्टकट लॉजिक से समझा दूंगा क्या प्रॉब्लम है। और बल्कि ये पहला केस है तो यहाँ पे चलो एक टेबल फिल करके भी दिखाऊंगा। तो दोबारा से पूरा प्रोसेस रिपीट करते हैं और अब हम स्टेप वन एक, एक लेवल आगे बढ़ रहे हैं, एक नया पार्सर अटेम्प्ट करेंगे जिसका नाम है S L R one. What is S L R one? That is simple L R parser. इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है, सिंपल। और कैसे सिंपल, क्या कहानी नोटिस करिए। तो ग्रामर पे तो काम करना वो आपको आता है, है ना, कैसे प्रोडक्शंस बनाने, कैसे आगे बढ़ना, नोटिस करिए, मेरे साथ चलिए। लुक एट दिस, पहला प्रोडक्शन वाइट कलर ही ले लेता है ना, ज़्यादा सूट करता है। So let me start, E dash tends to dot E, augmented production, dot के बाद ई लिखा हुआ है तो ई से स्टार्ट होने वाले सारे production. So E tends to dot T plus E, E tends to dot T, dot के बाद टी है तो टी के production, T tends to I D. कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं, बिल्कुल आई थिंक परफेक्ट तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है सर, तो now this is like closure number I naught. आगे बढ़ता हूँ, अगला नंबर होगा कैपिटल ई के लिए। So there you see E dash tends to E dot. क्या कोई और प्रोडक्शन है डॉट के बाद ई लिखा हो यहाँ पे? जी नहीं। सो ये हमारा स्पेशल ऑगमेंटेड प्रोडक्शन रिड्यूस हो गया क्लोजर नंबर I one में। नाउ यू सी, इस बार आपको मज़ा आएगा बिकॉज इस बार देखिए कहानी क्या है, डॉट के बाद लिखा है कैपिटल टी, है ना। अभी कैपिटल टी में पहली बार आप देख रहे हैं दो ऐसे प्रोडक्शन है जहां डॉट के बाद कैपिटल टी लिखा है, तो क्या काइंड ऑफ दोनों यहाँ पर शिफ्ट करेंगे? करेंगे तो, तो ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ता हूँ इसी लॉजिक के साथ। तो यहाँ पर look at this, E tends to T dot plus E, एक बात, और E tends to T dot, दो रूल आ गए। वहाँ भी चेक कर लेते हैं क्लोजर, क्या डॉट के बाद नॉन टर्मिनल तो नहीं है? नहीं सर अभी नहीं है, तो वेरी गुड, ये बात यहीं पे रखते हैं। और ये हमारा हो गया closure number I two. Finally there you see, there you have I D, so T tends to I D dot, और ये हमारा हो गया क्लोजर आई थ्री। कुछ बचा तो नहीं? नहीं बचा है sir. I one is already done, अगला नंबर आई टू का है, तो किसके लिए करेंगे? प्लस के लिए। क्या होगा बताइए? So E tends to T plus dot E. Notice करिए डॉट की पोजीशन प्लस के लेफ्ट से आ गई राइट में। अभी क्योंकि डॉट के बाद नॉन टर्मिनल है तो अगेन सर उससे स्टार्ट होने वाले सारे प्रोडक्शन में ऐड करूंगा and the story will go as usual. So E tends to क्या होगा बोलो? So E tends to dot T plus E, एक बात आ जाएगी। फिर दूसरा प्रोडक्शन भी E tends to dot T, अब क्योंकि डॉट के बाद टी है तो टी का प्रोडक्शन भी मैं ऐड करूंगा। कभी कभी आपको ऐसा लगेगा कि यार ये धीरे धीरे कम हो रहा है कि प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, but that will be okay with time. So ये आई फोर आ गया, ये तो ऑलरेडी रिड्यूस हो चुका है, कुछ शिफ्टिंग होगी नहीं, this is I think already done. तो यहीं पे बचा, जगह कम है, इसको ऊपर मैनेज कर दूँ। तो कैपिटल ई के लिए जब करूँगा सर So this is E tends to T plus E dot. तो ये ई हमारा नोटिस करिए एकदम लास्ट में पहुंच गया है और ये हो गया हमारा क्लोजर नंबर आई फाइव। ठीक बात है, यहाँ पे ये सिनेरियो है, बट आई थिंक आप कैपिटल टी के लिए पार्स करेंगे तो यही सिचुएशन आएगी। So on capital T this is kind of going back to closure number I two. Similarly I D के लिए पास करेंगे, so I think, uh, you go back to I three. So overall कितने क्लोजर आए सर? आई ज़ीरो से लेके आई फाइव तक ना, आई फोर तक, टोटल फाइव क्लोजर है। अब देखो आप बोलोगे सर हम बात तो कर रहे हैं एस एल आर वन की, बट अभी तक जितना भी ये पूरा क्लोजर हमने बनाया, कैनोनिकल कलेक्शन हमने बनाया, आप नोटिस कर लो, मुझे बताओ कोई भी चीज़ चेंज है क्या? नहीं, हर चीज़ एकदम सेम है, एग्जैक्टली इसी तरीके से हम बनाते हैं, देयर इज नथिंग न्यू जो हमने कोई नया काम कर लिया। अब यहाँ पर चेंज क्या आपको समझाता हूँ। टेबल फिलिंग मेथड चेंज है, कैसे चेंज है नोटिस करिए। पहले हम क्या करेंगे, एल आर जीरो के हिसाब से आगे बढ़ते हैं, क्यों वो भी आपको समझाऊंगा। तो जितने क्लोजर हैं मैं ऐसे ही चलूँ, I zero, I one, I two, I three, I four and I five. भाई कोई क्लोजर कोई घपला तो नहीं कर दिया हमने, ये क्लोजर कम क्यों है? मैंने टेबल ही ऐसे ही रैंडम बना के रखा है, एक बार चेक कर लेता हूँ। तो कैपिटल ई बिल्कुल ठीक ही किया है, टी भी ठीक किया, आई डी ठीक किया है, तो ये ऑलरेडी क्लोज्ड है, डॉट के बाद प्लस है, तो इधर हम आ गए आई फोर पे आगे नंबरिंग देख लेते हैं, I naught, I one, I two, I three, I four. अभी तो देखो सब ठीक ही लग रहा है, बाकी अब पहले से बना के तो रखा नहीं, लाइव आपके सामने कर रहा हूँ, कुछ गड़बड़ होगी तो आप संभाल लीजिएगा, बहुत कमेंट करके बदमाशी मत करिएगा। वैसे मेरे को लग रहा है कि एवरीथिंग इज ओके। ओके आगे बढ़ते हैं फिर। यस, तो भर-, भरवाइए सर, कैसे भरेंगे? तो फिर वही बात, क्या क्या है मेरे पास टर्मिनल, मेरे पास प्लस है, आईडी है, डॉलर है, एंड नॉन टर्मिनल मेरे पास आई थिंक टी है और ई है। या ई पहले लिख लेता हूँ, ई है और टी है। टर्मिनल शिफ्टिंग एज यूजुअल जैसी पहले से करते हैं करिए। तो आई नॉट में आई थिंक प्लस के लिए तो नहीं है, आई डी के लिए ज़रूर है, और आई थ्री पे गए हैं तो shift to three not a problem, I one is not a problem, I two पे डबल शिफ्टिंग हुई है, प्लस के लिए हम गए हैं फोर पे, प्लस के लिए हम गए हैं फोर पे, और यहाँ सिर्फ प्लस के लिए ही हुआ है, है ना। Okay fair enough. I three पे नहीं हुआ, आई फोर पे हुआ है, और यहाँ पे आई डी के लिए आप आई थ्री पे वापस आए हैं। आई फोर पे आई डी के लिए आपने दोबारा शिफ्ट थ्री किया है, एंड आई फाइव पे also there is no terminal shifting. Yes fair enough. अगली बात आ गई, सिर्फ बहुत लिमिटेड शिफ्टिंग हुआ है, बट क्या कर सकते हैं। अगली बात आई नॉन टर्मिनल के लिए, वो ज़्यादा हुए हैं शायद यहाँ पे। तो यहाँ देखिए आई नॉट कैपिटल ई पे आप गए हैं वन पे, और टी पे आप गए हैं टू पे। आई वन में नथिंग, आई टू में, आई टू में नथिंग, I three में भी नहीं हुआ, आई फोर में कैपिटल ई के लिए फाइव पे गए हैं, आई फोर में कैपिटल ई के लिए हम गए हैं फाइव में, ऐसा ही है, ठीक बात है। और आई फाइव में भी नहीं हुआ, ये भी हमने भर लिया। तो देखो यहाँ तक की स्टोरी तो बिल्कुल सेम है। अब तीसरा काम जो हम करते हैं वो क्या करते हैं, रिड्यूस एंट्री फिल करते हैं। और एल आर ज़ीरो में अभी तक बताओ आपको क्या बताया एल आर ज़ीरो में कि you know जो भी you you have these rule numbers like rule number one and rule number two and rule number three, और जाओ और पूरे के पूरे रो में एंट्री फिल कर दो, है ना। मैं एक बार पहले ऐसे ही कर देता हूँ, तो करिए सर। रूल नंबर थ्री कहाँ रिड्यूस हुआ है? रूल नंबर थ्री I three में रिड्यूस हुआ है। So you go and you write rule number three, rule number three, rule number three, great. Rule number two कहाँ रिड्यूस हुआ है? Rule number two I two में रिड्यूस हुआ है। एंड there you see पहली बार rule number two, this is two ना, rule number two, rule number two and rule number one हमारा special, no no in general हमारा जो मेन रूल है वो क्लोजर नंबर फाइव में हुआ है। तो let me write rule number one, rule number one, rule number, and there you see. क्या ये ग्रामर एक valid L R zero grammar है? सोच के बताओ मेरे को। नहीं है, नहीं है। And there is a clash. इसको बोलते हैं शिफ्ट रिड्यूस क्लैश। प्रॉब्लम क्या है पार्सर को, रटने वाली बात नहीं, समझने वाली बात भी समझा देता हूँ। प्रॉब्लम ये है, सोचो जैसे ही टी मिला, अब Compiler कह रहा सर मैं कंफ्यूज हो गया हूँ, क्या मैं कैपिटल टी को कैपिटल ई में रिड्यूस कर लूँ या मैं कैपिटल टी को शिफ्ट करूँ और capital T plus E plus capital T plus E plus and capital E, मैं ये हैंडल सर्च करूं और फिर कैपिटल ई में रिड्यूस करूं। ये कंफ्यूजन है Compiler को, इसीलिए वो बोल रहा है मेरे को बात समझ नहीं आ रही। तो as far as L R zero is concern, L R zero parser ये ग्रामर को काम नहीं कर सकता, इस पर पार्सिंग नहीं कर सकता। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं एस एल आर वन। तो एल आर ज़ीरो और एस एल आर वन में एक ही चेंज है, वो क्या है? तो मैं बाकी पूरा टेबल, ये जो कंस्ट्रक्शन आपने किया है ये सब कुछ एकदम सेम रहने वाला, बस एक ही पॉइंट चेंज है, वो क्या, ये जो रिड्यूस एंट्री आप करेंगे ना सर, ये पूरे एक्शन में नहीं करना, ये सिर्फ फॉलो में करना है। फॉलो भूल गए, एल एल वन में हमने अच्छे से पढ़ा था, मैंने आपको बोला बताया भी था, बिना फर्स्ट फॉलो के आगे ही कहानी नहीं चलेगी। तो ध्यान से देखिए, ये प्रोडक्शन देख लीजिए, टी टेंस टू, या पहले मैं अलग से पूछ ही लेता हूँ वरना बाद में कंफ्यूजन ना हो, तो मुझे बताइए ई और टी दो ही है ना, ई और टी, यस, दोनों का फॉलो कैलकुलेट करते हैं जरा। What is follow of E and what is follow of T. तो फॉलो ऑफ ई जो है, ई तो क्योंकि ग्रामर का हमारा you know start symbol है उसका फॉलो हमेशा डॉलर होता है। यहाँ पे अकरेंस है भी but that will loop back, तो आपको कुछ नया सीखने को नहीं मिलेगा। As far as follow of T is concern, follow of T is also follow of E, तो डॉलर आएगा, but there you see follow of T is also plus, है ना, तो प्लस भी लिख लेता हूँ। आईडी मेरे को आते कहीं नजर आ नहीं रहा है, फेयर इनफ। तो ये दो फॉलो हो गए। तो अब ये जो टी टेंड्स टू आईडी है ना, रूल नंबर थ्री, जो कि क्लोजर नंबर थ्री में रिड्यूस हुआ है, आपको सारे में नहीं लिखना सर। आप देखिए कौन सा रूल रिड्यूस है, रूल नंबर रिड्यूस है टी टू आई डी, सिर्फ टी के फॉलो में एंट्री होगी, तो एंट्री होगी डॉलर में और प्लस में। तो मैं जाऊंगा यहाँ पे लिखूंगा रिड्यूस थ्री, यहाँ पे लिखूंगा रिड्यूस थ्री, आईडी में नहीं रखूंगा। तो basically number of reduce entries कम होंगी, अगर नंबर ऑफ रिड्यूस एंट्री कम होंगी तो कॉलिजन होने के चांसेस भी कम होंगे, अगर कॉलिजन होने के चांसेस कम होंगे तो पार्सर की पावर ज़्यादा होगी। ये मैथ है इसकी। अगला case E tends to T. अब ये कहाँ रिड्यूस हुआ था? ये रिड्यूस हुआ था इधर, देखो इसी ने प्रॉब्लम किया था ना। अब आप यहाँ पे नोटिस कर लो ई का फॉलो क्या है, ई का फॉलो डॉलर है, तो इसका मतलब जो आई टू में रिड्यूस एंट्री होनी है वो डॉलर में होनी है। बताओ क्लैश बच गया कि नहीं बच गया? बच गया। पहले rule two, rule two, rule two तीनों में आया था, तीनों कॉलम में, इस बार नहीं आया। ये एडवांटेज है। Are you getting this? And now the last one is rule number one. Rule number one, there you see rule number one, I five में रिड्यूस हुआ है, बट क्योंकि you know ई से शुरू हुआ है जिसका फॉलो सिर्फ डॉलर है, तो एंट्री सिर्फ एक जगह आएगी और बाकी इधर तो आपको पता ही है I one में जाके आपको एक्सेप्ट लिखना है। So I think S L R one में क्या चेंज है और किस तरह से उसको टैकल करना है, I hope इसमें किसी को कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा और बहुत शानदार तरह से आप पूरी प्रोसेस हैंडल कर पा रहे हैं। पढ़ें एक बार ज़रा। The procedure of constructing the parse table is similar to L R zero, so there is no change, but there is a restriction in the reducing entry. जो हमारी रिड्यूसिंग वाली एंट्री उनमें रेस्ट्रिक्शन है, बात हम भी मानते हैं। क्या रेस्ट्रिक्शन है बताएं तो जरा। सो, ये कह रहा है whenever there is a final item then place the reduced entry under the follow symbol of the left hand side of the symbol. तो अल्फा टू बीटा अगर आपने रिड्यूस किया है फॉर एग्जाम्पल, सब जगह एंट्री नहीं करेंगे सर, सिर्फ फॉलो ऑफ अल्फा में करिए एंट्री। ये गेम है। आगे पढ़ता हूँ। If S L R one parser table is free from multiple entries then the grammar is S L R one. तो ये जो एग्जाम्पल अभी आपने देखा लास्ट स्लाइड में, look at this, this grammar is an example जो कि ऐसी ग्रामर है जो एल आर जीरो नहीं है बट एस एल आर वन है, एंड दिस ऑल्सो प्रूव्स कि power of S L R one is greater than the than that of L R zero. Yes, every L R zero is S L R one but every S L R is not need not to be L R zero. ये तो वही बेसिक बात है। मान लीजिए this is Delhi and this is India, isn't it? तो जो दिल्ली में है वो इंडिया में भी है, जो इंडिया में है वो दिल्ली में हो, ऑब्वियसली ये ज़रूरी नहीं है। And the last one, S L R one is more powerful than of L R zero. बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ तक की बात खत्म हो गई।
अब अगला नंबर है सर सी एल आर वन का। ये तो बहुत शानदार है, इसमें आपके साथ बात करूँगा। पहले एक बात समझा देता हूँ। पावर के हिसाब से देखें तो पावर ऐसे चलता है, सबसे पहले एल आर ज़ीरो, फिर उससे ज़्यादा पावरफुल है एस एल आर वन, फिर उससे ज़्यादा पावरफुल है L A L R one, और फिर सबसे ज़्यादा पावरफुल है सी एल आर वन। ये है अप्रोच। बट आप नोटिस करिए कि मैं डायरेक्ट किधर जा रहा हूँ सी एल आर वन पे। कायदे से पहले मेरे को किसकी बात करनी चाहिए, एल एल आर वन की। मैं क्यों नहीं कर रहा? So the idea is sir कि दिस नो मेथड कि मैं L A L R one direct बना सकूँ। डायरेक्ट बनाने का तरीका नहीं होता, तो क्या करना पड़ता है सोचिए। तो पहले हम बनाते हैं सी एल आर वन और फिर सी एल आर वन को मिनिमाइज करते हैं, रिड्यूस करते हैं to convert it back into L L R one, है ना। तो L L R one direct पढ़ नहीं सकते, इसलिए जो सबसे हाईएस्ट पावरफुल पार्सर है। एक और बात यहाँ ऐड कर देता हूँ, ज़्यादातर टॉपिक्स ऐसे होते हैं पता है कि जो हम आपको पढ़ा रहे होते हैं ना और जो इंडस्ट्री में हो रहा होता है वो बिल्कुल अलग होता है, but this topic is an exception. तो आज भी C, C plus plus, Java, Python, जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आप यूज़ कर रहे हैं उनके जो पार्सर हैं क्या वो बिल्कुल इसी तरह से काम करते हैं सेम मैथ पे? जी हाँ, इसमें कुछ नहीं बदला है। सो दैट्स क्वाइट फन कि आप जो सबसे अपडेटेड इंडस्ट्री अपडेट है वही आप यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं। यस, तो चलिए अभी अप्रोच पढ़ते हैं और समझते हैं सी एल आर वन को। It is the most powerful parser और मैं सीधे बनाना चालू करता हूँ, गेम समझिएगा। तो यहाँ पे सिर्फ टेबल फिलिंग मेथड डिफरेंट नहीं है, बल्कि to be very honest C L R one में ना टेबल फिल करना आसान है। यहाँ पर गेम क्या है, ये जो कैनोनिकल कलेक्शन बनता है ना, इसमें पूरा कंफ्यूजन है। और फैक्ट ये है कम से कम दो तीन चार केस तो आपको पहले बना के देखने पड़ेंगे अगर आपकी एक्सपेक्टेशन है कि एग्जाम में इस पर क्वेश्चन और आप सही से बना के आओ। यस, तो मैं बड़ा स्टैंडर्ड केस लेके चल रहा हूँ, एक एक करके फॉलो करता हूँ। आई होप एक एक बात आपको क्लियर होगी। Look at this now, step one same है। तो मैं क्या कर रहा हूँ सर, मैं पहले स्पेशल प्रोडक्शन ले लेता हूँ। तो let me take S dash tends to dot S, और क्योंकि डॉट के बाद एस है तो एस से स्टार्ट होने वाले सारे production, so S tends to dot C C and then C tends to dot small C capital C, अभी अलग अलग है, गौर करिएगा, and C tends to dot D. अब आप बोलोगे सर यहाँ ये इस तरह का पैटर्न तुमने पहले भी देखा है, there is nothing new in that, but है यहाँ पे कुछ नया। क्या आपको समझाता हूँ। देखो एस एल आर वन में हमने समझा था कि बाद में जो रिड्यूस एंट्री होती है वो फॉलो में होती है, और फॉलो कैसे कैलकुलेट करते हैं सर, ग्रामर से। ग्रामर हमने देखी, फॉलो कैलकुलेट कर लिया। यहाँ पर भी जो रिड्यूस एंट्री होंगी वो फॉलो में ही होंगी, बट फॉलो हम ग्रामर से कैलकुलेट नहीं करेंगे। तो आप बोलोगे ग्रामर से नहीं करेंगे तो कहाँ से करेंगे? हम रन टाइम पे हर Compiler आइटम के साथ, हर क्लोजर के साथ फॉलो कैलकुलेट करते चलेंगे। मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ नोटिस करिए। अब देखिए ये जो पहला प्रोडक्शन है, एस डैश का फॉलो क्या है, because S dash is a kind of a special symbol, तो एस डैश का फॉलो ऑब्वियसली क्या है, डॉलर है। ध्यान से ध्यान से देखिएगा आप, यहाँ देखिए आगे डॉट ओके, अब ये जो दूसरा प्रोडक्शन है ना, capital S tends to dot capital C capital C, ये यहाँ पर कैसे आया? क्योंकि डॉट के बाद ये एस है, इसकी वजह से ये आया। इस एस का फॉलो क्या है? इस एस के बाद तो कुछ लिखा नहीं है, तो जो हमने समझा आपके बाद कुछ ना लिखा हो तो आपके पेरेंट का जो फॉलो है वही आपका फॉलो है। तो इस एस का फॉलो भी इस हिसाब से हो जाता है डॉलर। तो अब इस प्रोडक्शन के आगे लिखा जाएगा डॉलर। अभी गेम और इंटरेस्टिंग होगा, नोटिस करिएगा। अब ये जो दो सी है ये यहाँ पे कैसे आए? सर ये इस वाले सी की वजह से आए। लुक एट दिस, ग्रामर में दो सी हैं, बट ये जो दोनों सी हैं ये पहले वाले सी की वजह से आए। अब अगर मैं आपसे पूछूं इस पहले वाले सी का फॉलो क्या है भला, तो इस पहले वाले सी का फॉलो है दूसरे वाले सी का फर्स्ट। बोलो हाँ या ना? पहले वाले सी का फॉलो है दूसरे वाले सी का फर्स्ट। दूसरे वाले सी का फर्स्ट क्या है? सी का फर्स्ट देख लो जाके, सी और डी। तो मजे की बात है यहाँ पर फॉलो में आएगा सी और डी, तो लेट मी राइट सी और डी। पहली बार में थोड़ा कंफ्यूजिंग लगेगा, एकदम यहाँ सरेंडर मत करिएगा और ये भी मत कोशिश करिएगा कि पहली बार में एकदम से सब कुछ समझ आ जाएगा। It will take time, but धीरे धीरे प्रोसेस करेंगे, काम करेंगे, you will have the entire understanding. So ये यहाँ तक की नोटिस करिए, कहानी हो गई कंप्लीट। और ये भाई साहब हमारे बन गए पहले closure which is like I naught. आगे बढ़ता हूँ, जो ट्रांजिशन है, जो पूरा क्लोजर सेट हम निकालते हैं वो एकदम सेम है, बस ये जो गेम है ना क्लोजर निकालने का और फॉलो साथ में कैलकुलेट करने का, इसमें कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। यस, तो आगे बढ़ते हैं और अगली चीज़ मैं किसके लिए करूँगा सर? कैपिटल एस के लिए। So S dash tends to S dot और फॉलो, जब गो टू करते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे तो कोई चेंज नहीं होगा, तो it will remain as it is. And now there you see it is like I one, no change at all. यहाँ देखिए अब क्या लिखा हुआ है, एस के बाद कैपिटल सी, तो कैपिटल सी के लिए ट्रांजिशन लिखते हैं sir, capital C. So S tends to capital C dot C, और ये तो मैं क्योंकि यहाँ से लेके आया हूँ फॉलो डॉलर है, है ना। अब नोटिस करिए क्योंकि डॉट के बाद सी लिखा हुआ है तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि सी से स्टार्ट होने वाले सारे प्रोडक्शन यानी कि स्मॉल सी कैपिटल सी और स्मॉल डी भी मैं यहाँ पे ऐड करूँ। अब नोटिस करिए ये जो दोनों प्रोडक्शन है ये पहले सी की वजह से आए कि दूसरे सी की वजह से? सर ये दूसरे सी की वजह से आए हैं। और इस सी का फॉलो क्या, इसके बाद तो कुछ लिखा नहीं है, इस सी का फॉलो है एस का फॉलो और एस का फॉलो है डॉलर, तो यहाँ पे आ जाएगा डॉलर। दे यू सी, यहाँ पर कई बार ऐसा होगा same production same compiler compiler items हैं बट उनका जो फॉलो पार्ट है सर वो अलग अलग है, है ना। That is idea, fair enough. ये बात कंप्लीट हो गई। आ, हमने कैपिटल सी के लिए कर दिया है ना, और कैपिटल सी के लिए कहानी हो गई। So now that becomes I two.
फर्दर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं स्मॉल सी के लिए। Let's find small c. तो there you see C tends to small c dot capital C. Notice करिए, और जब भी गो टू करेंगे फॉलो पार्ट हमारा हमेशा एकदम सेम रहेगा। यस, अब बताइए डॉट के बाद क्या लिखा हुआ है, कैपिटल सी, तो कैपिटल सी से स्टार्ट होने वाले दोनों प्रोडक्शन में ऐड करूंगा। So capital C tends to small c capital C, capital C tends to small d, and you see C oblique D, C oblique D, जो फॉलो है वो एज यूजुअल साथ में चलेगा, and now that becomes closure number I three. Finally I think आखिरी प्रोडक्शन पे हम आ गए, क्लोजर नंबर आई नॉट के। सो डी के लिए करता हूँ, so there you see C tends to D dot, और फॉलो जो है हमारा सी ऑब्लिक डी वो एज इट इज रहेगा, and now that becomes I four. तो यहाँ तक की हमारी पूरी कहानी एकदम perfect. So I naught is done, I one is done, I two capital C बचा हुआ है सर, तो आपकी परमिशन लेता हूँ, कैपिटल सी के लिए पास करता हूँ। So S tends to C C dot and there you see the dollar part. कोई फर्दर प्रोडक्शन इसमें ऐड होगा नहीं, दैट विल बी ऑल। तो ये हमारा बन गया, क्या बना, ये बना हमारा क्लोजर नंबर आई फाइव। परफेक्ट तरीके से कहानी हमारी आगे बढ़ रही है। यहाँ देखिए डॉट के बाद है स्मॉल सी, क्या ये केस कहीं रिपीट होगा, पहले बना के देख लेता हूँ। सो स्मॉल सी के लिए पास करता हूँ, C tends to small c dot capital C dollar, और क्योंकि डॉट के बाद सी है तो उससे स्टार्ट होने वाले सारे प्रोडक्शन, तो small c capital C and C tends to small d, और ये दोनों एज इट इज़ यहाँ पे रहने वाले, नोटिस करिए। यस, अब आप ध्यान से देखेंगे एक एक production along with the position of dot already repeat हो चुका है, बट यहाँ पे फॉलो था सी डी और यहाँ पे फॉलो है डॉलर, तो मैं इसको सेम क्लोजर फिलहाल नहीं मान सकता, तो मुझे इसे एंट्री देनी पड़ेगी and I will call it as I six. कोई दिक्कत? ठीक है सर। सिमिलरली नेक्स्ट आप देखेंगे डी, अब ये डी ऑलरेडी, uh, मैं यू नो रिड्यूस कर चुका हूँ, बट यहाँ पे फॉलो सी डी था, यहाँ पे फॉलो डॉलर है, तो ये मैं अलग से करूँगा सर। तो डी को मैं क्लोज करता हूँ and C D and there you see dollar and now that becomes closure number I seven. तो आई सिक्स के बाद आई सेवन पे हम पहुँच गए, है ना। आगे बढ़े तो आई फाइव हुआ, आई सिक्स हुआ, आई सेवन हुआ and I think I two is done. इधर अब चालू कर लेते हैं। आ, इस तरह का रूल कहीं अभी मैं रिड्यूस होते देखा नहीं हूँ, तो आगे बढ़ता हूँ कैपिटल सी के लिए। So C tends to small c capital C follow is C D and that is reduce, और यहाँ पे कोई और रूल मुझे रिड्यूस होता नजर नहीं आता, so that becomes I eight.
फेयर इनफ। यहाँ पे स्मॉल सी और ये है, ये तो मेरे को लग रहा है that will become a self loop. Notice करिए स्मॉल सी के लिए वापस आ जाएंगे क्योंकि ये फॉलो सी डी वाला ही पार्ट है, और डी के लिए आई थिंक ये दोबारा आई फोर पे चला जाएगा। तो I three is done, I four is done, I five is done, I six में एक प्रोडक्शन रहता है, ये कैपिटल सी। हालांकि small C capital C reduce हो चुका है, बट ये फॉलो सी डी वाला है, इसका फॉलो अलग है, डॉलर वाला है ना, तो जगह नहीं बची, इधर कहीं मैनेज करता हूँ। ये मैं कैपिटल सी के लिए कर रहा हूँ। Yes, so there you see capital C to small C capital C dot, and now you have a dollar, now you have a dollar and I will call it as I eight, कि मैं बाद इसको बोल देता हूँ this is like I nine, है ना। तो ये भी हमारा डन हो गया। आई सिक्स में कुछ, हाँ ओके, तो स्मॉल सी के लिए क्या करूँ, स्मॉल सी के लिए I think this will become a self loop. For small C this will become a self loop, and for small D ये नीचे आ जाएगा। ये देखिए फॉर स्मॉल डी ये नीचे आ गया, तो ये पूरी कहानी कंप्लीट हो गई। I seven, I eight and I nine finally. So overall notice करिए टोटल दस क्लोजर हमारे बने हैं, अब तक का सबसे बड़ा कैनोनिकल कलेक्शन बना है। और अभी आपको समझाऊंगा डिटेल में। यहाँ पर कई बार ऐसा हुआ है कि सेम रूल्स को मल्टीपल टाइम हमने पार्स किया है बिकॉज इनके फॉलो डिफरेंट है और फॉलो रन टाइम में हमने कैलकुलेट किए हैं। टेबल भरने का जो प्राइमरी मेथड है that is more और लेस सेम, पूरा गेम रिड्यूस एंट्री में है। तो पहले स्ट्रक्चर देख लेते हैं, how many terminals we have, C और डी। तो सर इनको मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ और डॉलर की मैं एंट्री अलग से करूँगा। और रही बात बचे दो की, so I think capital S and capital C, capital S capital C. How many closures do we have? I naught से आई टेन तक, आई नाइन तक टोटल टेन क्लोजर हैं। So I naught, I one, I two, I three, I four, I five, I six, I seven, I eight and I nine. कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे बढ़िए। आई नॉट, ये अच्छा ये स्मॉल सी है, थोड़ा बड़ा बन गया, ध्यान दीजिएगा। I naught on small C, okay चलिए, तो वहाँ कैपिटल सी ऊपर नीचे स्मॉल सी है, तो आई नॉट स्मॉल सी पे शिफ्ट कर रहा है थ्री पे, और आई नॉट स्मॉल डी पे शिफ्ट कर रहा है फोर पे, shift three shift four. I one पे नहीं है, आई टू स्मॉल सी पे सिक्स पे और स्मॉल डी पे सेवन पे, I two shift six and shift seven. I three small C पे और स्मॉल डी पे, this is like three and four, ये वो वाली एंट्री आई थ्री की। So this is again S three and S four. अब तो आई थिंक आप कंफर्टेबल हो चुके हैं, इतने सारे केस में बना चुका हूँ, तो there is nothing new. I four में कोई टर्मिनल शिफ्टिंग नहीं है, आई फाइव में टर्मिनल शिफ्टिंग नहीं है, आई सिक्स में है, और ये सिक्स और सेवन वाला केस है, आई सिक्स, सिक्स और सेवन वाला, तो दैट इज शिफ्ट सिक्स और शिफ्ट सेवन ऑलरेडी मेरे पास एंट्री है। I seven, I eight and I nine, और कोई टर्मिनल शिफ्टिंग नहीं है। ग्रेट। अब बढ़ते हैं non terminals, capital S and capital C. So यहाँ पे मेरे को नज़र आ रहा है आई नॉट से वन और टू, I one पे कोई एंट्री नहीं, आई टू में कैपिटल एस नहीं है, कैपिटल सी के लिए सीधा एंट्री लगाइए फाइव पे, सो, यहाँ से मुझे फाइव मिला। I three में आप देखिए कैपिटल सी से गए हैं एट पे, I three में कैपिटल सी से गए हैं एट पे, ग्रेट। आई थ्री में yes. I four, I four, I four, I four में नहीं है, आई फाइव में नहीं है, आई सिक्स में है। किधर गया है? नाइन में। आई सिक्स में गए हैं नाइन में, है ना, सी के ऊपर, एस की तो कोई एंट्री है ही नहीं। उसके बाद आई सेवन, आई एट और आई नाइन में फर्दर कोई एंट्री नहीं है, so that will be all. तो there you see, बहुत शानदार तरीके से हमने टर्मिनल नॉन टर्मिनल सब भर लिया। अब बात आई रिड्यूस की, जिसका पूरा गेम है, और अब ये गेम आसान है। तो पहला जो हमारा स्टेप है वो तो सेम रहता है sir, allow me to number them, rule number one, rule number two, rule number three. After after numbering them, अब यहाँ पे करना ये है हमें कि ना अपने हिसाब से हम देखेंगे कौन कौन सा रूल कहाँ कहाँ पे रिड्यूस हुआ है और एंट्री कहाँ करेंगे वो बताता हूँ। तो there you see, I naught में कोई रिड्यूस नहीं हुआ, I one में रिड्यूस हुआ स्पेशल प्रोडक्शन। और अब देखो ये सामने से बता रहा है, पहले हम रटते थे कि पता है स्पेशल प्रोडक्शन की एंट्री डॉलर में होती है, बता रहा है कि नहीं मेरी एंट्री डॉलर में ही करो कि फॉलोअर्स के सामने लिखा है। तो आई नॉट डॉलर में ऑब्वियसली मैं जाके क्या लिखूंगा, एक्सेप्ट लिखूंगा। अभी ध्यान से देखना, आई टू में कोई रिड्यूस नहीं है, I three में भी कोई रिड्यूस नहीं है, आई फोर में रिड्यूस है। This is like rule number three. कहाँ एंट्री होनी है ये बता रहा है सामने से, ग्रामर मत देखो फॉलो के लिए, कह रहा है मेरी एंट्री सी और डी में करो। सो आई फोर में सी और डी में जाके मैं रिड्यूस लिखने वाला हूँ, reduce rule number three, reduce rule number three. आपको सी एल आर वन और एस एल आर में डिफरेंस समझ आ रहा है। एस एल आर में फॉलो कैलकुलेट करते हैं ग्रामर देख के, यहाँ पे फॉलो रन टाइम पे निकाल रहे हैं हम, तो जो आपके सामने लिखा उसी में आपकी एंट्री होगी, ठीक है। तो I four is done. I five में कोई रिड्यूस हुआ है क्या? हाँ हुआ है ना सर। कौन सा प्रोडक्शन है ये? आर वन है, डॉलर में एंट्री होनी है, तो डॉलर में जाएंगे आर वन लिख देंगे, बढ़िया। आई सिक्स में कोई रिडक्शन है? आई सिक्स में कोई रिडक्शन नहीं है। आई सेवन में रिड्यूस हुआ है, अगेन रूल नंबर थ्री, एंट्री होगी डॉलर में, रूल नंबर थ्री। तो दे you see, यहाँ पर पहली बार आप ऐसा देख रहे हैं एक रूल मल्टीपल टाइम रिड्यूस हुआ है, बट क्योंकि फॉलो पार्ट अलग अलग है तो मैं एंट्री अलग अलग कर रहा हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए किसी को। ओके, आई एट में भी रिड्यूस है, रूल नंबर टू, एंट्री होगी सी और डी में, रूल नंबर टू एंट्री होगी सी और डी में। और आई नाइन में भी रिडक्शन है और small C capital C rule number two ही है, एंट्री होगी डॉलर में। सो there you see, पूरा सुंदर शानदार table along with the closure canonical collection, along with the grammar, action, go to, shift, reduce, every entry, सब कुछ बना के हमने तैयार कर दिया है। हर जैसा हम जानते हैं क्योंकि टेबल में मल्टीपल एंट्रीज नहीं है, so we are very much sure कि this grammar is C L R one. और होता भी क्यों ना, क्योंकि this is the most powerful parser possible, इससे पावरफुल है नहीं सर। यस, ये पूरी कहानी है और ये मैंने पहले से बना के भी रखा था। दो चार इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लें।
वैसे I don't think कुछ यहाँ पे आ, ऐसा रहेगा जिस पर हमने बात ना की हो। Look at this, so L R one, this is called canonical L R parser. L आप जानते हो लेफ्ट टू राइट स्कैन करना, और आर मतलब reverse of right most derivation, one मतलब लुक अहेड सिंबल। क्लोजर कैसे कैलकुलेट करता है आई थिंक ऑलरेडी आपको पता है, बट यहाँ पे इसने वही बात लिखी है एडिशनल डॉलर वाली बात है ना, कि वो डॉलर की कहानी हम साथ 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 ऐड करते चलते हैं, कुछ नया स्टेप नहीं है। अब ये अगर प्रोडक्शन है, है ना, तो इसके साथ अगर मान लीजिए ए का डॉलर साथ में रहेगा। अब अगर बी से कोई नॉन टर्मिनल है तो वो भी जब आप ऐड करेंगे प्रोडक्शन तो उसका भी फॉलो लगाना पड़ेगा। बी का फॉलो क्या है, बीटा है, तो बी के फॉलो में फर्स्ट ऑफ बीटा, और अगर वो फर्स्ट ऑफ बीटा नल होता है तो आप डॉलर तक पहुंच जाएंगे। वो सारी चीज़ें आपको रखनी है। गो टू बिल्कुल सेम है, इवन क्लोजर से या फॉलो से कोई फर्क नहीं पड़ता। जब एक क्लोजर से दूसरे क्लोजर में जा रहे हैं तो गो टू हम सेम तरीके से निकाल रहे हैं, there is nothing new. Now again L R one grammar की डेफिनेशन क्या हुई? A grammar is said to be L R one अगर उसके लिए एल आर वन ग्रामर या पार्सर हम बना सकें और पार्सर के अंदर मल्टीपल एंट्रीज ना हो, जो हमने करके देख लिया है, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है। क्या पावर कंपैरिजन, क्या हर S L R C L R है? जी हाँ है। बट क्या हर C L R S L R है? नहीं। ऑब्वियसली सी एल आर की जो कैपेबिलिटी ज़्यादा है और कितनी ज़्यादा है, तो मान लीजिए सी एल आर, अगर मैं बोलूँ तो गलत नहीं होगा ना, सी एल आर Compiler का ट्यूरिंग मशीन है। सी एल आर Compiler का टी ओ सी में सबसे पावरफुल मशीन क्या थी? Turing machine. Compiler का ट्यूरिंग मशीन कौन है? सी एल आर वन। इससे ना हो पाया तो किसी से नहीं हो पाएगा, बात खत्म। ये वाली कहानी है। एंड there you see, ये यहाँ पर बैठा हुआ है। इसके बाहर आप निकलेंगे तो आप पहुंच जाएंगे अनएम्बिगुअस सी एफ जी की दुनिया में, जिस पर आप जानते हो कोई काम कर नहीं सकता इस दुनिया में। एक और चीज़ नोटिस करिएगा कि अगर बॉटम अप पार्सर के साथ हम टॉप डाउन पार्सर कंपेयर करते हैं, नोटिस करिए, अगर बॉटम अप के साथ हम टॉप डाउन पार्सर कंपेयर करते हैं तो भी यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कि एल एल वन जो है इसके अंदर आ रहा है। तो यानी कि अगर कोई ग्रामर एल आर वन, अगर कोई ग्रामर एल एल वन है तो वो एल आर वन भी होगा, but vice versa obviously true हो ये ज़रूरी नहीं है, है ना। तो ये पूरा ऑब्जर्वेशन क्लियर हो गया। एक और बात यहाँ पे मुझे क्लियर करनी है, जैसे हम जब भी बात कर रहे हैं ना, हम बात कर रहे हैं एल आर के की, और मैं उसमें हमेशा एल आर वन लिख रहा हूँ। अब एक आर्ग्यूमेंट हो सकता है, सर अगर हम दो लुक अहेड सिंबल यूज़ करें, सर अगर हम तीन लुक अहेड सिंबल यूज़ करें, आगे जाके थोड़ा फ्यूचर प्रोडक्शन देख लें तो कुछ मदद होगी क्या? तो let me very honest with you, इसके पूरे डेरिवेशन है, हमारे स्कोप से परे हैं, बट ये बात फैक्ट है, अगर आप इन ज़्यादा सिंबल भी स्कैन करोगे तो भी इन सब का पावर एकदम सेम होता है। यानी कि जो काम आप एल आर टू पार्सर से करोगे वो मैं एल आर वन से भी कर सकता हूँ, जो काम आप एल आर थ्री से करोगे वो एल आर वन से भी कर सकता हूँ। So that is the reason हम इसके आगे जाके कोई इस पर डिस्कशन करेंगे नहीं। हालांकि मुझे नहीं लगता यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू में कोई बात करे इसके ऊपर, बट करता है तो आपको अंडरस्टैंडिंग पता होनी चाहिए। यस, अब यहाँ पे एक आर्ग्यूमेंट है, I I go back.
to this. यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट ये है कि बहुत सारे जो क्लोजर्स थे ना वो एकदम सेम थे, लेकिन हमने मल्टीपल टाइम रिड्यूस किया क्योंकि हम फॉलो सेपरेटली लेके चले। If I quote an example, जैसे आप नोटिस करें, if I write the pair ना, आप एक पेयर देखें I three and I six, look at this pair, दोनों का डॉट का पोजीशन, पूरा प्रोडक्शन एकदम सेम है, बस फॉलो पार्ट डिफरेंट है। और कोई पेयर जहां पे सब कुछ सेम हो, बस फॉलो अलग अलग हो, जिस वजह से मल्टीपल टाइम आपको काम करना पड़ा। I think I four and I seven, notice करिए, I four and I seven, so there you see and there you see, सब कुछ एकदम सेम है, फॉलो डिफरेंट है। और कोई, आई थिंक यहाँ पर भी ऐसा है, I two and I six, I three I six में मैं कर चुका हूँ पहले, अच्छा आई थ्री आई सिक्स में कर चुका हूँ। और कोई ऐसा जो मल्टीपल टाइम रिड्यूस हमने किया हो, आई थिंक ये दोनों एट और nine, there you see, I eight and I nine, यहाँ पर भी मुझे सब कुछ मानो एकदम सेम लग रहा है, बस फॉलो डिफरेंट है। तो क्या ये वेस्टेज है? क्या इसको मर्ज किया जा सकता है? Maybe yes, maybe yes, maybe C L R थोड़ा ज़्यादा खर्चा कर रहा है। तो अब जैसे मैंने आपसे बोला था एल ए एल आर जो है, क्या उसको हम डायरेक्ट पढ़ते हैं? नहीं सर, डायरेक्ट नहीं पढ़ते, हमें कोशिश करते हैं मिनिमाइजेशन की। अब कब मिनिमाइज हो पाता है, कब नहीं हो पाता, और कब किसी ग्रामर को सी एल आर के बाद एल एल आर कहा जा सकता है, ये आगे के डिस्कशन में हम इसके ऊपर बात करेंगे। यस, ठीक है, चलिए सर, तो अभी बात करते हैं L L R one parsers की। एल एल आर वन की स्टोरी शुरू करते हैं और अटेम्प्ट क्या करेंगे, इसी आइडिया को मिनिमाइज करने की कोशिश करेंगे जो भी हमने बनाया है ना। तो मैं उसी मैच पे चलता हूँ बल्कि जो हमने बनाया, बिकॉज अभी रिसेंटली बनाया तो हमारी सारी अंडरस्टैंडिंग क्लियर है। अब हम क्या करते हैं सर, यहाँ पे हम ये अटेम्प्ट करने की पहले कोशिश करते हैं कि इस पूरे कैनोनिकल कलेक्शन में क्या हमारे पास ऐसे दो क्लोजर हैं क्या जहाँ पे compiler items along with the position of dot एकदम सेम हो, बस उनका फॉलो पार्ट डिफरेंट हो। I repeat, compiler item along with the position of dot same हो, बस उनका फॉलो पार्ट डिफरेंट हो, जैसे ये एग्जांपल हमने देखा। तो अब नोटिस करिए आई थ्री और आई सिक्स इनका सब कुछ एकदम सेम है, बस इनका जो फॉलो पार्ट है ना वो डिफरेंट है, है ना। अब कैसे इस पे काम करना है, हम आई थ्री और आई सिक्स पे जाते हैं सर और हम इनको मर्ज करने की कोशिश करते हैं। बल्कि चलो यहीं से शुरू कर लेते हैं। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं शिफ्ट थ्री और शिफ्ट सिक्स को मर्ज करूंगा तो क्या क्लैश होगा? दरअसल थ्री तो आई थ्री का ही रिप्रेजेंटेटिव है और सिक्स सिक्स का ही रिप्रेजेंटेटिव है। तो मान लो ये दोनों एक ही स्टेट हो गए, तो मैं ये पूरा का पूरा रो यहाँ से हटा देता हूँ, ध्यान देना, और पूरा का पूरा रो यहाँ से हटा देता हूँ और उसका नाम रख देता हूँ थ्री सिक्स। अब ये मर्ज होके हो जाएगा थ्री सिक्स, ये फिलहाल फोर सेवन होगा, बट आप नोटिस करो फोर सेवन भी शायद फ्यूचर में मर्ज होगा, तो कोई क्लैश है नहीं। और सिमिलरली ये नाइन ऊपर जाएगा तो ये एट नाइन मैं फिलहाल लिख देता हूँ, एट नाइन फिलहाल लिख देता हूँ, बट आई थिंक ये भी दोबारा मर्ज होगा। यार ये ऐसे एकदम कोने में चला गया, ये एट नाइन में लिख देता हूँ, बट ये भी शायद मर्ज होगा। फिलहाल कोई क्लैश होता नजर नहीं आ रहा। अगला अटेम्प्ट करते हैं, एट नाइन पे ही कर लेता हूँ, दोनों नीचे आसान है। क्या एट नाइन में भी एक एक Compiler आइटम एकदम सेम है, बस फॉलो डिफरेंट है? हाँ करो, मर्ज कराओ। अब देखिए जैसे ही मैं मर्ज करूंगा, यहाँ तो कोई एंट्री है नहीं, आर थ्री ऊपर आएगा, कोई क्लैश हुआ क्या? कोई क्लैश नहीं हुआ, बच गए, बाल बाल बचे। आई फोर से आई सेवन, आई सेवन को बाहर कर दो और ये आर थ्री ऊपर आ जाएगा। अच्छा एक चीज़ पे ध्यान देना है, जहाँ भी सिर्फ एट या नाइन लिखा है उसे एट नाइन कर दो। अभी फोर सेवन को मर्ज किया है तो ये सारे एक स्टेट कर दो, थ्री सिक्स का नाम सबका चेंज कर दो ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो there you see, हमने मर्ज कर लिया और जब हमने मर्ज किया तो मर्ज करते हुए देखा कि कोई क्लैश हुआ कि नहीं हुआ, कोई क्लैश नहीं हुआ। अब ध्यान से सुनिए, ये C L R one parser था, इसके अंदर मिनिमाइजेशन का स्कोप था क्योंकि हमें तीन ऐसे क्लोजर मिले। मिनिमाइजेशन के स्कोप को हमने एक्सप्लोर किया और सच में मिनिमाइज किया, और जब मिनिमाइज किया तो कोई क्लैश नहीं हुआ। इसका मतलब ये grammar C L R one grammar तो है, बट ये ग्रामर साथ में L A L R one grammar भी है। This is the idea. So this is C L R one, but along with that this is also L A L R one, है ना। तो ये मिनिमाइज हमने कर लिया। अब मैं आपको दो तीन अलग अलग केस पूरी तैयारी करके आया हूँ। यहाँ पे ये केस हो गया, अब ये ग्रामर है, है ना, लेकिन अब ये ग्रामर एल एल आर वन है कि नहीं बताओ, कैसे पता लगाएं? तो सर फिर वही करना पड़ेगा, पहले पूरा सी एल आर बनाओ, उसका पूरा टेबल कंस्ट्रक्ट करो, फिर उसे मिनिमाइज करने की कोशिश करो और तब देखो। टफ होगा बट क्या कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा काम करके रख लिया, आपको बिना टेबल बनाए बता के दिखाता हूँ। ये पूरा कैनोनिकल कलेक्शन मैंने बना लिया। आप चाहो तो फॉर सेक ऑफ प्रैक्टिस मैं तो एडवाइस करता हूँ फिर से बना के देखना, बट अब मेरा आइडिया क्या है, आपसे मैं आपसे पूछ रहा हूँ, लुक एट दिस, जरा ध्यान से सारे के सारे आइटम्स देखो और मुझे बताओ क्या कहीं पर आपको कोई भी दो Compiler आइटम ऐसे दिख रहे हैं क्या, नज़र आ रहे हैं क्या, जिनका कि you know जो भी Compiler आइटम है एकदम सेम हो? चेक कर लो आप एक बार, एकदम सेम होना चाहिए। बेसिकली स्कोप ऑफ मिनिमाइजेशन है कि नहीं है ये देखना है। तो खैर you can pause the video and you can investigate on it, but मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर आपको ऐसे दो क्लोजर मिलेंगे ही नहीं जो एकदम सेम हो, बस फॉलो पार्ट डिफरेंट होने की वजह से उन्हें मल्टीपल टाइम रिड्यूस किया गया और नहीं मिलेगा आपको ऐसा। और आपको अगर ऐसा नहीं मिला, अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि इस पार्सर में मिनिमाइज होने का स्कोप ही नहीं है।
या ऐसे ऐसे बोलूँ तो इसमें मिनिमाइज होने का स्कोप नहीं है, माने ये पहले से मिनिमाइज है, और अगर ये पहले से मिनिमाइज है तो इसको भी सी एल आर वन के साथ साथ एल एल आर वन कहलाने का अधिकार है। That is how you should see it. तो can I say this is C L R one also and also this is L L R one? Yes sir. तो ये पढ़ो जरा एक बार। If in C L R one, if there is no state having some productions but different follow part, वो सेम होना चाहिए। ऐसा कोई भी दो स्टेट अगर आपको नहीं मिलते जिनका प्रोडक्शंस एकदम सेम और फॉलो डिफरेंट है, तो उसको भी आप सी एल आर वन और एल एल आर दोनों बोलेंगे, है ना। तो अभी तक हमने दो केस देख लिए। पहला मिनिमाइजेशन का स्कोप था, हमने अटेम्प्ट किया, मिनिमाइज हो भी गया, कोई क्लैश नहीं हुआ, एवरीथिंग वाज फाइन। यहाँ पर मिनिमाइजेशन का स्कोप था, हमने अटेम्प्ट किया, और सॉरी मिनिमाइजेशन का स्कोप ही नहीं था इस वाले केस में, स्कोप ही नहीं था तो भी हमने मान लिया मिनिमाइज्ड है। तीसरा केस हो सकता है, हाँ हो सकता है। Now look at this grammar, again मैं क्या बोलूंगा, यू पॉज दिस वीडियो और पूरा का पूरा जरा कैनोनिकल कलेक्शन बनाओ using different different follows, that will be fun. एक बार करके देखना, मैं आगे बढ़ता हूँ। नाउ ये पूरी कहानी है, है ना। अब देखिए ध्यान से अगर आप इसको देखेंगे तो मैं आपसे बस बोलूँगा एक चीज़ पे ध्यान दें, आई फाइव एंड आई नाइन। तो there you see production part दोनों में एकदम सेम है, बस फॉलो डिफरेंट है, है ना। तो ऑब्वियसली क्या यहाँ पर मिनिमाइजेशन का स्कोप है? हाँ है। तो आप ऑब्वियसली अटेम्प्ट करेंगे। तो मैं सब कुछ नहीं दिखा रहा, बस एक छोटी सी चीज़ नोटिस करिए। होगा क्या, एक रो होगी आई फाइव, एक रो होगी आई नाइन, और मैं आपसे सारे कॉलम स्टडी करने के लिए नहीं कह रहा, ये ए और सी वाला आप देख लो। मुझे बताओ आई फाइव में आप क्या एंट्री करोगे? अगर इनका नाम रख दूं rule number one, rule number two, rule number three, rule number four, suppose this is rule number five and suppose this is rule number six. तो आई फाइव में A to D rule number five reduce हुआ है, फॉलो है ए, तो यहाँ पर आप लिखोगे रूल नंबर फाइव। छोटा सा टेबल बना के दिखा रहा हूँ ताकि आपको बात अच्छे से समझा दूँ। एंड सिमिलरली आई फाइव में ही बी टू डी रिड्यूस हुआ है, that is rule number six, follow है सी, तो यहाँ लिखोगे आर सिक्स। सिमिलरली जब आप आई नाइन में देखोगे तो ए टू डी ये है रूल नंबर फाइव, बट ये आएगा सिक्स में, ये आएगा सी में, और इधर ये आएगा ए में। और अब जब आप अटेम्प्ट करोगे मर्ज करने का तो rule number five rule number six के साथ क्लैश कर जाएगा। कहने की मतलब क्या है सर, Compiler कंफ्यूज हो जाएगा कि जब मेरे को डी मिले तो मेरे को उसको कैपिटल ए में रिड्यूस करना है कि कैपिटल बी में, and that is known as reduce reduce clash. So this is a third kind of case possible जहां पे C L R one है, वहाँ कोई क्लैश नहीं है, सी एल आर वन है, लेकिन जब मैं मिनिमाइज करने जाता हूं तो पाता हूं कि मिनिमाइजेशन का स्कोप है, बट मिनिमाइजेशन करते हुए क्लैश हो गया। तो there you see the first example, this is a grammar which is C L R one but which is not L L R one, and hence we also prove that the power of L L R one is less than that of C L R one, क्योंकि सी एल आर वन ये काम कर पा रहा है बट एल एल आर वन नहीं कर पा रहा। सो आई होप ये पूरी की पूरी हायरार्की ये अभी आपको क्लियर है। एल आर ज़ीरो मैंने लगता है थोड़ा ज़्यादा ही किया है, L R zero, S L R one, L L R one and this C L R one को कुछ लोग सिंपली एल आर वन भी बोलते हैं, है ना। अब ये छोटा सा केसेस चैप्टर में last which is like operator precedence. So this is not a general purpose parsing, but इसका क्या आइडिया है, एक छोटा सा अप्रोच है, एक एक करके जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए सर अभी बात करते हैं ऑपरेटर प्रेसिडेंस ग्रामर के बारे में, जो कायदे से इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है, बट बड़ा मज़ेदार है और काफ़ी बार इससे भी बेसिक क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। यूनिवर्सिटी एग्जाम में तो पूछते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, तो कहीं कसर नहीं छोड़नी, बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं। Look at this. So operator precedence parsers can be constructed for both ambiguous and unambiguous grammar. तो ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि जितना भी हमारे main stream bottom up parser हैं, जो पूरी एल आर के फैमिली हमने पढ़ी, तो हम जानते हैं कि वो तो यार 110% सिर्फ अनएम्बिगस ग्रामर पे काम करते हैं। तो ये बार बार अपनी भौकाली मारेगा, है ना, अपना स्वैग दिखाएगा, क्योंकि ये बोल रहा है कि मैं एम्बिगस ग्रामर पे भी काम करना जानता हूँ। हालांकि मैं आपको याद दिला दूं, ये कोई जनरल पर्पस पार्सर्स नहीं है, तो C, C plus plus, Java, Python, इनके लिए हम ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सर की बात नहीं करते। हालांकि कुछ बेसिक मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस जो होते हैं ना, उसके लिए अच्छा काम करता है। So the in general operator precedence parsers have less complexity, तो इनकी complexity obviously bottom up parser जितनी नहीं होती, रिलेटिवली आसान होंगे। And every C F G is not a operator precedence grammar. तो ये भी बात मैं क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे कि इनकी पावर, ये बात ठीक है कि ज़्यादा है relative to normal parsers bottom up, इस तरह के केस में, एम्बिग्यूटी केस में देखें, लेकिन ये कोई जनरल पर्पस लैंग्वेज के लिए काम नहीं हो सकता। इनका काम है कुछ बेसिक एक्सप्रेशंस पे काम करना, खासकर जब हम कोई साइंटिफिक कैलकुलेशन वगैरह करते हैं वहाँ ये काम आते हैं। तो अब किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, क्या क्या आइडिया है। सबसे पहला जो बेसिक क्वेश्चन है, I go one by one, वो है कि ग्रामर आपके सामने दी होगी और आपसे पूछेंगे बताओ ये ग्रामर ऑपरेटर प्रेसिडेंस ग्रामर है कि नहीं है, या अदर वे राउंड आपसे डायरेक्टली पूछ लेते हैं what is the definition for a grammar to be operator precedence. तो यहाँ ध्यान देना, आमतौर पे जब हमने बात की let me से कि कोई ग्रामर एल आर वन है कि नहीं, तो ये इतना आसान नहीं है, हमें पूरा you know canonical collection बनाना पड़ता है, पूरा क्लोजर करते हैं, टेबल बनाते हैं, तब कहीं जाके हमें पता लगता है कि whether it is L R one और नॉट. ऐसा ही है ना।
यहाँ पर ऐसा नहीं है, बस दो प्रोडक्शन चेक करने आपको सीएफजी में, अगर वो रूल सेटिस्फाई होते हैं तो मान लेते हैं कि ग्रामर ऑपरेटर प्रेसिडेंस है, वरना नहीं। क्या वो रूल है, आइए देखते हैं। So operator precedence grammar is a context free grammar. तो पहली बात जो आपको ध्यान में देनी है कि ये एक वैलिड कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर है। That is the following properties. दो चीज़ों पर ध्यान देने, जैसे मैं बोल रहा था ना, कौन कौन सा। पहला, it does not contain null production, it does not contains null production, तो नल प्रोडक्शन नहीं हो सकते, ये पहली चिड़ है, पहली प्रॉब्लम है। दूसरा, तो एक सेकंड मैं दोबारा बता दूं, यहाँ पर हम ये नहीं बता रहे आपसे कि क्या हो सकता है, प्लीज अंडरस्टैंड, हम क्या बता रहे हैं क्या नहीं होना चाहिए, उसके अलावा जो भी है सब चलेगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो बोल दिया कि does not contain null production. Second, no adjacent non terminal on the right hand side of any production. तो किसी भी प्रोडक्शन में suppose there is a production from alpha to beta, तो on the right hand side एक से ज़्यादा नॉन टर्मिनल हो सकते हैं बट कंटिन्यूस नहीं होने चाहिए। तो मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर ऐसा कुछ लिखा हुआ है, let me see A B C, तो इवन ये तीन नॉन तीन नॉन टर्मिनल हो गए कंटिन्यूस, ये तो दो को भी मना कर रहे हैं, ये वाली कहानी है, है ना। तो फॉर एग्जाम्पल अब देखिए चार ग्रामर आपके सामने लिखी है और आपको उस पहचान के यही बताना है कि इसमें से कौन कौन सा ग्रामर हमारा ऑपरेटर प्रेसिडेंस है और कौन कौन सा नहीं है। So will go one by one. अब यहाँ देखिए पॉइंट नंबर वन, क्या कोई नल प्रोडक्शन है? सर नल प्रोडक्शन तो नहीं है। क्या right hand side of the production में कहीं पर भी कंटिन्यूस नॉन टर्मिनल है क्या? हाँ यहाँ पे है, दिस इज अ प्रॉब्लम. देख रहे हो ए और बी बैक टू बैक लगातार है, इसका मतलब ये ग्रामर ऑपरेटर प्रेसिडेंस ग्रामर नहीं है। बस इतनी सी बात है, ऐसे ही करना है, कोई महान काम नहीं, ठीक है। अगला केस ट्राई करो, there you see capital A small A capital B small A capital A, again पूरा ग्रामर हमने देख लिया। क्या यहाँ पे नल प्रोडक्शन है? नहीं सर, नल प्रोडक्शन तो नहीं है। क्या right hand side of the production पे कंजिक्यूटिव दो नॉन टर्मिनल है? नहीं, वो भी नहीं है। सो सॉरी, सो इसका मतलब ये ऑपरेटर प्रेसिडेंस है, कोई गड़बड़ नहीं है ना इसके अंदर। इधर देखो, इसकी तो शक्ल ही खराब है, देखते ही मेरे को नल प्रोडक्शन नल प्रोडक्शन नजर आ गया, तो then now this grammar can not be you know this same idea, operator precedence नहीं हो सकता। Look at the last one, इसके अंदर मानो सब कुछ परफेक्ट है, बट देर यू सी यहाँ पर ये जो कैपिटल ओ है जो न समझ आ रहा है, ये भी रिप्रेजेंटेटिव है नॉन टर्मिनल का, कैपिटल सिंबल है, तो नहीं अलाउ कर सकते sir, this is also gone, है ना। तो अब मेरे ख्याल से विद सॉल्विंग दीज एग्जाम्पल्स ये पॉइंट तो क्लियर है कि किसी भी ग्रामर को देख के पहचानना कि ये ग्रामर जो है ये ऑपरेटर प्रेसिडेंस है कि नहीं, ये तो हम आराम से कर ही सकते हैं, है ना, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब हमें करना क्या होता है, इसका भी एक टेबल बनता है, एक पार्सिंग टेबल बनता है जिसमें मल्टीपल ऑपरेटर्स होंगे। अब देखो पॉइंट क्या है, एक्सप्रेशंस हैं, किसी भी एक्सप्रेशन को जब सॉल्व करना है तो मैं दो चीज़ पता होनी चाहिए, एसोसिएटिविटी एंड प्रायोरिटी। तो पहले तो बात करता हूँ प्रायोरिटी की। मानो कि जैसे बॉडोमास पढ़ते हैं मैथ में, वही बात है। तो अगर मैं ऐसा लिखता हूँ, let me से A plus B multiply C. तो बचपन से हम अलजेब्रा पढ़ते हैं, हमें पता है कि सर ब्रैकेट पहले सॉल्व होगा, भले उसके अंदर कोई भी ऑपरेटर लिखा हो। तो इस केस में पहले ए प्लस बी को सॉल्व करेंगे, जो रिजल्ट आएगा उसको सी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। बेसिक अंडरस्टैंडिंग है ना। ठीक उसी तरह जब एक ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सिंग हमें करनी है, एक ग्रामर के मल्टीपल सिंबल्स हमारे पास हैं, तो हम एक पार्सिंग टेबल बनाते हैं, जिसको बनाते हुए <coughs> हम एक्सक्यूज मी हम एसोसिएटिविटी प्रायोरिटी दोनों का ध्यान रखते हैं। कैसे, आपको समझाता हूँ। तो लुक एट दिस, एक ग्रामर हमारे पास है जिसमें आप देख रहे हैं लेफ्ट और राइट दोनों रिकर्शन है, तो ग्रामर तो ऑब्वियसली एम्बिगियस है, बट जैसे मैं बोल रहा हूँ हमें फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्या right hand side of the production में कहीं पर भी नल प्रोडक्शन है? सर नहीं है। क्या कहीं पर भी कंजिक्यूटिव दो नॉन टर्मिनल है? नहीं। अच्छा, अब इसका भी आपको लॉजिक समझाता हूँ, हम रट्टू तो होते थोड़ी है, क्यों कह रहे हैं, क्या चिढ़ है इस प्रॉब्लम से। देखो यहाँ पे हम जो भी एक्सप्रेशन लिखते हैं ना, वो लिखते हैं दो डॉलर्स के बीच में, जो भी लिखना है, A plus B multiply C whatever, जो भी एक्सप्रेशन आपको लिखना है। अब आप मुझे बताओ, एक्सप्रेशन सॉल्व करते करते करने के बाद फाइनली आपको कुछ ना कुछ तो मिलेगा ना, मे बी जीरो मिले, बट ऐसा है क्या कि मैं आपको एक्सप्रेशन दूंगा, आपने सॉल्व किया और बाद में कुछ भी नहीं मिला, मानो गायब हो गया? नहीं, गायब नहीं होता सर, कम मिले ज़्यादा मिले कुछ ना कुछ तो मिलेगा। पॉइंट नंबर वन। तो क्या बाद में नल हो सकता है? नल नहीं हो सकती कोई स्ट्रिंग, कोई एक्सप्रेशन नल नहीं हो सकता, उसका कुछ ना कुछ तो रिजल्ट आएगा। ये बड़ा लर्निंग। लर्निंग नंबर दो, जब मैं आपसे एक्सप्रेशन की बात करता हूँ तो मेरे को ऑपरेंड चाहिए और ऑपरेटर चाहिए। तो अगर मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे ए प्लस बी, बात समझ आ रही है कि ए को बी के साथ ऐड करना है, लेकिन अगर मैं लिख दूँ सिर्फ ए बी, अब मैं बोलूँ आंसर क्या है, तो भाई ये क्या मतलब हुआ, आपको कुछ वैल्यू तो रखनी पड़ेगी ना। तो इसीलिए दो non terminal back to back रखने का मतलब क्या है, जिस जो हम कह रहे हैं हमें नहीं चाहिए, बेसिकली आप दो ऑपरेंड रख रहे हो। अब जब तक उनके साथ ऑपरेटर नहीं रखोगे तब तक प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी, isn't it? That is the two reason हम उसको मना कर रहे हैं। तो अब ये ग्रामर हमारे पास है जहाँ पे हम मल्टीप्लाई और एडिशन और आईडी जनरेट कर सकते हैं, है ना। और यहाँ पे प्रायोरिटी लिखने का तरीका क्या, एक सिंबल आपको समझा देता हूँ। देखिए ये सिंबल लगाना है ऐसे अलॉन्ग विद अ डॉट, है ना। तो अब अगर मैं ऐसा लिख रहा हूँ, इसका मतलब प्रायोरिटी ऑफ ए जो है ना वो हाई है प्रायोरिटी बी के। Similarly now what does that mean, A का प्रायोरिटी कम है बी से, और इसका मतलब है दोनों का प्रायोरिटी सेम है। अब ये टेबल हमें भरना है लेफ्ट टू राइट बेसिकली। तो आइडिया देखिएगा यहाँ पे मतलब क्या है, आईडी आईडी, अगर दो आईडी कभी फ्यूचर में आपस में टकराएंगे तो इनमें किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा किसकी कम, तो उसको मैं ब्लैंक छोड़ देता हूँ। क्यों? ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। वही जो भी आर्ग्यूमेंट आपको समझाया, क्या दो बैक टू बैक आइडेंटिफायर एक साथ हो सकते हैं क्या? अगर ऐसा हो गया तो कुछ गड़बड़ हो गई है, because there has to be operator in between, isn't it? ये वाली बात समझ आती है।
अब अगर आईडी और स्टार आपके पास है तो आईडी कोई ऑपरेशन नहीं, आईडी एक ऑपरेंड है, अगर वो है तो उसको पहले सॉल्व करना है, तब आपको ऑपरेटर पे आना है। तो आईडी की तो प्रायोरिटी सबसे, वेदर वो स्टार है या वो प्लस है या वो डॉलर है, dollar is like end of string, है ना, उसकी प्रायोरिटी तो सबसे कम होने वाली है। तो इस तरह से हम इसे फिल करेंगे बहुत आराम से, एक एक करके value by value, idea by idea समझ रहे हैं। अब यहाँ देखो स्टार और आईडी, बोल रहा हूँ आईडी की सबसे ज़्यादा है तो आईडी की स्टार से ज़्यादा है, स्टार स्टार। अब ये क्वेश्चन है एसोसिएटिविटी का, है ना, और मैथ में आमतौर पे even I think except from power सबकी एसोसिएटिविटी लेफ्ट टू राइट है। कहने का मतलब है अगर हमारे पास ये लिखा है, मान लीजिए A star B star C, है ना, तो आप मुझे बताएंगे इसकी, इसमें पहले किसको सॉल्व करते हैं? इन जनरल सर हम लेफ्ट टू राइट चलते अगर क्लैश होता है तो पहले ए बी को सॉल्व करेंगे, जो रिजल्ट आएगा फिर उसको सी के साथ सॉल्व करेंगे। तो अब ये लेफ्ट में राइट में है तो ऑब्वियसली लेफ्ट वाले स्टार की प्रायोरिटी ज़्यादा, स्टार और प्लस में तो कोई कन्फ्यूज़न नहीं है, स्टार डॉलर डॉलर की सबसे कम है, तो स्टार आईडी के अलावा सबसे जीता है, प्लस आईडी से तो हारेगा, प्लस और स्टार में अब भले ही प्लस लेफ्ट में हो लेकिन स्टार की ऑब्वियसली मल्टीप्लाई की प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो ऐसे फिल कर देता हूँ। स्टार स्टार अगेन, क्या एडिशन भी लेफ्ट एसोसिएटिव होता है? जी हाँ। तो अगर A plus B plus C मेरे को लिखा हुआ है तो पहले मैं क्या सॉल्व करूँगा सर? पहले मैं ए प्लस बी करूँगा, जो रिजल्ट आएगा उसको सी के साथ ऑपरेट करूँगा। तो ये भी हमें अंडरस्टैंडिंग है सर। प्लस और ऑब्वियसली प्लस डॉलर से सब जीत रहे हैं, डॉलर आईडी में आईडी जीतेगा, डॉलर स्टार में स्टार, डॉलर प्लस में प्लस, एंड डॉलर डॉलर में, सो डॉलर डॉलर में अगेन प्रायोरिटी मत सेट करो, इसको फिल इन द ब्लैंक कर दो, ऐसा नहीं हो सकता। वाई? ये वही एप्सिलॉन वाला प्रॉब्लम है, एक डॉलर स्टार्टिंग में था, एक डॉलर एंड में था, सॉल्व करते आओगे तो कुछ ना कुछ तो बाद में मिलेगा ना। You can't have epsilon, please understand, epsilon तो नहीं हो सकता। तो ये भी एक लर्निंग अंडरस्टैंडिंग है, है ना। तो ये हमने अपना टेबल फिल कर लिया। तो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप कर रहे हैं। अभी टेबल फिल करने के बाद एग्जैक्ट पार्सिंग कैसे करते हैं वो एक एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। तो टेबल मैं बार बार इधर आके रेफर करता रहूँगा कैसे काम कर रहे हैं step by step along with पूरा Algorithm. देखिएगा मजा आ जाएगा आपको। अप्रोच देखिए क्या है। तो एक छोटा सा सैंपल स्ट्रिंग मैं यहाँ पर ले रहा हूँ विच इज लाइक आईडी, यहाँ पे मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, है ना, ID plus ID multiply ID, a very basic one. और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से भी जनरेट किया जा सकता है, इस, इस ग्रामर से मान लो हमने जनरेट किया है। Now we will insert a dollar symbol in the start and the end of the input string. तो जैसा मैंने आपसे बोला भी था, एक डॉलर स्टार्टिंग में और एक एंड में हम रख देते हैं। And we also insert the precedence operator by referring the precedence relational table, जो भी हमने ऑब्जर्व किया। तो क्या क्या नोटिस करो, वैसे हमें याद भी हो गया, आप देख सकते हैं डॉलर आईडी में आईडी की ज़्यादा, डॉलर और प्लस में आईडी ज़्यादा, प्लस आईडी में आईडी तो सबसे जीत रहा है, है ना। और एसोसिएटिविटी की यहाँ ज़रूरत पड़ेगी नहीं क्योंकि प्लस और मल्टीप्लाई एक ही बात है, लाइक दिस लाइक दिस। तो ये जितने ब्रैकेट्स थे ना, ये हमने ब्रैकेट लगा लिए। अब क्या करना, पढ़ना शुरू करो। ये एग्जैक्ट Algorithm है।
स्टेप नंबर वन, स्कैन करो इनपुट स्ट्रिंग को फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। अब हम आ, कैसे ऑपरेटर प्रेसिडेंस ग्रामर को पार्स किया जाता है वो सीख रहे हैं। Left to right until the first, ये क्लोजिंग वाला is encountered, less than is encountered. तो यहाँ से स्कैन करना शुरू किया, देयर यू सी हमें पहली बार ये वाला लेस देन वाला या ग्रेटर देन जो भी पढ़ना है इसे पढ़ लो, सिंबल हमें मिला। Now scan backwards over equal to until this is encountered, फिर वापस जाओ जब तक ये काइंड ऑफ ओपन ब्रैकेट ना मिले, और यहाँ पे हमें ब्रैकेट मिल गया। जैसे ही आपको मिले you say the handle is between this string, तो इन दोनों के बीच में जो भी है वो आपका हैंडल है, और यहाँ पे हमारा हैंडल इसका मतलब हमको मिल गया वो है आईडी। और हैंडल आप जानते हो क्या होता है, handle is that part of the right hand side of the production जिसको आप रिप्लेस कर सकते हो लेफ्ट हैंड साइड से। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इसको हमने कैपिटल ई से रिप्लेस कर दिया। पूरी डिटेल में साथ साथ लिख भी रहा हूँ। अब सिमिलरली आप सोच सकते हो कि फिर प्रोसेस आगे बढ़ेगी तो इस बार यहाँ पे जाके रुकेंगे ना, आई थिंक ये आपके पकड़ में आ जाएगा, है ना। So now in the step number two ये आईडी हमारा हैंडल बनेगा, ये कैपिटल ई बन जाएगा। ऐसे ही चलते जाओ, अगले स्टेप में ये आईडी आपका हैंडल बनेगा एंड ई बन जाएगा। तो यहाँ तक की तो प्रोसेस सबसे आसान है, बट आप देख रहे हैं उसका तब कुछ बचा नहीं। अब क्या करना है, लुक एट दिस, इस स्टेप पे जाके जितने भी नॉन टर्मिनल्स हैं वो सब उठा के रिमूव कर दो। तो capital E capital E capital E तीनों चला गया, क्या बचा, प्लस और स्टार। अब प्लस और स्टार की प्रायोरिटी भी क्या हमें पहले से डिसाइड करनी आती है? जी हाँ आती है। सो नाउ यू सी फिर से हम इंसर्ट कर देते हैं डॉलर एंड डॉलर, और प्रायोरिटी मैं आपसे पूछूंगा डॉलर और प्लस में बताओ किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, प्लस की। प्लस और मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई की, मल्टीप्लाई डॉलर में लाइक दिस। तो अगेन सिमिलर तरह के ब्रैकेट हमें मिले, और नाउ यू कैन अंडरस्टैंड ये देख के कि पहले कौन सॉल्व होगा, पहले मल्टीप्लाई सॉल्व होगा, एंड मल्टीप्लाई सॉल्व होगा इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं यहाँ देखिए बॉटम ऑफ फैशन में आपको ट्री भी बनाते दिखाऊं, so ID multiply ID, I think इन सबको ई के अंदर तो हम पहले ही रिड्यूस कर चुके हैं। अब ये समझ आया कि सेम Algorithm यूज करके कि पहले मल्टीप्लाई सॉल्व होगा, so better to write it like this E only, and then उसके बाद प्लस बनेगा, प्लस सॉल्व होगा, तो यहाँ पर आपको मिलेगा C. And there you see the parsing tree. I think it makes sense also because obviously अगर मल्टीप्लाई है और आईडी है तो पहले जाहिर सी बात है मल्टीप्लाई होगा, जो रिजल्ट आएगा है ना वो बाद में एडिशन होगा, लाइक दिस। तो this is a step by step systematic process जिसको पूरा इस्तेमाल करके, जिस पे काम करके हम पूरी पार्सिंग कर सकते हैं। तो I think operator precedence parsing का ये पूरा आइडिया, पहली बात How to identify whether a grammar is operator precedence grammar और not, and secondly किस तरह से इन पे ऑपरेशंस पे काम कर सकते हैं, पूरा आइडिया आई थिंक आपको समझ आया होगा। अब ये एक छोटा सा एडिशनल आइडिया है प्रेसिडेंस फंक्शन का। अब प्रेसिडेंस फंक्शन की क्या कहानी है ये आपको समझाता हूँ। देखिए अब पार्सिंग टेबल थोड़ा सा बड़ा है, है ना, और ये ऑलरेडी हमने फिल किया है, और कंप्यूटर या पार्सर जिसे हम बोल रहे हैं, जो सॉफ्टवेयर हमारा है, जो Algorithm है, वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है इसके साथ काम करने में। तो कभी-कभी आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि इसको आप प्रेसिडेंस फंक्शन टेबल जो नीचे आप मैंने पूरा बना के रखा है जस्ट सो that आपका टाइम कम लगे, इस पूरे टेबल में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो सीखना है। तो वो आपको सिखाता हूँ। ये देखने में थोड़ा भूती आपको लग रहा होगा बट विश्वास मानिए बहुत आसान है। तो स्टेप नंबर वन देखिए, ये टेबल तो हमने पहले से बना के और समझ के रखा है, इसमें कोई नई बात नहीं है। अब हम क्या कर रहे हैं, again on the left hand side let me call it F and on the right hand side let me call it G, और यहाँ पर हम एक बाइपार्टाइट ग्राफ बनाएंगे, या इतना कॉम्प्लेक्स करके काय को बोलूँ, एक ग्राफ बनाएंगे जहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको जो जो नजर आ रहा है, F I D, F star, F plus, F dollar, there you see, चार वर्टेक्स मेरे पास हैं। एंड राइट हैंड साइड पे सिमिलरली जी मैंने माना है तो G I D, G star, G plus, G dollar, ये चारों देखिए राइट हैंड साइड पे नजर आ गया। करना क्या है आपको पहले से पता है, प्रायोरिटी कैसे है, तो आप मुझे बताएं क्या I D I D में कोई प्रायोरिटी का अंडरस्टैंडिंग है? हम पहले से जानते हैं डिफाइंड नहीं है। I D star में, तब देखिए I D star में बताओ एफ I D और एफ स्टार में किसकी पावर ज़्यादा है या किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है? सर I D की ज़्यादा है, तो एज कैसे लगेगी? वाइट कलर से दिखाऊं वही वाला आइडिया, जिसकी पावर ज़्यादा है उसकी तरफ ग्रेटर वाला सिंबल आएगा, ध्यान से देखिएगा, जिसकी पावर ज़्यादा है। सिमिलरली I D की तो प्लस से भी ज़्यादा है, एक एज लगा दो, I D की तो डॉलर से भी ज़्यादा है, एक एज लगा दो, बहुत सिंपल है। अब जब आप स्टार के साथ कंपेयर करेंगे सबको, है ना, तो स्टार आईडी के साथ कंपेयर होगा, बट स्टार आईडी में कौन ज़्यादा है? आईडी, तो एज का डायरेक्शन ध्यान देना। सिमिलरली स्टार स्टार में ऑब्वियसली लेफ्ट हैंड साइड वाला ज़्यादा है, स्टार प्लस में स्टार ज़्यादा है, स्टार डॉलर में अगेन स्टार ज़्यादा, लाइक दिस। इधर देखो आईडी के साथ मैच करा और आई थिंक पूरी प्रोसेस आपको समझ आ गई होगी। कोई भी डॉलर की सबसे कम है बेचारे की, तो यहाँ देखो तीनों इनकमिंग है, यहाँ भी आई थिंक तीनों इनकमिंग ही आए होंगे। ये देखिए ये पूरा ग्राफ बन के हमारा तैयार हो गया है। हम्म? तो इस टेबल से स्टेप बाय स्टेप समझ रहे, कोई टेंशन नहीं है। इस टेबल से इस ग्राफ तक पहुंचना भी मेरे ख्याल से कोई बहुत अजीब बात नहीं है, बहुत आराम से बहुत सलीके से बात समझ आई। अब अगला काम क्या करना है, आपको हर एक वर्टेक्स से शुरू करना, ऊपर वाले से शुरू करेंगे, एक स्ट्रेट लाइन में आपको कहानी दिखेगी और आपको क्या करना है, आपको लॉन्गेस्ट पॉसिबल पाथ ट्रेवर्स करना है, छोटे से छोटा के बड़े से बड़ा, बड़े से बड़ा, लॉन्गेस्ट पॉसिबल पाथ ट्रेवर्स करना है। कैसे करेंगे ध्यान दीजिए। मैं एफ आई डी से शुरू करता हूँ, तो ऑब्वियसली इधर तो जा नहीं सकता, इधर नीचे जाऊंगा तो जल्दी नीचे पहुंच जाऊंगा। तो मैं कहाँ जाता हूँ, जी स्टार पे। नोटिस करो, एफ आई डी से जी स्टार, इधर अपने लेवल पे जा सकते हैं क्या? नहीं, मजबूरी है तो आई थिंक जी स्टार से एफ प्लस पे जाना पड़ेगा, एफ प्लस से जी प्लस पे ज़रूर जा सकते हैं, एंड देन जी प्लस से you can go to F dollar. और यही पूरी सीक्वेंस मैंने लिखी है जिसमें समझाया एक दो तीन चार, जो लॉन्गेस्ट पाथ लेंथ है वो है फोर, तो एफ आई डी हुआ फोर। बताओ बात समझ आई क्या? हम लॉन्गेस्ट पाथ लेंथ निकाल रहे हैं और जो पाथ लेंथ है वो उस टेबल में फिल कर रहे हैं। हाँ, सिमिलरली जी आई डी से चेक करो, इधर फाइव कैसे आ रहा है, जी आई डी, तो जी आई डी से मैं एफ स्टार पे गया, अभी देखो सेम लेवल पे भी ट्रेवर्स कर पा रहा हूँ। एफ स्टार से जी स्टार, जी स्टार से एफ प्लस, एफ प्लस से जी प्लस एंड जी प्लस से again you go to F dollar. और ये पूरी सीक्वेंस यहाँ मैंने लिख के रखी है, बट इस बार एक दो तीन चार पाँच लेंथ आ गई। सिमिलरली, और आप देखोगे अब मान लीजिए आपको जी स्टार सॉल्व करना है तो पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं, जी स्टार से ही आप आगे बढ़ सकते हो लाइक दिस। ऐसा करते जाओगे पूरी टेबल आपको नजर आएगी। यस, अब आप समझोगे फ़ायदा क्या हुआ। दरअसल ये जो हमारा ऑपरेटर प्रेसिडेंस टेबल है ना, उसका ही ये प्रेसिडेंस फंक्शन जो है ये एक ऑप्टिमाइज वर्जन है, आप कभी भी कंपेयर कर सकते हो। जैसे मैं कोई भी दो बातें पूछ लेता हूँ, जैसे मान लीजिए हमें देखना है एफ स्टार में या स्टार और आईडी है, ऐसे है, है ना, तो किसका पावर ज़्यादा है, जो कौन पहले सॉल्व होगा, लेफ्ट में है एफ, राइट में है जी। बताओ एफ स्टार का नंबर क्या है, सर एफ स्टार का नंबर है फोर। बताओ जी आई डी का नंबर क्या है, सर जी आई डी का नंबर है फाइव, तो ऑब्वियसली I D पहले सॉल्व होगा लाइक दिस। तो वो जो है पूरी कहानी थी हमने नंबर में कन्वर्ट कर ली, and by converting them into number पूरी प्रोसेस रिलेटिवली थोड़ा आसान हो जाती है, क्योंकि ये टेबल फॉर्मेट में है तो कंप्यूटर को भी इसको पढ़ना, समझना, प्रोसेस करना आसान लगता है। Yes, so this is the entire story. And एक मेरा मन नहीं मानता तो लास्ट में मैंने फिर से पूरा बॉटम अप पार्सर का एक पाँच नंबर का डिफरेंस बना के रख दिया था। I am not again not going into the idea, but in case कई बार मैं देख रहा हूँ यूनिवर्सिटी एग्जाम में एकदम डायरेक्ट पिन पॉइंट क्वेश्चन पूछ रहा है, तो अगर कोई कोई इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है यू कैन रेफर दिस, एक बार अपना नोट्स दोबारा से रिवाइज कर सकते हो। Yes, and that is all in chapter number two. Now we are all ready for chapter number three, that is syntax directed translation. आगे का पार्ट थोड़ा सा बोरिंग है, बहुत बोरिंग नहीं है, थोड़ा सा बोरिंग है, सब पहले से बता के चल रहा हूँ। Parsing is relatively very interesting, है ना, और Semester Exam में तो यूनिट बाय यूनिट आता है, तो obviously that is important, but as far as competitive exam is concern again these sections are not that important, लेकिन हम पूरे ईमानदारी से और तरीके से एक एक पॉइंट में कवर करूंगा। So now look at these ideas, लगभग लगभग सारे केसेस मैं कवर करूंगा जो यहाँ पर लिखा हुआ है, हर चैप्टर में हर यूनिट में आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ। तो let's start chapter three, syntax directed translation. So will go one by one. सबसे पहले समझिए, ऑलरेडी बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो हम अक्वायर कर ही चुके हैं। तो सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन क्या है, ये एक स्टेप है of you know overall compiler का, जहाँ पे ऑलरेडी हम क्या क्या कर चुके हैं। अभी सोचो, we have already done lexical analysis and we have already done syntax analysis, है ना। तो उसके बाद तीसरा नंबर अब ये सिमेंटिक एनालिसिस का। और जैसा हम जानते हैं इन जनरल इस बात का मतलब क्या है, यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जो भी ग्रामेटिकली तो स्ट्रिंग ठीक है, है ना, लेकिन वो मीनिंगफुल है कि नहीं। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि ग्रामेटिकली सही हो बट मीनिंगफुल ना हो, वो मीनिंग फाइंड करना वैसे भी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आइडिया। तो look at this, semantic analysis takes an abstract syntax tree, सिर्फ सिंटेक्स ट्री समझ सकते हो, and generate the syntax tree. अच्छा, I am sorry, takes an abstract syntax tree generated by syntax analysis phase as an input. तो सिंटेक्स एनालिसिस ने क्या जनरेट किया था, सिंटेक्स ट्री बोल लेते हैं डायरेक्ट। जो यहाँ से बाहर आता है that is known as annotated syntax tree, जिस पर हमने ऑलरेडी या अनोटेटेड पार्स ट्री भी बोल सकते हैं, जिसकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमने पहले ली है, आगे एग्जाम्पल से देखेंगे। इट परफॉर्म्स क्या क्या करता है, टाइप चेक करना कि सही टाइप चेकिंग हुई है कि नहीं, कहीं आपने इंटीजर को कैरेक्टर के साथ सम तो नहीं कर दिया, इस तरह की बेवकूफ़ी तो नहीं हुई है। स्कोप रेजोल्यूशन है ना, कौन से वेरिएबल का कौन से फंक्शन का क्या स्कोप है, वो सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करना। वैलिडेट सिमेंटिक कंसिस्टेंसी एंड मतलब मीनिंगफुल सब कुछ परफेक्ट होना चाहिए, ensuring that the operation and the expression in the source code are according to the language rules and semantics. तो सब कुछ अब ऑब्वियसली मीनिंगफुल की डेफिनेशन इतनी वाइड है ना, तो मोटा मोटा बोल सकते हैं सब कुछ परफेक्ट ऑर्डर में है कि नहीं है, वो हम यहाँ पे सिमेंटिक एनालिसिस में चेक करेंगे। एक और बात जो नोटिस करने वाली है, this is the last phase of kind of जहाँ पे हम एरर पकड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं। एक बार अगर सिमेंटिक्स एनालिसिस हमारा कंप्लीट हुआ तो अगले फेज में तो सर उसके बाद हम कन्वर्जन चालू कर देते हैं, which is like intermediate code generation, जो इसी यूनिट का पार्ट है, है ना। ओके, नाउ अब ये काम होता कैसे है, देखिए हमारे पास कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर तो है ही है, है ना। तो we have context free grammar. अब उसके साथ अभी ध्यान से आप समझेंगे, हम दो चीज़ एसोसिएट करते हैं। One is called semantic rules, अभी एक एक करके समझाऊंगा आपको, and one is called semantic actions. कुछ रूल्स और कुछ एक्शंस हम उन पर ऊपर लेते हैं, जनरलाइज कर देते हैं सीएफजी को, और इन तीनों को मिला के हम बोलते हैं सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन, जो आपकी यूनिट का या आपके चैप्टर का टाइटल है। Are you getting it? तो ग्रामर की अंडरस्टैंडिंग तो आपको पहले से है, व्हाट इज सीएफजी और how CFG works. Along with that semantic rule और सिमेंटिक एक्शन को हम मर्ज करते हैं और ओवरऑल जो बनता है वो हमारा सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन है। अभी आगे जाके आप समझेंगे इनका इस्तेमाल ना, ये जो पूरा एसडीटी है, एसडीटी का इस्तेमाल टेक्निकली तो हमने ये पता लगाने के लिए किया है कि ग्रामर के अंदर या जो स्ट्रिंग हम बना रहे हैं उसके अंदर कोई सिमेंटिक मिस्टेक है कि नहीं। बेसिक आइडिया तो इतना ही है, लेकिन आगे जाके हम देखेंगे इसका इस्तेमाल कोड जनरेशन के लिए, intermediate code generation, symbol table में वैल्यू भरने के लिए, एक्सप्रेशन इवैल्यूएशन के लिए, इवन इनफिक्स्ड को पोस्टफिक्स प्रीफिक्स में कन्वर्ट करने के लिए हर तरीके से किया जा सकता है। आप ऐसा समझो ग्रामर के प्रोडक्शंस के साथ अगर मैं छोटी छोटी प्रोग्रामिंग एसोसिएट कर दूं तो बेसिकली मैं कुछ भी कर सकता हूं, कुछ भी चेक कर सकता हूं, कुछ भी एक्शन ले सकता हूं। वही हम यहाँ पे कर रहे होते हैं। Compiler में एक चीज़ आप नोटिस करते हैं, एकदम पहली बार जब आप ये आइडिया, कोई भी आइडिया देखते हैं ना, तो थोड़ा सा अजीब लगता है, कंफ्यूजिंग लगता है, you are you you doesn't understand कि क्या बात हो रही है, लेकिन फिर धीरे धीरे चीज़ें सॉर्ट होने लगती हैं। तो I directly jump to some questions, कुछ बेसिक क्वेश्चन ट्राई करेंगे जिससे मोटा मोटा आपका आइडिया क्लियर होगा। Then again I will go back to the theory part, जैसा मैं पहले से करते आया हूँ। तो ये क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से, और यहाँ पे आपको समझेगा सिमेंटिक रूल, सिमेंटिक एक्शन का क्या मतलब है। तो ये बोल रहा है consider the following grammar along with the transition rule where uh, this hash and percentage operator blah blah blah, बहुत सारी इसने कहानी लिख दी। पूछ रहा है बेसिक बात कि ये एक एक्सप्रेशन है और आप बता दो इस एक्सप्रेशन का मतलब क्या होगा। आप चाहो तो एक मिनट ले लो, दस सेकंड ले लो, पढ़ लो एक बार ध्यान से। अब देखो, वैसे तो समझ आता है कि एक एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन सॉल्व करना है, बट हैश का और परसेंटाइल का मतलब क्या है। अब देखो, विद एवरी प्रोडक्शन ना we have certain semantic rules. Grammar की कुछ अंडरस्टैंडिंग है वो हमें समझाती है ऑपरेटर्स पे कैसे काम करना है, और हैश और परसेंटाइल का क्या मतलब है वो आपको पता लगेगा इन सिमेंटिक रूल्स से। जैसे आप देखोगे हैश का मतलब समझ आता है मल्टीप्लाई है, और एक्चुअली इस प्रोडक्शन में करना क्या है, बेसिकली एस और टी की जो वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई करना है और एस वैल्यू में पहुंचा देना है। अब एस और एस रिपीटिशन है, इसमें कंफ्यूजन ना हो तो आमतौर पर सबस्क्रिप्ट लगा के इसको एस वन करके बोल देते हैं, ये आइडिया है। ये भी समझ आता है कि जो परसेंटाइल है इसका एक्चुअल मतलब डिवीजन है। अब अगर मल्टीप्लिकेशन डिवीजन है वो तो हम कर लेंगे, लेकिन प्रायोरिटी एसोसिएटिविटी, अब एक बात नोटिस करिए, अगर मैं आपसे बोलूँ कि मेरे को मल्टीपल टाइम मल्टीप्लाई जनरेट करना है तो कैसे करूँगा, एस का रिकर्शन है, और ध्यान से आप देखेंगे तो मैं इसको इस, इस मल्टीप्लाई लिख देता हूँ बिकॉज हैश का मतलब दरअसल मल्टीप्लाई है। बोल रहा हूँ आप ध्यान से देखेंगे तो अंडरस्टैंड ये लेफ्ट रिकर्शन है, है कि नहीं। तो अब बताओ अगर बैक टू बैक दो मल्टीप्लाई होंगे तो पहले क्या सॉल्व होगा सर, पहले लेफ्ट वाला सॉल्व होगा, इजंट इट। इसका जो रिजल्ट आएगा फिर वो आगे सॉल्व होगा। इसका मतलब हम ये भी समझ गए कि दिस हैश, पहले मैं एक काम करता हूँ स्टेप बाय स्टेप इसको लिखना चालू करता हूँ, है ना। तो ये तो समझ आ ही गया कि हैश का मतलब है मल्टीप्लाई और परसेंटाइल का मतलब है division. So twenty multiply ten divide by five multiply eight divide by two and divide by two. मैं आपको ये भी समझा पा रहा हूँ कि क्योंकि देखो इन दोनों में ही लेफ्ट रिकर्शन है, तो वेदर दिस मल्टीप्लाई और whether this division both of them are left to right associative. तो यानी कि अगर बहुत सारे होंगे तो पहले आप लेफ्ट वाला सॉल्व करेंगे। इनमें आपस में प्रायोरिटी कैसे है, अब नोटिस करो, एस से आप टी पे जा सकते हो बट टी से दोबारा एस पे नहीं आ सकते। तो ये ग्रामर का बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। तो अगर मैं दोनों जनरेट करना चाहूँ, है ना, मान लीजिए कि मैं इधर से जाता हूँ एस से टी के पास और टी से मैं एक ये परसेंटाइल आर जनरेट कर लेता हूँ एंड then I terminate. तो ऑब्वियसली क्योंकि आप देख रहे हो ट्री में नीचे की तरफ डिवीजन जनरेट हो रहा है, परसेंटाइल नीचे आएगा। ट्री में जो नीचे आता है वैल्यू बॉटम अप फैशन में कैलकुलेट होती है, वो पहले सॉल्व होता है। तो इसका मतलब इस ग्रामर के हिसाब से अगर देखें तो डिवीजन का जो प्रायोरिटी है वो ज़्यादा होगा कंपेयर टू मल्टीप्लाई। जैसे मैथ में मानते हैं बराबर होगा, यहाँ मैथ नहीं चल रहा, यहाँ ग्रामर चल रहा है, रूल आपके सामने है। तो इसे देख के समझ आता है कि डिवीज़न पहले सॉल्व होगा और मल्टीप्लाई बाद में सॉल्व होगा। क्यों? क्योंकि अब जब भी आप ट्री बनाएंगे आप देखेंगे डिवीज़न का जो रिप्रेजेंटेटिव है परसेंटाइल वो हमेशा ट्री में नीचे की तरफ आएगा और वैल्यू नीचे से ऊपर की तरफ सॉल्व होंगी। Yes, that is a reason. तो इसको ज़रा मैं क्लियर कर दूं। सो, अब इन दोनों बातों को समझ के सर हमें पूरा पैटर्न ही समझ आ गया। और आप बोलो तो मैं ट्री भी नीचे से ऊपर की तरफ बना देता हूँ, so will get a better understanding. ऐसे ही करता हूँ बल्कि, है ना, आपको साथ साथ ये समझ भी आएगा कि हुआ क्या। तो there you see 20 multiply by 10 divide by 5 multiply by 8 and divide by 2 and divide by 2। तो ग्रामर से देख के हमने समझ लिया कि पहले तो सर मल्टीप्लाई, पहले डिवीज़न सॉल्व होगा, पहले डिवीज़न सॉल्व होगा। चलिए बॉटम अप फैशन में शुरू करिए और लेफ्ट एसोसिएटिव है तो ये दोनों पहले सॉल्व होंगे और शायद यहाँ पर आपको मिलेगा 2। यहाँ पर मल्टीपल है लेकिन पहले लेफ्ट वाला सॉल्व होगा, इधर मिलेगा 4 एंड आई थिंक 4 डिवाइड बाय 2 करेंगे तो इधर दोबारा आपको 2 मिलेगा। यस, अब आपके पास सिर्फ 20 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई 2, ये तो सॉल्व हो चुका है, है ना। मल्टीपल मल्टीप्लिकेशन है, पहले लेफ्ट वाला सॉल्व होगा, तो अब 20 multiply by 2 will be 40 and I think this 40 multiply by 2 will be 80, so answer हो गया 8080। तो अब थोड़ा थोड़ा सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन कैसे काम करता है वो भी आपको समझ आया, आपने ग्रामर भी देख ली, अभी मैंने पढ़ा, अभी हमने पढ़ा था ना एक्सप्रेशन इवेल्युएशन के लिए आप एसडीटी लिख सकते हैं। तो this is a grammar where you have certain rules जिनका इस्तेमाल करके आपने एक एक्सप्रेशन को इवेल्युएट कर लिया in the bottom of fashion. अब यहाँ मैंने इतना लिखा नहीं, वरना आप चाहे और डिटेल में लिखो। कैसे, यहाँ देखो ये कैसे आया 20, 20 is kind of an ID. ID कैसे आता है, तो कहना इसे r dot value is equals to 20। अब वो r किस में कन्वर्ट होगा, वो कन्वर्ट हुआ होगा t में, so t dot value is equals to 20, है ना। और यहाँ पर क्या है, अब इन दोनों के बीच में अगेन ऐसा ही होगा एंड then कन्वर्ट करते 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 बैक टू बैक हम ऊपर तक आए होंगे। That is idea.
एक और क्वेश्चन ट्राई करिए, यहाँ देखिए, अच्छा यहाँ पर भी हैश और एंड में गेम खेला है इस बार। अब मोटा मोटा आपको आइडिया हो ही जाएगा अप्रोच क्या है। और ये सारे के सारे यू सी मैं पीवाईक्यू की ट्राई आपको करा रहा हूँ, so that you get actual understanding कि यार एक्चुअल क्वेश्चन किस तरह का आ रहा है और किस तरह से हम उसे अप्रोच कर सकते हैं। तो अगेन आप मुझे बताएं, दो तीन बातें नोटिस करें तो लगभग लगभग सेम पैटर्न नहीं, थोड़ा चेंज है। नोटिस करिए, ये जो रिकर्शन है लेफ्ट रिकर्शन है, इसका मतलब हैश जो है और हैश और एक्चुअली किसके बराबर है, हैश फिर वही hash and multiply are same thing, so basically this is left to right associative. But there you see, अच्छा टी जो है वो भी लेफ्ट रिकर्शन ही रख रहा है, है ना। तो ये भी सर क्या नाम हुआ इसका, this is and, but actually इसका मतलब इस बार इसने क्या रखा है, एडिशन प्लस है। This is also left to right associative. हालांकि एक चेंजेस ग्रामर के हिसाब से देखोगे फिर वही कहानी, ग्रामर ऊपर से नीचे की तरफ आती है, एंड बाद में बनेगा बट पहले सॉल्व होगा क्योंकि वैल्यू बॉटम अप फैशन में सॉल्व होंगी, है ना। तो वैसे जब हम जनरल मैथ्स में काम करते हैं तो प्लस की जो प्रायोरिटी है वो कम होती है रिलेटिव टू मल्टीप्लाई, है ना। बट इस ग्रामर को इस तरह से लिखा गया कि आपको समझना है कि प्लस पहले सॉल्व होगा क्योंकि वो ट्री में नीचे की तरफ आ रहा है और ट्री बॉटम अप फैशन में कैलकुलेट होगा लाइक this, है ना, और तब आप इसे बना पाएंगे। सो, अगर मैं बोलूँ एग्जैक्टली ये क्या है, so this two three five six and four, ये हैश नहीं है सर, ये मल्टीप्लाई है, hash is nothing but multiply, और ये एंड नहीं है, ये प्लस है। This is the idea. और मैं आपसे बोल रहा हूँ यहाँ प्लस की प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो चलिए पहले प्लस को सॉल्व करिए, लेफ्ट एसोसिएटिव है तो पहले ये सॉल्व होगा, ये बनेगा एट, फिर ये सॉल्व होगा, ये बनेगा ten, and then you see multiply, so two and multiply is left associative again, so this is like sixteen and sixteen into ten, so that will be one hundred and sixty. Hmm? तो आई होप अभी थोड़ा थोड़ा दो क्वेश्चन बैक टू बैक हमने सॉल्व कर लिए एक्सप्रेशन इवेल्युएशन पे। तो किसी भी एक्सप्रेशन को इस सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन की वजह मदद से कैसे सॉल्व किया जाता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरा, I am not going into exact, क्योंकि मेरा काम है यहाँ पे आंसर निकालना, मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूँ, वरना मेरे को करना चाहिए क्या, मैं एक छोटा सा पैटर्न आपको बना के भी दिखाता हूँ, इतना बड़ा ग्रामर नहीं, एक प्लस मल्टीप्लाई वाला बना के दिखाता हूँ। इमेजिन करिए, इमेजिन करिए कि हमने ये पहला प्रोडक्शन लिया, E tends to E, E one या ई लिख दीजिए, एक ही बात है, ई हैश टी, और एक प्लस भी जनरेट कर लेता है। सो ई से मैं चला जाता हूँ टी के पास और टी से मैं बना लेता हूँ टी एंड F, है ना, एंड then I terminate. तो ये आ गया टी से एफ और एफ से आया नंबर और ये आया एफ से नंबर और अगेन ये आया टी से एफ और ये आया एफ से नंबर। ये एक वैलिड ट्री हुआ। Number and number hash number, number कुछ भी मान लेते हैं, let me say this number is two, this number is three, this number is four. अब देखो सिंटेक्स डायरेक्टली ट्रांसलेशन वैल्यू कैसे ऊपर लेके जा रहा है, you see F dot, ये नंबर में डायरेक्ट एफ का नंबर का जो वैल्यू है वो एफ का वैल्यू है। तो ऐसे समझिए, you tell me, एक अलग पेन से लिखता हूँ so that you can identify. Now what is number dot value? It is 2. What is number dot value? It is 3. So what is f dot value? Again it is 2. So what is f dot value? It is 3. So what is t dot value? T dot value is again 2, ऊपर चल रहा है। हमें पता है एंड का मतलब क्या है सर, एंड का एंड का एंड का मतलब प्लस है। So this will be, what is t dot value? T dot value will be 5. ठीक कर रहा हूँ ना। What is e dot value? Again this will be 5 only. What is number dot value? This will be 4. What is this value? This is again 4. What is this value? This is again 4. What is uh, क्या नंबर आया था ये? This is 5 ना? Yes. What is 5 hash 4? Now hash means multiply, so 5 hash 4 is nothing but 20. So I hope आपको पूरा पैटर्न अब तो पक्के से ही समझ आ गया होगा, मैंने कोई कसर छोड़ी नहीं है। तो कोई एक्सप्रेशन डायरेक्ट दे उसे कैसे सॉल्व करना है आप जानते हैं। बॉटम अप फैशन में ट्री कैसे कैलकुलेट किया जाना है और क्या प्रोसेस है ओवरऑल उस पर काम करने की, तो I think ये आइडिया भी आपको क्लियर हो रहा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now look at this, एक और क्वेश्चन, और ये थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से लिखा, आपको मजा आएगा। This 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 this, और आपको क्या करना है, आपको बताना है कि ऑब्वियसली ट्री कैसे बनेगा, स्ट्रिंग क्या नोटिस करिए। तो पहले ट्री बना के हम ये स्ट्रिंग ट्री की मदद से स्ट्रिंग बनाने की कोशिश करते हैं और आपको खुद में खुद समझ आ जाएगा कि यहाँ मैं क्या बात करना चाह रहा हूँ। तो मेरे को क्या बनाना है नोटिस करो, एक प्लस बनाना है, एक मल्टीप्लाई बनाना है, है ना। तो मैं टेबल बनाना, ट्री बनाना शुरू करता हूँ। So this is like E tends to E plus T, यहाँ तक की बात फिक्स हो गई, प्लस मिल गया। प्लस के राइट में मेरे को बनाना है मल्टीप्लाई, तो टी से मैं यूज़ करता हूँ टी मल्टीप्लाई एफ, ठीक चल रहा है ना, टी मल्टीप्लाई एफ, परफेक्ट है sir. And now that is okay. अब जल्दी से इसे कंप्लीट करते हैं। तो टी से एफ से ई से क्या मिलेगा, ई से मिलेगा टी, टी से मिलेगा एफ और एफ से आपको मिलेगा नंबर।
टी से आपको मिलेगा एफ और एफ से अगेन आपको मिलेगा नंबर, और यहाँ पर आपको एफ से मिलेगा नंबर। और क्या क्या नंबर है नोटिस करिए, ये नंबर है टू या नंबर डॉट वैल्यू, मुझे पता नहीं क्या कराएगा। This is this is three and this is four. ये लीजिए सर, ट्री बना के हमने तैयार कर लिया। अब देखते हैं इस बार क्या एक्शन लेना है। पार्सिंग होती है बॉटम अप फैशन में, तो यहाँ देखिए हर किसी के साथ हमने सिमेंटिक एक्शन नहीं रखा है। एक एक्शन यहाँ पे है, एक एक्शन यहाँ पे है, एक एक्शन यहाँ पे है। बॉटम अप पार्सिंग कर रहा हूँ, नोटिस करिए। जब नंबर एफ में कन्वर्ट होगा, कोई एक्शन लेना है क्या? हाँ लेना है, प्रिंट नंबर का वैल्यू, नंबर का वैल्यू टू है। उसके बाद एफ टी में कन्वर्ट होगा, देर यू सी कोई एक्शन नहीं लेना। उसके बाद टी ई में कन्वर्ट होगा, देर यू सी कोई एक्शन नहीं लेना। अब यहाँ से आगे चलते चलते हम इधर आएंगे, नाउ ये नंबर एफ में कन्वर्ट होगा, at there you see there is a semantic action, आपको क्या करना है, वैल्यू प्रिंट करना है, एंड दिस इज लाइक थ्री, तो टू के बाद थ्री आ जाएगा। एफ कन्वर्ट होगा टी में, again I think no action is been taken. Further यहाँ रुकना पड़ेगा और ये नंबर कन्वर्ट होगा एफ में, so they you write four. And finally अब ये पूरा हैंडल मिला। टी स्टार एफ जब टी में कन्वर्ट होता है, T star F, now you print a star, तो क्या क्या प्रिंट हो रहा है नोटिस करिए, मैं लिखते जा रहा हूँ। And finally E plus T, ये हैंडल मिला जो फाइनली कन्वर्ट होगा ई में, and now you write plus. कोई बता सकता है क्या हुआ? हाँ, तो ध्यान से आप नोटिस करेंगे तो समझेंगे, शायद ये इनफिक्स से पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करने का तरीका है। बिकॉज अगर मैं आपको याद दिलाऊं, टू प्लस थ्री मल्टीप्लाई फोर, अगर इसको पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करने जाएं तो बोलो क्या करेंगे? सबसे पहले आप थ्री और फोर को कन्वर्ट करोगे, है ना, तो ये बन जाएगा two plus three four star. Postfix समझते हैं, जहाँ पे ऑपरेटर ऑपरेंड के बाद में लिखते हैं। तो आमतौर पे जैसे मान लीजिए हम लिखेंगे ए प्लस बी, पोस्टफिक्स कहता है नहीं, पहले दोनों ऑपरेटर लिखो, उसके बाद जो ऑपरेशन करना है वो लिखो, लाइक दिस। तो वही यहाँ पे हुआ। अब ये एक ऑपरेंड है, ये एक ऑपरेंड है, सॉल्व करेंगे तो first operand and then second operand and then you write plus, और एग्जैक्टली सेम ही पैटर्न हमारा आया। तो अब आप आई थिंक समझ सकते हैं क्या कर रहा है। तो ये ग्रामर अलॉन्ग और, और I should say this S D T can be use to convert infix to postfix. तो आपने देखा दो अलग अलग, आप एक्सप्रेशन इवैल्यूएशन कर सकते हैं, आप इनफिक्स को पोस्टफिक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, और जैसे जैसे आगे बढ़ते जाता है ना अंडरस्टैंडिंग हमारी एनहेंस होती जाती है। एक और आइडिया आपको समझाता हूँ, ये और मज़ेदार है। यहाँ पे आप नोटिस करोगे अगेन प्रोडक्शंस के साथ मैंने कुछ सिमेंटिक एक्शंस लिखे हैं, बट नोटिस करने की बात क्या है, ये जो सिमेंटिक एक्शन है प्रोडक्शन के बीच में लिखा हुआ है, ध्यान से देखो। तो एक्चुअल प्रोडक्शन है प्लस टी आर, बट मैं टी आर तक पूरा नहीं लिख रहा, मैं right hand side of the production के बीच में एक्शन लिख रहा हूँ। अब इससे क्या होता है आपको समझाता हूँ, पैटर्न पकड़िए। नाइन प्लस फाइव प्लस टू मेरे को बनाना है, ग्रामर से बनाने की कोशिश करता हूँ, तो पहले आप बना लो।
So S tends to T R, छोटे छोटे केस डायरेक्ट ऑब्जर्व कर सकते हैं। ये एस से हमने टी आर बना लिया, अभी टी तो सीधे नंबर पे लेके जा रहा है, कोई ऑप्शन है नहीं, तो using T I will go to a number, but दो बार प्लस बनाना है तो रिकर्शन यूज करूंगा। So this is like R T, R tends to plus T R, plus T R, ये तो एक्शन है, है ना, इसको अलग समझो। फिर से आई थिंक रिकर्शन यूज करना पड़ेगा। Now this T will again become a number, और यहाँ से देखो फिर से प्लस टी आर हमको मिलने वाला है, ठीक बात है ना। And now I think we can terminate. तो टी से आप दोबारा नंबर बना सकते हैं और आर को आप कर दीजिए बाद में एप्सिलॉन, इसकी कहानी खत्म। क्या नंबर, क्या हमें प्रिंट करना था, nine plus five plus two. So can I say this is nine and this is five and this is two. Notice करिए एक बार पूरी बात ऑब्जर्व कर पा रहे हैं क्या? यस। अब देखिए एक्शन क्या लेना है वो आपको समझाता हूँ। बॉटम अप फैशन में प्रिंट क्या होगा। सबसे पहले नीचे से चलूँ, सबसे पहले ये नाइन कन्वर्ट या नंबर कन्वर्ट होगा टी में, and there is action print value. तो पहला प्रिंट हुआ नाइन, नोटिस करिए। देन मेरे को कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, कोई फर्दर हैंडल नहीं मिल रहा, handle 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 handle. Now this five will be converted to T, और फाइव कन्वर्ट हुआ टी में, again there is an action five print करना। बट ध्यान से देखिए, क्या मैं प्लस और टी तक ऑलरेडी पहुंच चुका हूं? हाँ। और जैसे मैं यहां तक पहुंचा ना, सी ये सिमेंटिक एक्शन बीच में लिखने का मतलब ही है कि आपको आर नहीं चाहिए, आप यहीं पे एक्शन रन कर दो। तो अब क्योंकि मैं यहां तक पहुंच चुका हूं तो प्लस यहीं पे प्रिंट हो जाना चाहिए। देखिए फॉलो कर पा रहे हैं क्या? यस। फिर मैं आगे बढ़ूंगा, दिस आर तो अभी मुझे मिला नहीं, अब ये टू कन्वर्ट होगा टी में, I two, and again मेरे को प्लस और टी मिला, तो अब मैं दोबारा से ये सिमेंटिक एक्शन प्लस वाला फिर से प्रिंट कर सकता हूँ। अब आप एप्सिलॉन कन्वर्ट करिए आर में, हैंडल मिलेगा यहाँ से आर, फिर एक और हैंडल मिलेगा यहाँ से आर, फिर टी और आर मिलेगा यहाँ से एस। तो पूरा पैटर्न सॉल्व हो जाएगा। बट इस क्वेश्चन में फॉर प्रैक्टिस एक नया आइडिया क्या था, that it is not necessary कि मान लीजिए alpha tends to beta gamma कोई प्रोडक्शन है, सिमेंटिक रूल उसके बाद ही लिखा हो। ऐसा भी हो सकता है कि you know beta और गामा के बीच में कहीं हमने सिमेंटिक रूल बना दिया हो। तो सिमेंटिक रूल रन कब होगा? जैसे ही आप बीटा को पालेंगे, बीटा तक पहुंच जाएंगे, उसी समय आप सिमेंटिक रूल रन कर सकते हैं। आपको पूरे पैटर्न के लिए वेट करने की जरूरत नहीं है, है ना। This is idea. So again I think this is a similar kind of question. इसको आप होमवर्क में मतलब खुद से एक बार ट्राई कर सकते हो, वही पैटर्न है। दैट विल बी उल्टा हमारा टाइम थोड़ा सा बढ़ा देगा। कुछ नई बात होगी तो आपको बताऊंगा। अब ये क्या है, ये भी एक पैटर्न है, आप चाहे तो देख सकते हो। बॉटम अप पार्सिंग में ए ए बी एक स्ट्रिंग है, ग्रामर आपके पास है, बॉटम अप फैशन में बनानी है, बताना है प्रिंट क्या होगा। So again I think this is repeated. Now अब एक छोटा सा थ्योरेटिकल डिस्कशन करता हूं।
एट्रीब्यूट्स पे। तो ग्रामर से जो नॉन टर्मिनल्स हम बना रहे हैं, ये जो वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं, ये जो टाइप डिफाइन कर रहे हैं, इनको हम बोलते हैं एट्रीब्यूट्स। इनकी क्लासिफिकेशन है और थोड़ा थ्योरेटिकल टॉपिक है, बट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, तो समझना ज़रूरी है। I will go one by one. Attribute, attribute attach relevant information like strings, numbers, types, memory location, code fragment और grammar symbols of the language which are used as a label of a node in the parse tree. तो बहुत भारी भरकम भाषा है, बट आम आमतौर पर ऐसा समझिए, जितना भी इंफॉर्मेशन, जितना भी डेटा डेटा जो है, मेटा डेटा भी बोल सकते हैं, जो पार्स ट्री के नोड के साथ एसोसिएट होता है, उनको हम एट्रीब्यूट बोलते हैं। तो मान लीजिए अगर मैं ऐसा लिख रहा हूँ ना, x tends to y plus z, तो ये वाई जेड एक्स ये सब एट्रीब्यूट्स हैं, ऐसा समझो। अब इनके कुछ कैटेगराइजेशन होगा, वो आगे देखेंगे। The value of each attribute at the parse tree of the node is determined by semantic rule associated with the production applied at the node. जैसे मैंने आपको बताया, अभी हमने सॉल्व किया, तो कहीं पे लिखा है E plus V is equals to जो भी वैल्यू आ रहा है, तो जो भी उस पार्स ट्री के ऊपर, जो भी नोड के ऊपर रूल लिखा है, उसका इस्तेमाल करके हम एट्रीब्यूट्स की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, समझ आता है हमें। Defining the syntax specific information of the language construct, जो भी सिंटेक्स उस लैंग्वेज का है उसके हिसाब से हम काम करते हैं। अब यहाँ पर, यहाँ पर समझने की बात क्या है कि एट्रीब्यूट्स को हम दो क्लासेस में डिवाइड करते हैं। One is called synthesized attribute and one is called inherited attribute. Notice करिएगा कौन कौन सा, synthesized attributes and inherited attribute. अब दोनों में क्या डिफरेंस है, एग्जाम्पल समझिए। ये थोड़ा थ्योरेटिकल है बट मैं बार बार याद दिला रहा हूँ, ये बड़ा यार इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया, इवन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछ लेते हैं। So I will go one by one. Synthesized attributes are derived from a node's children within the parse tree, and a syntax directed definition relies solely on these attributes in terms and as attributed. Uh, एक टाइप है। लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है, जब आपकी जो वैल्यू है वो आपके चिल्ड्रन की वैल्यू पे डिपेंड करे, उस तरह के एट्रीब्यूट को सिंथेसाइज एट्रीब्यूट कहते हैं। जैसे यहाँ पे मैं लिख के बता रहा हूँ कि ए से एक प्रोडक्शन है, A tends to X Y Z, और ए की जो वैल्यू है ए डॉट एस मतलब A is a synthesize attribute. A की जो वैल्यू है वो एक्स पे, वाई पे और जेड पे, ये डिवीजन नहीं है, ये तो मैं बता रहा हूँ तीन पैरामीटर हैं। इन वैल्यूज का इस्तेमाल करके जब आप ए, ए की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, इसी वजह से ए सिंथेसाइज एट्रीब्यूट है। तो फॉर एग्जांपल देखिए, ये इस ट्री में जितने भी आपको दिखेंगे सब सिंथेसाइज एट्रीब्यूट्स हैं। बताओ ये ई का वैल्यू किस पे डिपेंड है? अपने चिल्ड्रन पे, ई और टी पे है कि नहीं? ये टी किस पे डिपेंडेंट है? अपने चिल्ड्रन पे। तो जब आप अपने चिल्ड्रन की वैल्यू पे डिपेंडेंट हो और उस बेस पे आपकी वैल्यू कैलकुलेट हो, इस तरह के एट्रीब्यूट्स को सिंथेसाइज एट्रीब्यूट्स कहते हैं। ग्रामर में वो ऐसे नजर आएगा कि पेरेंट ऑब्वियसली आपको मिलेगा on the left hand side of the production और चिल्ड्रंस आपको मिलेंगे on the right hand side of the production, है ना। ये कहानी है, यही बात बस यहाँ पर हमने लिखी हुई है।
S attributed definition allow parse tree to be annotated from leaf towards the root, enabling parser to directly evaluate semantic rule during the parsing process. अब ये कह रहा है कि अगर कोई इस तरह के एट्रीब्यूट्स का इस्तेमाल करेगा ऑब्वियसली, तो वैल्यू कैसे कैलकुलेट करनी पड़ेगी, बॉटम अप है, you can't go top down ना। इस ई की वैल्यू मैं तब तक कैलकुलेट कर ही नहीं सकता जब तक इसके चिल्ड्रन की वैल्यू मेरे पास ना आ चुकी, ऑब्वियस बात है। तो यहाँ पर ऑब्वियसली हमें नीचे से ऊपर की तरफ जाके कैलकुलेट करना पड़ता है। एक दूसरा है, दूसरा टाइप कॉल्ड इनहेरिटेड एट्रीब्यूट। मुझसे बोलो इनहेरिटेड एट्रीब्यूट, ये क्या कहानी है? The attribute whose values are evaluated in terms of the attribute value of the parent and left sibling is known as inherited attributes. So we got a very simple example. मान लीजिए यही मेरे पास लिखा हुआ है D tends to TL। अगर L की वैल्यू या तो अपने लेफ्ट सिबलिंग पे या तो अपने पेरेंट पे डिपेंड हो, है ना, तब इस तरह के टाइप को हम क्या बोलते हैं, इनहेरिटेड एट्रीब्यूट बोलते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए बताया गया है सिमेंटिक एक्शन क्या है, T dot type is equal L dot type is equal to T dot type. तो L का जो भी टाइप है, maybe it is a integer character जो भी है, ये किससे इनहेरिट कर रहा है, T से कर रहा है। T का जो टाइप है वो L का टाइप है, लाइक this. तो इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे, inherited attribute. Yes, inherited attribute are convenient for expressing the dependence of programming language constructs on context in which it appears. तो बेसिकली टाइपिंग के लिए, टाइप मतलब टाइप कास्टिंग करने के लिए, बताने के लिए कौन सा किस को किसका डेटा टाइप क्या है, उस तरह के केस में हम इनहेरिटेड एट्रीब्यूट यूज करते हैं। अच्छा, ऑब्वियसली क्योंकि यहाँ पर आपकी जो वैल्यू है वो आपके पेरेंट पे या आपके लेफ्ट सिबलिंग पे डिपेंड होगी, तो यहाँ पर हम टॉप डाउन नहीं, left to right and top to down idea follow करते हैं। वो आगे एग्जांपल में भी हम देख लेंगे, है ना। तो दो तरह के एट्रीब्यूट हो गए, बताइए कौन कौन से, synthesize attributes one idea, inherited attribute अलग आइडिया। अगेन अगर पूरी बात में कहीं कंफ्यूजन हो तो जैसा मैं आमतौर पे करता हूँ कि पूरा का पूरा कैरेक्टराइजेशन मैंने बना कर रख दिया, difference, it's a five mark difference, you can go into it, और अलग से एक एक पॉइंट बिल्कुल क्लियरली मैंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है। अब ध्यान से समझिए, ये जो सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन है इसको भी हम दो टाइप में कैटेगराइज करते हैं। एक टाइप कहलाता है एल एस एट्रीब्यूटेड, एक कहलाता है एल एट्रीब्यूटेड। ये डिफरेंस कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, Semester Exam यूनिवर्सिटी में। तीन ही पॉइंट लिखना हूँ, बड़े इंपॉर्टेंट है। पहला एस, ये बेसिकली इसका सबसेट है, आपको आसान भाषा में बताऊं तो, है ना। एस एट्रीब्यूटेड कहता है कि मैं सिर्फ सिंथेसाइज यूज करूंगा, एल एट्रीब्यूट कहता है कि मैं इनहेरिटेड और सिंथेसाइज दोनों यूज कर सकता हूं, एज सिंपल एज that. पहला डिफरेंस याद रखना है। Semantic actions are placed on the extreme right, हम देख चुके हैं।
अगर अल्फा टू बीटा गामा है तो जब प्रोडक्शन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ही आप सिमेंटिक एक्शन लिख सकते हैं एस एट्रीब्यूटेड स्कीम में। जबकि अगर एल एट्रीब्यूटेड स्कीम है तो ए जो हमने पहले समझा ना, अब मान लीजिए मैं स्टार्टिंग में भी लिख सकता हूँ या मैं बीटा और गामा के बीच में कहीं पर भी सिमेंटिक एक्शन लिख सकता हूँ। This is the idea. ये ऑब्वियसली बॉटम अप पार्सिंग में इवैल्यूएट करते हैं, हमने समझा है, क्योंकि यार जब नीचे की जितने क्वेश्चन सॉल्व किए यही वाले किए थे ना बॉटम अप वाले पैटर्न में, ऐसे यहाँ attributes are evaluate by traversing parse tree depth first left to right. तो again left to right fashion में डेप्थ फर्स्ट फैशन में हम चलते जाएंगे, ये आइडिया है। तो I think ये दोनों का डिफरेंस भी आपको समझ आया होगा। सो, वैसे तो ये चैप्टर सेम है but this is major idea भी चलता रहेगा, सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन भी, बिकॉज इंटरमीडिएट कोड में भी कई बार वो लॉजिक यूज होता है। But now the next idea is intermediate code. तो सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन के बाद हम एक जेनेरिक फॉर्मेट पे आते हैं जिसे हम बोलते हैं इंटरमीडिएट कोड। अब उसकी क्या कहानी, उसका क्या पैटर्न है, आइए उसको जानते हैं। तो भाई बात करते हैं इंटरमीडिएट कोड जनरेशन की। I will go point by point. सबसे पहले intermediate code generation in compiler creates a machine independent, very important point to be considered, a low level presentation of the source code. तो यहाँ पर आप समझिए, जैसे इसका नाम ही इंटरमीडिएट है ना, हाई लेवल लैंग्वेज और मशीन लेवल जो कोड है <clears throat> उसके बीच का ये कुछ रिप्रेजेंटेशन है। तो यहाँ पर जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की टेक्निकलिटीज़ है वो भी काइंड ऑफ कम हो जाती है, लेकिन मशीन से इंडिपेंडेंट है, है ना। तो इंटरमीडिएट कोड जनरेशन तक आते आते आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं कि प्रोसेसर की क्या कैपेबिलिटी है या जिस असेंबलर के लिए हम कोड जनरेट कर रहे हैं उसके क्या फीचर्स हैं, वो भी टेंशन नहीं लेना आपको। Yes, facilitating optimization and making compiler design more modular, and there are the following points. अब ये दो तीन पॉइंट समझिए। इन जनरल किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर जो भी हम बात करते हैं कंप्यूटर साइंस में, step number one is consistency, step number two is efficiency. तो चीज़ों को ऑप्टिमाइज भी करना है। ये जो इंटरमीडिएट रिप्रेजेंटेशन है, ये इस तरह का फॉर्मेट है कि इसके ऊपर ऑप्टिमाइजेशन करना हमारे लिए आसान हो जाता है, जो काइंड ऑफ हमारी फिफ्थ यूनिट भी है यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन की। एक दूसरी बात जो यहाँ पर ध्यान देनी है कि मॉड्यूलैरिटी। मॉड्यूलैरिटी का मतलब क्या होता है, अगेन ऐसा ना हो कि एक लाइन आपने ली और उसके अंदर पता नहीं हौच पौच किया और सीधे आपने फाइनल स्टेज जनरेट कर दिया। तो क्लियर कट स्टेजेस होने चाहिए ताकि अगर एक स्टेज में मैं कोई चेंज करता भी हूँ तो उसका इम्पैक्ट अगली स्टेज पे ना पहुंचे, है ना। तो ये मॉड्यूलर आर्किटेक्चर भी है क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम काम करते हैं। तो अब दो तीन बातें इंपॉर्टेंट है। पोर्टेबिलिटी, क्योंकि इंटरमीडिएट रिप्रेजेंटेशन मशीन इंडिपेंडेंट है तो यहाँ तक पहुंचने के बाद आप अगर डिफरेंट डिफरेंट मशीन के लिए कुछ different different you know conversion करना चाहें तो कर सकते हैं। तो वही मैं आगे लिखता हूँ, easy adaptation.
of compiler to different machine architecture. इस नोटेशन से किसी मशीन आर्किटेक्चर पे जाना रिलेटिवली आसान है, as it as only the code generation phase need to be machine specific. जो फाइनली कोड जनरेशन होगा वही स्पेसिफिक है, यहाँ तक सब कुछ न्यूट्रल है। ऑप्टिमाइजेशन जो मैं आपसे बोल रहा था वो करना भी आसान हो जाएगा। More efficient target code through optimization performed on intermediate code rather than on high level और मशीन लेवल कोड। तो आप हाई लेवल पे करोगे वो भी टफ पड़ेगा, मशीन लेवल पे चीज़ें इतनी कॉम्प्लेक्स हो चुकी होती है कि वहाँ भी कुछ ज़्यादा बात समझ नहीं आती। इट इज़ ऑलवेज एडवाइजेबल कि आप यहीं पर ऑप्टिमाइजेशन करें। And last point of ease of compiler construction, simplifies the development and maintenance of compiler by decoupling the source code from the machine generation. तो वही मैं जो आपसे दोबारा काइंड ऑफ रिपीटेड पॉइंट है, दोनों को भी इससे हटा देता है और हाई लेवल लैंग्वेज और मशीन लेवल दोनों के बीच में एज ए इंटरमीडिएटरी ये काम करता है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं, दे यू सी एक एग्जाम्पल लिखा है इंटरमीडिएट कोड का, आगे अभी और डिटेल में समझेंगे, बट आप देख सकते हैं क्या ये कोड देख के आप बता सकते हैं कि कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा गया होगा? नहीं बता सकते। ओरिजिनली हाई लेवल कमांड क्या थी नहीं बता सकते। और सिमिलरली आप ये भी नहीं सोच सकते कि कौन से मशीन के लिए हम इसको फ्यूचर में कन्वर्ट करने वाले हैं। Coming to the next point, how you represent it. तो इंटरमीडिएट कोड को रिप्रेजेंट करने के अलग-अलग फॉर्मेट्स है जो मार्केट में पॉपुलर हैं, जिसमें एक आइडिया है पोस्टफिक्स नोटेशन, जिसका एक बेसिक आइडिया हमने देख लिया था। अभी three address code which is the most most important, जिस पर हम सबसे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करेंगे। Syntax is also important and one more idea is DAG. DAG important है बट डैग हमारा ऑप्टिमाइजेशन टूल भी है, तो इसको बहुत डिटेल में हम यूनिट फाइव में डिस्कस करेंगे इन द लास्ट ऑप्टिमाइजेशन में। तो अगर मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दिखाऊं, लुक एट दिस, ये एक एक्सप्रेशन हमारे पास है, है ना। Draw the syntax tree for the arithmetic expression and also write the expression in infix notation, in postfix notation. तो सिंटेक्स ट्री कैसे बनाते हैं और नोटेशन में कैसा आएगा, दोनों चीज़ आप समझ जाएंगे। देखिए लॉजिक ये है कि बॉटम अप फैशन में चलेंगे। अब यहाँ पर क्योंकि कोई एसोसिएटिविटी प्रायोरिटी इलेक्शन नहीं बताई तो मैं डिफॉल्ट केस लेके चलूँगा। तो हम मान के चलते हैं इन जनरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में step number one is power, power यहाँ पर है नहीं। अगला नंबर आता है मल्टीप्लिकेशन डिवीजन का, दोनों की प्रायोरिटी एकदम बराबर है, एसोसिएटिविटी लेफ्ट टू राइट है। देन नंबर आता है प्लस और सब्सट्रैक्शन का, अगेन दोनों की प्रायोरिटी एकदम बराबर है, लेफ्ट टू राइट है, और bracket is always priority number one. तो अगर मैं नीचे से ऊपर की तरफ चलूँ तो मेरे ख्याल से सबसे पहले मेरे को बी प्लस सी सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि आपने उसको ब्रैकेट के अंदर रख के मुझे क्लियर कट इंडिकेशन बता दिया कि मेरे को सबसे पहले करना है। यस, उसके बाद यू सी अगला नंबर आ जाता है ए का। सो ए को मैं सॉल्व करता हूँ और आप देख रहे हैं क्या करूँगा, जो फाइनल, इसी को बोलते हैं सिंटेक्स ट्री, जो आ, हमारे लीफ नोड्स हैं वहाँ पे आपको मिलेंगे ऑपरेंड्स और ऑपरेटर मिलेंगे इन बिटवीन। जब इतना हो चुका होगा, माइनस का नंबर बाद में आएगा, ऑब्वियसली पहले हमें डिवीजन करना होगा।
तो डिवीजन में आई थिंक लेफ्ट ऑपरेंड आपको नजर आ रहा है डी, और यहाँ कोई ग्रामर व्रामर नहीं लिखी, डायरेक्टली हम ऑब्जर्वेशन से कर रहे हैं, है ना। और राइट ऑपरेंड है टू, और जब ये दोनों रिजल्ट हमारे पास आ चुके होंगे तो ऑब्वियसली इनका आपको क्या करना होगा, सब्सट्रैक्शन। तो ये हमारा सिंटेक्स ट्री बन के तैयार हो गया। अब रही बात पोस्टफिक्स नोटेशन की, तो पोस्टफिक्स में हमने पहले भी कन्वर्ट किया, यहाँ से भी करेंगे। तो क्या कर सकते हैं, look at this, I will go one by one. जिस तरह से जिस पैटर्न में हमने सॉल्व किया उसी पैटर्न से फॉलो करते चलता हूँ। तो बताइए सबसे पहले हमने क्या सॉल्व किया, बी प्लस सी किया था ना। सो मैं स्टेप बाय स्टेप भी करूंगा ना। I can write B first operand, second operand, operator लिखेंगे बाद में, and then I have minus and D divide by two. अगला नंबर किसका है, देखिए अगला नंबर है मल्टीप्लिकेशन का। So first operand is A, second operand is B C plus, and then I can have multiply. So this is one idea. Similarly this is first operand, two is second operand, and then we can have a division. Last में आपको नजर आ रहा है वी हैव सब्ट्रैक्शन। तो what is first operand, it is A B C plus star. What is second operand, D two division, and then last. तो ये आपको पोस्टफिक्स नोटेशन भी नजर आ गया है ना। तो इस क्वेश्चन के अंदर कहीं पर भी हमने एक्सप्लिसिटली ऐसा नहीं बोला कि ग्रामर का या सिमेंटिक, अ, एस डी टी के थ्रू हमने कन्वर्ट किया कुछ आइडिया, और डायरेक्ट एक आइडिया था कैसे हम पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं, ये आइडिया हमारे सामने, and how we make a syntax tree. कभी कभी व्हाट दे कैन आस्क, यहाँ देखिए मैंने पहले से कुछ नोटेशन आपके लिए बना के रखे कि जैसे इफ एल्स स्टेटमेंट है उसको आप पोस्टफिक्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे, दैट इज फन। तो देर यू सी, जैसे मैं एक स्टेटमेंट लिख रहा हूँ, इफ ई, मान लीजिए अगर एक कंडीशन है, देन आपको एक्स एग्जीक्यूट करना है, एल्स आपको वाई एग्जीक्यूट करना है। एक बेसिक प्रोग्रामिंग कंस्ट्रक्ट है, आई डोंट थिंक कि, uh, यू नो इसको समझने में कोई बहुत तकलीफ होनी चाहिए। When we write it down ना, we write it using a ternary operator. तो देखिए कैसे लिखना है, ये इनफिक्स में लिख रहा हूँ। This is the condition, E is the condition, and this question mark represents the ternary operator. अगर ई ट्रू हुआ तो एक्स एग्जीक्यूट करेंगे, और अगर ई फॉल्स हुआ तो वाई एग्जीक्यूट करेंगे। इसी फॉर्मेट का रिटन इनफिक्स नोटेशन है। जब आप इसे पोस्टफिक्स में लेके आएंगे तो क्या होगा, नोटिस करिए, again condition and then X and Y, तो आपका पहले आ जाएगा, जो ऑपरेटर है that will go into the last, है ना। ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है इस तरह के पैटर्न को कन्वर्ट करने का। अब यहाँ पे अच्छा केस कब बन सकता है, अगर कोई नेस्टेड केस पूछ ले, जैसे यहाँ पे देखिए इफ ए, तो ऑब्वियसली ये कंडीशन है, देन ये पूरा ब्रैकेट के अंदर है एक और इफ एल्स, है ना, तो ये एग्जीक्यूट होना है। अगर एक कंडीशन फॉल्स होती है देन आपको एग्जीक्यूट करना है ए प्लस बी, ये वाली कहानी हो गई। अब इसको कैसे टैकल करेंगे, तो मैं एक एक करके पहले पूरा पैटर्न लिख देता हूँ, जहां गलती करूँ आप टोकिएगा। तो यहाँ से देखिए मैं शुरू कर रहा हूँ।
इफ ए क्वेश्चन मार्क, और ये कायदे से मैं आपको अलग से दिखा देता हूँ, ये ब्रैकेट आई थिंक यहाँ से यहाँ तक चला है ना। तो अगर कंडीशन ए ट्रू होती है टर्नरी ऑपरेटर तो ये रन करना है, अदरवाइज आपको जाना है ए प्लस बी में जो काइंड ऑफ हमारे एल्स के पास है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पहले इंडिविजुअली इन सबको अलग अलग सॉल्व कर लीजिए। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे सी माइनस डी है तो मैंने इसको पोस्ट फिक्स में लिख लिया, ए प्लस सी है मैंने ए सी प्लस लिख लिया, ए स्टार सी है ए सी स्टार लिख लिया। जब मैंने इंडिविजुअली सॉल्व कर लिया तो अब मैं ओवरऑल इस ब्रैकेट को सॉल्व करना चाहता हूँ, जिसमें आप देखेंगे यही वाला फॉर्मेट अगर मैं देखूं, अब ये मेरा ई है, ये मेरा एक्स है और ये मेरा वाई है। E question mark X Y को कैसे कन्वर्ट करते हैं, E X Y question mark बाद में देखो वही किया है क्या, ई एक्स एंड वाई, और ये मेरा क्वेश्चन मार्क आ गया बाद में, तो यानी कि यहाँ तक का पैटर्न मैंने सॉल्व कर लिया। और similarly A plus B is again A B plus आसानी से किया जा सकता है। अब ये जो बाहर वाला इफ है ये आई थिंक सॉल्व होने के लिए तैयार है, क्योंकि इसका एक्स और इसका वाई रेडी है। तो फिर से वही फॉर्मेट लगाता हूँ। तो अगर ये एक्स ये वाई, ये ई ये एक्स और ये वाई है, तो सबसे पहले आएगा ये, देन ये पूरा पैटर्न हम पहले ही सॉल्व कर चुके हैं, देन वी हैव दिस और सबसे लास्ट में क्वेश्चन मार्क है ना। तो that is idea using which अगर इफ एल्स टाइप के कंस्ट्रक्ट हैं तो उसको आप पोस्ट फिक्स में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, वो यहाँ पर हम देख रहे हैं। आगे बढ़ता हूँ, एक बार ओवरऑल पिक्चर आपको दिखा देता हूँ। जैसे पोस्ट फिक्स का तो एक आइडिया आपने देख लिया, थ्री एड्रेस कोड को तो अभी और डिटेल में पढ़ेंगे, बट इसका मोटा मोटा आइडिया पता क्या है, दैट किसी भी इंस्ट्रक्शन में, अब आपको भले इतना कॉम्प्लेक्स एक्सप्रेशन सॉल्व करना हो, बट हम बोल रहे हैं एट एनी इंस्टेंस किसी भी इंस्ट्रक्शन में मैक्सिमम तीन एड्रेस रेफर किए जा सकते हैं। That is the reason you called it three address. तीन एड्रेस आप मैक्सिमम रेफर कर सकते हैं, तीन से कम करेंगे तो चलेगा, इसमें ऐसा भी नहीं कि मजबूरी है सर तीन करना ही पड़ेगा, बट तीन से ज़्यादा नहीं हो सकता। Here you can see you have a syntax tree, और जो अभी हमने एक पैटर्न देखा भी दो तीन सिंटेक्स ट्री बनाए, डैक की जैसे हम बोल रहा अभी बात नहीं कर रहा, ये इसी का ऑप्टिमाइज वेरिएंट है। तो यहाँ पर आप देखेंगे क्या कर रहे हैं, देखिए बारी बारी से पहले ए प्लस बी को सॉल्व कर लिया इसने, उसको टी वन में रख रहा है। अब ये तीनों भी एक बार में नहीं हो सकते, फर्दर ए प्लस बी को सॉल्व करके टी टू में रखा, फिर टी टू को नोटिस करिए ऐड कर रहा है सी में, इसको टी थ्री बुलाया, and now if this is T one and this is T three, T one T three को मल्टीप्लाई करेगा, उसको टी फोर में रख रहा है। दैट इज हाउ किसी कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन को थ्री एड्रेस कोड की लिमिटेशन में रहते हुए आपको सिस्टमैटिक तरीके से स्टेप बाय स्टेप पैटर्न में सॉल्व करना पड़ेगा, है ना।
तो ये एक आइडिया है जो मेरे ख्याल से बिल्कुल परफेक्ट तरह से काम करता है, है ना। अब अगला आइडिया देखिए, जो लाइक थ्री एड्रेस कोड। तो इसको अब थोड़ा सा डिटेल में ऑब्जर्व करते हैं। So three address code is a type of intermediate code where each operator can have at most three operands. जो मैं आपसे बोला था तीन ऑपरेंड हो सकते हैं, one operator and that is the standard format. तो ए आपका आंसर होगा या जो लोकेशन में जहाँ पे आपको रिजल्ट रखना है, बी एंड सी आपके ऑपरेंड्स हैं and this OP stands for operator. जो भी आपको plus minus divide multiply comparison जो भी करना होगा वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। It simplifies complex instruction into a sequence of simple statement. It totally makes sense. अब इस तरह का कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट है जो नहीं समझ आता ना किसी को देखते हुए, तो थ्री एड्रेस का फायदा क्या है, बहुत सिंपल हो जाता है, सिस्टमेटिक हो जाता है। इवन हमारे लिए भी रीडेबिलिटी आसान है, हमारे लिए पढ़ना आसान है, हमारे लिए इसको ऑप्टिमाइज करना आसान है। बिल्कुल सही बोल रहा है। Supporting various arithmetic operation, arithmetic logical boolean, वो ऑपरेशंस किसी भी तरह के हो सकते हैं। नाउ कुछ बेसिक स्ट्रक्चर है जो एक बार मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। मतलब पॉइंट इज कि हाई लेवल लैंग्वेज तो बड़े-बड़े काम करती है, बट जब उसको थ्री लेवल पे लाके आते हैं, लेके आते हैं ना, तो गिनती के पाँच छः चीज़ें ही हैं जो बचती हैं। जैसे ये तो स्टैंडर्ड हो गया। अब बाइनरी ऑपरेटर इन बिटवीन दो ऑपरेंड है, यूनरी ऑपरेटर जैसे हो सकता है ना, suppose if I say x is equals to minus y, तो there you have an operator, या मान लीजिए फैक्टोरियल वाई इस तरह के, या लॉग वाई, तो ये सब किस में आएंगे, एक ही ऑपरेटर है। ये हो गया assignment. Go to L, it means unconditional jump, बिना किसी टेंशन के सीधे एल पे पहुंच जाओ, कोई लोकेशन है। Then there you see one dimensional array की बात कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, कोई एलिमेंट, आई थिंक सबको पढ़ना आता है, कोई एलिमेंट एक्स है जिसको किसी एरे के आईथ इंडेक्स पे हम असाइन कर रहे हैं, सेव कर रहे हैं। यहाँ उल्टा है, कोई एरे है ए जिसके आईथ इंडेक्स की जो वैल्यू है वो कॉपी करके हम वाई में लिख रहे हैं। तो यानी कि एरे में रीड करना या एरे में राइट करना, यहाँ पर बेसिकली आपने एरे में राइट किया है और यहाँ पर रीड किया है। Now this is pointer arithmetic. Star P is equals to X, तो स्टार पी की वैल्यू क्या मतलब है, पी इज अ पॉइंटर जो मे भी किसी एक लोकेशन को पॉइंट कर रहा होगा। मान लीजिए उसके अंदर कुछ भी लिखा है, उसके अंदर जेड लिखा है, तो ये क्या करेगा, ये एक्स में जेड को रख देगा। बेसिकली स्टार पी मतलब डी रेफरेंस करना, पी नहीं, पी जिसको पॉइंट कर रहा है जिस एड्रेस को, उसके अंदर जो वैल्यू है वो एक्स में आ जाएगी। And what is this, address of X. तो अगर इसका नाम मैं जेड रख रहा हूँ और इसके अंदर टू लिखा है तो टू नहीं आएगा, इसका जो एड्रेस है जेड का या एक्स का, मान लीजिए एक्स का एड्रेस आ जाएगा वाई में। तो बेसिकली पॉइंटर से आप कुछ भी महान काम करें, अल्टीमेटली दो तीन चार इंस्ट्रक्शन में जाके वो आ, लिखा जाता है, मिनिमाइज हो जाता है। जैसे एक और एग्जांपल ट्राई करते हैं, there you see a three address code.
लिखिए इसके लिए। देखिए एक बार पैटर्न बाय पैटर्न कैसे किया। पहले इसने ए माइनस बी किया तो ये हमारा हो गया टी वन। अब देखिए पहले से मैंने बेसिक केस लिख के रखे हैं ताकि रन टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा समय ना लूँ। नो यूनरी ऑपरेशन है क्योंकि माइनस कर रहा है, तो minus of T one is T two, तो यानी कि ये पूरा का पूरा हमारा क्या हो गया, टी टू हो गया सर। देन यहाँ आगे बढ़ा होगा तो C plus D is equals to T three and T two multiply T three, T two multiply T three. अब ये पूरा पैटर्न नोटिस करिए हमारा हो गया क्या, टी फोर हो गया। यस, फिर आगे बढ़ते हैं। So then I have, we have A plus B, फिर इसको फर्दर सॉल्व किया तो इसने इसको आई थिंक यहाँ पे माना है टी फाइव और उसमें ऐड कर रहा है सी को, तो टी फाइव प्लस सी करेंगे that will be T six, और टी फोर और टी सिक्स को सी ऐड कर लिया ना, यस, और टी फोर और टी सिक्स को फाइनल सॉल्व करके क्या बना दिया, टी सेवन। तो एक सिंपल पैटर्न है, इसे कोई रटने की बात नहीं है। मैं कोई डिफरेंट यहाँ पे एक्सप्रेशन लिखूंगा, ऐसा भी हो सकता है आपका और मेरा फाइनल थ्री एड्रेस कोड थोड़ा बहुत डिफरेंट आए, वो ऑब्वियसली आना भी चाहिए बिकॉज हर किसी का थॉट प्रोसेस अलग है, बट मोटा मोटा आइडिया ऐसे ही काम करता है। ठीक है, अब है रिप्रेजेंटेशन। ये क्या कहानी है सर? तो जो थ्री एड्रेस कोड हमारे हैं ना, उसको लिखने के अलग अलग मैकेनिज्म है, जैसे हम बोलते हैं क्वाड्रिपल, ट्रिपल या इनडायरेक्ट ट्रिपल। छोटी सी बात है, बहुत सिंपल बात है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, रिप्रेजेंट करने के लिए आ सकता है। तो अभी जो हमने कन्वर्ट किया वही मैं यहाँ पर लिख के रख रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ क्वाड्रिपल में कैसे लिखते हैं। तो what is quadruple? Quadruple means चार, है ना। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, लुक एट दिस, चार कॉलम बनाएंगे। ये तो सीक्वेंस नंबर से छोड़ दो, चार column, operator, operand one, operand two, result, as simple as that. तो मान लीजिए लिखा है plus A T one is equals to A plus B. What is the operator? Sir operator plus है, ठीक बात है, आसान है, समझ आती है। कौन कौन से दो ऑपरेंड है? ए और बी दो ऑपरेंड है। रिजल्ट कहाँ पे रखना है? रिजल्ट टी वन में रखना है। यस, यहाँ देखिए T two is equals to minus T one, तो what is T one? The you see T one unary operator है ना, तो सेकंड ऑपरेंड यहाँ पर नहीं आएगा, हमारा ऑपरेटर माइनस है, and then T two. And similarly मुझे पता नहीं मुझे उसमें और क्या बताने की ज़रूरत है, बिल्कुल सेम तरह से पैटर्न बाय पैटर्न भरते चलते हैं। और अगर आप थ्री एड्रेस कोड को इस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में टेबल में रिप्रेजेंट करते हैं तो that representation is known as quadruple representation. Yes, एक अगला आइडिया हो सकता है, इसको बोलते हैं ट्रिपलेट। अब क्वाड्रिपल का you know there is an argument कि यार ये ना सर बहुत टाइम टेकिंग है, बहुत स्पेस लेगा, ये चार कॉलम ले रहा है, इसे थोड़ा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं क्या, वरना बहुत ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, कोड लेंदी बनेगा। तो कर सकते हैं सर, कैसे कर सकते हैं? आप ध्यान से देखिए, क्या गायब कर दिया, एक कॉलम गायब हो गया। कौन सा गायब हुआ बताओ?
ऑपरेटर है, ऑपरेंड वन है, ऑपरेंड टू है, जो रिजल्ट वाला था वो गायब हो गया। अभी रिजल्ट कहाँ रखेंगे फिर? तो यहाँ पर हम क्या मान के चलते हैं, जो रिजल्ट है ना वो हमारे सीक्वेंस नंबर में रिजल्ट मान लेते हैं। तो मतलब देखो अभी क्या आपको समझेगा, ए प्लस बी पहला instruction is equals to plus, अब ये गया टी वन में, बट बेसिकली यहाँ पे मान रहे कि ये गया लाइन नंबर वन में। अब जहां भी कहीं टी वन रेफर करना है you can write line number one. जैसे देखिए सेकंड इंस्ट्रक्शन में आपको माइनस करना है टी वन में, but T one basically result किस में है, वन में, so you just write one. बताइए बात समझ आ रही है क्या? तो आपने ऐसे लिख दिया। अभी सी प्लस डी का सम किधर है, लाइन नंबर थ्री में। अब आपको टी टू टी थ्री को मल्टीप्लाई करना है तो you just write two three, and two and three are basically the result stored in line number two and three, वहां से जाके हम उसको रेफर कर लेंगे। तो इस तरह से जो एक third you know column, fourth column माफ कीजिएगा, हम बना रहे थे रिजल्ट का अलग से, वो हम कह रहे हैं बताने की जरूरत नहीं है because there are different different lines, तो उनके थ्रू हम समझ जाएंगे कि कौन से रिजल्ट की आप बात करें। There is no need to have this temporary variables. Advantage क्या होगा, स्पेस यहाँ पे वेस्ट कम होगा। डिसएडवांटेज क्या होगा, बाद में आपको ऑप्टिमाइजेशन करना है, इंस्ट्रक्शन ऊपर नीचे मूव करने तो नहीं कर सकते बिकॉज अगर नंबर चेंज हुआ तो पूरा कोड हमारा खराब हो जाएगा, है ना। तो अब हर काम को करने के कुछ फ़ायदे नुकसान है, ओवर ऑप्टिमाइज करेंगे तो यहाँ पे अपने हिसाब से मूवमेंट हम नहीं कर सकते, ठीक है सर। एक आइडिया है इनडायरेक्ट ट्रिपलेट। अब ये क्या है, एक तरह का पॉइंटर वाला आइडिया मैं आपको समझा देता हूँ। अगेन जैसे मैं एक डिफरेंट एग्जाम्पल यूज़ कर रहा हूँ। अच्छा यहाँ पे दोबारा पहले दूसरा आ गया, ये समझिए इनडायरेक्ट ट्रिपलेट। तो दिस इज एन आइडिया जिसके लिए पहले से आप नोटिस करिए ट्रिपलेट नोटेशन हमने लिख के रखा है, कुछ नहीं है, सेम बात है। तो ट्रिपलेट नोटेशन हमारे पास है, जो सीक्वेंस नंबर है उसे सीक्वेंस नंबर ना बोल के मैं इंडेक्स बोल देता हूँ, that is one idea. And एक तरह का सेपरेट टेबल हम बना देंगे, pointer table. So this is a pointer to index number zero, P two P one is a pointer to index number one, similarly P five is a pointer to index number five, and using this pointer हम इनको एक्सेस कर सकते हैं। तो अब इसका फायदा ये होगा क्योंकि एडिशनल पॉइंटर हमारे पास है, अगर आउट ऑफ द सीक्वेंस या कहीं और जाके हमें ये पॉइंटर कुछ वो डेटा एक्सेस करना हो तो इन पॉइंटर्स की मदद से इन टेबल्स के जो स्पेसिफिक रोज है उन्हें हम एक्सेस कर सकते हैं। ये इसका आइडिया है, है ना। तो इनडायरेक्ट ट्रिपलेट में क्या करना है सर, बस एक पॉइंटर टेबल बना देना है एंड then you से कि ट्रिपलेट नोटेशन जो था that becomes indirect triplet notation. तो आई थिंक ये आइडिया भी क्लियर हो गया। अब और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हमारा अप्रोच क्या रहने वाला है। थ्री एड्रेस कोड जो है ना अलग अलग तरह के, वो हमें प्रैक्टिस करनी है। और एक आपके सिलेबस में है वन डायमेंशनल एरे जो सबसे इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग टू डी एरे की बात करते हैं but I don't think that is that important as far as your examination is concern कि क्या हम एक वन डायमेंशनल एरे को एक्सेस करने का फार्मूला होता है। इवन जो Data Structure की वन शॉट वीडियोस में मैंने वो पूरा एक्सप्लेन किया, पूरा डिराइव किया है, उसका फार्मूला थ्री एड्रेस नोटेशन में लिखना है, ये कहानी है। तो कैसे लिख सकते हैं, मैं सिंपल मैथ पहले याद दिलाता हूँ आपको। तो ये ये पूरी मैथमेटिक्स हमारे साथ है सर। एक एरे हमारे पास है जिसका नाम है ए, जिसके अंदर जितने भी सेल्स हैं हर सेल कैपिटल बी, सॉरी हर cell W, W is the weight of each element. मैंने सब कुछ अलग से मेंशन करके रखा है। हर एलिमेंट डब्ल्यू साइज ऑक्यूपाई करता है। एरे का बेस एड्रेस जो है वो हमारे पास कैपिटल बी है। लोअर बाउंड को मैं लोअर बाउंड से ही रिप्रेजेंट करता हूँ, अपर बाउंड को यूबी से करता हूँ, बट यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आपको बताना है कि कोई भी इंडेक्स नंबर के अगर है, है ना, तो वो कौन से एड्रेस पे है। तो मान लीजिए जैसे बेस एड्रेस 200 है, हर कोई दो दो बाइट ऑक्यूपाई कर रहा है, तो यू कैन ऑटोमेटिकली कैलकुलेट क्या। अब इसके लिए एक फॉर्मूला जो हम पहले से डिराइव कर चुके हैं, ये हमारा काम करता है क्या। तो आप किसी भी केथ एलिमेंट का जो लोकेशन उसे आइडेंटिफाई कर सकते हो यूजिंग दिस फॉर्मूला। करके देख लेते हैं। तो मान लीजिए बेस एड्रेस इंडेक्स मान लेता हूँ one two three four five six seven eight, और बेस एड्रेस मैं ले लेता हूँ 200 और साइज ऑफ ईच एलिमेंट मान लेता हूँ 2। तो अब मान लीजिए हमें सिक्स्थ एलिमेंट का इंडेक्स फाइंड करना है, तो मेरे को सिक्स्थ इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसका एड्रेस फाइंड करना है। My base address is 200, weight of each element is 2 और सिक्स इंडेक्स चाहिए। लोअर बाउंड कहाँ से गिनती शुरू हुई, 1 से। तो बेसिकली 6 माइनस 1 बिकम्स 5। ये क्या अंदाज़ा लगा रहा है आपसे पहले कितने एलिमेंट, और अगर आप छठे पे हैं तो आपसे पहले 5 होंगे और हर कोई 2 बाइट कंज्यूम कर रहा है, तो 5 into two becomes 10 and 10 plus 200, so that becomes 210। Now that will be the address of the sixth element. तो ये यहाँ तक हमने कुछ नया किया नहीं सर, ये पूरी एनालिसिस, ये पूरी मैथमेटिक्स तो ऑलरेडी हम कर चुके हैं कहाँ पे, डेटा स्ट्रक्चर्स में, दैट वी नो, है ना, वो कोई नई बात नहीं है। अब यहाँ पे क्या करना है, इस फॉर्मूले को थोड़ा सा रीओरिएंट करते हैं, उसके लिए इसको 3 एड्रेस फॉर्म में लाते हैं। कैसे लाएंगे, लुक एट दिस। तो बेस एड्रेस को फिलहाल बेस एड्रेस ना लिख के मैं एड्रेस ऑफ ए लिख लेता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इस ब्रैकेट को ओपन कर लेता हूँ, तो that will be W into K and that will be minus W into lower bound. इस केस में हम जनरलाइज कर लेते हैं कि मान लीजिए लोअर बाउंड हम 1 से शुरू करेंगे, तो के को मैं 1 मान लूँगा, इसको थोड़ा सा रीओरिएंटेशन कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो एड्रेस ऑफ ए, और अगर लोअर बाउंड, लोअर बाउंड की वैल्यू अगर हमारी हो जाती है 1, तो लोअर बाउंड की वैल्यू अगर हमारी हो जाती है 1, तो ये हमारा हो जाएगा W और ये W हमारा आ जाएगा इधर। So that is one idea, W into K is another idea. और आज के बाद मैं ये एक तरह का कांस्टेंट है, क्योंकि आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे W is the size of each element, base address will remain same. इसको मैं बोलूंगा T2, ध्यान से समझिएगा, इसको क्या बोलूंगा T2, and W into K इसको मैं बोलूंगा T1। अच्छा, कुछ लोग ए ऑफ के से लिखते हैं जैसा मैं लिख रहा हूँ, कुछ लोग ए ऑफ आई से लिखते हैं, तो मैं इसे W इंटू के बोलूँ या W इंटू आई बोलूँ, एक ही बात है। और अब मैं ये मान रहा हूँ कि ये मेरा फॉर्मूला हो गया सर, ए ऑफ आई का फॉर्मूला है T2 ब्रैकेट में टी आई. अब ये सॉल्व कैसे करेंगे, इससे क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, 3 एड्रेस कोड कैसे मिलेगा, देखते हैं। अब मान लीजिए ये लिखना है हमें, A of I is equals to ten. Address है किसी एरे में, ए ऑफ आई एथ लोकेशन में टेन स्टोर करना है। तो अगेन हमें कैसे लिखना है नोटिस करिए, पहले टी वन की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, look at this, T one is equals to W into I. W क्या है, मान लेते हैं इस केस में size of each element is four, तो I say four into I. T two क्या है, address of A minus W, so address of A minus four, तो ऐसे लिख देता हूँ। And finally you can say T two, जब, जब टी वन और टी टू दोनों की वैल्यू आ गई तो टी टू ब्रैकेट में T one is equals to ten जो हमारे पास पहले से गिवन है। तो basically that is how we can write a one dimensional array into this three address code, है ना। तो थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करनी है और मैं यहाँ करूँगा ये अलग अलग पैटर्न जितने हैं ना, हर पैटर्न पे आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, क्योंकि गिनती के पाँच छः सात अलग अलग आइडियाज़ हैं जो आपके सिलेबस में क्लियर कट मेंशन है, जिस पे एग्जामिनर कह रहा है कि मैं थ्री एड्रेस कोड पूछ सकता हूँ। वन डायमेंशनल एरे को समझने के बाद अभी अप्रोच ये रखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग कंस्ट्रक्ट्स समझने की कोशिश करेंगे। तो एक आइडिया <clears throat> ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और आमतौर पर एग्जाम में कभी-कभी रेफर किया जाता है, जो कि स्विच केस है ना, आपके सिलेबस में भी सेपरेटली मेंशन है। तो एक बार जरा स्विच केस के लिए थ्री एड्रेस कोड बना के देखते हैं, हालांकि relatively it is very easy. तो there you see switch A plus B, और यहाँ पर हमारे पास तीन केस है। ब्रेक स्टेटमेंट नहीं लिखा to make the thing simple, और डिफॉल्ट केस में एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है। तो अब यहाँ नंबरिंग मैंने की हुई है, एक एक करके वैल्यू बाय वैल्यू देखते जाइएगा, जो कंफ्यूजन होगा देखेंगे। सबसे पहले ऑब्वियसली हम ए प्लस बी कैलकुलेट करेंगे, है ना। तो यहाँ देखिए इसने किया वन ज़ीरो वन कैलकुलेट किया और वैल्यू रखी टी वन के अंदर, and you see unconditional jump है कहाँ के लिए, वन हंड्रेड थ्री के लिए। तो हम भी चलते हैं वन हंड्रेड थ्री पे, और ऑब्वियसली होगा भी ये केस बाय केस चेक करेगा, तो सबसे पहले किसके साथ मैच करेगा, केस वन के लिए। और यहाँ देखिए वन हंड्रेड थ्री पे चेक कर रहा है t is equals to one, है ना, और गो टू वन हंड्रेड फाइव अगर ऐसा है तो। तो पहले आप देखिए हम वन हंड्रेड पे गए और यहाँ पे केस वन मतलब बेसिकली वन है कि नहीं है, तो दिस ये बेसिकली हम कंपैरिजन कर रहे हैं, क्या टी की वैल्यू वन है या बेसिकली ये जो हमारा वेरिएबल है, अगर वैल्यू वन है तो हम सीधे जाएंगे वन हंड्रेड फाइव पे, जहाँ पे कि ऑपरेशन देखिए हम पहले पूरा सीक्वेंस ही आपको समझाता हूँ, एक फ्लो मान के चलते हैं जहाँ पर कि ऑपरेशन हमारा रन हो रहा है, that is T to में x is equal to x plus one लिखा और उसके बाद वो वैल्यू वन हंड्रेड सिक्स में आप देख रहे हैं अपडेट भी कर दिया। तो फ्लो में चले वन हंड्रेड वन से वन हंड्रेड थ्री में, वन हंड्रेड थ्री ने हमें वन हंड्रेड फाइव में भेजा, then one hundred six, और हमारा जो काम था वो कंप्लीट हो गया। बट अब यहाँ आता है मज़े की बात, क्या अगर आप ब्रेक नहीं लगाएंगे तो स्विच केस कैसे काम करता है, केस वन के बाद केस टू, केस टू के बाद केस थ्री और फिर डिफॉल्ट सब कुछ एग्जीक्यूट होता है। ये बात जानते हैं क्या? ये मत सोचिएगा हमने यहाँ गड़बड़ लिखा है, ऐसे ही काम करता है। हाँ, ब्रेक लगाएंगे तो सीधे बाहर आएगा। तो मान लीजिए अगर यहाँ तो ब्रेक नहीं लिखा तो क्या होगा, देखिए उसके बाद कोई ब्रेक नहीं, कुछ नहीं, सीधे फ्लो में आगे चल रहा है। फिर चेक कर रहा है कि टी की वैल्यू टू, then go to one hundred nine, फिर आप वन हंड्रेड नाइन पे जाएंगे, कंडीशन चेक करेंगे, then again ये वाली कंडीशन रन करी, फिर ये वैल्यू अपडेट करी, अगेन कोई ब्रेक नहीं, आप इधर आएंगे, टी का केस थ्री इन्वेस्टिगेट किया, वन हंड्रेड थर्टीन पे गए, एंड 103, अच्छा सॉरी ये इधर आ गया, 113 पे गए, देन यहाँ पे प्लस थ्री हमने किया, राइट किया एंड देन फिर डिफॉल्ट केस, तो वो भी यहीं पे आ गया। Then C is equal to C minus one, C के अंदर टी फाइव रखा and then you go to seventeen, next statement exit हो गया, है ना। ये वो स्टेटमेंट था जहाँ पे केस वन डायरेक्ट रन हुआ। इमेजिन करते केस वन ना रन है, करे डायरेक्ट केस टू करे तो क्या होगा, देखिए हम यहाँ पे रन करेंगे, हम जाएंगे यहाँ पे, और मान लीजिए वैल्यू वन नहीं है तो क्या होगा, अगर वैल्यू वन नहीं तो देखिए अब आप सीधे आगे आएंगे और डायरेक्टली आपको लेके जा रहा है वन हंड्रेड सेवन पे। नोटिस करिए ये वही वाला केस है जहां से हमारा केस टू चल रहा है। मान लीजिए ये भी फेल हो जाता तो क्या होता, तो ये again this is a conditional jump ना, ये भी इफ है, है ना, यहाँ ये इफ मिस हो गया, this is a conditional jump. तो अगर ये कंडीशन होल्ड नहीं करेंगे तो आप जाएंगे वन हंड्रेड इलेवन पे, और वन हंड्रेड इलेवन पे जाएंगे तो आपको डायरेक्ट क्या मिलेगा, case three. Again it's a conditional thing. So I think थोड़ा सा अभी एक और टॉपिक है बैक पैचिंग, उसमें यही है कि इन सब चीज़ों को फिल इन द ब्लैंक कर देते हैं, आपको हाई लेवल कोड देते हैं, बोलते हैं ना ये थ्री एड्रेस कोड देखो, हाई लेवल कोड देखो, दोनों को कंपेयर करो और फिल करो। बट आई होप इसका एक फंडामेंटल आइडिया आपके दिमाग में डेवलप है, and this is not a very difficult code to be very honest, है ना। तो इस तरह का कोई केस आएगा तो थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल स्विच केस अगर डायरेक्ट आता है तो आप एग्जाम में उसको अच्छे से लिख के आ सकें। ठीक बात है, आगे बढ़ता हूँ। एक और एग्जाम्पल अब ट्राई करते हैं थ्री एड्रेस कोड जनरेट जनरेट करने का, सारे पॉसिबल। मैंने क्या देखा है यूनिवर्सिटी एग्जाम में कहीं पर भी किसी पैटर्न पे एक भी क्वेश्चन पूछा गया, मैं सोचता हूँ यार कम से कम एक सिंपल केस तो करा दूं। इस वीडियो का मतलब क्या है, क्या ये वीडियो देखने के बाद फिर से आपको दोबारा स्टैंडर्ड बुक्स या क्वांटम या केपीएच या कोई भी रिसोर्स रेफर करने की ज़रूरत है? आपका मन है तो करें, otherwise this is more than sufficient, है ना। तो यहाँ देखिए मेरे पास एक ग्रामर है, पूरा एसडीटी लिखा हुआ आपके सामने, और ये एक ट्री जनरेट करना है और बताना है कि जब इस ट्री को जनरेट करेंगे तो ये जो सिंटेक्स डायरेक्टली ट्रांसलेशन हमने लिखी है क्या करेगा। तो प्रैक्टिस पहले से हमारी है, पहले ये बना के देख लेते हैं, जरा मेरी मदद करिए कैसे बनेगा बताइए। तो वाइट कलर चूज़ कर लेता हूँ, जल्दी से नज़र आएगा। सो स्टार्ट सिंबल है हमारे पास ई, और यहाँ से देखिए दो चीज़ हमारे पास है, प्लस और मल्टीप्लाई। तो मैं पहले प्लस पे जाता हूँ। So E tends to the you see E plus T, notice कर पा रहे हैं। और फिर हमको चाहिए मल्टीप्लाई, प्लस के बाद चाहिए, तो टी की मैं मदद लेने वाला हूँ यहाँ पे। सो टी से ये देखिए टी मल्टीप्लाई एफ, और अब फटाफट टर्मिनेट करो। तो ई से हमको क्या मिलेगा बताइए, ई से हमें मिलेगा टी, देन टी से हमें मिलेगा एफ, एफ से हमें मिलेगा आई डी, जो कि मान लेते हैं इस केस में हम टू मान के चल रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पर आगे बढ़ेंगे तो टी से आपको मिलेगा एफ, एफ से आपको मिलेगा आई डी, जो कि इस केस में हम थ्री मान रहे हैं, है ना। And look at the last case, यहाँ पे एफ को, एफ से आपको मिलेगा आई डी, जो कि यहाँ पर हम इमेजिन कर रहे हैं फोर।
तो ट्री तो हमने बना लिया और पार्स ट्री या सिंटेक्स ट्री जो भी बोले उसमें भी हम एक्सपर्ट हैं, बट ये सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन क्या करेगा देखने की बात है और अब मजा आने वाला है। तो चलिए जो अप्रोच हमारी है, मैं नीचे से ऊपर की तरफ चलूंगा, है ना, जैसे बॉटम अप पार्सिंग इसको कन्वर्ट करता, और फिर देखते हैं क्या चमत्कार होता है। तो हम नीचे से ऊपर जाएंगे, देखिए आईडी कन्वर्ट हो रहा है एफ में। जैसे ही आईडी एफ में कन्वर्ट होगा क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। मेक नोड, एक फंक्शन है मेक नोड, जो एक नोड बनाता है, एक बाइनरी नोड बनाएगा। ठीक है सर, मैं एक बाइनरी नोड कंस्ट्रक्ट करता हूँ, बाइनरी ट्री का नोड बेसिकली। एंड यहाँ पर क्या आप देख सकते हैं, तो दो जगह हैं पॉइंटर की जो काइंड ऑफ नल होने वाले हैं, and then name dot I D dot name, जो कि फिलहाल मान लीजिए यहाँ रखता हूँ टू, और ये किसके पास आएगा, एफ डॉट नोड पॉइंटर। तो एफ नाम का एक पॉइंटर है जो इस एड्रेस को होल्ड करके बैठेगा, वरना नोड खो जाएगा ना, लाइक this. फिर आगे बढ़ो, एफ कन्वर्ट होगा टी में, इसमें कुछ हो रहा है, इसमें सिर्फ पॉइंटर ट्रांसफर हो रहा है। तो मान लीजिए जो पॉइंटर अभी तक एफ के पास था सर, ये भी टी के पास आ गया। फिर आगे चलो, आई थिंक यहाँ भी पॉइंटर ही बाईपास होगा। क्या टी एफ के पास जा रहा है, टी ई के पास जा रहा है, जी हाँ। तो ये लीजिए, अब इसको ई के नाम से जानेंगे, ई के पास पॉइंटर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके आगे आपको हैंडल मिलेगा नहीं, तो यहाँ से गेम शुरू होगा। और अब आपको बेसिक बेसिक पैटर्न पता है, तो दे you see again एक और नोड बनेगा जहाँ पर वैल्यू आएगी three, एंड दे you see. अब आपको अंदाज़ा होने भी लगा होगा क्या कर रहा है, काइंड ऑफ हम ट्री बना रहे हैं, है ना। और इस ये जो नोड है इसका एड्रेस एफ के पास होगा। देन यहाँ से देखिए एफ से टी के पास जा रहे हैं, तो अगेन ये चला गया टी के पास। और ऊपर जाने का कोई रास्ता है? जी नहीं है। फिर आगे बढ़ेंगे, अब शायद नंबर आएगा ये वाले प्रोडक्शन को एग्जीक्यूट करने का, एंड then यहाँ पर हमें मिलेगा, क्या मिलेगा सर, यहाँ पर मिलेगा four along with two null pointer, और ये है एफ के पास। अब फाइनली टी स्टार एफ, ध्यान से देखिए एक हैंडल आपको मिला टी स्टार एफ, जो कि टी में कन्वर्ट होगा, टी स्टार एफ टी में कन्वर्ट होगा। और अब देखिए यहाँ क्लियर कट बता रहा है कि दो पॉइंटर आपके पास होंगे, एक टी वाला होगा, एफ वाला होगा, बीच में रखना स्टार, एक नया नोड बनाना, टी के पास ये जाएगा। तो मैं क्या कर सकता हूँ sir, I can have a new node, बीच में रखूँगा स्टार और ये पॉइंट करेगा इस टी को, और दूसरा जो इसका पॉइंटर है वो पॉइंट करेगा इस एफ को, और ये दोनों अब किसके पास होंगे, टी के पास, है ना। तो ये थोड़ा सा मैं चेंज करता हूँ, तो देखिए कितने खूबसूरत तरीके से आपको बाइनरी ट्री बनते हुए नजर आ रहा है, step by step bottom up fashion में। यस, फिर आगे बढ़े, बॉटम अप पार्सिंग वाला आइडिया कंटिन्यू करते हैं सर। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, बताइए अगला हैंडल क्या मिला, अगला हैंडल मिला ई प्लस टी, जो कि ई में कन्वर्ट होगा। और यहाँ भी आप देख सकते हैं अगेन We have a production rule, semantic action क्या करना है, एक नोड बनाना है, बीच में रखना है प्लस, ये पॉइंटर 100% ई वाला इधर से आ रहा है, देखिए टी वाला इधर से आ रहा है, और ये टोटल रिजल्ट जो है ये पॉइंटर रहने वाला है ई के पास, लाइक this. और अगेन मैं क्या कर सकता हूँ, ये पॉइंटर्स यहाँ से हटा देता हूँ, उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। और अब मैं आपसे पूछ सकता हूँ क्या कि बताइए ये जो पूरा सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन है क्या कर रहा है? Sir this is a translation to create a binary tree. क्या क्या नहीं कर चुके हम, पोस्टफिक्स में कन्वर्ट कर चुके हैं, बाइनरी ट्री बना लिया है, और क्या किया था, और पोस्टफिक्स कन्वर्ट किया था बाइनरी ट्री में, सिंबल टेबल में राइट कैसे करते हैं वो आगे हम देख लेंगे। और एक दो वेरिएशन किए थे ना, कौन से थे, आ, ये ये काम हम कर चुके हैं, वन एड्रेस के लिए भी थ्री एड्रेस कोड जनरेट कर चुके हैं, and like this. So different different kind of ideas हमारे पास हैं। आगे देखिए, ये काइंड ऑफ ऑलरेडी मैं आपसे बात कर चुका हूँ, है ना, कि कौन कौन से स्टेटमेंट्स हो सकते हैं थ्री एड्रेस में। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे असाइनमेंट काइंड ऑफ हम बात कर चुके हैं, बाइनरी ऑपरेटर है और बीच में जो भी ऑपरेशन होगा वाई में असाइन करेंगे, यूनरी हो सकता है, सिंपल असाइनमेंट हो सकता है, अनकंडीशनल जंप जो हम कई बार देख चुके हैं, जहाँ पे हम कंडीशन भी चेक नहीं करते, डायरेक्टली आपको लाते हैं और बोलते हैं कि उधर उस लोकेशन पर चले जाओ, अनकंडीशनल जंप, जैसे जो थ्री एड्रेस कोड हमने किया था, there you see 102 पे लिखा है गो टू 115। अभी यहाँ से जाना ही है, दिस इज अनकंडीशनल जंप, है ना, आपका मन हो ना हो आपको जाना ही पड़ेगा, कोई कंडीशन नहीं चेक करनी, ठीक है। कंडीशनल जंप, अगर मे बी कोई ऑपरेशन रख सकते हैं, कोई कंडीशन होगा, अगर कंडीशन होल्ड करता है देन यू गो. इसका भी सिंपल है, जैसे ये देख लीजिए, if t is equals to two then you go to 109, तो कंडीशनल जंप भी थ्री एड्रेस इंस्ट्रक्शन का पार्ट है। प्रोसीजर कॉल अभी हमने किया नहीं, बट आप इसको समझ सकते हैं। There are number of parameters x one, x two, x three, मान लीजिए एन नंबर ऑफ पैरामीटर्स हैं, तो हम क्या कहते हैं, कॉल करना है प्रोसीजर पी को, नंबर ऑफ पैरामीटर इज एन। ध्यान से देखिए कैसे पढ़ेंगे। तो प्रोसीजर का नाम, उस फंक्शन का नाम क्या है सर, फंक्शन का नाम है पी, कॉल कर रहे हैं एन नंबर ऑफ पैरामीटर्स के लिए और रिटर्न आपको मिलेगा वाई। तो that is how you can write. और आई थिंक इन दोनों पर भी मैं पहले आपके साथ डिस्कशन कर चुका हूँ कि कैसे किसी एरे में एक्सेस कर सकते हैं या राइट कर सकते हैं या पॉइंटर्स के साथ बेसिक गेम खेला जा सकता है। नाउ एक अगेन, वैसे तो मैं इस आइडिया पे बात कर चुका हूँ, बट मेरा मन नहीं माना बिकॉज मैंने कई बार देखा है यूनिवर्सिटी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो एक बार मैं डिफ्रेंशिएट कर लेना चाहता हूँ दोबारा से, सिंटेक्स ट्री में, पार्स ट्री में और एनोटेटेड पार्स ट्री में क्या डिफरेंस है, है ना। तो जब हम बात करते हैं सिंटेक्स ट्री की, अभी एक एग्जाम्पल हमने ले लिया, देयर यू सी, एक ग्रामर हमारे पास है e tends to e plus e, तो मान लीजिए एक ही ऑपरेशन बार बार जनरेट होगा, ऑब्लिक आईडी और आईडी से आप कोई भी नंबर बना सकते हैं। तो आ, अगर मैं आपको स्टैंडर्ड दिखाऊं, ये प्रोडक्शन मैंने यूज़ किया, तो आप डायरेक्ट देख लो क्या हम बना रहे हैं, हम बना रहे हैं three plus four plus five like this. तो जब मैं पूरा प्रोडक्शन मेंशन करता हूं कि ई से पहले मैं ई प्लस ई जनरेट करूंगा, then again I will go E plus E and like digit and then three four five, इसको हम क्या बोलते हैं, this is known as parse tree.
This is known as parse tree, जो ग्रामर हमारी बना रही है, जो स्टेप नंबर टू यानी कि सिंटेक्स एनालिसिस का हमारा आंसर है। इसको ये एक तरह का शॉर्ट या इसका बोल सकते हैं इसी का कंसाइज वर्जन है, इसको हम बोलते हैं syntax tree. The abstract representation of syntactic structure of a program omitting syntactical statement like brackets and punctuations, वो सब हटा देते हैं। बेसिकली यहाँ पर जितने भी इंटरनल नोड हैं वहाँ पर आपको ऑपरेटर्स मिलेंगे और जितने भी लीफ नोड हैं वहाँ पर आपको ऑपरेंड मिलेगा। यस, तो this is the most optimized form of the parse tree. So this is syntax tree, this is parse tree. अच्छा, ये हमारा क्या है, एनोटेटेड पार्स ट्री, जिसकी हम डेकोरेशन कर दें, जिसको हम एनोटेट कर दें। और ये आपने पूरा देखा एसडीटी के अंदर चैप्टर थ्री में, यही पूरा पैटर्न आपने देखा है, है ना। तो ये तीनों अलग अलग बातें हैं। तो हम बोल सकते हैं कि ये एक तरह का मिडिल सिचुएशन है, ये बहुत ही एब्स्ट्रैक्ट है, बहुत कंसाइज है, और ये थोड़ा सा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है जहाँ पे सिर्फ ग्रामर नहीं, कुछ एडिशनल रूल रेगुलेशंस उनका भी हम ध्यान रख रहे हैं। ओके, एक और केस ट्राई करते हैं, ये भी आपके सिलेबस में मेंशन है और कई बार सेमेस्टर्स में पूछा गया है। तो सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन ट्राई करते हैं फॉर बूलियन एक्सप्रेशन। तो अगर बूलियन एक्सप्रेशन होगा तो दो ही चीज़ें हैं, दो वैल्यू हो सकती है, either you can have zero और वन, और ऑपरेटर एंड और नॉट, जो तीन फंडामेंटल ऑपरेटर। एक बार वो आपको समझ आए तो उसके बाद आप कुछ भी बना सकते हैं। एक दो के समझा देता हूँ, you will get the idea. अब देखिए इसका मतलब क्या है, ई इम्प्लाइज ई और ई, है ना। तो ई और ई में ऑपरेशन करना है, वो अपने आप में कुछ भी एक्सप्रेशन हो सकते हैं, सिंपल बुलियन वेरिएबल हो सकते हैं, और ऑपरेशन अलाई करना और रिजल्ट जाना है ई के अंदर। अब कैसे करेंगे ये काम, एक स्टेप में कर सकते हैं क्या? तो ध्यान से देखिए, सबसे पहले आप देखें हमें एक नया टेम्प्रेरी वेरिएबल बनाना पड़ेगा, है ना। और वो टेम्प्रेरी वेरिएबल में जो वैल्यू आएगी वो जाएगी ई डॉट प्लेस के अंदर। बेसिकली ई डॉट प्लेस मतलब सिंबल टेबल में जो हमारी लोकेशन है। और यहाँ पर आप देखेंगे क्या कर रहा है, देखिए ई वन डॉट प्लेस, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ सो that आपको क्लियरली नजर आए। There you see E one dot place and E two dot place, ये Compiler की लोकेशन है। कह रहा है वहां पे जाना है, जो जो डेटा मिलेगा उनमें और ऑपरेशन, वही लॉजिकल और, क्योंकि बाइनरी की बात कर रहे हैं ना, हम लॉजिकल और अप्लाई करेंगे और जो रिजल्ट आएगा वो E two E dot place में, यानी कि जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा हुआ है उसमें हम एमिट कर देंगे। एमिट करेंगे मतलब दिस इज अ फंक्शन जो कि आउटपुट में राइट करता है, इट विल राइट, है ना। और ये जो भी रिजल्ट आएगा एक नया टेम्प्रेरी वेरिएबल हमारा बन जाएगा। तो एक बहुत सिंपल सा हमारा आइडिया हो गया। बात समझ आती है क्या? सिमिलरली इधर आप देखेंगे यहाँ एंड ऑपरेशन है, तो इसमें कुछ फैंसी तो है नहीं, बाकी सब चीज़ लगभग लगभग सेम होंगी, बस आप लॉजिकल और कीजिएगा। क्या करेंगे, एंड करेंगे, एक वेरिएबल आपको ऑब्वियसली यहाँ भी बनाना ही पड़ेगा, है ना। यहाँ पर इट्स ए यूनरी ऑपरेटर, हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, नेगेट कर रहे हैं। तो अगेन देखिए बहुत सिंपल है, यहाँ पे दो नहीं चाहिए, बस ई वन डॉट प्लेस में जो भी वैल्यू है उसके ऊपर नॉट ऑपरेशन अप्लाई करो, ई डॉट प्लेस में उसको रख दो, emit again you output file में उसको राइट करो, and then you see a temporary variable. यहाँ तो आई थिंक सिंपली ब्रैकेट है, तो ब्रैकेट का कोई मतलब नहीं, जो भी वैल्यू होगी डायरेक्ट उठा के साइन कर दिया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे कोई नया you know temporary variable kind of बनाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखिए, अच्छा ये दो बेस केस है। अब इन जनरल जब हम उसको ट्रू बोल देते हैं, जैसे प्रपोजिशन में बोलते हैं ना ट्रू फॉल्स, तो ट्रू का मतलब क्या होता है सर? ट्रू का मतलब बाइनरी में वन मान लेते हैं। जब फॉल्स बोलते हैं, फॉल्स का मतलब क्या मान लेते हैं? जीरो। अब एक ही बात है, आप ट्रू बोलो जीरो बोलो, ट्रू बोलो वन बोलो, फॉल्स बोलो जीरो बोलो, तो देखो वही कर रहा है। एक नया वेरिएबल क्रिएट किया न्यू टेम्प, वो तो सेम आइडिया है, इन ई डॉट प्लेस में सीधे वन रख दिया, क्योंकि कंप्यूटर को हर चीज़ नंबर में समझ आती है समझना, audio video whatever it is, उसको नंबर चाहिए। तो आप ट्रू फॉल्स बोलते रहो अपने मन में, वो ट्रू का मतलब वन मान रहा है और वो फॉल्स का मतलब जीरो मान रहा है। तो अगर कभी बूलियन एक्सप्रेशंस पे हमें काम करना पड़े तो उसकी भी सिंटेक्स डायरेक्टेड स्कीम हमारे पास है। अगेन फिलहाल आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, शायद ही रियल लाइफ में, जीवन में, सॉफ्टवेयर में काम करते हुए आपको कभी ये करने की जरूरत पड़े। दो दो बार तीन बार लिख के देख लीजिएगा, बाय चांस अगर एग्जाम में if they ask तो you can write it. Yes, next देखिए एक और दूसरा छोटा सा एग्जाम्पल अगेन बना के लाऊं। जितना प्रैक्टिस करो सर उतना कम है, क्योंकि गिनती के केसेस हैं एंड क्लैरिटी किससे मिल जाती है नेक्स्ट लेवल। तो यहाँ पर अगेन एक ग्रामर हमारे पास है और कुछ सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन आपके साथ डिस्कस करूंगा, जहाँ पे हमारे पास एडिशन भी हो सकता है, सिंपल एक्सप्रेशन है, अरिथमेटिक एक्सप्रेशन है, प्लस है, मल्टीप्लाई है, यूनरी ऑपरेटर है, ब्रैकेट है, आईडी एंड बाद में असाइन कैसे कराना है। तो कैसे करते हैं ध्यान दीजिए, मज़ा आपको आएगा। एक छोटा सा सैंपल केस मैंने सिर्फ रूल ना बना के कैसे वो करेंगे वो भी यहाँ पर करके दिखाया है। तो एक स्ट्रिंग हमने मान लीजिए इमेजिन कर ली है, मैं अलग से लिख दूँ। So this is like multiply and multiply ना, so this is like A multiply B is one idea, जैसा समझ आ रहा है। Then second one is C multiply by D, this is another idea. दोनों के बीच में हम लगा रहे हैं प्लस और उसको असाइन कर रहे हैं एक्स में, ये हमें करना है। तो स्टेप नंबर वन देखिए, मैंने ट्री तो आपको डायरेक्ट बना के दिखा दिया, ग्रामर आपके सामने लिखिए, कोई महान बात नहीं है, है ना, वेरी बेसिक। अब बॉटम अप फैशन में हम क्या करेंगे और कैसे कहानी आगे बढ़ेगी नोटिस करिए। तो अलग अलग फंक्शंस हमारे पास हैं। तो यहाँ देखिए, पहले फॉर एग्जांपल इसका क्या मतलब है, ई के अंदर जो भी वैल्यू बेसिकली मैं कहाँ रखना, आईडी के अंदर रखना, ये है ना। अब देखो क्या कर रहा है, सबसे पहले क्या कह रहा है, ID is equals to lookup ID name. Lookup क्या है, लुकअप सर्च करने के लिए एक फंक्शन है कि जाओ सिंबल टेबल के अंदर और इस आईडी नेम के लिए लुकअप करो, है ना। अब अगर if ID entry is not equal to, ध्यान से देखिए कि equal not equal, this is not equal, is not equal to null. अगर एंट्री नल नहीं है यानी कि एंट्री आपको मिल गई तो, तो बहुत खुशी की बात है। फिर उस एंट्री के अंदर ई डॉट प्लेस की जो भी वैल्यू है उसको आप सेव कर दो, अपेंड कर दो। राइट करना माने अपेंड करना, सेव करना, यस। लेकिन अगर आपको एंट्री नहीं मिली तो फिर आप क्या लिखेंगे, आपको एरर डिक्लेयर करना पड़ेगा कि सर ये तो it's kind of undefined symbol, कैसे राइट करूँ, उस नाम का आईडी नहीं है मेरे पास, ये वाली कहानी है, है ना। So how you actually assign it, ये तो मेरे ख्याल से फिर वही सेम कहानी है।
E one plus E two की वैल्यू को राइट करना है किसमें, टी में। तो कैसे करेंगे, again E one dot place symbol table में रेफर कर रहा हूँ, ई टू डॉट प्लेस, दोनों की जो भी वैल्यू है उसको सम करेंगे, उसको ई के अंदर रखेंगे, अगेन अपेंड करना मतलब अपडेट कर देंगे, राइट कर देंगे सिंबल टेबल के अंदर, एंड न्यू टेम्परेरी वेरिएबल जो भी बनेगा वो वैल्यू जाएगा ई डॉट प्लेस के अंदर। बहुत सिंपल बात है। इसको अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ देखोगे तो ये जो एक्शन है, रूल है, ये इसको जनरेट करेगा। ए प्लस बी की वैल्यू टी वन एक नया टेम्परेरी वेरिएबल में चली जाएगी। हाँ, नॉट दिस वन एक्चुअली, हमें क्या चाहिए, हमने अच्छा मैंने शायद यहाँ पे प्लस लिख दिया, इसको भी मल्टीप्लाई कर देता है अभी, ठीक है। तो not this one, this one, एक ही बात है ना, उधर प्लस ना लिख के मल्टीप्लाई लिख दिया, ऐसा हमने कर दिया। अगेन यहाँ पे यूनरी ऑपरेटर है तो सिंपल माइनस रन किया, ई डॉट प्लेस की जो भी वैल्यू उसको माइनस करो, उठा के फिर से रखो, and then again you need a new temporary variable आप राइट कर सकते हो। हालांकि इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में हमने इसको यूज़ नहीं किया है, है ना। एक लास्ट वाला केस देख लीजिए, वो आपके लिए थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा। तो जब फाइनली टर्मिनेट करते हैं ना, तो क्या करना है, अगेन टर्मिनेट डिक्लेयर करेंगे काइंड ऑफ। तो पहले चेक करो एंट्री हमारे पास है कि नहीं है। अगर एंट्री मिल गई तो फाइनली आईडी में ई डॉट प्लेस की जो भी वैल्यू है वो आप उठा के उसको अपडेट करो, और अगर नहीं है तो फिर से वही डिफाइन करना है कि भाई ये कोई डिक्लेयर्ड मेरे पास नहीं है, so that doesn't make sense. तो इस तरह के एस डी टी भी अगर आपसे पूछता है तो हम पूरी ट्रेनिंग लेके चल रहे हैं, है ना, हमें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, इस पर आप काम कर सकें। कंट्रोल फ्लो, कुछ केस ये भी ट्राई कर लेते हैं। तो देखिए हमने स्विच केस कर लिए आ, पहले किए थे, उसके बाद हमने ये सारे पैटर्न देखे, बाइनरी ट्री कैसे जनरेट कर सकते हैं वो देखा। अभी लास्ट में आपने देखा एक्सप्रेशंस, बूलियन एक्सप्रेशन है, अर्थमेटिक एक्सप्रेशन है, उसके लिए एसडीटी कैसे बना सकते हैं, ये देखिए। आ, दो तीन सिंपल स्टेटमेंट है। इफ पे पहले काम कर लेता हूँ, यहाँ देखो पहले स्टेटमेंट पढ़ो क्या लिखा हुआ है। सो स्टेटमेंट है if E then S one, as simple as that. तो अगर ई कंडीशन हमारी काम करेगी तो हमको एस वन रन करना है, है ना। अब कैसे ये काम करेगा, अप्रोच क्या होगी, ध्यान से देखिए। तो ई का जो भी कंडीशन होगा आप उसको रन करेंगे, उसके कोड को रन करेंगे, है ना, और या तो वो ट्रू होगा या तो वो फॉल्स होगा। अब ऑब्वियसली अगर वो ट्रू हुआ तो मेरे को ये बेसिकली मैं पॉइंटर की तरह से आपको दिखा रहा हूँ, मेरे को एस वन डॉट कोड पे जाना पड़ेगा, एज सिंपल एज दैट. लेकिन अगर वो फॉल्स हुआ तो मैं सीधा इसको बाईपास करूंगा और फॉल्स पे मैं सीधा जो नेक्स्ट स्टेटमेंट होगा वहां पे चला जाऊंगा। और वही चीज़ देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ई डॉट ट्रू अगर हमारा हुआ तो एक नया लेबल हम जनरेट करेंगे, और ई डॉट फॉल्स पे या S S one dot next पे, दोनों पे एस नेक्स्ट होगा। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ध्यान से समझिए, अगर ये कंडीशन फॉल्स हुई, ये कंडीशन फॉल्स हुई तो भी आपको एक्स नेक्स्ट पे आना है, अगर ये कंडीशन ट्रू हुई तो भी आपको एक्स नेक्स्ट पे आना है। अगर मैं एक फ्लो बना के दिखाऊं आपको इफ कैसे काम करता है, इफ काम करता है कुछ इस तरह से, क्योंकि एल्स तो है नहीं यहाँ पे, है ना। तो let me say if this is S and this is S one, तो आप अगर this is true and this is false, ध्यान से देखिएगा, तो अगर कंडीशन फॉल्स होती है तो भी आप एस पे आएंगे, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो वाया एस वन आएंगे, बट आना आपको एस में ही है। तो वही चीज़ यहाँ पर लिख रहे हैं कि फॉल्स का नेक्स्ट या एस वन का नेक्स्ट, दोनों का अगला जो है वो S, X next, X, S next ही होना है। टंग ट्विस्टर हो गया है तो यस, एक बार ये देख लीजिए। अब कोड कैसे लिखेंगे, एस डॉट कोड, ध्यान से देखिएगा, E dot code, this, this means append करना है ना, एक साथ लिख रहे हैं, this is not और ऑपरेशन। तो ई डॉट कोड हम रन करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जेन एक फंक्शन है जो कि चेक करेगा ई डॉट ट्रू काम करेगा कि नहीं, और उसके बाद हम जा रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, S one dot code, because अगर वो काम करेगा तो हमें कहाँ पहुँचना है, एस नेक्स्ट पे पहुँचना, कोई कंडीशन तो उसकी है नहीं, है ना। अगर इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करें और इफ में एल्स भी हो तो देखो क्या होगा, एक तरफ ट्रू होगा एक तरफ फॉल्स होगा, और यहाँ पर हमने क्या किया, एस वन और एस टू, है ना, दोनों के अलग अलग होंगे। तो let me call this as S one and this as S two, और ऑब्वियसली फाइनली दोनों को आना एक ही रास्ते में भी I call it S. अब देखिए जरा कहानी क्या चलेगी। तो यहाँ देखिए एस वन का नेक्स्ट भी एस नेक्स्ट है, एस टू का नेक्स्ट भी एक्स नेक्स्ट है, उधर ही आपको जाना है। दोनों के लिए ट्रू और फॉल्स के लिए यहाँ पर नए लेबल आपको बनाने पड़ेंगे, और यहाँ से भी सीधे एस नेक्स्ट पे जाना पड़ेगा और इधर से भी एक्स नेक्स्ट पे जाना पड़ेगा। काइंड ऑफ सेम अप्रोच है। यहाँ पे बस कोड थोड़ा सा आगे चला जाएगा, पुराने वाला पूरा पैटर्न तो देखो एकदम सेम आ रहा है, उसमें कोई चेंज नहीं है। यहाँ पर ज़रूर देखने की बात है कि जो हमने एस वन के लिए किया था अब वो हमको एस टू के लिए भी करना पड़ेगा। So this is the idea. तो इन केस अगर कंट्रोल फ्लो की बात आ जाए तो ये, ये फ्लो चार्ट बनाइए, एग्जीक्यूशन लिखिए, एक बेसिक बेसिक आइडिया आप समझा के आएंगे तो एग्जामिनर को समझेगा कि हाँ you have that basic understanding. हालांकि इतने डिटेल में पूछा जाए इस बात के चांस कम है, बट सिलेबस में मेंशन किया है तो एक बेसिक आइडिया तो हमें लेना ही है, है ना। आगे बढ़ता हूँ, और यहाँ पर हमने किसके लिए लिखा है, वाइल के लिए, है ना। तो वाइल की अगर आपको कहानी समझाऊँ, वाइल कैसे काम करता है, आप जाते हैं एक कंडीशन, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ई लिखा हो, उस कंडीशन को रन करते हैं। अगर कंडीशन काम करती है तो आप एस वन कोड एग्जीक्यूट करते हैं, लेट मी से ट्रू, और वापस जाने का रास्ता नहीं, वापस आपको इधर ही आना है। और अगर ये फॉल्स होता है तब आप आगे निकल जाते हैं। बोलो ठीक बता रहा हूँ क्या? And that is a while condition. ये है कुछ लूप की कहानी। तो आप आएंगे, ई के कोड को एग्जीक्यूट करेंगे, दो लेबल जनरेट हो सकते हैं, ट्रू या फॉल्स, और अगर ट्रू हुआ तो आप एस वन कोड पे जाएंगे, नो डाउट। अगर फॉल्स हुआ, अच्छा कोड पे जाएंगे, उसके बाद फिर से go to begin, now that is unconditional jump, आपको इधर जाना ही पड़ेगा, है ना, फिर से बिगिन करना पड़ेगा, बाहर निकलने का रास्ता ये है, यही है ऊपर से, और फॉल्स हुआ तो सीधा फॉल्स लेके एस डॉट नेक्स्ट लेके निकल जाएंगे। एक बार अगर आपको अप्रोच आइडिया समझ आने लगा तो फिर इन सबकी कहानी सेम ही है। तो यहाँ देखिए एक नया लेबल जनरेट किया, now E dot true new label, फॉल्स हुआ तो नेक्स्ट पे जाएंगे, एस वन के नेक्स्ट से इस बार बाहर नहीं जाना, सीधे फिर से बिगिन पे आना है और फिर कहानी आगे बढ़ेगी। और जैसा पैटर्न हम लिखते आए हैं ये सारे अलग अलग ideas back to back back to back, बस हमें अपेंड करते रहना, बीच बीच में लिखते जाना है। तो ये हो गया इसका थ्री एड्रेस कोड, है ना। तो I think again different different flow charts के लिए अलग अलग आइडियाज़ हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। आ, मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ एक बार आपसे स्विच केस पे, है ना, जो सैंपल हमने लिखा था, बट अगेन एक और केस अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पर दिखाया है क्या, स्विच ई है, then different cases are there and then you have the default value, और हर केस के अंदर एक सेट ऑफ स्टेटमेंट है। तो सिमेंटिक एक्शन देखिए, इवेल्युएट करेंगे सबसे पहले ई को, है ना, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं हो सकता। Then you know value check करेंगे, गो टू चेक, चेक के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे जाके चेक करेंगे, यानी कि यहाँ से सीधे जंप करके यहाँ पे आ गए, चेक करा क्या जो वैल्यू है टी की, क्या वो we one वाली वैल्यू है केस वन की, अगर है तो एल वन पे जाइए, है ना। और इस बार this is kind of a break because L one पे जाने के बाद स्टेटमेंट रन करने के बाद सीधे आपको लास्ट में भेज रहा ताकि बाकी स्टेटमेंट रन ना हो जाए, ये अच्छे से लिखा गया है। सिमिलरली हो सकता है वो वैल्यू इधर ना मैच करती, वैल्यू we to से मैच करती, तो मैं ये मेरे को एल टू पे भेज देता, मैं एस टू का स्टेटमेंट रन करता जाके जो कि केस we to में होगा, और वहाँ से मैं लास्ट पे जाता। तो again it is like same thing, दो तीन पैटर्न है, दो चार बार लिख के देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे भी। एग्जाम अगर कल सुबह ही है तो, तो आपको अभी बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा, वरना तो दो बार तीन बार भी आप वीडियो देख लोगे तो काम आपका शानदार तरीके से हो जाएगा, क्योंकि फिर वो रिवीजन में भी बन जाता है। और एक सैम्पल केस मैं यहाँ लिख के भी दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि ब्रेक वाली बात है ना यहाँ पे। तो आप देखो ये स्विच है सी एच, तो सबसे पहले हम आए और यहाँ पे देखिए if C H is equals to one पहला केस है, सीधे गया गो टू वन के ऊपर, और वैल्यू क्या करना है, ए प्लस बी की वैल्यू सी में रखनी है, तो पहले टी वन में रखा, फिर टी वन को सी में रखा, देन सीधे गो टू लास्ट, यहाँ कहीं लिख देता हूँ लास्ट। सिमिलरली अगर वो हिट नहीं करेगा तो देखो T two equals to A minus B, और फिर टी टू की वैल्यू सी में डाली and go to last and like this will continue, है ना। So this is the idea using which हम काम कर रहे होते हैं। अब एक छोटा सा आइडिया बैक पैचिंग, आपके सिलेबस में मेंशन्ड है, आइडिया काइंड ऑफ हम देख चुके हैं, एक बार डिस्कस कर लेता हूँ। So what is back patching? Back patching is an essential technique used during the generation of three address code in compiler design, especially जो single pass compiler है। क्या It is a method used in single pass generation three address code where the address for jump statement is temporarily left unspecified due to unknown label. जब हम थ्री एड्रेस कोड जनरेट कर रहे होते हैं तो कहाँ जंप करना है, कहाँ से वापस आना, अपनी ऑप्टिमाइजेशन भी नहीं हुआ, सिंगल पास Compiler उनको फिल इन द ब्लैंक छोड़ देते हैं, है ना। So back patching later fills these addresses with a correct value once the target label are determined during the code generation phase. जब फाइनली हमें एड्रेस मिल जाता है तो बैक पैच करना मतलब वापस जाना और फिर से उनको you know address को फिल करना। फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ वैसे मैंने पहले से फिल करके रखा है आपके लिए, suppose these are the fill in the blanks.
अब ये कोड आप लिख लेते, if a is less than लिख देता हूँ, if a is less than b go to T one else T two. तो बैक पैचिंग में क्या होता हम देखते, if a is less than one तो देखो t is equals to one कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है, तो हमें यहाँ पे आई प्लस थ्री यानी कि इधर जाना पड़ेगा। So suppose if this is a fill in the blank. Similarly अगर ये कंडीशन फेल हुआ, आपने टी की वैल्यू जीरो लगाया और सीधे अब आपको बाहर आना है, तो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक में आपने टी फोर डाला। तो ये मान लो जितने भी बेसिक केस हैं ये इफ के लिए मैंने लिख दिया, you can try them out. ये अगर फिल इन द ब्लैंक होते तो क्या आप खुद से भर सकते थे क्या? Now this is a code for while loop, this is a code for for loop. तो ये दो तीन अलग अलग आइडियाज हैं, एक क्वेश्चन आपके लिए बना के लाया हूँ, अब इसको यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं आपके साथ। तो देखिए जरा क्या केस है ये, बेसिकली कंडीशन है, इफ मान लेते हैं ए बी और C D and, so this is condition one, this is condition two and this is condition three. और देखिए इन दोनों के बीच में एंड है, इधर और इधर और है, तो ये कैसे काम करेगा, मैं फ्लो दिखाऊं इसका। आप जाओ कंडीशन सी वन चेक कर लो, अगर सी वन काम कर गया तो फिर आगे चेक करने की जरूरत नहीं, लेट मी से आप सीधे स्टेटमेंट पे जा सकते हो if this is true. But अगर ये फॉल्स हुआ तो और है, अब आप क्या करोगे, अब आप चेक करो सी टू और दोनों में एंड है, अगर सी टू ट्रू हुआ तो आप चेक करोगे सी थ्री, अदरवाइज अगर सी टू फॉल्स हो गया है ना, तो अब ये तो मैं स्टेटमेंट की बात कर रहा हूँ, सी टू अगर फॉल्स हो गया तो अब यहीं से एग्जिट कर जाओगे, सी टू फॉल्स पे एग्जिट करोगे अगर फॉल्स पे है ना, हाँ। और अगर ये ट्रू हुआ तो क्योंकि दोनों के बीच में एंड है, रुकिए एक मिनट मुझे ये दोबारा से बनाना पड़ेगा, मेरे को स्टेटमेंट कहाँ रखना है वो देख लेते हैं। <clears throat> फॉल्स वाला केस इधर मान के चलूँगा, तो ऐसे समझते हैं, अगर let me say this is the statement, true होने पे ये स्टेटमेंट रन करेंगे और इसको इधर बनाता हूँ, ट्रू होने पे ये स्टेटमेंट रन करेंगे और फॉल्स होने पे सीधे बाहर आ जाएंगे। फॉल्स होने पे ये एस वन पे जाना है सबको, बल्कि इसको एस मान लेता हूँ, इसको एस मान लेता हूँ, सबको एस पे जाना है। तो अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, अगर और है ना, अगर सी वन ट्रू हो गया तो आप सीधे चले जाइए एस वन पे, कोई टेंशन नहीं है, फिर आपको दूसरी कंडीशन चेक करने की जरूरत ही नहीं है। अगर सी वन फॉल्स होता है, है ना, तब आपको आना आना है और अब आपको चेक करना है सी टू। अगर सी टू ने काम किया ट्रू, अगर सी टू होता है तब भी काम कंप्लीट नहीं है। अब आप सी थ्री चेक करेंगे और वो भी ट्रू होगा तो आप जाएंगे। लेकिन अगर इसमें से कोई भी फॉल्स हो गया, this is statement, I am sorry ये फॉल्स वाला है ना, तो मुझे इधर बनाना चाहिए ये।
सॉरी सॉरी सॉरी, ऐसे बनाता हूँ। तो अगर ये फॉल्स हुआ तो पहला फॉल्स हो जाएगा, बट अगर ये ट्रू हुआ है ना, तो मैं जाके चेक करूँगा अगला condition which is like C three, और अगर ये भी ट्रू हुआ तो मैं एस वन पे चला जाऊँगा। अब ठीक है, लेकिन अगर आइदर सी टू या सी थ्री दोनों में से कोई भी फॉल्स हुआ तो मैं सीधे एस पे आऊँगा। अब ठीक है, तो this is the flow graph, है ना। अब मैं इसको बना लेता हूँ सर। अगर ए लेस देन बी है, पहला कंडीशन ट्रू है, तो फिर हम सीधे जा सकते हैं। अब यहाँ पे स्टेटमेंट हमने this go to this go to this, तो एक स्टेटमेंट हमें बनाना पड़ेगा, है ना, तब ये कहानी काम करेगी। मान लेता हूँ फिलहाल, ये फिर गड़बड़ी हो जाएगा, चलो छोड़ देते हैं इसको। So that will be all, that will be all in the previous chapter. Now we are all ready for chapter number 4 which is like symbol table. वैसे सिंबल टेबल एक छोटा टॉपिक है, but you know compiler design के अंदर पूरा चैप्टर उसको दिया, अभी हर चैप्टर की वेटेज तो काइंड ऑफ बराबर है। तो ये वो वाले आइडियाज़ हैं जहाँ होता है ना, आइडिया 2 नंबर का लिखने में दे देंगे 10 नंबर में, तो कुछ तो लिख के आओगे। तो इस चैप्टर में बात का ध्यान देना है कि भले कंटेंट छोटा हो, हेडिंग बना के नोटेशन बना के लिख के आना है। इसमें ज़्यादातर थ्योरी थ्योरी है, है ना, न्यूमेरिकल इज काइंड ऑफ नहीं है। तो आइए अभी देखते हैं चैप्टर नंबर 4। सो फाइनली स्टार्ट करते हैं चैप्टर 4, और आखिरी के दोनों चैप्टर रिलेटिवली, अ, कम साइज़ के हैं, कंटेंट कम है, बट जैसे मैंने आपसे बोला थ्योरेटिकल है, बट अपने को क्या भाई क्वेश्चन पूरा आएगा। तो again I am going to cover each and every topic word by word. Discussion start करते हैं। सिंबल टेबल क्या है, है ना, ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो हम पहले ले चुके हैं कि यार जितने भी फेजेस हैं ना Compiler के, सिंबल टेबल और एरर हैंडलर, ये दोनों साथ साथ चलते हैं और बिना इनके कोई भी फेज अच्छे से काम नहीं कर सकता, ये तो फैक्ट है। बट सिंबल टेबल क्या है? Symbol table is a kind of database बोल दूँ, Compiler का जितना भी मेटा डेटा है, जो भी हिसाब किताब है कोड के बारे में जिस पर हम काम कर रहे हैं, वो कहाँ लिखा होता है? सिंबल टेबल में लिखा होता है। तो I will go one by one. So symbol table is a data structure used by compiler to store information about the source programs variable, function, constants, user defined types and other identifier. तो मोटा मोटा ये तो अच्छे से लिखने का तरीका है। कहानी का कंक्लूजन यही है, जो भी सारा लेखा जोखा है वो वहाँ पर आपको मिलेगा, फिर चाहे वो वेरिएबल्स हों, चाहे फंक्शंस हो, कॉन्स्टेंट्स हो, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स हो, स्ट्रक्चर्स है, इस तरह का आपने कुछ बनाया या अदर आइडेंटिफायर्स, सब का सब सिंबल टेबल में मिलता है। पॉइंट नंबर 2, नीड क्या है? It helps the compiler to track the scope, life, attributes, उनका क्या साइज है, क्या वैल्यू है ऑफ ईच आइडेंटिफायर। बड़ी चीज़ है ना यार। देखो एग्जीक्यूशन के दौरान बहुत सारे वेरिएबल होते हैं, कौन सा वेरिएबल कहाँ डिक्लेयर किया गया, फिर हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अलग अलग टाइप्स के वेरिएबल होते हैं, ये ऑटो है, ये इंट है, ये रजिस्टर है, तो सारी की सारी कहानी बड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाती है। तो वो सारी चीज़ों को एक जगह लिख के रखना बहुत ज़रूरी है, तो ये एक बड़ी रिक्वायरमेंट है। It is essential for semantic analysis, type checking and code generation. तो बाद में जब सिमेंटिक एनालिसिस करते हैं ना, ये देखते हैं कोड मीनिंगफुल है कि नहीं, ये देखते हैं कि डेटा टाइप मैच कर रहा है कि नहीं, तो वहाँ पर हमारा जो सिंबल टेबल है, क्योंकि सारा डेटा एक जगह उसने इकट्ठा करके रख दिया है ना, तो एक बड़ा क्रूशल रोल ये प्ले करता है। आगे बढ़ता हूँ। The information is collected by the analysis phase of the compiler and used by the synthesis phase of the compiler. तो यहाँ पर बेसिकली हम समझने की कोशिश कर रहे हैं स्लाइड के अंदर कि ड्यूरिंग द एंटायर कंपाइलेशन उसके जितने भी फेजेस हैं, हर फेज का क्या यूज़ है सिंबल टेबल के साथ, है ना। लेकिन जैसे हम बोलते हैं फ्रंट एंड या बैक एंड, या जैसे बोलते हैं एनालिसिस या सिंथेसिस, तो ये इन जनरल अंडरस्टैंडिंग है कि जो पहले तीन फेज हैं, स्पेशली हमारा you know lexical analysis, syntax analysis, कुछ हद तक सिमेंटिक एनालिसिस, इनका मेजर काम है कंट्रीब्यूट करना, है ना। तो जैसे जैसे हम कोड पढ़ते जाते हैं, हमारी समझ आगे बढ़ती जाती है, सिंबल टेबल में हम एंटर करते जाते हैं। जो हमारा एनालिसिस फेज है, है ना, जो बाद में आई एम सॉरी जो बाद में हमारा सिंथेसिस फेज है, यानी कि हमारा कोड जनरेशन ऑप्टिमाइजेशन है, वहाँ पर बेसिकली जो डेटा हमने स्टार्टिंग में स्टोर किया होता है उसको यूज़ करने का समय आ गया होता है। तो जो सिंथेसिस फेज है यूज़ कर रहा होता है। एक एक करके स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। तो पहले देखिए lexical analysis, mostly create new table entries. तो जो जो हम पढ़ रहे हैं, जो जो सीख रहे हैं, मे बी कोई आइडेंटिफायर है, उसका क्या नाम है, क्या वैल्यू है, कैसे डिक्लेयर किया गया, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पर एंटर करते हैं। नेक्स्ट क्या है, सिंटेक्स एनालिसिस। तो देखिए क्या लिख रहा हूँ, it adds information about attribute का type, scope, use in the table. तो अगेन एट्रीब्यूट का डेटा टाइप क्या होगा, सिंटेक्स क्या है, प्रॉपरली डिक्लेयर किया गया कि नहीं किया गया है, क्या उसका स्कोप है, सारी चीज़ें ऐड करना। To check expressions whether they are semantically correct और नॉट, टाइप चेकिंग करना, वो अपना फेस का काम करेगा, सिंबल टेबल में एंट्री कराएगा। Symbol table helps in adding temporary variable information in the code. तो जो इंटरमीडिएट कोड जनरेट होंगे वहाँ पर आप देखते हैं कई बार हम you know A plus B plus C है तो एक साथ तो नहीं कर सकते, पहले ए प्लस बी की वैल्यू ऐड करते हैं, मे बी उसे एक टेम्प्रेरी वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे टी वन में, उसमें स्टोर करेंगे, फिर टी वन में सी को ऐड करेंगे, उसे टी टू में स्टोर करेंगे। ये सारी चीज़ें इंटरमीडिएट कोड में जब हम कर रहे होते हैं तो नए टेम्प्रेरी वेरिएबल में हमारी हेल्प करना भी सिंबल टेबल का काम है। Code optimization, use symbol table in machine dependent optimization. तो खासकर जहाँ पे मशीन डिपेंडेंट ऑप्टिमाइजेशन है, जहाँ पे इस बात से फ़र्क पड़ता है कि हम कौन से असेंबलर के लिए, कौन सी मशीन के लिए फाइनल कोड बना रहे हैं, उसके कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, वहाँ पे हमें बहुत हेल्प करता है। And last is code generation, uses address information of identifier present in the table for code generation, क्योंकि टेबल में सब कुछ लिखा हुआ है, कौन से आइडेंटिफायर कहाँ पे स्टोर है, क्या उनका इंफॉर्मेशन है, वो सारी चीज़ें। तो अगेन जैसा मैं बोल रहा हूँ, ये तो हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, आपको क्वेश्चन आए तो उसमें दो दो लाइन और लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। पॉइंट सिर्फ इतना है सर, अगर सिंबल टेबल एक तरह का Data Structure है जहाँ पे कोड का सारा मेटा डेटा हमने रखा हुआ है, तो हर फेज कुछ ना कुछ तो उसको ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी, है ना, बस इतनी सी बात है। तो ये पॉइंट क्लियर हो जाता है। आगे देखिए, आमतौर पे हम बोल रहे हैं क्या क्या चीज़ें इन जनरल, मैं दोबारा हेडिंग बाय हेडिंग लिख रहा हूँ। डेटा का टाइप, उसके नेम्स, सब चीज़ आपको मिलेंगी। देन प्रोसीजर, कोई फंक्शन है उसको डिक्लेयर करना, उसको डिफाइन करना, वो सारी चीज़ें वहाँ पर मिलेंगी। पॉइंटर टू स्ट्रक्चर टेबल और रिकॉर्ड्स, तो अगर आपने कुछ पॉइंटर डिक्लेयर किए हैं रिकॉर्ड्स के लिए स्ट्रक्चर पे, वो वहाँ मिलेंगे। पैरामीटर पासिंग बाय वैल्यू और बाय रेफरेंस, आपने सुना ना, बाय वैल्यू जहाँ पे एक फंक्शन दूसरे फंक्शन में सिर्फ वैल्यू पास कर रहा होता है, या बाय रेफरेंस जहाँ पे हम पॉइंटर की मदद से एड्रेस पास कर देते हैं, लाइक किसी एरे का बेस एड्रेस पास कर दिया, उन सब चीज़ों का रिकॉर्ड रिकॉर्ड रखना। Number and type of argument pass to a function, तो ये कभी-कभी बड़ा टेक्निकली इंपॉर्टेंट हो जाता है, कितने आर्ग्यूमेंट्स पास किए, एक्चुअल पैरामीटर क्या है, फॉर्मल पैरामीटर्स क्या हैं, लेफ्ट टू राइट पास हुआ है कि राइट टू लेफ्ट पास हुआ, वो सारी चीज़ें। एंड बेस एड्रेस, मान लीजिए जैसे एरे का मैं एग्जांपल दे रहा था कि कोई प्रोग्राम है तो उसका बेस एड्रेस, ये सारी की सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगी सिंबल टेबल के अंदर, और डिटेल में हम बात कर रहे हैं। अब सिंबल टेबल की बेसिक डेफिनेशन, उसकी नीड, उसकी नेसेसिटी, ये सारी चीज़ें हमें समझ आ गई। क्या कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं जो सिंबल टेबल को करना ही चाहिए? जी हाँ, जैसे अब कोई भी Data Structure मान लीजिए स्टैक है, तो स्टैक किसी काम का कब होगा? जब आपको उसके ऊपर पुश करना आता हो, पॉप करना आता हो, you know कुछ फंडामेंटल काम करने आते हो। इसी तरह यहाँ पर सिंबल टेबल पे क्या क्या करना आना है, लुकअप, ये हमने पहले यूज भी किया है। So this function checks for a specific name whether it exist in the symbol table और नॉट, है ना। तो कोई स्पेसिफिक नाम, कोई नाम हमें सर्च करना है, स्ट्रिंग सर्च करना है तो सर्च करना आना चाहिए। देन इंसर्ट, हमने देख लिया मान लीजिए पहले से कोई एंट्री नहीं है, and then we want to insert a new entry, वो करना आना चाहिए। एक्सेस, हमने सर्च कर लिया, डेटा वहाँ पर है, एक्सेस करना चाहते हैं, मॉडिफाई करना चाहते हैं, पुरानी इन्फॉर्मेशन को डिलीट करना है, उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, वो सारी चीज़ें, एंड ऑब्वियसली डिलीशन। तो अगेन मैं बोल रहा हूँ ना, एक तरह से मान के चलो ये Compiler का डेटाबेस है। तो डेटाबेस में जितने सारे फंडामेंटल ऑपरेशंस हम करते हैं वो सारे फंडामेंटल ऑपरेशंस हमें सिंबल टेबल में भी करने आने चाहिए।
आगे बढ़ता हूँ। जब भी हम कोई चीज़ नई डेवलप करते हैं, जैसे Algorithm की बात करते हैं तो हम बोलते हैं कितना टाइम वो लेगा एग्जीक्यूट करने में, कितना स्पेस रिक्वायरमेंट होगा, है ना। और इन जनरल हम उस Algorithm को अच्छा मानेंगे जिसका टाइम रिक्वायरमेंट कम हो, जिसका स्पेस रिक्वायरमेंट कम हो। ठीक उसी तरह से there should be some specific requirements ना कि यार अगर ऐसा ऐसा symbol table, what are the criterias on which आप जज करोगे कि किसी Compiler ने सिंबल टेबल वाली मैथ्स को, आइडिया को अच्छे से इंप्लीमेंट किया कि ख़राब से इंप्लीमेंट किया, कोई लॉजिक होना चाहिए। तो समझिए एक एक करके बात करता हूँ। पहला देखिए adaptive structure. So entries must be comprehensive, reflecting each identifier's specific use. तो हर स्ट्रक्चर के हिसाब से, बिकॉज अब फॉर एग्जांपल फंक्शन है, उसका इंफॉर्मेशन अलग टाइप का है, वेरिएबल का अलग टाइप का है, पॉइंटर्स का अलग टाइप का होगा, तो हर किसी के हिसाब से अडेप्ट करें और जो सबसे सही तरीका हो इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करने का उस चीज़ के हिसाब से वो उस तरीके से हम वहाँ पे डेटा को स्टोर कर पाएँ। लुकअप सबसे ज़्यादा बार जो आपको करना पड़ेगा, वेदर इंसर्शन करना, डिलीशन करना, स्टार्ट तो सर्च से होना है। सर्च अगर आप फास्ट करेंगे तो मामला सही चलेगा। So high speed search functionality is essential dependent on the symbol tables design. तो कैसे आप डिज़ाइन कर रहे हैं, आगे बात करेंगे। What are the data structures. आप अनसॉर्टेड लिस्ट है, सॉर्टेड लिस्ट है, आप हैश टेबल यूज़ कर रहे हैं, आप लिंक लिस्ट यूज़ कर रहे हैं, उस बेस पे डिपेंडेंट है कि कितना टाइम लगेगा। तो यार फास्ट होना चाहिए। एफिशिएंट स्पेस, अब जाहिर सी बात है वैसे तो there is a trade off between time and space. आप टाइम बचाएंगे तो स्पेस थोड़ा ज़्यादा खर्चा होता है, स्पेस बचाते हैं तो टाइम ज़्यादा खर्चा होता है, बट स्टिल ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा स्पेस ले, बिकॉज तो भी हमारे लिए प्रॉब्लम है। बिकॉज आमतौर पे Compiler का ज़्यादातर कंपोनेंट मेन मेमोरी में ही रखा होता है ना, तो उसकी कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा है स्पेस की। Next is language features accommodation. It need to support language specific aspects like scoping और इम्प्लिसिट डिक्लेरेशन। अब आजकल हर कुछ समय के बाद नई नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आती हैं, उन लैंग्वेजेस के जो नए नए फंक्शनैलिटीज फीचर्स हैं उसके हिसाब से अपने आप को मॉडिफाई कर पाना, ये भी सिंबल टेबल्स हमारी एक बड़ी रिक्वायरमेंट है। ऐसा नहीं कि you know जैसे मैं फर्स्ट पॉइंट पे बोल रहा था कि एक स्पेसिफिक पैटर्न बना लिया जो है उसी फॉर्मेट पे लिख रहे हैं, नहीं, फंक्शन के लिए अलग तरीका हो, वेरिएबल के लिए अलग तरीका हो, कोई स्ट्रक्चर है उसके लिए अलग तरीका हो, पॉइंटर के लिए अलग हो, ये सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। और ये सारे क्राइटेरियाज अगर कोई सिंबल टेबल फुलफिल करेगा तो मान के चलेंगे that it is a good symbol table. Yes, आगे बढ़ता हूँ। Now that's a very important point, what are the data structures. कौन कौन से इंपॉर्टेंट Data Structures हैं जिनका यूज करके हम सिंबल टेबल को इंप्लीमेंट करते हैं। समझिए, नाम है सिंबल टेबल, बट ये मत समझिएगा कि सिंबल टेबल जस्ट एक टेबल है।
पहली बात, जो एग्जैक्ट स्ट्रक्चर है ना सिंबल टेबल का, वो case to case, execution to execution, language to language, even company to company. देखिए, एक लैंग्वेज को पार्स करने के लिए मार्केट में दस कंपनी हो सकती है जो अपने अपने हिसाब से पार्सर बनाए, इजंट it? तो हर किसी की रिक्वायरमेंट, हर किसी का पैटर्न अलग हो सकता है, इंप्लीमेंटेशन भी अलग हो सकती है। लेकिन अगर एक हम सिंपल सी बात करें कि यार एक सिंपल लिस्ट हम बना लेते हैं, जो भी डेटा आएगा एक के बाद एक के बाद एक अपन ऐड करते जाएंगे। It's an unsorted list, हम कोई दिमाग नहीं लगा रहे, डेटा आ रहा है ऐड करते जा रहे हैं। अब ऐसा आप करेंगे तो मुझे बताएं इंसर्शन का कॉस्ट क्या होगा? ऑब्वियसली ऑर्डर ऑफ वन, कोई महान बात नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है आप किसी लोकेशन पे इंसर्ट करते हैं, जो अगला लोकेशन खाली होगा जाके इंसर्ट कर देंगे, बात खत्म हो गई। लेकिन इसमें अगर आपको सर्च करना है ना तो ये सॉर्टेड है, ना आपने इसको किसी स्पेसिफिक पैरामीटर के हिसाब से अरेंज किया, ना इसमें हैशिंग है, तो सर्च करने की कॉस्ट आपकी ऑर्डर ऑफ एन होगी। So easy to implement, like array link list आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और लिंक लिस्ट का एडवांटेज ये होगा थोड़ा डायनामिक ग्रोथ हो सकता है, कहीं प्रॉब्लम नहीं होगा। और स्पेशली प्रॉब्लम आएगी लार्ज टेबल पे। हम मान लीजिए आधार कार्ड का डेटा अगर आप ऐसे होल्ड करने लगो, सिंबल टेबल बहुत बड़ा हो, हर बार लीनियरली सर्च करना पड़ेगा। तो अगर मैं आपको कोई भी नया नेम देता हूँ, मे बी कोई स्टूडेंट नेम है, तो John, Maria, Alex, like this, it will go all the way down. तो ये प्रॉब्लम है। एक तरीका हो सकता है जो हम कई बार you know data को अरेंज कैसे करते हैं सर, दो ही तरीके, आइदर सॉर्टेड और अनसॉर्टेड। एक हो सकता है ऑर्डर्ड लिस्ट से हम इंप्लीमेंट करें। तो यहाँ पर you see कि जो भी वेरिएबल है, डेटा टाइप अकॉर्डिंग टू साइज या किसी भी लॉजिक के हिसाब से हम उसको सॉर्ट कर लेते हैं। अब सॉर्टिंग के एडवांटेज भी है, डिसएडवांटेज भी है। अगर सॉर्टेड होगा तो नो डाउट आपको जो सर्च स्पेस लगेगा वो क्या लगेगा, वो लगेगा ऑर्डर ऑफ एन, है ना, log n basically. Why? Because आप जाओगे बाइनरी सर्च करोगे, आगे रखना है पीछे रखना है, लाइक दिस। लेकिन सॉर्टेड स्ट्रक्चर मेंटेन करना अपने आप में आसान नहीं है। तो जब भी कोई नया एलिमेंट आएगा उसको कहाँ पे इंसर्ट करना है, उसके लिए एक तरफ से आप ट्रेवर्स करना शुरू करेंगे लाइक इंसर्शन सॉर्ट, और देखते जाएंगे क्या सही लोकेशन है, जो लोकेशन है वहां पे इंसर्ट करेंगे। इंसर्शन कॉस्ट आपकी थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है। तो it's like a trade off. कोई भी Data Structure हम ये कभी नहीं बोलते कि एरे अच्छा है, लिंक लिस्ट अच्छा है या ट्री अच्छा है। It depends upon the situation. आपकी सिंबल टेबल किस टाइप की, इसलिए तो सारे टाइप डिस्कस कर रहे हैं, तो आपके सिंबल टेबल किस टाइप की है, वहाँ पे किस तरह का आइडिया सूट करेगा, वो सारी चीज़ें डिसाइड करके हम ये कॉल ले सकते हैं। आगे बढ़ता हूँ, सर्च ट्रीज। तो ऑब्वियसली मैं ये नहीं, ये नहीं बोल रहा कि एग्जैक्टली ये वाला tree, but it could be red black tree, it could be AVL tree. हमने Data Structure Algorithm की पूरी playlist में सारे डेटा स्ट्रक्चर्स पढ़े हैं। सॉर्टेड Data Structure खासकर ट्री को यूज़ करने के बड़े फायदे हैं।
आपको आमतौर पे log base two n binary search देता है, छोटा वैल्यू है लेफ्ट में जाना है। Red black tree AVL tree family तो सेम है, बीएसटी वाली फैमिली है, बड़ा वैल्यू राइट में जाना। अच्छा, इसको मैं समझो ये वैल्यूज है, मैं सिर्फ एग्जांपल कोट कर रहा हूँ। अब मान लीजिए ten is a roll number of a student या ten is a variable number something like this, जिसके साथ पूरा मेटा डेटा अपना एसोसिएट करके रखा होगा। द आइडिया इज अगर डेटा सॉर्टेड है, हायरार्किकल रिलेशनशिप रख रहा है, तो tree can also be a very good idea to implement a symbol table. But हमने अनसॉर्टेड लिस्ट देख ली, हमने सॉर्टेड लिस्ट देख ली, हमने ट्रीज देख लिए, सर्च ट्री देख लिए, सबसे पॉपुलर इंप्लीमेंटेशन क्या है? हैश टेबल। तो अगर सिंबल टेबल को आमतौर पे सबसे ज़्यादा जिस आइडिया से, जिस टेक्निक से, जिस Data Structure से इंप्लीमेंट किया जाता है वो है हैशिंग। तो हैशिंग वैसे तो again again we have discuss that in data structure detail, उसकी जो वन शॉट वीडियो वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। आइडिया सिर्फ इतना है सर, जब भी कोई नया इन्फॉर्मेशन इंसर्ट करना होगा तो we have something called hash function. एक हैश फंक्शन हमारे पास होता है, आप उसमें एक की इंसर्ट करेंगे and then you will get a specific location. Idea क्या है, इसमें स्पेस ज़रूर थोड़ा ज़्यादा लगता है, but in the longer run hash table आपको देता है of costing order of one. देखो कंपाइलेशन वैसे ही रिलेटिवली बड़ा टाइम इंटेंसिव टास्क है, हम चाहते हैं कि कंपाइलेशन जल्दी से जल्दी हो। कंपाइलेशन के दौरान बार बार आप सिंबल टेबल एक्सेस करेंगे, अगर इसको आपने फास्ट कर दिया ना तो फिर भले क्या हार्डवेयर आप यूज़ करें, क्या सॉफ्टवेयर यूज़ करें, मज़ा नहीं आएगा। This has to be really really fast, तभी मज़ा है, है ना। और हैशिंग या हैश टेबल की मदद से अगर हम सिंबल टेबल इंप्लीमेंट करते हैं तो एडवांटेज यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें मिलता है, है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट आइडिया है, तो ध्यान रखिएगा ये तीन चार इंपॉर्टेंट पैटर्न हैं जिनकी मदद से हम सिंबल टेबल को इंप्लीमेंट कर रहे होते हैं। ओके, आगे बढ़ता हूँ। So now you see symbol table and it entries. The reason is कि मैं यहाँ पे इतनी डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड्स यूज़ कर रहा हूँ ना, आई हैव सीन कि सिमिलर टाइप के क्वेश्चन सेमेस्टर एग्जाम्स में यूनिवर्सिटी में अलग अलग पैटर्न से अलग अलग अप्रोच से पूछे गए। उसमें कुछ चीज़ें आपको रिलेटिव लग सकती हैं, बट इंपॉर्टेंट क्या है, हेडिंग्स। अगर आप जानते हो पाँच नंबर का क्वेश्चन है, आपको दो पेज भर के आने हैं, दस नंबर का क्वेश्चन है, चार पेज भरने ही है। अब जितने अच्छे से भरोगे ना उतने अच्छे नंबर आ सकते हैं। हेडिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. तो इट्स लाइक बस दोबारा से बता रहा है क्या क्या आमतौर पे डेटा आपको सिंबल टेबल मिलेगा। वेरिएबल्स, उनका सारा रिलेटेड डेटा, कोई कॉन्स्टेंट्स, अब जैसे कॉन्स्टेंट्स जैसे वेरिएबल्स हैं उनका data, user defined data, characters हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, वो पूरा डेटा यहाँ पर, क्लासेस एंड रिकॉर्ड्स। तो इन सबकी डिटेलिंग भी दो दो लाइन में, दो दो लाइन में मैंने लिख के पहले से रखी है, so that you can deep dive into the idea. और अगर कहीं पे क्वेश्चन आए तो उसको और कितने अच्छे से रिप्रेजेंट करके आ सके, इस बात की लड़ाई है, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। आगे बढ़ता हूँ। Now next important topic is scope. अब ये ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में देख रहा हूँ सिलेबस के अंदर इंक्लूडेड है। स्कोप की क्या कहानी है, और इसके अंदर बहुत आगे कैटेगराइजेशन, स्टैटिक स्कोपिंग क्या होती है, डायनेमिक स्कोपिंग क्या होती है, हर वेरिएबल के स्कोप्स हैं, ग्लोबल, लोकल, बहुत सारी चीज़ें। तो एक एक करके समझते हैं। पहला रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन। तो जहाँ जहाँ भी स्कोप का लेना देना है, है ना, किसका क्या इलाका है, क्या एरिया है, वो सारी चीज़ें बड़ी क्लियर कट तरीके से सिंबल टेबल में हम मेंशन करके रखते हैं। So I go one by one. Scope of identifiers. So कोई भी वेरिएबल है, कैरेक्टर है, कांस्टेंट है, वो कहाँ पर डिक्लेयर्ड है, कहाँ तक वो वैलिड है, कहाँ वो एक्सेसिबल है, ये सारी चीज़ बहुत क्लियर कट तरीके से सिंबल टेबल के अंदर मेंशन होगी। Second point, language dependent scope. अब जाहिर सी बात है हर लैंग्वेज की अपनी अलग अलग टेक्निकलिटी है, उन सारी चीज़ों का ध्यान रखना भी सिंबल टेबल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। So different programming languages have have varying scope. For example और फॉर इंस्टेंस फोर्ट्रान में a name scope is limited to the single subroutine, जहां पे आप डिक्लेयर करते हैं वहीं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। While in ALGOL it's confined to the section और the procedure where it is declared, not in not only the subroutine, उसके अंदर भी जो you know section है जहाँ पे डिक्लेयर किया बस वहीं पे आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम वहाँ पे नोटिस uh, करके रखते हैं। Multiple declaration, an identifier can be declared multiple times in different scope as distinct entities, each with unique attribute and storage locations. ये तो इन सी के अंदर भी होता है। आप सेम वेरिएबल को bracket by bracket multiple time declare कर सकते हो, इनिशियलाइज कर सकते हो, यूज कर सकते हो, और सेम नाम है बट वो अलग अलग जगह अलग अलग वैल्यू के साथ मेमोरी में भी अलग अलग लोकेशन पे स्टोर होगा। सिंबल टेबल में भी हर एक की सेपरेट एंट्री बनेगी। तो ये सारी चीज़ें। अब इसमें सिंबल टेबल का role, it maintain the uniqueness of each identified declaration. हर किसी को सेपरेटली होल्ड करके रखना, हर किसी को सेपरेटली आइडेंटिफाई करना, एक को दूसरे में मिक्स ना करना, ये सब चीज़ का ध्यान कौन रखेगा? सिंबल टेबल रखेगा। आगे बढ़ता हूँ। Scope determination. Semantic rule for the program structure are utilized to identify the active scope, especially in the subroutines. वो kind of repeated बात है। And scope related semantic rules, तो जो भी रूल्स हैं उस लैंग्वेज के, सिंटैक्टिक, सिमेंटिक, लेक्सिकल, उन सब का ध्यान रखते हुए स्कोप को रिजॉल्व करना और उस इंफॉर्मेशन को अच्छे से रिप्रेजेंट करना, that is a very very important duty of symbol table. कहीं भी कंफ्यूजन है हम जाके सिंबल टेबल ही रेफर करेंगे, वो कैसे बोल रहा है। जैसे for example look at this, अब यहाँ पर ए इस ब्लॉक के अंदर डिक्लेयर्ड है ना, तो जितने भी ब्लू एरिया है ये सारा वेरिएबल ए जो है उसके स्कोप के अंदर है। जो रेड एरिया है ये वेरिएबल बी का स्कोप है। अब यहाँ पे आप जाके अगर बी को एक्सेस करना चाहेंगे तो उसे अनडिफाइंड, तो इस जगह वो डिफाइंड है, यहाँ वो वैलिड नहीं है। सिमिलरली मान लीजिए ये एक फंक्शन है जिसमें कोट कर रहा हूँ, फैक्टोरियल का। अब कोई वेरिएबल है एन, है ना, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट हमारा, तो इस पूरे फंक्शन के अंदर, इस पूरे प्रोसीजर के अंदर एन का स्कोप है। इसको आप यूज़ कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, रीड कर सकते हो, राइट कर सकते हो, वो सारी चीज़ें। तो ये वाली कहानी। अब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर स्कोपिंग दो तरह की होती है। पहले तो उस पर न्यूमेरिकल भी आते थे, आजकल नहीं पूछे जा रहे हैं, बोलते हैं static scoping and dynamic scoping. एक बार समझते हैं इसको। Scoping refers to the rule that governs the visibility and life span of a variable and functions within the part of a program. तो आइडिया क्या है, कोई वेरिएबल, फिर वही बात है, कोई वेरिएबल कहाँ पे एक्सेस किया जा सकता है, कब वो अलाइव है कब अलाइव नहीं है। एक यहाँ पे नहीं पूछता, गेट वगैरह में क्वेश्चन भी आता है लाइवनेस एनालिसिस, वो देखते हैं कि वेरिएबल कहाँ पे अलाइव है और कहाँ पे नहीं है। वो सारी चीज़ें प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के रूल्स और रेगुलेशंस के हिसाब से हम हैंडल करते हैं। It defines the context in which an identifier such as a variable or a function is valid and identifiable. किस कॉन्टेक्स्ट में वैलिड आइडेंटिफाइबल, वो सारी चीज़ें। दो इंपॉर्टेंट रूल है, ध्यान दीजिए। एक कहते हैं लेक्सिकल स्कोपिंग या स्टैटिक स्कोपिंग भी बोलते हैं, एक ही बात है। And one is dynamic scoping. So I will go one by one, ये इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस में मैं बात करूंगा। सो, अगर स्टैटिक स्कोपिंग है कंपाइल टाइम के अंदर ही रिजॉल्व हो सकता है, डायनामिक स्कोपिंग है रन टाइम पे रिजॉल्व करते हैं। यहाँ पर सोर्स कोड जो है उसी के अंदर, लेक्सिकल मतलब again bracket by bracket, bracket by bracket resolve करते हैं। Calling sequence of a function को आप ऐसे समझो, मैं किसी ब्रैकेट के अंदर अगर कोई चीज़ सर्च कर रहा हूँ, मेरे को नहीं मिलेगी, मैं आउटर ब्रैकेट में जाऊंगा, फर्दर आउटर ब्रैकेट में जाऊंगा, लाइक this. यहाँ पर अगर कहीं पर लोकली मुझे कोई चीज़ नहीं मिल रही, कोई वेरिएबल नहीं मिल रहा, तो मैं देखूंगा मेरे को किसने कॉल किया, मैं कहाँ पे उससे फर्क नहीं पड़ता, वहाँ जाके सर्च करूंगा, वहाँ नहीं मिलेगा तो देखूंगा उसको किसने कॉल किया। Ultimately I go to the main function. ये वो वाली बात कहने की कोशिश कर रहा है। प्रिडिक्टेबिलिटी यहाँ पर हाई है, scope is clear from code structure, because code में हम ब्रैकेट बाय ब्रैकेट बाहर जाते हैं। ये थोड़ा सा लो है because it depends on the program execution path, program किस पैटर्न में एग्जीक्यूट कर रहा है उस पर गेम है, है ना। तो अगर कॉलिंग सीक्वेंस चेंज होगा तो स्कोपिंग का रास्ता भी चेंज हो सकता है। Determined by code blocks and function, जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, इन्फ्लुएंस बाय फंक्शन कॉल, ठीक बात है। Preferred in most modern languages, less common find in older languages. इसलिए मैं बोल रहा था ना आजकल इतना कॉमन नहीं है, पहले कभी गेट वेट में भी इन पर अच्छे खासे क्वेश्चन आते थे, call by name, call by reference, call by value, static, dynamic, आजकल नहीं पूछता। पास्कल वगैरह में इस पे इस पे क्वेश्चन बनते थे। तो ये एक आइडिया है, अगर स्टैटिक और डायनामिक स्कोपिंग पे कभी आपसे क्वेश्चन पूछ ले तो अच्छे से इसको आंसर करके आना है। आगे बढ़ता हूँ, run time administration, implementation of simple stack allocation scheme. अब जब एक्टिवेशन रिकॉर्ड समझते हैं, जब एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है तो उसके एक एक्टिवेशन रिकॉर्ड बनता है। उस एग्जीक्यूशन के दौरान जितना भी इंपॉर्टेंट मेटा डेटा है उसकी आगे भी और डिटेल में बात करेंगे, वो सब हम उस एक्टिवेशन रिकॉर्ड में रखते हैं। यहाँ पर क्या क्या टेम्परेरी चीज़ें कॉलिंग फंक्शन में जब कोई एक्सेस, जब कोई फंक्शन रन कर रहा हो हमें होल्ड करके रखना पड़ता है एक्टिवेशन रिकॉर्ड में, उस पर हमें एक ध्यान देना और उसके ऊपर ये क्वेश्चन बनता है। सो, मैं पढ़ता हूँ पहले एक्टिवेशन रिकॉर्ड है क्या, पहले ये समझ लेते हैं। Activation record is crucial for handling data necessary for procedure single execution. किसी प्रोसीजर का जब एग्जीक्यूशन होता है बहुत सारा डेटा हमें होल्ड करके रखना पड़ता है और वही एक्टिवेशन रिकॉर्ड का रोल है। When a procedure is called, there is uh, this record is pushed into the stack and it is removed once control return to the calling function. तो जब भी कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना शुरू होता है उसका एक्टिवेशन रिकॉर्ड स्टैक फॉर्म में आ जाता है, आगे बात करूंगा, और तब तक चलता रहता है तब तक फंक्शन कॉल हो रहा है। आई थिंक बेसिक बात है। अब कौन कौन से फील्ड्स हैं जो हम होल्ड करके रखते हैं और क्या उनका डेफिनेशन है। मैं दोबारा आपसे क्या बोल रहा हूँ, remember this thing, we are not preparing for a competitive exam, है ना। इस वीडियो में हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हम यूनिवर्सिटी एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हैं। आपकी एग्जैक्ट क्या नॉलेज है, आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, ये एक डिफरेंट बात हो सकती है, लेकिन पॉइंट ये आप उस इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट कैसे करके आते हैं। तो look at all these headings, इसको चार बार बना के देखना तो क्या कि हेडिंग कम से कम ना भूलें। I will go one by one. पहले return value, allow the called procedure to return value to the caller. क्या वैल्यू रिटर्न करेंगे उसको होल्ड, सारी मेहनत तो इसी के लिए। जब पूरा एग्जीक्यूशन हो जाएगा, जो भी आप कैलकुलेशन कर रहे हैं रिटर्न तो करेंगे ना, वो होल्ड कर पाना। Actual parameters use by the caller to provide parameter to the called procedure. जो डेटा पास होता है, मान लीजिए ए प्लस बी की वैल्यू को सम कराना है किसी फंक्शन के थ्रू, तो पहले और बी ए और बी की वैल्यू पास तो करोगे ना, एक्चुअल पैरामीटर की बात कर रहे हैं। Control link, connect the caller's activation record, बाद में किसने आपको कॉल किया और रिजल्ट उसको देना है, वहां तक पहुंचने का रास्ता, वो कंट्रोल लिंक की बात है। Access link, refer non local data in other activation record. अगर बीच में किसी और को आप कॉल करते हो या कहीं और से डेटा आपको लेके आना, एक्सेस करना है, तो एक्सेस लिंक उसको रिजॉल्व करेगा। Saved machine status, preserve machine status prior to the procedure call. अगर आप किसी को कॉल करोगे, जब उसका एक्टिवेशन रिकॉर्ड लोड होगा, बाद में कंप्लीट होगा, तो आपको वापस एग्जीक्यूशन करना पड़ेगा ना, प्रोग्राम काउंटर अपनी अगली नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होने वाली है उसका एड्रेस सेव करना पड़ता है, वो बात यहाँ पे कर रहा है, अपना एक्सेस सेव करना। Then local data, Contain data specific to the procedures execution, जो फिलहाल लोकल डेटा अगर कुछ वेरिएबल लोकली हमने डिफाइन किए वो सारी चीज़ें होल्ड करना। And temporaries store interim values during the execution evaluation, expression evaluation. अगर इन बिटवीन कुछ टेम्परेरी वेरिएबल से कुछ डेटा है जिसको हम कैलकुलेट करते हैं उनको होल्ड करके रखना। तो सारी की सारी चीज़ें आपको एक्टिवेशन रिकॉर्ड के अंदर मिलती हैं। आगे बढ़ता हूँ, जो रन टाइम पे पूरी जो इमेज बनती है ना, उस इमेज को भी एक बार समझना ज़रूरी है। ये तो इवन सेम कंटेंट है, इसको हम Operating System में भी स्टडी करते हैं जब प्रोसेस एग्जीक्यूट होती है। हालांकि वहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट हम पढ़ते हैं, आपको अगर याद हो प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक है ना, वो क्या काम करता है, उसका क्या ऑब्जर्वेशन है, वो सारी चीज़ें। यहाँ पर हम देखते हैं मेमोरी एलोकेशन रन टाइम पे किस तरह से आगे बढ़ता है और कैसे हम उस पर काम करते हैं। ये स्टाइल को वन बाय वन। सबसे पहला कोड, अभी रन तो कोड ही होना है, तो यहाँ देखिए सबसे ऊपर उसको रखा हुआ, उसको होल्ड करते हैं। Contain fix size unchanging executable target code during the compilation, तो ये सारा कोड हम होल्ड करके रखेंगे ऊपर। देन स्टैटिक एलोकेशन, जो जो चीज़ें स्टैटिक हैं जिसको रन टाइम पे एडिशनल मेमोरी की ज़रूरत नहीं पड़ती वो सब उधर आती हैं। So allocate storage for all data objects at the compile time, objects के साइजेस जो कंपाइल टाइम में नोन है उन सबको स्पेस एलोकेट कराना। Compiler कैलकुलेट कर लेगा किस किस का क्या क्या रिक्वायरमेंट है एक्टिवेशन रिकॉर्ड में, वो सारी चीज़ें जो भी एड्रेसेस अगर कैलकुलेट किए जा सकते हैं वो सब हम स्टैटिक पार्ट में होल्ड करके रखते हैं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट आ जाता है हमारा हीप, और हीप मतलब डायनेमिक एलोकेशन, रन टाइम पे जो डेटा चाहिए तो उसके लिए हीप है। दे यू सी हीप और स्टैक काइंड ऑफ ओपन है, फिक्स नहीं है, ये एक दूसरे की तरफ बढ़ सकते हैं जब तक स्टैक ओवरफ्लो ना हो जाए। आपने शब्द सुना होगा कि मान लीजिए कोई रिकर्शन लिख रहे हैं और उसको you know बाद में हम टर्मिनेट नहीं कर पा रहे हैं, सही से हमने एंडिंग नहीं लिखी, स्टैक ओवरफ्लो होगा क्योंकि दोनों एक दूसरे की तरफ बढ़ते जाते हैं। तो उसको समझिए। यहाँ पे गार्बेज कलेक्शन, जो जो भी गार्बेज हो रहा है अभी जो यूज़ नहीं हो रहा उसको रिक्लेम करना, आइडेंटिफाई करना, वो सारी चीज़ें। रेफरेंस, अगर कोई भी डेटा हम नया क्रिएट कर रहे हैं उसको होल्ड करना, reclaim heap storage element as soon as they become inaccessible. Each heap cell has a counter tracking the number of reference to it, कौन कौन उसको रेफर कर रहा है उसको होल्ड करके रखना, और ये सारा का सारा डेटा हैंडल करना हीप के अंदर। And last one is the stack. तो ये वही सर एक्टिवेशन रिकॉर्ड वाली कहानी है। रन टाइम पे जितने फंक्शंस आप कॉल करते जाओगे वो सारा एक्टिवेशन रिकॉर्ड यहाँ पे होता जाएगा। और you know ये स्टैक ही है जिसकी वजह से हम you know रिकर्शन और ये सारे फीचर्स होल्ड कर पा रहे होते हैं, बिकॉज हमें नहीं पता वो कब तक आगे बढ़ेगा और कितना आगे बढ़ेगा। तो ये सारा डेटा हम यहाँ पे होल्ड करते हैं। तो there also you know this is not symbol table but activation record की एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए अगर हम Compiler पढ़ रहे हैं तो। तो इस वजह से इसको भी आपके सिलेबस में क्लियर कट मेंशन करके रखा है। Now coming to the last topic of this chapter, is recovery, है ना। सबसे पहले एरर पे एक दोबारा छोटा सा डिस्कशन करेंगे, कितने कितने टाइप के एरर्स हैं और कैसे हम उस पर काम करते हैं और क्या उन एरर्स पे, उन उन आइडियाज़ पे रिकवर करने का, एरर हैंडलिंग का क्या मैकेनिज्म। मैंने आपसे बोला ना, जितने भी फेजेस हैं Compiler के, उसमें एक तरफ तो सिंबल टेबल और दूसरी तरफ हमारा एरर हैंडलर है ना। ये हर एक फेजेस से काइंड ऑफ कनेक्टेड है। तो अभी हमने सिंबल टेबल ही पढ़ा है, एरर हैंडलर नहीं पढ़ा। तो एरर आइडेंटिफाई करना तो एक बात, लेकिन जैसा मैंने पहले भी बोला था इन द स्टार्टिंग जब हम इंट्रोडक्शन कर रहे थे ना, कि ये इंश्योर करना कि अगर हम कोई लेक्सिकल एरर आइडेंटिफाई करें भी तब भी कंपाइलेशन रुके ना, कंपाइलेशन पूरा हो, ताकि एक साथ जो भी कोडर है, जो राइटर है कोड का, उसको हम सारे एरर दिखा सकें। ये सारी चीज़ें मैनेज यहाँ पर करनी होती है। तो I go one by one. सबसे पहले एरर रिकवरी का सिग्निफिकेंस क्या है। So it is essential for compiler to process and execute programs even with error, that is very important. तो अगर एक भी एरर आपको मिलता है तो उसका मतलब नहीं कि वहीं पे आप रुक जाओगे, उस डिस्पाइट एरर मिलने के बाद भी कंटिन्यू करना, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम है। उसके बाद मैसेजिंग देना, फिर वही बात, आपको एरर मिल गया, आपको एरर समझ आ गया, अलग बात है, आप तो उस एरर को सही नहीं कर सकते ना एज अ Compiler, तो आपको डिस्प्ले करना पड़ेगा वार्निंग्स एंड एरर्स। वो कितने अच्छे तरह से डिस्प्ले करते हो ताकि प्रोग्रामर अपनी गलती सुधार सके, that is very important. So look at this, message should relate to the original source code, not to its internal representation. अब आपने तो समझिए किसी हाई लेवल कोड के इंटरनल रिप्रेजेंट इंटरमीडिएट कोड बनाया हुआ, आप तो उस पर काम कर रहे हैं, आपको उसमें एरर नहीं बताना, ओरिजिनल कोड का एरर बताना है। Very important point. Simplicity in की इन एरर मैसेजिंग। बहुत लंबे बहुत कॉम्प्लेक्स एरर नहीं लिख देने कि किसी को समझ ही ना आए कि बोल क्या रहा है, क्या गलती है हमारी। उसे ये चीज़ें हम सोचते नहीं है, बट किसी ने सोची हुई है, इसलिए जब एरर हमें डिस्प्ले करता है हमें समझ आता है क्या गलती है। Next, precision in pin pointing and fixing the error is crucial. ऐसा नहीं है कि बहुत डिटेल एक्सप्लेनेशन आपने दे दिया, पिन पॉइंट प्रिसाइज तरीके से बताना कि क्या गड़बड़ है। And avoid repetition of the same error message. ऐसा नहीं कि एक गलती आ गई तो दस बार अलग अलग तरीके से सेम बात बता रहा है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर किसी वेरिएबल को हम डिक्लेयर करना भूल गए तो पचास मैसेज आ जाएंगे अलग अलग जगह पे, ऐसा नहीं करो, उसको थोड़ा प्रिसाइज तरीके से बताओ। So this is important. Now objective क्या है, एरर हैंडलिंग कर क्यों रहे, एक बार समझ लेते हैं। Again that can become a separate heading. So identify error and provides easy and useful diagnostics. तो पहले एरर समझना और उसको क्लियर और इजी तरीके से समझाना। Rapid recovery to identify further errors in the code. तो जैसे ही आपको अच्छे से, आसानी से, सरलता से, प्रिसाइज तरीके से एरर मिलते हैं, आप उन्हें जल्दी से रिकवर भी कर पा रहे होते हो। And ensuring error handler doesn't Substantially delay the compilation of correct program. तो ये इंश्योर करना कि डिलेज ना हो और बहुत अच्छे से चीज़ें कंपाइल हो जाएं बाद में जब वो एरर फ्री कोड हो। तो ये सारी मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या ऑब्जेक्टिव्स हैं एक अच्छा एफिशिएंट एरर हैंडलर लिखने के। यस, नाउ जैसा हमने समझा कि तीन तरह के एरर्स हैं, लेक्सिकल, सिंटैक्टिक और सिमेंटिक। एक छोटा सा डिस्कशन उस पर कर लेते हैं। Now what is a lexical error? Occur when a sequence of character doesn't form a recognizable token. एक ऐसा टोकन, स्पेलिंग मिस्टेक, आसान भाषा में बोलूँ तो एक ऐसी स्पेलिंग अगर आपने लिख दी, भले वो कीवर्ड में गलती करी हो, आइडेंटिफायर में करी हो, कहीं और करी हो, जिसको हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, तो will treat that as a lexical error. तो जैसा आप जानते हैं, इन लेक्सिकल एनालिसिस फेज हम पूरा कोड स्कैन करते हैं, एनालाइज करते हैं और देखते हैं। कॉमन एरर्स आमतौर पे क्या होती हैं। कोई अननेसेसरी कैरेक्टर ऐड कर दिया आपने, कोई spelling mistake, required character miss कर दिया, ओमिट कर दिया, you know incorrect तरीके से स्वैपिंग हो गई, लिखना था लेट मी से I N T, लिख दिया एन I T. तो इस तरह के कुछ बेसिक गलती लेक्सिकल के अंदर आती हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे फोर्ट्रान के अंदर कोई भी आइडेंटिफायर का लेंथ सेवन कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं हो सकता, या मे बी कोई स्पेशल सिंबल नहीं हो सकते अगर हम पास्कल की बात करें। इस तरह की बेसिक फंडामेंटल गलतियां हो जाती हैं जो आती हैं लेक्सिकल के अंदर। अगला जो हमारा है दैट इज सिंटैक्टिक एरर। इस पर तो हमने डिटेल में बात की है पार्सिंग में। तो सी एफ जी है जो you know grammatical mistake identify करती है। आमतौर पे जैसे सेमी कॉलन आपने सही से नहीं लिखे, वैसे इस तरह की गलती तो कोई क्या करेगा, ग्रामेटिकली सही से ना लिखा हो, assignment left to right, right to left होता है, वो सारी चीज़ें you know, या यहाँ पे जैसे इधर सेमी कॉलन लगा, इधर सेमी कॉलन लगाना भूल गए, तो इस तरह की चीज़ें हमारी सिंटैक्टिक एरर में, ग्रामेटिकल एरर में आ जाती हैं। Going further, semantic again meaningful है कि नहीं, कोई वैल्यू जनरेट कर रहा है कि नहीं, उसकी बात करते हैं। So semantic error relate to incorrect use of program statement impacting the program's meaning और लॉजिक। तो अगर गलत तरीके से हमने इस्तेमाल किया जिससे वो मीनिंगफुल नहीं रहा या लॉजिकल नहीं बना, that is considered as semantic error. For example, आपने कोई वेरिएबल डिफाइन करना भूल गए, now that is a meaningful mistake, बस ग्रामेटिकली तो कोई गलती नहीं है, बट जब तक वेरिएबल डिक्लेयर ही नहीं किया गया, आप उसे बार बार यूज़ करेंगे, अपडेट करेंगे, एक्सेस करेंगे, तो उसको समझ नहीं आएगा। या टाइप मिसमैच होना है, किसी दूसरे डेटा टाइप को दूसरे डेटा टाइप के साथ ऐड कर दिया, डिवाइड कर दिया, उस तरह की गलती। यहाँ पे क्या फॉर्मेट, अब स्कैन करना है तो आप जानते हैं स्कैन कहाँ पे होता है, एड्रेस ऑफ ए में होता है, ए में नहीं होता है। इस तरह की गलती आप सी में करेंगे तो that will come as a semantic error. तो अगर कोई बोलता है लिखने के लिए तो आपको एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि हाँ मैं डिटेल में लिख के आ सकता हूँ। बाकी एक आखिरी आइडिया हो सकता है रन टाइम एरर। तो जैसे हमने पहले भी बात की थी कि एरर को हम दो क्लासेस में you know distribute कर सकते हैं, known as compile time error और रन टाइम एरर। और लेक्सिकल है, सिंटैक्टिक है, सिमेंटिक है, ये सब आते हैं कंपाइल टाइम में। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती है, जैसे मैं बहुत सिंपल एग्जांपल दूँ, फिर वही x divide by y है is equals to z. No grammatically it is okay, एक वेरिएबल, एक ऑपरेटर है, दो ऑपरेंड है, ऑपरेट करेगा, रिजल्ट जेड में आ जाएगा। बट अगर वाई जीरो हो गया रन टाइम पे तो प्रॉब्लम होगी ना। These are logical sir run time error, और ये प्रोग्रामिंग लॉजिक में कोई गड़बड़ नहीं है, बट रन टाइम पे गड़बड़ हो गया। तो इन सभी को, कोई भी टाइप का हो, इन सभी को हैंडल करना, इन सभी को मैनेज करना हमको आना चाहिए। तो अब जो हमारा अगला आइडिया है वो इसी के बारे में है कि इन सारी चीज़ों से हम रिकवरी कैसे करेंगे। अब इस चैप्टर में एक लास्ट डिस्कशन करना बहुत छोटा सा, that is how we can recover from error. तो अगर एरर आता है, जैसे हमने बात समझी है, तो एग्जीक्यूशन को रोकना नहीं है, कंपाइलेशन को रोकना नहीं है, सारे एरर्स को कंप्लीटली समझने के बाद बात करनी है। तो उसमें क्या-क्या पॉइंट्स और अगर इस पर क्वेश्चन आ जाता है लिखने के लिए तो कैसे आप लिखेंगे, let's concentrate on this. So a straightforward and commonly used method in various parsing techniques, uh, that is upon detecting an error, error the parser discards input symbol until it encounters synchronization token from a predefined set. तो आइडिया ये क्या बोल रहे हैं, इस, इस अप्रोच का नाम है panic mode recovery, panic mode recovery इसका नाम है। तो लॉजिक ये है कि अगर कुछ भी गड़बड़ घोटाला आपको मिलता है तो वहीं पर रुकना नहीं है और आगे बढ़ते जाना है। So the panic mode may bypass large section of input without further error checking. तो बिना फर्दर एरर चेक करो उससे आगे निकलो, सो that आगे जाके आप उसके ऊपर काम कर सको। The approach ensure that the parser does not enter an infinite loop. तो ऐसा ना हो एक गलती आइडेंटिफाई करने के लिए एक और एक और एक और, तो जैसे बोलते हैं ना थोड़ा सा जंप करके आगे निकल जाते हैं, देन वी कंटिन्यू. तो पैनिक मोड में आप क्या करेंगे, मान लीजिए आप जा रहे हैं सड़क पर, आपको भूत मिल गया तो क्या करोगे, <laughs> मे बी तो आप थोड़ा भाग के आगे पहुंच जाओगे, इजंट it. तो कुछ उस तरह का अंडरस्टैंडिंग। और अगेन मैं क्या बोल रहा हूँ, हम फिलहाल सेमेस्टर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ये सारे टॉपिक्स इतने कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं that if you deep dive into the idea, इनके ऊपर आपको अच्छे अच्छे रिसर्च पेपर लिखे मिल जाएंगे, बट फिलहाल वो आइडिया नहीं है। आप याद करो कि रिकवरी हैंडलिंग टेक्निक में अगर 10 नंबर का क्वेश्चन आता है तो उसमें एक हेडिंग आपको पैनिक मोड रिकवरी लिखनी है, एग्जामिनर को दिखना चाहिए कि हाँ ये इस बात को पढ़ के आया है। Yes, next idea is phrase level recovery. अब ये क्या चीज़ है? So this method involve making localize correction to the input when a error is detected by the parser. तो अगर कुछ पार्सर में हमें डिटेक्शन समझ आए कि हाँ ये गड़बड़ है, तो फिलहाल पार्सर क्या उसको खुद से करेक्ट कर सकता है क्या in order to continue? Maybe yes. आजकल स्मार्ट Compiler ऐसा करते हैं, इसको बोलते हैं phrase level recovery. It involve substituting the part of the input with a string that allow the parser to proceed. किसी ऐसी चीज़ से रिप्लेस कर लेते हैं जिसकी मदद से पार्सर को आसानी हो जाती है कि वो आगे प्रोसीड कर सके। फॉर एग्जाम्पल, Look at this, common correction include replacing a comma by semicolon. तो कहीं पे आप कॉमा लगाना, सेमीकॉलन लगाना भूल गए थे, कॉमा लगा दिया, खुद से रिप्लेस करें। रिमूविंग अननेसेसरी सेमीकॉलन और इंक्लूड और इन और इंसर्टिंग द मिसिंग वन। तो कहीं पे इंक्लूड करना था नहीं किया, कहीं पे कर दिया नहीं करना था, तो ये सारी चीज़ों को एक लेवल पे वो खुद में खुद रिजॉल्व कर रहा होता है। So that is a idea. तो एक उसका एग्जाम्पल सेट भी लिखा है कि अगर कहीं कुछ गड़बड़ है, मान लीजिए किसने वाइल के बाद सेमीकॉलन लगा दिया, तो क्या उसको खुद से मैनेज किया जा सकता है क्या? So that is called phrase level recovery. Next is error production. अब ये क्या टाइप है? <clears throat> So I will go into this. This technique allows parser to generate relevant error message while continuing the parsing process. तो अगेन जैसा हमारा काम है सिर्फ एरर आइडेंटिफाई करना, और एरर आइडेंटिफाई करने के बाद पार्सिंग को कंटिन्यू रखना ही हमारा काम नहीं है, हमारी एक इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि हम एक एरर मैसेज भी पास करें। So that is very very important. So when a parser encounters an incorrect production, it issues an error message and then resumes the parsing. If a parser came across, for example, जैसे यहाँ पे A star A मिला, कभी कभी होता है ना warning is also important. So compiler is not sure कि वेदर उसने जान के क्या डेलिबरेटली क्या गलती से हो गया, तो उस तरह केस में क्या हो सकता है, it seems, not deems, it seems incorrect, so it can alert the user with a message, perhaps uh, querying whether this star is intended as a unary operator before continue the parsing. तो ये आपने आता है ना, क्या सिर्फ एरर आता है कि वार्निंग भी आती है, वार्निंग भी आती है, तो यहाँ पर हम उसकी बात कर रहे हैं। Yes, next is global uh, correction of parsing. So uh, primarily a theoretical concept in the realm of parsing, utilizing global correction significantly increase both the time and space resources required during the parsing stage. तो अगेन ग्लोबल लेवल पे जब करेक्शन करता हूँ उसके क्या इम्प्लीकेशन है उसके बारे में बात कर रहा है। और अगेन आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या एक और हेडिंग आपको मिली अगर कोई यहाँ पर लिखने के लिए बोलता है तो। Now detection, this is like recovery, error recovery in operator precedence parsing. अच्छा, ये एक और छोटा सा हेडिंग मेरे को मिला, ऑल्दो मैंने बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कहीं देखे नहीं, बट इन केस अगर कहीं ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सिंग में आपको मिलता है तो मुझे पता नहीं मैंने मुझे उसको डिटेल में जाना भी चाहिए कि नहीं, but these are some of important point. So whenever there is no precedence relation between the terminal at the top of the stack and the current input symbol, when a handle is identified but no corresponding production exists, उस तरह के केस में आप बोल सकते हैं कि एरर आपने आइडेंटिफाई कर लिया and you know what you can conclude, या तो ऑपरेंड मिसिंग होगा, ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सिंग में तो यही हो सकता है, या तो ऑपरेंड मिसिंग होगा, ऑपरेटर मिसिंग, या तो ऑपरेटर मिसिंग होगा, absence of expression within the parenthesis, parenthesis लगा दिया एक्सप्रेशन, उस तरह के जो बेसिक कॉमन कंफ्यूजन हो सकते हैं।
वो आप कर सकते हैं। और उस केस में you know कि जैसे शिफ्ट रिड्यूस एक बड़ा कन्फ्लिक्ट है, तो मिसिंग ऑपरेंड, अनबैलेंस और missing right parenthesis and missing operators. तो these are again some important points. अगर कोई ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सिंग के एरर हैंडलिंग मैनेजमेंट पे कोई क्वेश्चन पूछता है, you can write these. So now that will be all and now we are all ready. ये मैंने पहले जैसा आपसे बोला था थोड़ा सा बोरिंग चैप्टर था, बट you know weightage बराबर की है तो वैल्यू भी बराबर की दी जानी चाहिए। Now this is the full and final last chapter, chapter number 5, which is code optimization. यहाँ पे अगेन बहुत ज़्यादा नहीं है, इंपॉर्टेंट बातें, बट कुछ कीवर्ड कुछ आइडियाज़ हैं जो इंटरेस्टिंग है, जिस पे डिटेल अंडरस्टैंडिंग लेनी है और काम करना है, है ना, और इंपॉर्टेंट भी है। इवन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी कई बार बहुत मुश्किल नहीं बट सिंपल क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं, है ना, तो उसकी क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। So now let's start chapter number 5। So chapter number 5 और unit number 5 is like code optimization, है ना, and this is again a very very important unit और चैप्टर। और जैसा मैं कंप्यूटर साइंस में हमेशा बार बार बोलता हूँ <coughs> कि आफ्टर कंसिस्टेंसी, है ना, the last step is optimization. तो सबसे आखिरी में ऑप्टिमाइजेशन करना बहुत ज़रूरी है कि जो भी करना था कर लिया, बट अगेन क्या उसको और बेहतर तरह से कम टाइम में कम स्पेस में कर सकते हैं कि नहीं, अगर हाँ तो उस आइडिया के साथ ऑप्टिमाइजेशन डील करता है, है ना। तो एक एक करके बात करना शुरू करते हैं। पहले कोड जनरेशन की बात कर लेते हैं, बिकॉज आखिरी स्टेप में कोड जनरेशन भी है। So code generation is a process of converting intermediate representation of the source code into target assembly level code which is also optimized. तो फाइनली मैंने यहाँ पे अलग-अलग स्टेजेस दिखाए ताकि पूरी बात आपको समझ आए। So there you see this is a high level code, देख के समझ भी आ रहा है। उसके बाद तो इतने सारे फॉर्मेट हम पढ़ चुके हैं थ्री एड्रेस कोड के। सो उसको देखिए यहाँ पे हमने कन्वर्ट किया थ्री एड्रेस कोड में, और यहाँ आप देख रहे हैं मशीन लेवल या असेंबली लेवल कोड आपको नज़र आ रहा है कि कैसे पहले फाइव को मूव करेंगे रजिस्टर आर वन में, देन थ्री को मूव करेंगे आर टू में, देन ऐड करेंगे और आर वन और आर टू का सम रिजल्ट जाएगा आर थ्री के अंदर। So this is final assembly level और machine level code. It involved translating the syntax and semantics of high-level language into assembly level code, typically after the source code has been passed through lexical, syntactic and semantic analysis and intermediate code generation. तो वो सारी कहानी बता रहा है, याद दिला रहा है कि सब कुछ कन्वर्ट होते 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 इतनी तपस्या, इतना एफर्ट करने के बाद हम यहाँ तक पहुँचे कि फाइनल कोड हमारा जनरेट हुआ है। Fair enough. So code generator के अगर कुछ important ideas, again semester exam के हिसाब से कौन कौन से हेडिंग्स इंपॉर्टेंट है उस पर गौर रखिएगा, इस हिसाब से इसको अरेंज किया है। तो इनपुट क्या है कोड जनरेशन फेज में? इनपुट है इंटरमीडिएट रिप्रेजेंटेशन और सिंबल टेबल का डेटा, वो तो हमारे साथ चल रहा है। यस, यहाँ पर थ्री एड्रेस कोड में आमतौर में हमने उसको रखा है। आउटपुट क्या मिलेगा? आउटपुट मिलेगा ऑब्वियसली हमें फाइनल कोड, और यहाँ पर मशीन डिपेंडेंस भी आ जाता है, है ना, कि किस मशीन के लिए आप लिख रहे हैं, तो कैसा आर्किटेक्चर है, रिस्क है, सिस्क है, स्टैक बेस्ड है, बेस्ड ऑन दैट हम उसे लिख रहे होते हैं। इंस्ट्रक्शन सिलेक्शन, इंटरमीडिएट को जब एग्जीक्यूटेबल या मशीन लेवल में हम कन्वर्ट करते हैं तो मशीन के पास तो अपना सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होगा, कैसे उन इंस्ट्रक्शन का इस्तेमाल करके हमें अपना काम कंप्लीट करना है, वो सारी चीज़ें चूज़ करना। रजिस्टर एलोकेशन, अब इतने सारे वेरिएबल होंगे, आ, कौन से वेरिएबल को रजिस्टर्स दिए जा सकते हैं जो हाई स्पीड होते हैं बट संख्या में कम होते हैं, किसको मेन मेमोरी में रख के काम चलाना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें डिसाइड करना। और ऑर्डर ऑफ इवेल्युएशन, किस ऑर्डर में कैलकुलेट करेंगे, कौन पहले कौन बाद में, ये सारा का सारे points are considered while we generate the final code, है ना। तो this is important point, heading by heading you can write them down, याद करो, रिमेंबर करो, दो बार लिख के देखो ताकि एग्जाम में रिप्रेजेंटेशन पे नंबर मिलते हैं। नॉलेज भाई आपके दिमाग में याद रखना ये बात है ना, as far as exam is concern. So अब ऑप्टिमाइजेशन बीच में कैसे आ जाता है? So during code generation various optimization techniques are applied to improve the efficiency and performance. तो बेसिकली हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि ऑप्टिमाइजेशन कोड जनरेशन दोनों बहुत सेपरेट चीज़ें नहीं है। जब हम फाइनल कोड जनरेट करते हैं तो ऑप्टिमाइजेशन का भी ख्याल रखते हैं ताकि एक अच्छी एफिशिएंसी, एक अच्छी परफॉर्मेंस हमको यहाँ पर मिल सके। This could include optimization of speed, time, power consumption किसी भी लेवल पे, बट सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है, इसमें कोई दोहराई नहीं। So time is the most important resource, time आप बचा लेंगे सबसे बढ़िया, देन उसका मेमोरी या पावर बाकी चीज़ें आ सकती हैं। नाउ जो मैं आपसे ऑलरेडी बोल चुका हूँ, यहाँ पर ये फैक्टर भी इंपॉर्टेंट है कि किस प्लेटफॉर्म के लिए हम फाइनल कोड जनरेट कर रहे हैं, उसके क्या सिंटेक्स सिमेंटिक्स हैं, उसकी क्या कमांड्स हैं, उन सब चीज़ों को भी कंसीडर करना बहुत ज़रूरी हमारे लिए हो जाता है। ऑप्टिमाइजेशन, अब फिलहाल इस पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। सो द प्रोसेस ऑफ ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ ऑप्टिमाइजेशन है क्या। ये ट्री देखिए, यहाँ स्क्रीनशॉट लीजिए आराम से, एक एक टर्म पढ़िएगा। हालांकि ज़्यादातर हमारा जो ध्यान है वो मशीन इंडिपेंडेंट ऑप्टिमाइजेशन पे होना है as far as your exams is concern, but आमतौर पे हम ऑप्टिमाइजेशन को दो कैटेगरी में देखिए डिवाइड कर रहे हैं। एक है हमारा मशीन इंडिपेंडेंट ऑप्टिमाइजेशन और दूसरा हमारा हो जाता है machine dependent optimization. Independent independent difference क्या है देखिए, when we say machine independent, ये वो ऑप्टिमाइजेशन है जिसके लिए मैं हार्डवेयर की, फाइनल प्रोसेसर की, मशीन की नॉलेज होना ज़रूरी नहीं है। सो, ये कुछ जेनरिक है, आगे बात करूंगा, मैथमेटिकल सिंप्लीफिकेशंस हैं जो हम लगा सकते हैं।
अगर हम इधर आ जाते हैं which is like machine dependent optimization, ये वो ऑप्टिमाइजेशन है जिसके लिए आपको हार्डवेयर का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। कितने रजिस्टर्स मेरे पास होंगे या कैसे डेटा फ्लो होगा, स्टैक बेस्ड अप्रोच है या हमारे पास कुछ स्पेशल पर्पस रजिस्टर्स हैं कि नहीं, वो सारी नॉलेज जब हमारे पास होती है तब हम ये मशीन डिपेंडेंट लगाते हैं, है ना। दो पार्ट में हमने इसे कैटेगराइज कर लिया, उन सबके अंदर पार्ट है, आगे बाद में डिटेल में बात करूंगा मैं। और अगेन ये सारी चीज़ें मैंने एक टेबल बना के, बिकॉज अगेन जैसा मैंने देखा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कई बार मुझे इस तरह के क्वेश्चन मिले हैं तो मैंने सेपरेटली लिख भी दिए, five difference, you can go through them, you can take a screenshot. If somebody ask write a five mark और टेन, टेन तो नहीं पूछेगा, फाइव मार्क पूछ सकता है। A five marks difference between machine independent and machine dependent optimization. आगे बढ़ता हूँ अब, आ, पहले आपसे बात करता हूँ, पहले एक अप्रोच समझा देता हूँ। देखो एक सिंपल एनालिसिस है कि जब भी हम कोई कोड रन करते हैं ना, तो कोड में इनफाइनाइट लाइन तो होती नहीं है, लाखों करोड़ों लाइन तो होती नहीं है, मोस्ट ऑफ द टाइम एक लिमिटेड साइज का कोड होता है, बट काफ़ी लंबे समय तक कोड चल रहा है। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर समय कोड का जाता है लूप के अंदर, हाँ कि नहीं? कुछ लोग तो कह रहे हैं मोर देन नाइन्टी परसेंट जितना भी कोड रन हो रहा है वो किसी ना किसी लूप या रिकर्शन के अंदर है। तो फिर दिमाग में बात ये आती है, अगर कोड ऑप्टिमाइज करना है तो क्यों ना लूप पे ध्यान दिया जाए, लूप ऑप्टिमाइजेशन। क्यों? क्योंकि लूप से अगर आपने एक लाइन भी बचा ली और लूप एक लाख बार रन हो रहा है तो आपने एक लाख लाइन बचाई, हाँ या ना? तो आगे का ये जो थोड़ा सा डिस्कशन है लूप ऑप्टिमाइजेशन का, अभी अगेन कुछ थ्योरेटिकल पॉइंट्स हैं, एकदम से आपको समझ नहीं आएंगे क्या हो रहा है, Compiler वाला आइडिया है, है ना। तो मैं पहले आपको एक ऑप्टिमाइजेशन करके दिखाता हूँ लूप का, फिर मैं आपको वापस इस पूरे Algorithm पे, इस पूरे पैटर्न पे लेके आऊँगा कि कैसे थ्री हेडर्स कोड को हम बेसिक ब्लॉक्स में डिवाइड करते हैं और कैसे लूप ऑप्टिमाइजेशन होता है। बट ये सारी की सारी जो चीज़ हम एनालाइज कर रहे हैं that is under the header of loop optimization, इतना मान के चलना। Now I will directly jump on to this idea. यहाँ देखिए एक छोटा सा मासूम सा सिंपल सा साधारण सा प्रोग्राम लिखा है फैक्टोरियल कैलकुलेट करने का। तो आप जानते हो फैक्टोरियल कैसे कैलकुलेट होता है ना। तो if I ask you what is n factorial, तो सर इसका मतलब होता है n into n minus one into n minus two blah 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 up till one. तो वही लूप लगा के एक एक वैल्यू कम करता जा रहा है और कैलकुलेट कर रहा है, ये कम नहीं कर रहा, नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। ये पहले से मैंने फॉर सेक ऑफ कन्वीनियंस इसको मैंने इस तरह से एक कोड में डिवाइड करके रख लिया, यानी कि थ्री हेडर्स कोड में लिख के रख लिया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसको बेसिक ब्लॉक्स में डिवाइड करना है। वो कैसे करते हैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे अब अगेन अभी ये मत पूछना कि क्यों कर रहे हैं, पूछो क्या कर रहे हैं, फिर धीरे धीरे क्यों समझ आने लगेगा। स्टेप नंबर वन हमारे पास होता है फर्स्ट स्टेटमेंट, हमें कुछ लीडर आइडेंटिफाई करना है। क्या आइडेंटिफाई करना है? लीडर। और लीडर आइडेंटिफाई करने के तीन रूल हैं। पहला रूल है the first statement is a leader. तो अब यहाँ पर क्यों है वो बाद में समझाऊंगा। तो यहाँ पर आउट ऑफ वन से लेकर नाइन तक इंस्ट्रक्शन है, तो पहला लीडर कौन मिला? ये मिल गया सर लीडर।
क्यों है ये लीडर? क्योंकि रूल कह रहा है कि पहला स्टेटमेंट लीडर होगा। ठीक है, अब रूल कह रहा है तो मान लेते हैं, इसमें अब क्या आप करोगे क्या मैं करूंगा। आगे बढ़ते हैं, सेकंड स्टेटमेंट, सेकंड रूल देखिए, the statement that is a target of conditional और unconditional statement is a leader. Target, अगर कोई स्टेटमेंट किसी का टारगेट है तो वो लीडर बन जाता है, भले ही वो जंप कंडीशनल हो या अनकंडीशनल। जैसे उदाहरण के लिए अगर मैं यहां से आगे बढ़ूं, लिखा है गो टू नाइन, इसका मतलब नाइन नंबर एक लीडर हुआ। क्यों? क्योंकि ये थ्री का टारगेट है। और कोई किसी का टारगेट है क्या? देखो देखो देखो, यहाँ लिखा है go to three, unconditional jump है, इसका मतलब स्टेटमेंट नंबर थ्री भी लीडर हो जाता है। बात समझ आई? और कोई किसी का टारगेट है? और कोई किसी का टारगेट नजर नहीं आता। आगे बढ़ता हूँ, third and last rule, statement that follows immediately a conditional और unconditional statement is a leader. हाँ, किसी भी कंडीशनल अनकंडीशनल स्टेटमेंट का जो नेक्स्ट स्टेटमेंट होगा वो भी लीडर होगा। तो अगर ये आपसे पूछूं तो ये अगर गो टू कंडीशनल स्टेटमेंट है तो सर फिर इसका अगला स्टेटमेंट भी लीडर बनेगा। और कोई, अब ये भाई साहब हैं बट इनके नेक्स्ट तो ऑलरेडी लीडर हो चुके हैं, तो ओवरऑल हमें कितने लीडर नजर आए? चार, है ना। रूल समझिए, पहला रूल क्या था? First statement is a leader. Rule number two, any target of conditional और अनकंडीशनल जंप इज अ लीडर। तो उस वजह से शायद नौ नंबर और तीन नंबर लीडर बने। And the last rule was, third rule was कि किसी भी कंडीशनल अनकंडीशनल स्टेटमेंट का जो अगला स्टेटमेंट है वो भी लीडर बनेगा, जिसकी वजह से फोर और नाइन पहले से लीडर था। अब जैसे ही आपको ये आइडेंटिफाई कर लो टोटल लीडर कितने हैं, अगला लॉजिक क्या कहता है, अब हम इसमें ढूंढेंगे बेसिक ब्लॉक। बेसिक ब्लॉक क्या है? एक लीडर से शुरू करके अगले लीडर तक के बीच में जितने स्टेटमेंट आएंगे वो सब आपके ब्लॉक में है। कहने का मतलब यहां से शुरू करूंगा, तीन नंबर नहीं, वो तो दूसरे लीडर का इलाका है, ये मेरा इलाका है, and let me call it block number one. समझिए गेम। यहां देखिए, ये ये बेचारा एक ही लाइन है क्योंकि अगला स्टेटमेंट भी लीडर है, that becomes block number two. अब इसका इलाका कहां से चलेगा? इसका इलाका लंबा है सर, ये इंस्ट्रक्शन नंबर एट तक, that is block number three, and there you see in the last we have block number four. देखिए आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं क्या? तो ओवरऑल चार ब्लॉक्स हमें यहाँ पर नजर आएगा। तो बेसिक ब्लॉक कैसे आइडेंटिफाई किए? पहले लीडर से अगले लीडर तक का जितना इलाका वो बेसिक ब्लॉक। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पर आप एक ग्राफ बनाएं, let me say block one, block two, block three and block four, और जरा देखें इन ब्लॉक्स में कंट्रोल कैसे पास हुआ, आपको भी भगवान नजर आएंगे। कैसे अभी बताता हूँ। देखो ब्लॉक नंबर वन से बाहर जाने का क्या रास्ता है? सब ब्लॉक नंबर वन पे कोई जंप वम्प तो है नहीं, सीधे आपको ब्लॉक नंबर टू पे ही आना है। अब इंस्ट्रक्शन की टर्म से बात मत करना, ब्लॉक की टर्म में करो।
ब्लॉक नंबर टू बताओ। अब ब्लॉक नंबर टू से या तो आप सीधे जाते हो नाइन पे, यानी कि ब्लॉक नंबर फोर पे, और अगर ये कंडीशन फेल होती है तो आप आ जाते हो ब्लॉक नंबर थ्री पे। बोलो ठीक बोल रहा हूँ? ब्लॉक नंबर थ्री से आप ध्यान से देखोगे तो इट इज़ अनकंडीशनल जंप, यहाँ से बाहर जाने का रास्ता ही नहीं है सर, तीन नंबर पे ही जाना पड़ेगा लाइक दिस। मुझे बताओ ये पूरी स्टडी करके आपको लूप नज़र आया कि नहीं आया? सो, यही तो बॉडी है फॉर या वाइल लूप की, आप आते हैं कंडीशन चेक करते हैं, होल्ड करती है लूप में घूमते वरना एग्जिट लेके बाहर चले जाते हैं। सो, ये एनालिसिस हमारी कंप्लीट हो गई। अब मैं आपको इसके थ्योरी पार्ट पे लेके जाता हूँ। लीडर कैसे आइडेंटिफाई करते हैं पहले समझ चुके हैं आप, इससे ऊपर वाला पॉइंट पढ़ना। In order to find the basic block we need to find the leader in a program that a basic block will start from one leader to the next leader but not including the next leader. तो ये तो बता दिया लीडर से बेसिक ब्लॉक की क्या डेफिनेशन है, वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। फिर पीछे चलता हूँ। The block can be identified with the leader. अब ये तीन स्टेप भी हम कर चुके हैं, हम लीडर आइडेंटिफाई कर चुके हैं, लीडर के बेस पे एक लीडर से अगले लीडर तक का रास्ता हम ब्लॉक आइडेंटिफाई कर चुके हैं। इस बेस पर हम एक ग्राफ बना चुके हैं जिसे बोलते हैं प्रोग्राम फ्लो ग्राफ। तो ये जो ग्राफ हमने बना दोस्त बनाया, इस ग्राफ का नाम क्या है? प्रोग्राम फ्लो ग्राफ। ये बात भी समझ आ गई। अब और पीछे लेके चलता हूँ। हम, मैंने बोला ये सब कुछ किसके हेडर में, किसके अम्ब्रेला में पढ़ रहे हैं? लूप ऑप्टिमाइजेशन के, ठीक बात है ना। So to apply loop optimization पहले हमें लूप डिटेक्ट करना पड़ेगा। और ये जो हमने प्रोग्राम फ्लो ग्राफ बनाया, जहां हमने फ्लो एनालिसिस की या कंट्रोल फ्लो एनालिसिस की, क्यों की? ताकि लूप पकड़ सके। अब आपको बात समझ आ रही है क्या? तो यार थ्री एड्रेस कोड में लूप समझ नहीं आता, कहाँ से लूप शुरू हुआ कहाँ से खत्म हुआ। तो ये ग्राफ, ये प्रोग्राम फ्लो ग्राफ, ये कंट्रोल फ्लो एनालिसिस हमें अनेबल करती कि हम वो लूप दोबारा से ढूंढ सकें। बोलो हाँ या ना, ठीक बात है। तो उसी के बारे में बात कर रहा है। और एक बार अगर आपको लूप मिल गया तो अब आप क्या कर सकते हो, इस हिसाब से देखो ये बॉडी है ना, तो ब्लॉक नंबर तीन पे आप ऑप्टिमाइजेशन लगाओ, because this is now the body of a loop. तो लूप ऑप्टिमाइजेशन करने के लिए थ्री एड्रेस कोड में पहले लूप आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। और ये अभी तक जितनी भी एनालिसिस की आपको आइडेंटिफाई कराया था कि लूप है कहाँ पे। यस, ये पॉइंट क्लियर हुआ। आगे बढ़ता हूँ, तो ये वही डिवीजन करके दिखाया हुआ है। एक और छोटा सा केस आप प्रैक्टिस करना चाहें तो हम्म, करें जल्दी से। लुक एट दिस, इस तरह क्वेश्चन एग्जाम में एक्सपेक्ट करते हैं हम। तो there you see, first statement is a leader, target of any conditional और अनकंडीशनल jump, go to three go to two. इसका मतलब तीन नंबर लीडर है, दो नंबर भी लीडर है। Next statement of any conditional और अनकंडीशनल जंप, तो ये एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, यानी कि दस नंबर लीडर होगा और इसके आगे तो कुछ है नहीं, दैट विल बी ऑल। तो बनाओ जल्दी से बेसिक ब्लॉक, एक बेसिक ब्लॉक, एक बेसिक ब्लॉक, इसकी टेरिटरी लंबी है सर, ये यहाँ तक आएगा एंड Is this a leader? 11 number, no, this is not a leader. That will be all. हो गई कहानी कंप्लीट। इनके नाम रख दो, this is basic block 1, this is 2, this is 3 and this is 4। तो यहाँ भी 4 ब्लॉक बनते हुए नजर आए। जल्दी से ग्राफ बना लेते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे फिर आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। फ्लो देखो, मेरे ख्याल से 1 से 2 पे ही आना है और 2 से 3 पे ही जाना, कोई बड़ी कहानी नहीं है। 3 से हम देख रहे हैं क्योंकि कंडीशनल स्टेटमेंट और वापस लेके जा रहा है 3 पे, इसका मतलब 3 पे सेल्फ लूप है और कंडीशन फेल हुई तो आपको 4 नंबर पे लेके जा रहा है, ठीक बात है ना। और 4 नंबर पे भी अगर कंडीशनल फेल होती है तो आप आगे निकल जाएंगे। अब यहाँ पे इसने कोई नेक्स्ट स्टेटमेंट नहीं लिखा, मे भी आप लिख सकते हो। Otherwise go to 2, go to 2 माने इधर लेके जाएंगे। तो कुछ इस तरह का फ्लो ग्राफ हमारा नजर आ गया। और कभी-कभी इससे में पूछ सकते हैं कितने एजेस हैं, कितने वर्टेक्स हैं, वो सारी चीज़ें। तो I think इस तरह के क्वेश्चन आप ट्राई कर सकते हो। ये क्वेश्चन एक और आप ट्राई कर लेना होमवर्क में, I think point मैं आपको समझा चुका हूँ। अब लूप आइडेंटिफाई तो हम कर चुके हैं, अब करना क्या है, एक एक लूप टेक्निक के अंदर हमें देखना है लूप में क्या क्या you know modification किए जा सकते हैं, क्या क्या ऑप्टिमाइजेशन किए जा सकते हैं। कुछ टाइप्स हैं। तो पहला टाइप आपसे डिस्कस कर रहा हूँ लूप ऑप्टिमाइजेशन का, जिसको बोलते हैं लूप जैमिंग करना। अब लूप जैमिंग की क्या कहानी है ये समझाता हूँ। ये वो म्यूजिक जैम वाला जैम नहीं, लूप की जैमिंग है। कैसे होती है लूप की जैमिंग, नोटिस करिए। अब यहाँ देखिए, दो अलग अलग लूप है, एक फॉर लूप है, नेस्टेड दो फॉर लूप है, जो एक मैट्रिक्स है अजीब सी <laughs> टू डायमेंशनल मैट्रिक्स है एक्स आई कॉमा जे, जो मेरे ख्याल से 1 बाय 1 रो मेजर ऑर्डर में जा रही है और हर सेल में T O C T O C T O C T O C ऐसे लिख रही है। यस, एक दूसरा लूप है जो एक सिंगल वन डायमेंशनल एरे पे काम कर रहा है and you know the index goes from 0 to 10 और हर जगह जाके compiler design C D C D C D लिख रहा है। अब आप ध्यान से देखेंगे ना, इनका जो आउटर इंडेक्सेस है ये एकदम मैच कर रहा है, कहाँ से कहाँ तक जाना है, किस रेंज में जाना है। तो इस तरह का सिनेरियो हम सोचते हैं कि अगर हमारे बिहाफ पे एज अ प्रोग्रामर आइडेंटिफाई करे तो मुश्किल होगा, अगर हमारे बिहाफ पे Compiler इस तरह का सिनेरियो आइडेंटिफाई कर ले तो क्या दोनों लूप्स को मर्ज कर सकता है क्या? अगर दोनों की रेंज सेम है, दोनों सेम ऑर्डर में बढ़ रहे, तो काय को अलग अलग लिखना है? तो ध्यान से देखो इसने क्या किया, ये आउटर लूप है, आउटर लूप के अंदर इनर लूप तो टीओसी वाला वैसे ही लिखा, बट आउटर लूप के अंदर यहीं पे एक लाइन लिख दिया that Y I is equal to C D. अब होगा क्या, जैसे जैसे रो बाय रो एक ऑर्डर में काम करेगा वैसे वैसे हर रो के लिए एक एक element compiler design C D इस एरे में भी लिखता जाएगा। तो बेसिकली हमने दो अलग अलग लूप्स को उठा के मर्ज कर दिया, जैम कर दिया। This is called loop jamming. तो एक लूप का खर्चा बचा ना सर, यही बोल रहा है। Combining the bodies of two loop whenever they share the same index and the same number of variable, same range में चल रहे हैं, same तरह के variable उठा के मर्ज कर दो। This is called loop jamming. Simple approach, example के साथ लिख के आएंगे तो एग्जामिनर नंबर ना दे, ऐसा होगा नहीं। आगे बढ़ता हूँ, लूप अनरोलिंग। अब ये क्या कहानी है, देखिए नोटिस करिए, इससे साधारण एग्जाम्पल मैं बना नहीं सकता था इसके लिए। इनिशिएट किया वन से, जब तक वैल्यू हंड्रेड से कम है प्रिंट करना है, आई प्लस प्लस इंक्रीमेंट करना है। बेसिकली मुझे समझ आ रहा है कि वन से लेके हंड्रेड तक की वैल्यू प्रिंट कराएंगे। अब मैं आपसे बोल रहा हूँ सर इसमें ऑप्टिमाइजेशन करा दो, आप बोलोगे सर इसमें क्या ऑप्टिमाइजेशन करें, इनिशिएट वन से ही करना है, हर बार कंडीशन चेक करना ही है। एक कंडीशन चेक करोगे फिर उसको प्रिंट कराओगे, लेट मी से आपने वन प्रिंट कराया, फिर उसको इंक्रीमेंट किया टू, फिर कंडीशन चेक किया, फिर टू प्रिंट कराया, फिर प्रिंट किया थ्री, ये तो ऐसे ही चलेगा ना। मैं बोलता हूँ यार एक बात बताओ, प्रिंट आपको हर वैल्यू करनी ही है, I agree with it. Increment भी एक साथ नहीं कर सकते क्योंकि हर वैल्यू प्रिंट करनी है, एक एक करके करना पड़ेगा। हर बार कंडीशन चेक करना जरूरी है क्या सौ बार? यार कंडीशन तो एक बार बाउंड्री पे ही जाके फेल होगी ना। हाँ बात तो ठीक है, तो आप प्रिंट भी कर लो, यानी कि जो बॉडी का, जो लूप का बॉडी उस पर आप काम कर लो, आप प्रिंट कर लो, आप इंक्रीमेंट कर लो, I agree with it, but हर बार काय को कंडीशन चेक कर रहे हो, तो क्या करें फिर? क्या एक काम करो ना, कॉमन सेंस आइडिया, लूप की बॉडी को अनरोल कर लो, कहना लूप की बॉडी को दो बार लिख लो। अब ये लूप पचास बार चलेगा, है ना, तो प्रिंट सौ बार ही होगा, इंक्रीमेंट सौ बार ही होगा, बट बताओ कंडीशन चेक कितनी बार होगी? पचास बार होगी, क्योंकि वन पे करूंगा, आ, सबसे पहले वन पे किया, फिर टू थ्री, डायरेक्ट थ्री पे करूंगा, लाइक दिस, ऐसे आगे बढ़ेगा, जंप कर करके आगे बढ़ेगा। तो लूप अनरोलिंग का क्या मतलब हुआ, अगर हम लूप की बॉडी अंदर रिप्लिकेट कर दें तो लूप के नंबर ऑफ इटरेशंस कम हो जाते हैं, जिससे और कुछ कम होना हो, कितनी बार कंडीशन चेक होना ये तो कम होता ही होता है, जिससे एडवांटेज मिलता है और कम टाइम हमारा लगता है। हालांकि ये बात ध्यान रखना, लूप अनरोल इस हिसाब से करना है कि बाउंड्री कंडीशन मिस ना हो जाए, है ना। अब कोई बोले कि मैं तो इस हिसाब से मान लीजिए तीन तीन बार करूंगा तो three hundred is not divisible by three problem हो सकता है, उस बात पर ध्यान देना है। एक और बात, इसकी अपनी लिमिटेशन होनी चाहिए। आपका लालच बढ़ गया तो आप बोलो सर मैं तो पांच बार अनरोल करूंगा और प्लस फाइव, पाँच पे, दस पे, पंद्रह पे, बीस पे, तो ऐसा करते करते सोचेंगे सौ बार प्रिंट ही कर डालते हैं, फिर लूप की जरूरत ही क्या है। तो एक बीच का रास्ता यहाँ पर हमें ढूंढना पड़ता है लूप अनरोलिंग के अंदर, है ना। But I think basic feel आपको समझ आ गया, एग्जाम्पल आपके सामने बना के आओगे नंबर मिलेगा। अगला पॉइंट, कोड मूवमेंट। अब ये क्या कहानी है, लूप के अंदर किसको होना चाहिए, जिसको बार बार रन करने की जरूरत हो। लेकिन अगर कोई ऐसे इंस्ट्रक्शन बाय चांस प्रोग्रामर ने गलती से लिख दी जिसको चाहे एक बार रन करे चाहे सौ बार, फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन सौ बार रन करने की जरूरत नहीं थी, तो क्या उस तरह की इंस्ट्रक्शन को बाहर निकाला जा सकता है, लूप से निकाला जाना चाहिए, और Compiler हमारे बिहाफ पे करने की कोशिश करता है। जैसे ये सेम एग्जाम्पल मैंने लिया, लेकिन गलती से A is equals to B plus C मैंने यहाँ रख दिया। हालांकि इस लूप का ए बी सी से कोई लेना देना नहीं है। तो अब अगर बी की वैल्यू वन है और सी की वैल्यू टू है तो ए की वैल्यू थ्री हो जाएगी। आप सौ बार भी करो तो कोई एरर तो नहीं आएगा, बिकॉज हर बार वन प्लस टू थ्री ही बनेगा। बट एक काम सौ बार करोगे तो कितनी पेनल्टी लगी आप पे, है ना। तो अब ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें एक बार ध्यान से देखना है कि लूप के अंदर अगर कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन मिलती है जिसका लूप से लेना देना नहीं है तो उसको लूप से बाहर निकालना है। वेरी सिंपल अंडरस्टैंडिंग, नाम से भी समझ आता है, लूप मूवमेंट या क्या बोलते हैं लूप इनवेरिएंट कंप्यूटेशन। अगर कोई ऐसा कंप्यूटेशन है जिसका लूप से लेना देना नहीं है, इनवेरिएंट है, अनरिलेटेड है, उसे लूप से बाहर निकाल लिया जाए। ठीक बात है, आगे बढ़िए। Optimization of basic blocks now, तो लूप ऑप्टिमाइजेशन आपको समझा दिया, तीन बेसिक अप्रोच है, इस पर आप काम कर सकते हो। उसके अलावा मशीन इंडिपेंडेंट ऑप्टिमाइजेशन में और भी कुछ छोटे छोटे आइडियाज़ हैं। अब ये लूप के अंदर भी हो सकते हैं, लूप के बाहर भी हो सकते हैं, अलग अलग टाइप ऑफ ऑप्टिमाइजेशन है, तो इन पे बात करना ज़रूरी है। बहुत सिंपल सिंपल अप्रोच है। हेडिंग की वैल्यू है, ये हेडिंग आपको याद रहे उसकी वैल्यू है, और एक एग्जाम्पल आप एग्जाम में लिख के आ जाए इस बात की वैल्यू है। तो पहला टाइप है कांस्टेंट फोल्डिंग। इस बात का क्या मतलब है? अब मान लीजिए प्रोग्रामर ने लिखा a plus B plus two multiply three plus four. अब मुझे बताइए, कम से कम इतना इंफॉर्मेशन तो आ, हम कंपाइल टाइम में सॉल्व कर सकते हैं ना। तो we know that यार टू इंटू थ्री सिक्स होगा, सिक्स प्लस फोर टेन होगा। तो अगर कहीं कॉन्स्टेंट्स लिखे हुए एक्सप्रेशन में और उनकी वैल्यू रिड्यूस की जा सकती है, सॉल्व की जा सकती है, तो क्या किया जाना चाहिए? हाँ किया जाना चाहिए। एक कॉल हो सकती है। तो प्रोग्रामर पागल था क्या? उसने ऐसा क्यों लिखा? मे भी लिखा होगा कोड की रीडेबिलिटी बढ़ाने के लिए। हो सकता है इस टू का, थ्री का, फोर का कोई मतलब हो, लेकिन एग्जीक्यूशन में तो कोई मतलब नहीं। तो क्यों ना अगर इंस्ट्रक्शन में कुछ कॉन्स्टेंट्स हैं उनको कंपाइल टाइम पे ही सॉल्व कर दिया जाए ताकि रन टाइम में हमारा टाइम बचे। Make sense? Constant folding. Replacing the value of expression before compilation is called constant folding. Make sense? आगे बढ़िए, कांस्टेंट प्रोपोगेशन। अब इस बात का मतलब देखिए, एग्जाम्पल से बता रहा हूँ। मान लीजिए पाई एक कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू हमने पहले से डिफाइन कर दी, लाइक थ्री पॉइंट वन फोर वन फाइव हम पहले से डिफाइन कर रहे हैं, जहां भी पाई लिखेंगे ये वैल्यू लेके चलना। उसके बाद उसने कहीं कोई फॉर्मूला यूज किया होगा that x is equal to three sixty by pi. अब अगर ये वेरिएबल नहीं है, कांस्टेंट, और इसकी वैल्यू आपको पहले से पता है कंपाइल टाइम पे, तो क्या इसकी वैल्यू यहाँ पर पहले से नहीं रिप्लेस हो जानी चाहिए? हो जानी चाहिए। इसके बाद इवन कांस्टेंट फोल्डिंग लगा के इसको यहाँ पे सॉल्व भी कर सकते हो। तो ये क्या बोलता है? Replacing the value of constants before compile time is known as constant propagation. तो if you know that there are certain constant और अगर उनकी वैल्यू पहले से पता है क्योंकि वो कांस्टेंट है, तो कंपाइल टाइम में ही उनका रिप्लेसमेंट हो जाना चाहिए। That is constant propagation. Next is strength reduction. अब इस बात का क्या मतलब है?
आर्किटेक्चर इस बात को हम बहुत गहराई से समझते हैं। ALU अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट जो होती है बहुत सारे तरह के ऑपरेशन कर सकती है, कंपैरिजन कर सकती है, बुलियन ऑपरेटर कर सकती है। अगर मैं सिंपल अरिथमेटिक की बात करूं, plus minus divide multiply, number of operation है। सवाल ये है कि क्या सारे ऑपरेशन में सेम टाइम लगता है क्या? नहीं सर, एडर बनाना तो बहुत आसान है, तो हो सकता है एडिशन एक क्लॉक में हो, डिवीजन दो में हो, सब्ट्रैक्शन दो में हो, मल्टीप्लिकेशन तीन में हो, डिवीजन सिक्स में हो। Division is a complex thing to do, isn't it? ये बात तो समझ आती है। तो अगर इस तरह का सिनेरियो है तो क्या हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, अगर पॉसिबल है तो हाई कॉस्ट ऑपरेटर को लो कॉस्ट ऑपरेटर से रिप्लेस कर दें। जैसे मान लीजिए प्रोग्रामर ने लिखा y is equals to two into x, कई बार आपने भी लिखा होगा, बट do you realise कि यार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू से, क्या उसको ऐसा नहीं रिप्लेस कर देना चाहिए? टू से मल्टीप्लाई करना या x प्लस एक्स करना एक ही तो बात है, बात तो एक ही है, लेकिन इनके एग्जीक्यूशन टाइम में बहुत फर्क पड़ेगा। तो क्या Compiler इतना स्मार्ट हो सकता है कि प्रोग्रामर के बिहाफ पे हाई कॉस्ट ऑपरेटर को अगर पॉसिबल है तो लो कॉस्ट ऑपरेटर से रिप्लेस कर दे ताकि एग्जीक्यूशन टाइम सेव किया जा सके। That is known as strength reduction. Operator की स्ट्रेंथ कम कर दी तो का टाइम कम लगेगा। So replacing the costly operator, costly मतलब टाइम की टर्म्स में, by a cheaper operator, and this process is called strength reduction. क्या बोलते हैं इसको? स्ट्रेंथ रिडक्शन बोलते हैं। Again simple point, redundant code elimination और कॉमन सब एक्सप्रेशन एलिमिनेशन। कई बार सेम कोड है, थोड़ा सा चेंज है पैटर्न में, प्रोग्रामर ने लिखा है, शायद ध्यान नहीं दिया, क्या Compiler देख सकता है? ये लिखना that for example look at this, x is equals to a plus b या y is equals to b plus a। अब ये पता होना चाहिए then in mathematics addition is a commutative operator, isn't it? तो अब a plus b, b plus लिखो, एक ही बात है। तो अगर ये वैल्यू पहले कैलकुलेट की जा चुकी है तो क्या दोबारा कैलकुलेट करना ज़रूरी है क्या? जी नहीं। तो if x is equals to a plus b मैं कैलकुलेट कर चुका हूँ तो क्यों ना मैं y is equals to x लिख दूँ। This is called redundant code elimination या कॉमन सब एक्सप्रेशन। तो what it says, avoiding the evaluation of any expression more than once, एक से ज़्यादा बार कैलकुलेट करने से बचाना, ठीक है, कॉमन सेंस बात है। एल्जेब्रिक सिंप्लीफिकेशन, इस तरह के बात देख लीजिए, कॉमन सेंस है। आइडेंटिटी को आइडेंटिफाई करना, क्या मैथ में किसी नंबर के साथ वन को मल्टीप्लाई करने से या ज़ीरो को ऐड करने से कोई फ़र्क पड़ता है क्या? नहीं। अगर कहीं इस तरह के एक्सप्रेशंस आपको मिले तो क्या b प्लस ज़ीरो को b से या b मल्टीप्लाई बाय वन को b से रिप्लेस नहीं कर सकते? कर सकते हैं। Very simple idea. तो इस तरह के सिंप्लीफिकेशन हमारे पास होने चाहिए। यस, एक छोटा सा आइडिया और है बाद में बचा हुआ डैग।
अब डैग क्या है? सिंटेक्स ट्री पार्स ट्री हम पढ़ते हैं, उसी को सिंप्लीफाई किया जाता है क्योंकि कई बार सेम एक्सप्रेशन मल्टीपल टाइम लिखना पड़ता है। तो वैसे डैग की फुल फॉर्म क्या है? डायरेक्ट असाइक्लिक ग्राफ, यानी कि इस तरह के ग्राफ जिसमें there will be directed edges but cycle नहीं बनती, और साइकिल नहीं बनती उसके बहुत सारे इंप्लीकेशंस है, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट, Algorithm में अलग अलग जगह इसका काम आता है। यहाँ पर डैग के इस्तेमाल से हम कैसे ऑप्टिमाइजेशन करते हैं और कैसे कॉमन सब एक्सप्रेशंस को बार बार कैलकुलेट होने से बचाते हैं, वो मैं सीधे एग्जांपल देके आपको समझाता हूँ। Look at this, it's a very beautiful idea. अब अगर मैं आपसे बोलूँ इसके लिए सिंटेक्स ट्री बना सकते हो, आप बोलोगे हाँ सर बना देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। कैसे बनाओगे बताओ? ए प्लस ए कर रहा है, ब्रैकेट लिख लिख के उसने बताया भी है, मानो उसे किस ऑर्डर में कैलकुलेट कराना है। ये शायद left half of the structure हो गया, शायद यही काम इधर करना पड़ेगा, तो अगेन ए प्लस ए फिर करता हूँ, then again A plus A करता हूँ, फिर इन दोनों को प्लस करूँगा एंड then total को प्लस करूँगा, कुछ इस तरह का ट्री बनेगा। अब देखो ये यहाँ सोचना आसान है बट कंप्यूटर में हर ए को डिक्लेयर करना पड़ेगा, उसमें स्पेस लगेगा, स्ट्रक्चर स्टोर होगा, बहुत खर्चा है। अब अगर हम बात करें डैग की, तो डैग क्या कहता है? ए है, ए में क्या प्लस करना है? ए प्लस करना है। क्या वो पहले से हमारे पास है? हाँ है। तो, तो क्या मैं उसी को रेफर कर सकता हूँ? Can same operand be referred multiple times? Yes. अब बताओ ये नोड किसको रिप्रेजेंट करता है ना? इस नोड के पास एक्चुअली वैल्यू है ए प्लस ए की। सोचो इसको एक लेवल और ऊपर लेके जाऊं और ऐसे रेफर कर लूं, अब बता सकते हो क्या है? This is A plus A and now this node represents A plus A and A plus A, क्योंकि मैं अगर ब्रैकेट में लिख के याद दिला दूं, इस नोड का मतलब है A plus A. A plus A को ए प्लस ए से ऐड करूंगा तो basically first half of the equation solve हो चुकी है, और इसी को अगर एक लेवल और ऊपर लेके जाऊं, ऐसा कर दूं तो खत्म हो गई बात। तो जो ये सिंटेक्स ट्री जिस पूरी एक्सप्रेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये डैग उसी को कर रहा है, और खर्चा देखो कितना कम है। अभी डैग का खर्चा आप नंबर ऑफ एजेस या नंबर ऑफ वर्टिसेस में कैलकुलेट कर सकते हो, तो उससे तो बहुत कम है। ये आइडिया है डैग का। तो आपसे एग्जामिनर का एक्सपेक्टेशन क्या है? वो एक एक्सप्रेशन देगा और बजाय इसके जो हम पहले प्रैक्टिस कर चुके हैं कि सिंपल सिंटेक्स ट्री बनाए, उसका एक्सपेक्टेशन आपसे है कि आप उसके लिए डैग बना सकते हैं क्या जिसका कॉस्टिंग कम हो। ये है कुछ कॉमन नॉर्मल एग्जाम्पल मैं आपके लिए बना के लाया भी हूँ। जैसे यहाँ देखिए, पहला इंस्ट्रक्शन है D is equals to B multiply C। तो पहली बार था तो B और C को मल्टीप्लाई करके हमने रख लिया। Then E is equals to A plus B। अब देखिए B तो कॉमन है और चेंज भी नहीं हुआ, तो मैंने प्लस किया, A मैंने नया बनाया बट B सेम भी रेफर कर लिया जो कि मल्टीप्लाई ने किया था, कोई गलती नहीं है। फिर आगे देखो, फिर से कह रहा है B is equals to B multiply by C। अब नोटिस करने वाली बात यह है, B multiply by C तो मैं पहले कैलकुलेट कर चुका हूं जो कि डी है, तो दोबारा से कैलकुलेट करूं या आज के बाद इसको बी के नाम से जान सकता हूं, आज के बाद इसको बी के नाम से जान सकता हूं, है ना। तो this now this node represents D as well as B, और फिर क्या कर रहा है ई माइनस डी। अब ये टेक्निकली ई इस नोड का रिप्रेजेंटेशन है, बी इधर रिप्रेजेंट कर रहा है, दोनों को उठा के आपस में माइनस कर दिया और रिजल्ट किसमें रखना है, ए में। Now that node represents A. So this is a DAG जिसका कॉस्टिंग ऑब्वियसली बहुत कम होगा कंपेयर टू सिंटेक्स ट्री। तो वो सिंपल ऑब्जर्वेशन है, ये आप एक देख सकते हैं। दिस इज एन एक्सप्रेशन और अगेन मैंने स्टेप बाय स्टेप ही बना के रखा है पहले से। तो ब्रैकेट है, मैं रेस्पेक्ट करूंगा, ब्रैकेट को मैंने सॉल्व कर लिया। Now this is B minus C, है ना, और एक बार सॉल्व किया बट मान रहा हूं कि मैंने दोनों बी माइनस सी को सॉल्व कर लिया। अब अगेन दो मल्टीप्लीकेशन है, लेफ्ट एसोसिएटिविटी दोनों देख लेता हूं। ए के लिए ये लेफ्ट ऑपरेंट बनेगा, तो देखिए मल्टीप्लाई हुआ और ये लेफ्ट ऑपरेंट बन गया, और यही बी मल्टीप्लाई सी इस डी का राइट ऑपरेंट है, एक और मल्टीप्लाई लिया और इस डी के साथ ये right operand, D right operand बन गया, लेफ्ट ऑपरेंट बन गया, और दोनों का बाद में क्या करना है, ऐड करना है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, नाउ दिस नोड रिप्रेजेंट्स ये फर्स्ट वाला आइडिया, दिस नोड रिप्रेजेंट्स ये सेकंड वाला आइडिया, तो दोनों को उठा के प्लस कर देता हूँ जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना। एक दो और एग्जाम्पल आप देख सकते हो, you can have a look to this, video pause करो स्क्रीनशॉट लो, you can have a look to this, video pause करो screenshot low, you can have a look to this also, video pause करो स्क्रीनशॉट लो। यस, तो ये कुछ अलग अलग आइडियाज़ थे जो कि हमारे ऑप्टिमाइजेशन के चैप्टर को भी कंप्लीट करते हैं। तो लास्ट के दो चैप्टर रिलेटिवली थोड़े से आसान या सिंपल हैं, बट बीच में मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब थी तो दो तीन दिन का डिले हो गया जो मैंने प्रॉमिस किया था। बट मैं जैसा आप देख रहे हो ना कंटेंट में, मैं कहीं भी कोताही नहीं बरत रहा, आपके सेमेस्टर को आपसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस लेके चल रहा हूँ, और कंटेंट एक दो दिन डिले हो सकता है बट आने वाले कई सालों तक ये आप लोगों के काम आने वाला है। मैं फिर से याद दिला रहा हूँ, इसमें पूरा और पूरा योगदान सिर्फ आप लोगों का है। जितना प्रोत्साहन, जितना सपोर्ट आप लोग इन वन शॉट वीडियोस को दे रहे हैं, I am very much motivated कि ये सीरीज़ मैं कभी रुकने ना दूँ। यस, तो आप साथ देते रहिएगा, सपोर्ट करते रहिए। बात मैं पूरी वीडियो में नहीं करता, सिर्फ लास्ट में करता हूँ, इसलिए क्योंकि मुझे पता है जो यहाँ तक पहुँचा है ना सर, वो पूरा कंटेंट देखते हुए आया है। तो बहुत लोगों की मेहनत और मेरी कई सालों की तपस्या और नॉलेज का कंक्लूजन ये है। फिर भी मैं पूरा कंटेंट दोबारा से बना रहा बना रहा होता हूँ, क्योंकि most of the time you know मैं यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए नहीं पढ़ा रहा था, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, हाई लेवल एग्जाम्स के लिए जहाँ बहुत डेप्थ में आता है, बट यूनिवर्सिटीज़ के लिए किस तरह से पढ़ाया जाना चाहिए उस पर काम करने के बाद ये कंटेंट बना रहा हूँ। लेकिन आप लोगों की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म कर देना चाहता हूँ। यस, तो प्लीज़ अपना साथ बनाए रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, आपके कमेंट से वैल्यू मिलती है हमको और मैं एक एक कमेंट पढ़ता हूँ डेली, है ना। तो थैंक यू सो मच। और अगली वीडियो आने वाली है डिस्क्रीट स्ट्रक्चर, Discrete Maths, आप जो चाहे बोलना चाहें, या उसके बाद कौन से वीडियोस आने हैं वो हम कम्युनिटी सेक्शन में आपसे बात करेंगे। अपना पोल में पार्टिसिपेट करिएगा, जो आप लोगों का डिसीजन होगा सर्वसम्मति से वही, वही सीक्वेंस हम फॉलो करते आ भी रहे हैं, है ना। थैंक यू सो मच। भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।